Hello Friends, My Name is Vikas Vohara और मैं Wall Street School में CFA Level 1 और Level 2 के बच्चों को पढ़ाता हूँ जैसे कि आपको पता है कि हमारा Institute अब CFA Level 1 के स्टूडिन्स के लिए Revisionary Classes लेके आ रहा है हमने औरेडी Quants पूरा अपने YouTube चैनल पे अपरोड कर दिया है तो जब मैंने पहली बारा बच्चों को Quants पढ़ाया था तो वो लिक्चर मैंने लाइव लिया था YouTube के उपर जितना मैंने Anticipate करा था उससे मुझे थोरा सा ज़ादा टाइम लग गया था इसलिए अब मैंने क्या करा है मैं FRA के लिए अब आपको Pre-Recorded Lectures देने वाला हूँ इस Pre-Recorded Lecture की जो Length होने वाली है ये करीबन 12 गंटे होगी इस 12 गंटे में मैं आपका पूरा का पूरा FRA कराने वाला हूँ अगर मैं Financial Reporting Analysis की बात करूँ तो इसकी Weightage करीबन 10% से लेके 15% तक आपके Examination में है इसकी Weightage दूसरे नमबर पे पहला Ethics आता है दूसरे नमबर पे ये आता है तो इसकी Weightage सबसे ज़ादा है Ethics के साथ 10 से 15% की अगर मैं Practically जब मैं पढ़ाता हूँ तो इसको मैं कितने घंटों में Cover करता हूँ मैं अपने Life Batch में करीबन 15 Lectures लेता हूँ उन 15 Lectures का Duration होता है 4 घंटे That means मैं जब अपनी Practical Life में जब मैं अपने Real Classroom में इनको पढ़ाता हूँ तो मुझे करीबन 60 घंटे लगते हैं इस पूरे FRA को कराने में लेकिन इन 12 घंटे में मैंने कोशिश करी है कि मैं FRA के सारे के सारे Concepts आपको समझा दू और अगर आपने अभी तक FRA नहीं भी पढ़ा तो भी मुझे लगता है कि इस वीडियो की मदद से आप FRA में काफी अच्छा Score कर सकते हो बट मैं एक बद पहले बताना चाहता हूँ कि ये Lectures, Regular Lectures के Substitutes नहीं है ये एक हमारी कोशिश है कि जिन बच्चों ने पढ़ाई नहीं करी है ये जो बच्चों बहुती जवदी से Revise करना चाहते हैं तो वो इन वीडियो की मदद से Revise कर पाएं ठीक है? और ये Lectures Totally Updated है उन बच्चों के लिए जिनका Attempt 2023 में है और अगर आप चाहते हो कि हम आगे भी ऐसे Lectures लेके आते रहे तो मेरी आप बच्चों से एक ए रिक्वेस्ट है कि आप हमें Constructed Feedbacks देते रहिए Now, what is the meaning of Constructed Feedbacks? मुझे नहीं लगता कि मैं कभी भी आपने आपको एक Perfect Teacher बता पाऊंगा मुझे ऐसा लगता है कि एक Teacher के Life में हमेशा उसको Continuously Improvisation की Requirement होती है और मैं भी कोई exception नहीं हूँ मुझे भी Improvisations की Requirement है मेरी बस मेरे बच्चे से एकी Request है आपने किसी से भी पढ़ाई करी हो कोई भी आपका Teacher हो अगर आप मेरे YouTube चैनल के मेरी वीडियो देख रहे हो तो मैं भी आपको अपने बच्चे की तरह Treat करूँगा और मेरी बस मेरे बच्चे से एकी Request है सिर्फ एक Request है कि आप हमें constructive feedback दीजे कहां पर आपको लगता है कि कि इस lecture में कमी थी और जो इक हमारा purpose था कि हम बच्चे का 12 घंटे में पूरा FRA करा सकते हैं तो क्या उसमें हम successful हैं या नहीं है ठीक है और मैं आपसे request करता हूँ कि आप मुझे ये भी बताइए कि next किस topic की उपर हम अपनी वीडियो को ले के हैं मुझे पता है में के लिए थोड़ा से लेट हो गए है बट अगर आप बच्चे लोग हमें support करोगे तो मुझे मैं confident हूँ कि हाँ मैं 100% slavers अपना YouTube पर अप्रोट कर दूँगा ठीक है तो प्लीज मुझे मदद करिए कि अगला topic कौन सा होना चाहिए quants हमने already finish कर दिया है एक बार quants का भी feedback पता दीजएगा और जो दूसरा topic हम लेके आ रहे हैं that is going to be financial reporting analysis ठीक है तो चलिए start करते हैं और एक और चीज़ बोलना चाहता हूँ अगर आप चाहते हो कि हम lecture को थोड़ा सा और जल्दी खताम करें तो यह भी request है कि आप इसे को 1.5 की speed पर भी देख सकते हैं plus इस lecture में मैं किसी तरीके के आपको notes देने वाला नहीं हूँ मलब को हम आपको PDF एकरा नहीं देंगे आपको करना कि जो भी class में PPT कर रहे हैं या जो भी मैं draw board पर लिख रहा हूँ उसको सिर्फ आप copy करते रहे परसे में किसी तरीकी के notes दूँगा रहे और मैं कुशिश करूँगा कि इन 12 गंटे में अगर आप मुझे 12 गंटे अपने दे रहे हैं तो उस 12 गंटे में justification कर पा रहा हूँ और अपका पूरा का पूरा FRA complete करूँगा ठीक है सचली स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रेंट्स तोड़ी यह गोई टू स्टार्ट विर दा न्यू यूनिट जिसका नाम है financial reporting analysis इस यूनिट में क्या सीखेंगे इस यूनिट में हम सीखेंगे कि company के financial statements कैसे बना जाते हैं प्लस उसका हम analysis कैसे करेंगे इसमें मेरे कितने study sessions हैं मेरे 4 study sessions है study session 6, 7, 8, 9 इन 4 study sessions में हम 12 chapters को cover up करने वाले हैं और इसकी total weightage है मेरी 15% है मेरी approach क्या रहेगी सबसे पहले मैं आपको एक broad overview दूँगा financial statements के बाड़े में यह कैसे बनाये जाते हैं किन principles को हम follow करते हैं and then I will start with course study session 8 then मैं 7 कराऊंगा 6 and finally मैं 9th study session आपको कराने वाला हूं अब जैसी मैं word use करता हूं financial statement इन financial statements का मतलब क्या है financial statements का मतलब है कि company को अपना income statement बनाना पड़ेगा balance sheet cash flow statements and notes to accounts इन 4 चीजों को मैं क्या बोलता हूं इन 4 चीजों को मिलके हम कहते है financial statement income statement का purpose क्या है income statement बताता है कि company ने during a period कितने profits on current अब यह period कुछ भी हो सकता है यह 3 months भी हो सकता है यह 6 months भी हो सकता है यह 12 months भी हो सकता है और balance sheet क्या बताता है balance sheet बताता है positions of assets and liability as on particular date example मैंने आपसे पूछा आपकी net worth कितनी है net worth as on date आज आपकी net worth कितनी है कल आपकी net worth कितनी थी income statement period की बात करता है balance sheet as on date की बात करता है cash flow and notes को अकाउंट में थीज़बाद आपका ठीक ऐसा अब income statement बनाने की दो approaches है एक को हम बोलते हैं direct approach and जुछने को हम कहते है multi step direct approach में हम क्या करते हैं इसमें बताते हैं की company की sales कितनी है and एक company के profits कितनी है earning after tax multi step में मैं क्या करता हूं मैं यह चीज़े दिखाता हूं बट तोर तोर के तोर तोर के means इसका please performa लिखेगा I start with sales minus cost of goods sold मेरे पास आएगा gross profit minus other operating expenses of cash nature मेरे पास आया मेरा EBIT EBIT means earning before interest tax depreciation and amortization minus depreciation and amortization EBIT minus minus interest EBIT minus tax EAT EAT So, एक है मेरा direct approach एक है मेरा multi step multi step में मैं EAT पे आ रहा हूं लेकिन इसमें मैं क्या कर रहा हूं आपको खर्चों का break up दे रहा हूं direct approach में मैं खर्चों का break up नहीं दे रहा हूं अगर मैं आपको खर्चों का break up दे रहा हूं तो आप उसका better analysis कर सकते हैं इसलिए हम practical life को कौन्सी आप्रोच फॉलो करते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में ममल् reduction अप्रोच फॉलो करते हैं क्यों यहां पैं आपको खर्चों का break up दे रहे हैं और तभी आप company की valuation कर सकते हो, इसलिए multi step approach एक better approach मानी जाती है, ठीक है sir, अब यहाँ पर मैंने आपको किन-किन खर्चों का break up दिया, एक खर्च को मैंने का cost of goods sold, एक को मैंने का other operating expenses, एक को मैंने का depreciation interest tax, मैंने tax को अलग से क्यों दिखाया, मैंने tax को अलग से इसलिए दिखाया, क्योंकि यह government को belong करता है, interest को अलग से इसलिए दिखाया, क्योंकि debt holders का पैसा, depreciation को अलग से इसलिए दिखाया, because it's a non-cash, अब मेरा आपसे question है, कि मैंने cost of goods sold, और other operating expenses को अलग से क्यों दिखाया, depreciation का logic हमें clear है, interest का logic हमें clear है, tax का logic हमें clear है, मैंने cost of goods sold और other operating expenses को अलग से क्यों दिखाया, ठीक है, तो c u g इसके bracket में अब लिखेंगे, यहाँ पर, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, आप लिखेंगे, product cost, और इसके bracket में लिखेंगे, period cost, और इसका इक और नाम भी है, इसको हम कहते हैं direct cost, और यहाँ पर हम लिखते हैं, indirect cost, ठीक है से, अब इसका भी हम थोई दिर में अंसर करेंगे, अब यह financial statements बनाए कैसे जाते हैं, यह financial statements बनाए जाते हैं, विद गी help of some standards, उस standards का नाम है, एक को हम कहते हैं, IFRS, और एक को हम कहते हैं, US gap, IFRS, International Financial Reporting Standards, यह कहाँ पर लगते हैं, यह पूरी दुनिया में IFRS लगते हैं, सिफ यूएस को छोड़ते हैं, और US में क्या लगता है, US में लगता है US gap, अगर मैं आज इंडिया में बात करो, इंडिया में क्या लगते हैं, इंडिया में लगते हैं, इंडिया में लगते हैं, इस इंडिया और नटिंग बट Akbar-अफर्ट्प, पूरी दुनिया में क्या लगता है, E squad और US में क्या लगता है, US में लगता है मेरा US gap, So these are the standards जो में हमें बताते हैं कि आपको पटिकुलर चीज की accounting कैसे करने वाले मैं आपको accounting standards नहीं सिखा रहा बट मैं आपको principles बताऊंगा जिन principles की ऊपर ये standards बनाए गए है and before अब मेरी किसी भी question का answer करेंगे आप उन चार बातों को mind में रखेंगे ठीक है वो principles क्या है मेरा पहला principle है matching second is accrual third is conservative and fourth is consistent so before to answer any question आप इन चार बातों को mind में रखेंगे matching accrual conservative consistent इनके मतलब क्या है ये अभी हम थोई देल बात देखें ठीक है sir so अभी तक मैंने आपको किन चीजों को logic नहीं दिया है मैंने आपको सिखाने आपको इन चार बातों को ध्यान रखना पड़ेगा एक का नाम है matching एक का नाम है conservative consistent and the actual principles ठीक है साथ अब मेरा आपसे एक और question है आज मेरी class कतम हुए and मेरी class कतम ही तो मैं घर गया and it's a summer season वहन कर गड़ी है और मैं जैसी घर गया मैंने AC को switch on करा और मेरा AC फुट गया अब मैं क्या करूंगा अब मैं electrician को बलाऊंगा electrician आया electrician ने AC को repair करा और उसने मिर से 500 रुपीस charge करे मैं खुश या दुखी I am feeling happy और I am feeling sad घर आया after working a lot एकदम से घर में थी मुझे AC आन चाहिए था AC जैसी आन करा AC फुट गया and electrician को बलाए he charge me 500 रुपीस अभी मैं खुश फील कर रहा हूंगा दुखी Sir you are feeling sad because एक unexpected खर्चा हो गया आपका 500 रुपै कर और जब मैंने क्या electrician को पैसे दिये होंगे क्या मेरी जिब से पैसा गया 500 रुपीस दी अंसर इस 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 इन दी सेकेंड सेनारियो अगें मैं अपनी क्लास का कमी घर जा रहा था और घर जाते जाते क्योंकि मैंना बच्चों को पढ़ाय में भाग खुश था बीच में क्या आया एक औरी का शोरूम आया मैंने अपनी गाड़ी रोकी और एक और दी एस शोरूम से बाइक करी कितने रुपीस की 50 रुपीस और मैं अपने घर चलाए तो यस्टड़ी मेरी जिप से कितने गये थे पांत-स अज मेरी जिप से कितना गया 50 रुपीस मेरा बड़ा सिंपल कोशन कहीं आज मैं मैं हैमए फ्मी कर रहा हूंगा पैसा यहां पर भी गया था यहां पर 500 गयते में दुखी था यहां पर 50 लग गये हैं मैं खुश हूं क्यों खुश क्यों यह नहीं समझा रहा है बढ़ा खुश हूं the answer is yes that means खर्चे दो तरीके के दुख यह तो वो असली में खर्चे हैं या वो क्या है वो assets है और यह खर्चे भी eventually P&L में जाएंगे बट इनको मैंने वर्ड assets क्यों का क्योंकि यह एक particular period का खर्चा नहीं है फिर से समझे आज दो companies हैं एक का P&L account कुछ ऐसा है and at times negative losses में भी थी at times company profit में भी है और एक company है इसका P&L account ऐसा है the submission of 5 years profit यहां पर कितने है 500 और यहां पर में पैसा लगाना चाओगे क्यों इस company में volatility क्या है volatility is less that means मेरा consumer behavior क्या है मेरा consumer behavior है कि में जो volatility अच्छी नहीं लगती जिस company में volatility कम होगी मैं उस company में पैसा लगाना prefer करता है ठीक है अब मेरा बड़ा simple सवाल है जब lawmakers ने यह standards बनाए होंगे IFRS US गया कुछ भी हो वो volatility को reduce करने की कोशिश कर रहे होंगे या volatility को promote अगर volatility हुई P&L accounts में तो लोगों का equity market से interest उठ जाएगा वो चीजों को project नहीं कर सकते हैं उन्हीं चीजों को project कर सकता हूं जो की stable हो तो उन्होंने accounting standards इस तरीके से volatility reduce हो और उनका पूरा कोशिश था कि volatility को reduce करा जाए और volatility को reduce करने के लिए कौन सा principle आया उस पहले principle का नाम है मैंचेंग और matching का मतलब क्या है matching का मतलब है match your expenses match your expenses with respect to your with respect to your revenue अपने खर्चों को मैंने वर्ट के लिए है match your expenses not match your revenues match your expenses with respect to your revenues अपने खर्चों को अपने revenues के साथ मिल आई है okay अब इसका use समझते हैं एक एक ओला ड्राइवर है और एक ओला ड्राइवर ने आज एक कार पर्चेस करें 5 लाक रिपीज और इस ओला ड्राइवर को लगा इस गारी से मैं अब इस गारी से रिवेन्यू मुझे पांच साल तक आने और यह गारी मैंने यूस करी है और यह गारी पांच साल के बाद इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी जीरो हो जाएगी और अगर मुझे लगता है कि इस गारी से रिवेन्यू कमाने वाले हो तो खर्चों को भी क्या करो खर्चों को भी पांच सालों में डिवाइब करो और अगर मुझे लगता है कि इनसे मुझे बेनिफिट ओवर दफीरेट होने वाला है तो इनके खर्चों को भी क्या बुक करो ओवर दफीरेट बुक करो तो खर्चे या तो रिवेन्य एक्स्पेंडिचर है या वो क्या होते हैं क्यापिटलिच इंटिजगोगे अरट क्यापिटलिचल का मतलब है हम उसको बुक कैसे करते हैं इसे इसेट का मतलब होता है इस दिए अरी रिसोर्स जिटर गटा है के फिटर में देवीड दिशाट what is the meaning of liability the meaning of liability means the obligation which will result in cash outflow in the future what is the meaning of asset these are the economic resources which will result in inflow of cash in the future मैं इसको एसेट की तरह दिखाऊंगा और ये एसेट की तरह मैंने क्या दिखाया कार और ओवर दा पीरेट क्या होगा इस कार को में क्या करूँगा डेप्रीशेट करूँगा और ये डेप्रीशेशन भी किसमें जाता है ये भी इवेंचली पीनल में जाएगा और इसको तोर तोर के मतलब दिखाने का पर्पोस क्या था तो डिदीज दी कि आएंगे तो खर्चो को dal CT क करो और अगर आइज बनिफेट मुझे सिर्फ इस पटीकुलर येंट का उसको सीधा इसार दो में लिखे हैं चले जाती लिए खर्चे या तो खर्चे हैं या फिर कर्चे क्या है एसे और यह एसेट भी एवेंचली डेपीरेसिशन की फ़र में कहा पर जाते रहेंगे इंप इन फिर था कि बुप्टेंस अमें माचिक प्रिंसिपल समझ में आए ठीक है, हम volatility को reduce करना चाहिए, तो आज ये जो गाड़ी मैंने लिए 50 लग की, क्या ये भी पेनल में जाएगी, yes, in the form of depreciation, क्योंकि ये एक दिन का खर्चा नहीं है, ये कितने दिन का है, मान के चलते हैं, इसकी life 5 years है, ये 5 साल का खर्चा है, तो हर साल में 10-10 लाग रुपए book expense करता है, ठीक है, समझ में आया, अब, again back to the question, कि मैंने period cost और product cost को अलग से फूर दिखाया, इसका logic मुझे अभी भी समयज नहीं आया, कि sir, इससे क्या analysis हो रही है, जो आपने direct cost और indirect cost को अलग से दिखाया, ठीक है, मैं आपसे अब एक और question कूछता हूँ, My next question is, एक company ने 500 goods produce करें, पासिबल है, येस, एक company ने एक particular year में 500 goods produce करें, पहले year में उने 200 goods देचे, जूसरी year में उने 300 goods देचे, पासिबल है, answer is yes, मेरा बड़ा सेंपल सवाल है, इन इस फिर्स्ट यो, I should book expense for, मैंने बनाए 500 एंट, for 500 units, or for 200 units, I should book an expense for 500 units or 200 units, प्लीस सोचिएगा, मेरे regular face-to-face batch class में, बच्चा क्या answer देता है, बच्चा answer करता है, but 500 is the incorrect answer, P&L should be hit with only the expenditure for 200 units, समझते हैं, year 1, year 2, यहां पी unit sold केतने है, unit sold at 200, unit sold at 300, and I assume that, the selling price per unit is 10 उप्लीस, so यहां पी मेरे sales केतने है, मेरे sales in 2000, मेरे sales in 3000, पिर समने लिखा 1 and 2, यह 200, 300, 2000, 3000, अब जिन बच्चों ने बोला, कि आप 500 units का खर्चा ले लो, मैंने आपे expense लेखा, and I assume that the 4 unit cost is 5 रुपीस, आपने का 500, 500 का मतलब है, multiply by 500 by 5, that would be 2500, फिर आप यहां पे कुछ भी माइनस नहीं करोगे, तो आपके profits कितने आये, आपका profit आया, यहां पे minus 500, और यहां पे आपका profit आया, 3000, और जिन लोगों ने बोला कि, सर, यहां पे आप 200 unit का खर्चा लो, यहां पे आप 300 unit का खर्चा लो, इनका expenditure यहां पे कितना आया होगा, 5 multiply by 2000, और यहां पे आपका expenditure आया, 50 unit, रिजल्टेड आंसर इस 1000, और 50 unit, अब आप बताएं कि वालेटिलिटी किसमें जादा है, वालेटिलिटी, इसमें जादा है, या वालेटिलिटी, वालेटिलिटी, यहां पे जादा, तो lawmaker ने क्या का होगा, lawmaker चाते हैं कि वालेटिलिटी को हमें reduce करना है, उन्होंने क्या का, उन्होंने का हम अपने PN element, तितने से लेंगे, विद अहीट आप 200 units, इन दी पोस्ट यूर, and with a hit of 300 units in the second year, based upon which principle, based upon matching principle, match your expenses with respect to your revenues, अगर 200 unit बेची हैं, तो सिफ 200 unit ते ही कर्चे book हो, सर बट मेरी जब से तो 15.500 रुपए गया है, बिल्कुल बानता हूँ कि आपकी जब से खर्चे सो रुपए गया, सर फिर आप कैसे इसको record करेंगी, अब आपकी जोड़े, मेरी जब से पैसे कितने गया, मेरी जब से 2500 गया, और खर्चे या तो खर्चे हैं, या फिर खर्चे क्या है, खर्चे asset है, इस बिलांस तो 500 उनिट आपने 200 बेचाँ, और आपने हम तो 300 उनिट सोल का, मैं क्या करूँगा, मैं 1000 को PNR में दिखाँगा, as cost of goods sold, और इस 1500 को क्या दिखाँगा, assets में, as खर्चा 25 का ही हुआ है, खर्चे या तो खर्चे हैं, या फिर खर्चे assets है, 1000 रुपय का खर्चा में काँ पे लेके जाऊँगा, in the PNL account, and 1500 को काँ पे लेके जाऊँगा, as asset under inventory, कल जब ये 1500 बिकेंगे, तो ये asset में से हट जाएंगे, और कहाँ चले जाएंगे, PNL में अच्छा, तो क्या asset भी इवेंचिली PNL में जाने वाले हैं, the answer is, okay, अब, significance क्या थी, needed cost and product cost, the significance is, यहां पे लिखेगा, direct cost, and यहां पे लिखेगा, indirect cost, यहां पे लिखेगा, the significance क्यासी, it is based on, merchant, यहां पे लिखेगा, this is the significance, okay, अब में अप्को एजाएंपल देता हैं, that what is the meaning of a direct cost, what is the meaning of indirect cost, वो सारे के सारे खर्चे, which are directly, related to, manufacturing of goods, is known as direct expenditure, and वो बागी सारे के सारे खर्चे, जो indirectly involved है, उनको हम indirect expenditure क्याते हैं, example, मैं आप से पूछोगा, raw material, direct, indirect, direct cost, labor, direct, indirect, पता नहीं, पावर, direct, indirect, electricity, direct, indirect, freight inward, direct, indirect, freight outward, direct, indirect, बागी सीपे नहीं समझा रहे, मैंने का वो सारे के सारे खर्चे, जो गुट्स को बनाने के काम आते हैं, वो direct, पहले एक्जाम्पल, raw material, raw material था यह थिम्स, अभी बच्चे कह रहे होंगे, direct, second word मैंने उस करा, labor, labor, labor वो लोग होते हैं, labor की category में, accounts में labor उन्हें कहते हैं, जो factory में होते हैं, जो goods को बनाने में use हो रहे हैं, उन लोगों की wages वगेरा को, so wages, labor, यह क्या है, direct, तो मैंने word उस करा, employees, employees का मतलब होता है, वो लोग, जो offices में काम करते हैं, आज अगर reliance है, reliance की एक refinery एक जाम लगर में, उस refinery में जो लोग काम कर रहे हैं, वो सारी के सारी क्या है, accounts point भी सो उन्हें सब को हम क्या बोलेंगे, labor, similarly, Mukesh Ambani कहां बैठते हैं, उनके Mumbai के corporate office में, he is not involved with the manufacturing of the goods, लोगी refinery of oil, उसको हम क्या बोलेंगे, influx, फिर मैंने word क्या use करा, power, तो यह क्या हो गया, indirect, मैंने word क्या use करा, power, power का मतलब होता है, वो खर्चे, जो factory से related है, direct, electricity के एक्स पनीचर, for the factory, हम word क्या use करते हैं, power, office के electricity के लिए, हम word क्या use करते हैं, electricity, it would be, indirect, freight, inward मैंने यूज करा, and then मैंने यूज करा, freight, outward, आज, let us assume, मैं एक पानी की बोटल बनाता हूं, और पानी की बोटल का जो cap है, वो मैं आउट्सोर्स करता हूं, अब वो cap, जब मेरी factory में आया होगा, तभी वो बोटल बनी होगी, freight, inward, जब वो आया, वो cap मेरी factory में, मैंने कुछ logistics वाले की expenditure करेंगे, जब तब वो cap नहीं आये, क्या मेरी बोटल बन सकती है, the answer is no, freight, inward, would be direct, freight, आज मेरा product ready है, अब मैं क्या चाहता हूं, मैं अपने dealers के पास इन products को भीजना चाहता हूं, मुझे उनको भी logistics के expenditures करने पड़ेंगे, freight output कब होता है, जब वो goods बन चुके है, अगर goods बन चुके हैं, वो सारे के सारे खर्चे क्या होंगे, वो सारे के सारे खर्चे वोट भी indirect, इस वोट भी direct, इस वोट भी indirect, storage, storage of inputs, इंडिरेक्ट, storage of finished goods, इंडिरेक्ट, आज, let us assume, मेरी गारी बन दे है, मैं मारुती सुजूर की, मैंने गारी की manufacturing कर दी, अब ये जो गारिया बन जाती है, मैं क्या करता हूं, इन गारीं को मैं रखता हूं, अपने वेरहाउस में, उस वेरहाउस का रेंट, इंडिरेक्ट, आज मुझे कोई inputs चाहिए, ओन इंपोर्स की storage के लिए मैं कुछ रेंट दे रहाँ, वोट भी इंडिरेक्ट, and what is the significance of this डिरेक्ट औ इंडिरेक्ट, direct expenditures are based upon matching concept जितने units बिके सिर्फ प्रोराटा बेसे पर उतने ही खर्चे मेरे PNL में जाने वाल है in case of indirect expenditure उनकी वजह से कोई भी SST बनता हो डिकली के डिकली कहां जाते हैं वो सीधा सीधा मेरे PNL अकाउंट में जाने जाते हैं this was the significance of product cost and the period cost. Product cost are based upon जितने units आपने sold करें हम PNL में सिर्फ उतने का हिट लेने वाले and period cost का मतलब है कि हम कोई भी प्रोराटा नहीं करेंगे हम सीधा का सीधा उन्हें PNL में लेके चाहिए ठीक है अब normal waste आज आप कोई में लेके साजियों I am into the business of manufacturing of curd और थोड़ा बात milk का वेस्ट हो जाते है normal wastage would be direct abnormal wastage would be direct normal direct abnormal into storage of inputs would be direct storage of finished good would be in चीचे सा समझ में आया तेक बड़ फिर से मैंने direct को इसलिए दिखाया अलग से because it is based upon matching principle इसको अलग से इसलिए दिखाया क्योंकि matching concept के पर based नहीं है depreciation को अलग से दिखाया इसलिए अलग से दिखाया because it is a non cash expenditure इंट्रस को अलग से इसलिए दिखाया क्योंकि यह debt के खर्चे थे टेक्स को अलग से इसलिए दिखाया क्योंकि यह government को belong और मेरे किसी भी question का जवाब देने से पहले आप इंग चार बातों का ध्यान रखेंगे अभी सिर्फ मैंने आपको एक ही concept सिखाया जिसका नाम है कि समझ में अब एक छोटा सब बैलेंशिट का परफॉर्मा भी देखते हैं दिन थोड़ी सी बात हैं कैश लो के बारे में करेंगे अपना फॉर्स चाप्टर स्टार्ट करूंगा जो की है कि बैलेंशिट कि लक्रप्प्र मैने लिखा लिपीजिज यह मेरे स्ट है लियाबिल्टीज में मैने लिखा अक्विटी डेग करेंक प्सेशिश और निया खुटिज्टर्फेरों इटिवीटस्ट इटविड़ों मैंने 4 parts में divide करा, इनको में क्या बोलता हूं, working capital, इसको में क्या बोलता हूं, sources of funds, and ये मेरे क्या है, non-coming services, ये eventually कहां पे जाएंगे, ये eventually P&L में जाएंगे in the form of services, liabilities का मतलब क्या है, these are the obligations which will result into output of cash, these are the sources which will result into inflow of cash in the future, ये इक मेरा balance sheet का परकारम है, and the last one is cash flow statement, अब उपर जो आपने P&L account बनाया था, वो P&L account किसकी उपर based था, एक और principle है, जिसका नाम है, accrual, तो जो भी आपने अभी उपर P&L account बनाया, it was based upon an accrual principle, accrual का मतलब क्या है, accrual का मतलब है, let us assume, आज कुछ खर्चा होगा, और उस खर्ची के लिए मैंने पैसा नहीं दिया, खर्चा हो गया है, P&L में बुक करो, accrual का मतलब है, we are least bothered की cash transaction हुई है या नहीं हुई है, अगर originally आपका कुछ expenditure होगा, आपने पैसा नहीं दिया, so we are least bothered आप P&L में उसका hit लो, similarly, आज मैंने किसी बंदे को goods बेच दी, पैसा नहीं आया, goods बेच दी है, ownership has been transferred, आप sales को बुक करो, मैंने का sir, बट पैसा नहीं आया, उसको क्या दिखा दो, डिक्टर्स दिखा दो, किसी बंदे से raw material खरी दे हैं, उसको अभी तक payment नहीं करी है, payment नहीं करी है, तो accrual का मतलब क्या है, कि we are lease bother की cash, cash की transaction हुई या नहीं, अगर आपने किसी बंदे से goods purchase करने थे, payment दे नहीं है, बुक करो, कुछ किसी को sale करा हुआ है, पैसा आना है, अगिन उस entries को आप बुक करोगे, या lease bother की पैसा आया है, या नहीं है, cash flow statement क्या बोलेगा, cash flow statement बोलेगा, कि एक period में, during a period, एक company नहीं कितना cash कमाया, और वो जो cash कमाया है, आपको three activities से दिखाना है, वो three activities कांसी है, एक को बोलेंगे cash flow from, operating activities, एक बोलेंगे cash flow from, investing activities, और एक बोलेंगे cash flow from, financing activities, इन तीन activities से आपको दिखाना है, financing का मतलब क्या होगा, financing का मतलब है, ये दोनो, ये दोनो financing के पार्ट है, ये investing का पार्ट है, और ये operating का पार्ट है, equity debt, financing, fixed assets, investing, working capital would be the part of operating, investment, मेरा बड़ा simple सवाल आगया, मान के चलते ही, law makers थी क्यों उखा कि आपको operating, investing, financing से अलग-अलग तीन activities से दिखाना पड़ेगा, मान के चलते ही, एक company का last year cash flow, from operating activity was zero, ये भी zero था और ये भी zero, ये भी zero, ये भी zero, and this year they have earned 100, cash flow from investing is 100 करो, cash flow from financing is 100 करो, as a investor, आप खुशो ये दुखियो, last year company का cash flow from operating activity was zero, this year 100 करो, ये दुखियो, investing से भी zero था, अब 100 है, खुश ये दुखियो, financing से भी zero था, अब 100 है, खुश ये दुखियो, sir हम तो तीनो situations में खुश है, फिर lawmakers ने कहा ही क्योंकि आपको तीन activities में दिखाने की ज़़ुरत है, तीन भागों में, अगर आप तीनों ही सेनारियो में खुश हूँ, समझ नहीं आया, समझते हैं कि lawmakers ने क्यों का कि आपको operating, investing, financing तीन अलग-अलग activities से दिखाने की ज़़ुरत है, मान के चलते हैं, मेरा CA cleared हुआ, मेरा CA cleared हुआ, अब अब 2 साल तक मेरी नौक्री नहीं लगी, तो eventually मेरी नौक्री लगी दो साल बात 20,000 की, और जिस ही 20,000 की नौकी लगी में घर आया मे को अपनी फिर्स सालरी मिली मैंने अपने अपनी ममी को 20,000 एपीस देखी मामा खुष यह दिखे मामा खुष तुझी मेरी फिर्स सेलरी आई है अब हुआ क्या अगें इस सेनार्यो में नौकी लग लग लिए again another scenario मेरी job नहीं लग लिए मेरी ममने मेर से पूछा विकास तरी नौकरी लगती क्यों नहीं है मैंने का ममी भी problem is that कि हर इंटेव्यू में मेरे को जाने के लिए मेरे पास कोई वेहिकल नहीं है में बसले जाता हूं मैं इंटेवी में लेट पहूंचता हूं में इंटेवी में अब में क्राक कर Woo और में मैं अबको घर तके आप में कोIt Ak dyeweaver लेजे नहीं है मैंने का आप Activa ले दोगे मैं हर इंटर्वी पर टाइम पर जाऊंगा में पर प्रेशर बिल्ट ले होगा एंड में इंटर्वी इसको क्रैक कर लो मैंने का ठीक है मैं तेक अक्टिवा ले देते हैं लेकर तेक जाब पका लगीगी मैंने का हाँ ममे ने में मंठे क्पिटी थाउजन रूपीश के ही है एक एक अक्टिवा लेकर इन धेक का करा वही विकास अगले दिन गया तो रोल बाग में आप लक्राम को बेच आँ कि अक्टिवा को बीच ओ 20 थाउजन रूपीश को ले और आया मम्मी के हात के में मां त्येलो आज आपने एसेट बेचा है माम्ही आपको जूते मारेगी बट 20,000 पे तो मिल रहे हैं अपने एसेट बेचा है that means बड़ेज़ांग से अगर एसेट इंक्रीज होते हैं तो पैसा जाता है लाइबिल्टी इंक्रीज होती है तो पैसा आता है समझते होता है एक बंदा आपको कहा रहा है कि आपसे मुझे 100 रुपे लेने हैं अब वो कहा रहा है मुझे आपसे 200 रुपे लेने हैं तो इस during the period क्या हुआ होगा आपने 100 रुपे यह होंगे कि जब liabilities increase होती है पैसा आता है कि लास्ट की यह आपके पास कोई भी कार नहीं थी और अब वोड़ें मेरे पास 100 रुपी कार है तो इस साल में ऐसा क्या होगा इस साल में आपकी जेव से 50 रुपए गाये होगा जब एसएड इंक्रीज होते हैं पैसे जाते हैं जब liabilities इंक्रीज होते हैं पैसे आड़ें और अभी मैंने आपको क्या बोला था इन से related सारी की सारी activities क्या है investing और investing से अगर cash inflow आ रहा है that means आपने क्या कर रहा है आपने assets को बेचा है पिर से समझते हैं operating का मतलब है आपने operations के थूरू पैसा कमाया investing का मतलब है आपने assets को बेच के cash कमाया आप कभी भी नहीं चाहते हो कि company का cash flow from investing activity positive आपने अगर पॉजिटिव आ रहा है that means company अपने assets बेच लिए और अगर company अपने assets बेच लिए है उसके going concern पे बहुत बड़ा question mark होता है company तुमारा काम था है assets की help से sale करना तुम आज अपने assets बेच रहे हो could be possible कल को तुम रख जाए it will be a great question on the company's going concern operating से आप हमेशा क्या चाहते हो positive investing से आप क्या चाहते हो negative not positive financing से debt increase होना inflow मैं जब छोटा होता हूं मुझे पैसे की requirement अभी company size is small initially there would be a requirement of capital initially I want that there should be a cash flow from financial equity cash flow that means मैंने लोगों से debt लिया equity raise करा but over the period जैसे जैसे मैं mature हो जाऊंगा I want cash flow from financial activity to be negative का मतलब मैं लोगों को पैसा उनका वापस कर जाओ शूरू में पैसे की requirement है पैसा low but over the period जैसे आप mature होते जाओगे I want cash flow from financing activity to be fit P&L account किस basis पर बनाया जाता है accrual पे तो lawmakers ने का आपको एक और statement बनानी पड़ेगी जिसका नाम होगा cash flow statement इस statement में आप तीन भागों में divide करके बताऊगे कि company नी operating investing financing से कितना कितना cash कमाया और इसकी significance यह है आप अमेशा चाहते हो cash flow from operating activity to be positive you always want cash flow from investing activity to be negative negative signifies कि आप assets को खरीद रहे हो and financing सब क्या चाहते हो initially you want to be positive positive का मतलग कि company debt raise कर रहे है but over the period you want to be reduced negative हो जाए वो negative signify करेगा कि आप लोगों का debt रहे है चीक है so broad था जिसमें मैंने आपको बताया income statement क्या है balance sheet क्या है cash flow क्या है so now friends we are going to start with a chapter inventory और inventory के खर्चे आपने देखे कि एक मेरे cost of good sold चला जाता है और दूसरा खर्चे मेरे क्या बन जाता है मेरा asset बनता है जिसको हम नाम देते है inventory it was based upon which principle यह matching principle के accordingly हमें यह bifurgation करा अब मान के चलते हैं एक company का यह first year of operation है and company ने कितने goods बनाए company ने 500 goods बनाए and company ने 200 goods उसमें से बीचे the company has incurred the falling cost raw material 10,000, labour 5,000 office rent 50,000 अब आपको इसकी accounting करने है फटा फट बताइए इन में से कौनसा मेरा direct है कौनसा indirect है raw material डिरेक्ट expenditure labor डिरेक्ट office rent indirect indirect expenditures का क्या होता है indirect expenditures देख लिए मेरे पेनल अकाउंट में चले जाते है and जो direct expenditures होते है उनको मैं match करता हूं कि मैंने कितने units बेचे है जितने units बेचे है वह वाला खर्चा मेरा COGS बन जाता है and balance मेरा inventory बन जाता है मेरी balance sheet ने बिखाई देगा as inventories so ये वाला जो 50,000 ही ये कहां जाएगा this 50,000 ये मेरा बन गया other operating expenses of cash nature और ये जो मेरे 15,000 खर्चा जिसको मैं direct expenditure बोल रहा हूं इस खर्चे को मैं दो parts में divide करूंगा so मेरा direct expenses कितने के हुए मेरे direct expenditure है 15,000 and this 15,000 belongs to 500 units अब इस 15,000 को मैं दो parts में divide करूंगा एक को मैं बोलूँगा COGS और एक को मैं बोलूँगा inventory खर्चे या तो खर्चे है या फिर खर्चे क्या है खर्चे assets है अब इस bifurgation को करने के लिए मेरे पास three methods है मेरा first method है FIFO first in first out second is average and third is मांके चलते है मैंने two units produce करे at the rate two rupees per unit मैंने four units produce करे at the rate four rupees per unit and मैंने six units produce करे at the rate six rupees per unit मेरा total expenditure कितना आ रहा है यहां पर मेरा total expenditure होगा four sixteen thirty six and अगर आप submission करेंगे तो यह आपको कितना आएगा इतने units sold करें है इतना बेचा इन चार unit में इसे मैंने three units बेचती है तो मेरी costing क्या है two into two and three into four this would be four this would be twelve so summation कितना हुआ sixteen inventory का मतलब है जो बच गए है वो last वाले lot से बचा है जो माल पहले बना वो पहले बेका मेरे पास बच क्या गया है मेरे पास एक unit बची है जिसका rate क्या है four rupees और मेरे पास six units बचे है जिसका rate क्या है six rupees four thirty six कितना आया 40 और इन दोनों का summation 56 so इसमे मने क्या माना जो गोड्स पहले बने वो पहले बिक्या my next method is average मेरे 56 units 56 rupees incur करा और यह 56 rupees incur करके मैंने कितने units बनाए मैंने 12 units बनाए मेरे पर unit expenditure कितना होगा मेरे पर unit expenditure आ गया 4.67 मैंने कितने units बेचे हैं 5 तो 5 multiply by 4.67 and मेरे inventory कितने होगा total 12 units ते 5 बेच दिये तो मेरे पर unit 7 multiply by 4.67 इसको अब solve करिये यह आप का आएगा 33 and this would be 23 again summation मेरे कितना आएगा summation would be 56 and the last method is leafo leafo बोलेगा जो goods बाद में बने वो पहले बिके मैंने कितने units बेचे 5 और वो 5 units मैंने कहां से बेचे वो 5 units मैंने इस lot से बेचा यहां पर unit cost कितनी आ रही है 5 rupees oh 6 rupees मैने कितने unit बेचे 5 तो total cost total cost मेरा आया 5 multiply by 6 30 मेरे पास कितने units बच गए 2 into 2 4 into 4 and 1 unit बच गए at the rate 6 rupees 4 16 and this will be 6 अगरा हम summation करेंगे 10 26 26 26 plus 30 again equal to 56 that means अगरा है मेरे पास 3 तरीके को एक का नाम ता fifo एक का नामे is average fifo मांना है जो पहले बने वो पहले भी कि लीफो मांता है जो बात में बने वो पहले भी कि average का मतले है मैंने average costing निकाल के उसको back for gift करा है अब बड़े ध्यान से एक देखने वाली चीज़ है कि मेरे given example में scenario क्या था मेरे given example में there was a scenario of rising prices पहले price 2 रोपीस था फिर 4 हुआ फिर 6 हुआ और एक बर मैं अपने answers की समय लिखना चाहता हूं कि मेरे answers क्या-क्या आए तो यहां पे मैंने लिखा particulars यहां पे रिखा Cogs और यहां पे मैंने लिखा inventory default, average, leaflet यह मेरा answer 16 20 यह और 40 यहंपर 23 33 यह मेरा 30 था, यहmy activities चुआ मरे अन वे भारि putting के अंसर आ रहे हैं, वो in between FIFO and LIFO आ रहे हैं, 23 pulse between 16 and 30, 33 pulse between 26 and 40, और मैं एक graph बनाना चाहता हूँ, यह graph क्या signify कर रहा है, यह graph signify कर रहा है price per unit और यह units, और यह कौन से सेनारियो था, यह rising prices सेनारियो था, यह rising prices, एक जगा मैंने लिखा FIFO और एक जगा मैंने लिखा, लीट, और इस पूरी price multiply by unit total खर्चा के इतना आ रहा था, यह total खर्चा आ रहा था, मेरा, 56 पूर्पीस इं बोड़ी सेनारियो था, FIFO ने का, जो goods पहले बने वो पहले बिके, यह कहां चले गए, custom books हो, और यह कहां चला गए, यह मेरा, inventory बने, और मानके चलते हैं, यह evaluation में सीखेंगे, कि आपको comparable companies चाहिए होती है, और मानके चलते हैं, आप LIFO method follow कर रहे हैं, और आपकी comparable company FIFO follow कर रहे हैं, और अगर आपको दो लोगों में comparison करना है, तो the comparison should be apple to apple, by apple to apple I mean is, कि दोनों के method same होने चाहिए, अब मानके चलते हैं, एक company FIFO follow कर रहे हैं, और आप LIFO follow कर रहे हैं, क्या वो comparison apple to apple है, the answer is no, अब मैंको बड़े ध्यान से आप बताईए, कि अगर मैं FIFO follow करता, और मानके चलते हैं, मेरी comparable company LIFO follow कर रहे हैं, बड़े ध्यान से देखेगा, 56 की ही बात चल रहे हैं, in case of rising prices, यह rising prices, 56 को भाई forget कर रहे हैं, अगर मैं FIFO method follow करता, in comparison to LIFO method, मेरे PNL में खर्चे क्या जा रहे हैं, जादा या कम, मेरे PNL में खर्चे कम जा रहे हैं, अगर PNL में खर्चे कम जा रहे हैं, तो मेरे profits जादा, मेरी inventory जादा है या कम है, मेरी inventory in comparison to this, जादा है, फिर से समझते, rising prices का scenario है, और FIFO बोलता है, जो goods पहले बने वो पहले भी तो है, मेरे PNL में क्या जा रहे हैं, ये, FIFO में, LIFO बाले के PNL में क्या जा रहे हैं ये, मेरे खर्चे कम या जादा, मेरे खर्चे कम, अगर में फिफो फॉलो करता हूं, in scenario of rising prices, my profits would be higher, my inventory values would be higher, क्या ये सच है हैंपर, फिफो के case में, inventory values higher, answer is yes, and cost क्या कम आ रही है, yes, cost कम का मतलब क्या है, cost कम का मतलब है, क्या है कि मेरे profit वह जादा आए, ठीक है, अगर आप question आपको रिटा पूछे, question अगर आपसे पूछे, कि ये declining prices हैं, अग ये, मेरा initial वाला portion कहा जाता है, फिफो के case में, cost of goods sort, और ये वाला portion, inventory, लीफो के case में, ये वाला inventory, inventory, और ये वाला cost of goods, ये मैंने लिखा लीफो, ये मैंने लिखा fee, और मानके चलते हैं कि आप FIFO method को follow करते हो, अगर आप FIFO method को follow करते हो, आपके PNL में खर्चे जादा जा रहे हैं काम, जादा, तो आपके profits काम, और अगर आपके खर्चे जादा रहे हैं, तो inventory की value क्या होगी, inventory की value would always be low, at the end of the day, आपके P6 to P2 को ही back or gate रहे हैं, ठीक है sir, हमें समझ आया, कि अगर मैं FIFO follow करता है, ये लीफो follow करता है, तो मेरे P&L में और मेरे inventory value में क्या-क्या फड़क आने वाले हैं, राइजिंग प्राइजिस हैं, तो P4 की case में profit ज्यादा, inventory value ज्यादा, declining prices हैं, तो P4 की case में profits का inventory value ज्यादा, ठीक है sir, और कभी भी question आएगा, तो आप क्या करेंगे, कि आप हमेशा graph बना देगा, ठीक, अब, तीन methods से, IFRS कहता है, कि, आपको FIFO allowed है, आपको average method allowed है, आपको average method allowed है, बट आपको LIFO allowed नहीं, और US gap कहता है, कि आपको तीनो methods allowed है, FIFO, LIFO, and average. However, IFRS कहता है, कि आपको LIFO method allowed नहीं है, अब यह principles and standards है, यह आपको याद करने पड़ेंगे, and at the end of the day, बच्चा confused हो जाता है कि IFRS क्या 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 था, So, I would appreciate, कि आप अपने register के, जो last two pages है, वहां पर आप heading दीजिए, difference between IFRS and US gap, और मेरा first difference क्या है, inventory valuation को लेके, तो वहां पर आप लिखिये, inventory is valuation, IFRS के लिए आप लिखिये, FIFO and average is allowed, LIFO not allowed, US gap में आप लिखिये, FIFO, LIFO and average method, तीनों के तीनों आपको क्या है, allowed है, मैं आपकी summary पूरी बनवा दूँगा, at the end of the day, आपके सिभी summary को ही revise करना होगा, so that आपको confusion ही होनी चाहिए, कि IFRS क्या कहता है, और US gap क्या कहता है, and अगर आपका question silent है, तो आप हमेशा क्या मानेंगे, आप हमेशा मानेंगे, if question is silent, आप हमेशा मानेंगे किस की बात करना है, वो IFRS की बात करना है, ठीक्या, ठीक्या, अब, अब, एक और concept है इससे related, जिसको हम कहते हैं, perpetual accounting and periodic accounting, बड़े जहांसे इस example पर देखिए, इस example में आपने का, मैंने 5 units sold करें, मेरा आपसे सवाल है, यह 5 units आपने कब बीची, अगर इहांपे मैं dates assign करूं, लेके सिजिए मैंने यहांपे लिखा 1th January, माना कि आपने यह units बेचे हैं, just for the sake of simplicity, 31st January, इस example में आपने माना कि यह, जो 5 units आपने बेचे हैं, यह 5 units आपने बेचे हैं, as on 31st January, इस accounting को हम क्या कहते हैं, इस accounting को हम कहते हैं, pre-ordic accounting, periodic accounting का मतलब है, कि मैं अपने inventory register को अपडेट करता हूं, मैं अपने inventory register को अपडेट करता हूं, 31st January को, 31st January तक मैंने यह units बना लिये थे, और मैंने का 5 unit बेचे हैं, अपने inventory register को अपडेट करता हूं, at the end of every month, अब मानके चलते हैं, कि मैंने यह goods बेचे थे, as on, 6th January, और अब मुझे accounting कैसे करनी है, अब मुझे perpetual accounting करनी है, perpetual means, मेरा inventory register regular basis पे अपडेट होता है, मैं इसी example को वापर से लिख हूं, मैं लिखा, 1st January, 2 units, at the rate 2 rupees per unit, 4th January, 4 units, at the rate 2 rupees per unit, at the rate 4 rupees per unit, and, 4 units, at the rate 4 rupees per unit, and, 1st January, 6 units, at the rate, 6 rupees per unit, and, मनी क्या करना, मनी 6th January put, 15 units बेचे, मनी 6th January put, 5 units बेचे, 5 units बेचे, बेचे, मैं यहां की बात करना, अब मुझे क्या कैसे अकाउंटिंग करना है, अगेन मेरा खर्चा केतना हुआ, 4, 16, 36, मेरा खर्चा 56 rupees है, और मुझे बाइफर्गेट करना है, बट अब मेरा inventory update कैसे हो रहा है, अब मेरी जो accounting हो रही है वो, Perpetual हो रही है, that means, continuous accounting हो रही है, उसे पहले मैंने कौन से accounting करी थी, periodic, periodic means, मैं अपने inventory register को कब update करता हूँ, मैं अपने inventory register को at the end of the month, update कर रहा था, और यहां पे मैं inventory register को कैसे update कर रहा हूँ, continuously, अब मैंने वापर से लिखा, 34, 56 rupees को bifurgate करने, जो goods पहले बने वो पहले बिक्र, मैंने कितनी units बेचे, 5 units, तो वो 5 units क्या होंगे, 2 यहां से होंगे, 3 यहां से, मेरा answer क्या है, 22, 4, 3 into 4, 12, 16, I am left with, 1 unit, 4 rupees, 6 units, 6 rupees, तो मेरा answer क्या है, 40, average की case में, मैंने कितने रुपी स्पेंड करे, 56, एक portion क्या होगा, PNN, CLGS, और एक मेरा होगा, inventory, बड़े घ्रान से बेखे ला, मैंने 5 units बेचे, अब इन 5 units की costing में कैसे निकालूंगा, इन 5 units की costing के लिए, मैंने लिए 4, 16, कितने हैं ये, 20 rupees, और इन 20 rupees कितने units पे हैं, 6, 6, सो पर unit cost कितना आया, मेरा पर unit cost आया 3.33, मैं यहां पे आया, मैंने यहां पे लिखा, 3.33, multiply by, 5, answer कितना आता है, 16.67, अब मेरे पास कितनी unit बच गए हैं, मेरे पास सिर्फ एक unit बचा है, और इस एक unit का, कितना cost आ रहा है, 3.33, फिर से मैंने 6 units produce करें, और इन 6 units का cost कितना आ रहा है, 36, 36, तो मेरे पास inventory कितनी होगी, 7 units, और अब costing कितनी आईगी, 39.33, मैंने यहां पे क्या लिखा, यहां पे मैं लिखा, 1, कितने कता है, 3.33, and 6 into 6, 3.33, 36, 39.33, अंसर क्या अभी भी 56 आता है, the answer is yes, लिफो के केस में, मैंने 56 रुपी स्पेंट करें, एक portion मेरा क्या हो जाएगा, cost of goods sold, एक portion मेरा क्या होगा, Inment, अब बड़े धान से देखें, मैंने 5 units बेचे, अब यह 5 units जो मैंने बेचे, पहले मैं क्या मन रहा था, यह 5 units मैंने यहां से बेचे, बट अभी तक तो यह बने ही नहीं है, तो यह 5 units अब कहां से बेचे होंगे, यह 5 units, 4 units यह बेचे, और इन 2 units में से 1 unit बेचे, Hadn't been a periodic system में क्या मान रहा था, यह 5 units कहां से बेचे, यह 5 units इन 6 units से बेचे, बट क्यूंकि यह perpetual accounting चल रही है, तो यह 5 units अब बेचे कहां से होंगे, इन 4 units में से, मैंने लिखा, 4 into 4, and 1 into 2, this would be 16, this would be 2, अब मेरे पास कितनी units बचे होंगे, मेरे पास 6 units बचे हैं, 6 rupees के rate से, and मेरे पास 1 unit बचे हैं, 2 rupees के rate से, this would be 2, this would be 36, answer would be 30, कितना आएगा, 18, एब बचेक कर लिजे कहां, submission 46 आ रहे, the answer is yes, वापस से मैंने समडी बनाए, मैंने लिखा particulars, यहांपे मैंने लिखा, COGS, और यहांपे मैंने लिखा inventory, Q4, Average, and Lute, Q4 की case में आपका answer आया था, 16,40, यहां पर आपका है 16.67, 39.33 और यहां पर आपका अंसर आया था 18 अब इसका क्रक्स क्या है इसका conclusion है बड़े ग्लान से देखेगा अपने answers को 16,40, 16.67, 39.33, 18,38 आपके answer बीट भी periodic accounting और perpetual accounting FIFO के case में आपका answer सेम हो गए, FIFO के case में यहां पर भी 16 है, यहां पर भी 40 है, बीट भी 40 है, बीट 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 है, however, average की case के answer change हो गए और आपके लीफो के answer चेंज हो गए और आपके लीफो के answer गए तो conclusion क्या है Looking if the answer under FIFO Method would be mean same irrespective you are following periodic accounting, periodic means after a particular period or perpetual accounting system. However, the answer in case of lethal and average method is required. So, first of all, I will revise that I will cover 4 concepts. First, I will say that the direct expenditures are directly in my PNL, and the direct expenditures are directly को मैं based upon matching concept जितने units में बेचे हैं सिर्फ उसी को हिट लेता हूँ P&L में बाकी में अपनी EVP बना दे। अब इस bifurgation को करने के तीन तरीके थे एक का नाम था FIFO, एक का नाम था Average, एक का नाम था Leapho, फिफो का मतलब का है जो goods बाद में बने वह पहले बे, कि Leapho का मतलब का है जो goods बाद में बने वह पहले बेचे अगर rising prices का scenario है तो फ्वेफो में खर्चे कम जाते हैं अगर FIFO में खर्चे कम जाते हैं, in comparison to Leapho, that means उनके profit जादा यद उनकी inventory की value भी जादा, फिर मैंने आपको का there are two systems जिसमें आपकने inventory register का update कर सकते हो एक काम बोलते हैं perpetual, एक काम बोलते हैं pre-ordid perpetual का मतलब है कि आपका जो inventory register हो regular basis पर update होड़े pre-ordid का मतलब है कि आपका एक particular period के बाद inventory register update हो रहा है the answer for LIFO would remain same, विट भी perpetual, विट भी pre-ordid however the answer in case of LIFO and weighted average would cheat, ठीक है, आगे चलते हैं एक और method भी होता है, जिसकों बोलते हैं specific identification method, यह method हम कब use करते हैं, जब मैंने goods जो बेचे, वो हर good अपने में unique good है example, आज मारूती के पास भाँज़ादा cars है, मानके चलते हैं मारूती ने auto गारे produce करे, और मारूती ने कितनी auto बनाए, three auto, three goods produce करे और क्या यह तीनों गारिया अपने में unique है, the answer is yes, हर car का एक क्या होता है, chases number होता है, engine number होता है, that means these are the unique number per vehicle, आज auto मानके चलते हैं, एक लाख auto है, तो इन एक लाख auto के हर एक का engine number, chases number सब different होगा, specific identification हम क्या करते हैं, जो books विके, उनकी costing वो book कर लेते हैं, और जो books नहीं विके, उसको अपने inventory में अपना book, so in totality मेरे पास कितने method हैं, PFO, LIFO, average and specific identification, IFRS LIFO का allow नहीं करता, और US gap मेरे 4 methods को allow करता, कि, now friends, मुझे आपको कांसा concept सिखाना है, और मुझे आपको concept सिखाना है, LIFO reserve का, हमने ये चीज़ देखी कि, जो LIFO method है, वो मुझे कांपे allowed है, LIFO method is allowed under US gap, और अब एक concept आएगा, LIFO reserve का, उससे पहले, अगर मैं अपना original answer देखते, कि मेरे answers क्या आ रहे थे, तो LIFO की, FIFO की case में मारा answer था, cost of goods sold 60, inventory 40, and LIFO की case में मेरे answer आ रहे थे, 30 and 26, इमका summation कितना है, इमका summation 56 आ रहता, अब US gap क्या कहता है, US gap कहता है, कि हर वो company, जो LIFO method को use करेगा, उसको LIFO reserve disclose करना पड़ेगा, तो मैंने पूछा, what is the meaning of LIFO reserve, LIFO reserve का मतलब क्या है, कि, जो भी आपकी inventory की value आ रहे है, as per LIFO method, इस में, मैं क्या add करूं, कि वो क्या बन जाए, कि वो inventory बन जाए, अब मेरे original answer को देखिए, मेरे original answer की case में, LIFO की inventory कितनी थी, 26, FIFO की inventory है, 40, मैंने आपसे क्या पूछा, मैंने आपसे पूछा, कि मैं 26 में क्या add करूं, कि वो 40 बन जाए, आपने का, कि सर, आप इसमें कितना add करिए, आप 14 add करिए, और उस 14 को मैंने नाम क्या दिया, इस 14 को मैंने नाम दिया, default result, और जब मैंने भी chapter start करा था, मैंने आपको कहा था, इसमें आप क्या सीखोंगे, इसमें आप सीखोंगे, कि आपको accounting कैसे करना है, one, second, आपको analysis भी करना पड़ेगा, अब होता क्या है, मानके चलते हैं, आपकी company जो है वो क्या follow करती है, आपकी company follow करती है, sorry, आपकी company follow करती है, leafo method, और आपकी comparable companies follow करती है, फीफो, और there should be an apple to apple comparison, और apple to apple comparison करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इस leafo को किस में convert करना है, मुझे इस leafo को अब फीफो में convert करना पड़ेगा, तो जो balance sheet, जो P&L account फीफो के accordingly बने है, अब मुझे उसे फीफो के accordingly बनाना है, ठीक है, तो मेरा पहला question, सबसे पहले, अगर मुझे फीफो के accordingly बनाना है, तो अपनी closing inventory में क्या add करूँ, आपने का सरा आप अपनी closing inventory में add कर दीजेए, leafo, deserve, अगर मुझे इसमे leafo reserve add कर दिया, अपनी leafo की inventory में, वो क्या बन गया, inventory, as for fifo method, और बड़े ध्यान से बताईए, खर्चे या तो खर्चे हैं, या खर्चे asset हैं, अब बड़े ध्यान से बताईए, मैंने क्या करा, यह मेरी balance sheet का asset side है, और यह मेरी balance sheet का liability side है, मैंने अपने assets की value को बढ़ा दिया, मैंने अपने assets की value को कितने से बढ़ा दिया, मैंने अपने assets की value को 14 से increase करा, अब जैसी मैंने 14 से increase करा, inventory को cost of goods sold कम होने चाहिए, अगर inventory बढ़ दी तो cost of goods sold कम, that means, खर्चों को कम करो, अगर assets को increase कर ले, मैंने अपसे पूछा, खर्चों को कितने से कम करो, आपने का sir, खर्चों को 14 rupees से कम करो, मैंने का ठीक है, अगर मैंने खर्चों को 14 rupees से कम कर दी, आप क्या होगा, मेरे profit 14 rupees से बढ़ जाएंगे, बढ़े धांसीदा देखेगा, यहां पे, फीफो के अंडर खर्चे कितने आ रहे हैं, 60, फीफो के अंडर खर्चे कितने आ रहे हैं, 30, आपने का inventory को बढ़ा दो, inventory को 40 पे लेके जाओ, अगर inventory को 40 पे लेके जा रहा हूँ, तो खर्चों को कि 14 rupees से कम कर दो, मैंने का ठीक, अगर मैं खर्चों को 14 rupees से कम करता हूँ, क्या होगा, मेरे profits 14 rupees से बढ़ गए, और जैसी मेरे profits 14 rupees से बढ़ गए, क्या हो जाएगा, जैसी मेरे profit 14 rupees से बढ़ेंगे, सरकार कहेगी, इस 14 rupees में मान के चलता है, अपकी country का text rate 30 percent, सरकार ने का 14 rupees से मैं अपनी asset side को 14 rupees से increase कर, और एस 14 rupees से asset को increase का मतलब है, कि खर्चों को मैंने 14 rupees से कम करे, और अगर खर्चों को 14 rupees से कम करे, सरकार कह रही है, अब आपकी मुनाखे 14 rupees है, और इस 14 rupees में क्या है, 30 percent मेरा है, तो 14 का 30 percent कितना होता है? 14 का 30 percent होता है, 4.2, मैं second काम क्या करूंगा, 4.2, 4.2 आया क्या से, 14, multiply by 30%, this is equal to 4.2, यह 4.2 में क्या कर गोंगा, माहिमस, तो net-net मैंने अपने assets को कितने से increase करा, net-net मैंने अपने assets को increase करा, 9.8 से, मेरे profit in totality कितने से बढ़ गया, मेरे profit, मेरा EAT बढ़ गया, in totality, 9.8 से, और यह 9.8 किसको बिलाउं करते है, equity को, और अगर company ने dividend नहीं दिया, तो यह वापस किसमे add हो जाएंगे, liability side, reserves and surplus, reserves and surplus कितने से increase हो जाएंगे, 9.8 से, क्या मेरी balance sheet टेल होगे, the answer is yes, फिर से समझते, first, the total of asset is always equal to total of liabilities, yes, second, मैंने का कि आपको लीफो method allowed है, but, USD आप क्याता है, जब भी आप लीफो method news कर रहे होगे, आपको लीफो reserve disclose करना पड़ेगा, मैंने का सार, ये लीफो method का, लीफो reserve का मतलब क्या है, उन्होंने का, लीफो reserve का मतलब है, कि आपकी inventory में हम क्या add कर दे, कि वो वो inventory बन जाए as per fee for, आपने का, आप मेरी inventory में 14 रोपीस जोर दो, तो आंसर कैसे आ जागा as per fee for, मैंने का, अगर 14 रोपीस asset में डाल रहा हूं, that means 14 रोपीस से क्या कर दो, खर्चों को काम, अगर खर्चे 14 रोपेसे काम हो गए, profits 14 रोपेसे बढ़ गए, और जैसी मेरे 14 रोपीस से profits बढ़े, सरकार ने का, इसका 30% मेरा है, मैंने का ठीक है सरकार, यो 30% मैंने government को कैसे दिया, cash की form में, तो net net मैंने अपने assets को कितने से increase कर दिया, 9.8 और ये 9.8 profit increase हुए, ये profit किसको बिलाग करते है, equity वालों को, मैं eventually equity को 9.8 से increase कर दिया, क्या मेरी balance sheet है नी, the answer is yes, so in totality मैंने कितनी adjustment कर दिया, अपनी balance sheet में, 3, सबसे पहले मैंने inventory में add कर दिया, cash को मैंने कम कर दिया, जितना मैंने add कर दिया, multiply by tax percentage, और जो भी दोनों का balancing figure आएगा, उसको किस में add कर दिया, उसको मैंने अपनी equity में add कर दिया, ये मैंने अपनी equity में इस reserves in surplus को add कर दिया, सर समझ में आए, अब मुझे अपने P&L को भी change करना है, balance sheet कब बनती है, balance sheet होती है, as on date, और P&L कैसा होता है, P&L होता है for the period, that means किस की बात करता है, ये period की बात करता है, तो as on date तो मैंने अपनी balance sheet को telly कर दिया, P&L में क्या जाता है, P&L में खर्चा जाता है COGS, और वो COGS निकालते कैसे हम, उस COGS के लिए, हम इस formula का use करते, COGS क्या आएगा, opening stop, मान के चलते मेरे पास bikes का stop था 10, plus नई bikes आपने कितनी बनाई, मान के चलते में नई bikes बनाई, 500, यहां पे 10 था, 500, तो in totality मेरे पास कितनी bikes हो गई, 510, और मान के चलते हैं, मैंने 30 अभी भी मेरे पास बची हुई है, तो मेरे पास stock कितने का बच गया, मेरे पास stock बच गया, 480 bikes का, तो मेरे P&L में खर्चे कितने जाने चाहिए, 480 bikes के, और बड़े ध्यान से बताईए, अभी आपने adjustment क्या करी, आपने एक adjustment अभी करा, जिसमें आपने यहाँ पे कुछ add करा, आपने कितना add करा था, आपने add करा 14, और अगर मैंने इसमें 14 add करा, तो मेरे खर्चे कम होगे, कि किस sign के साथ था, माइनस sign के साथ, ठीक है, समझते हैं, मैने क्या कर, मैने का COGS, is equal to, opening stock, of RM, sorry, of finished goods, plus production cost incurred during that period, minus closing stock of finished goods, और अभी आपने एक adjustment क्या करें, आपने यहाँ पे, इस closing stock में 14 रोपीस add करें, तो that means किस के साथ आ रहे हैं, आपने 14 रोपीस को minus करा, और मानके चलते हैं, आपकी production cost ती 500, अब बड़े ध्यान से बताइए, आपको एक adjustment और पौंसी करने, आपकी adjustment अभी सिफ आपने किस के respect में करिये, इस वाले stock के respect में आपको इस वाले stock के respect में भी adjustment करनी पर Till त seguir इस वाले stock में क्या European Companyrade, अभी यह stock किस के cording आ रहे हैं, यह stock भी अभी leaving के cording आ रहे हैं, इस stock को भी मुझा किस के cording करने है, फीफो के तुसमें क्या आड करूँ आपने का यहां पर आपको आड करना चाहिए ओपनिंग स्टॉक का लीफो रिजर्ब और आपको माइनस करना चाहिए लोजिंग स्टॉक का लीफो रिजर्ब बैले शिपी के अजopia क्या द्यस्मेंट से द्यस्मेंट से P Ar 언ารं यूगल जो भी मेरा कोस्ट वुट सोल्ड आ रहा होगा मैं माइनस यूव ा-क पर गओंस का यूवी an prat ओढ़न स्टॉक आगए लीफो रिश्र्ट और एड करूंगा ओपनिग स्टॉक का लीफो पिश्र्ट आपने क्खर्चों को 14 rifles से कम कर दो मैंने खर्चों 14 में कम करा बट में ओपनिग स्टॉक की छीच्ट करनी का चाहिए तो मैं आड का करूंगा opening stop का लीफो रिस्ट, so in totality आपको चार एड्रिस्मेंट करनी परते है, फटा फट, सबसे पहले आप अपनी balance sheet में asset side के आड़ करोगे, लीफो रिजर्फ, जैसी आपनी लीफो रिजर्फ 14 से आड़ करें, आपके profit 14 से बढ़ गए, सरकार ने का में 30% टेक्स चाहिए, आपने 4.2 सरकार को दिया, 9.8 आपका resultant profits है, ये profits किसको बिलंग करते है, equity को, तो आपने equity में 9.8 इंक्रीज करा, balance sheet मेरी टेलिए, P&L में आप क्या करोगे, P&L में आप closing stop की reserve को तो minus करोगे, कि एक adjustment आपने Bluetooth correct करी है, बड़ आपको add क्या करना पड़ेगा, आपको add करना पड़ेगा, opening stop का लिफो reserve, क्योंकि P&L किसकी बात करता है, P&L for the period की बात करता है, balance sheet की बात करता है, as on rate, तो as on rate, आपके in totality profit कितने से बढ़ने चाहिए थे, आपको पर पर प्रोफित कितने से बढ़ने चाहिए थे, minus कर दो लिफो reserve को add कर दो, minus कर दिजे, closing stop की लिफो reserve को add कर दिजे, opening stop की लिफो reserve, ये adjustments आप करेंगे, जो आपका P&L, लिफो के codding थे वो पी लिफो की codding थे, जो आपकी balance sheet लिफो के codding थे, विदो समझे का इसंगे अमने समझा लिफो डिजवत है अब मेरा एक और इक और कंसेप्ट है जिसको हम कहते हैं लीफो लिक्डिडेशन लीफो लिक्डीडेशन हमने कले इक ग्राफ बनाया और इस graph को मैंने क्या बनाए था upward sloping और आप नहीं कहा था जो नीफो में initial portion होता है वो मेरा क्या बन जाता है जो goods पहले बने जो goods बात में बने वो पहले बिके तो यह कहां चले जाते होंगे P&L में COGS और यह मेरा balance sheet में inventory बन जाते होंगे So it's a rising price scenario यह वाला portion मेरा inventory बन जाता है यह वाला portion मेरा COGS बन जाता है अब company ने क्या करा कंपनी ने 500 bikes produce करे और company ने बेचा कितका company ने 200 बेचा और it's a rising price scenario और मानके चलते हैं कि company की costing कितनी थी company ने पहले 200 bikes बनाये let us assume 9 rupees के rate से और फिर उस company ने 300 bikes बनाये at the rate 20 तो costing कितना आ गया मेरा costing आया 1800 costing आया 6000 the submission is 7800 अब मुझे 7800 को bifurgate करना है मैंने bifurgate कैसे करा यहां पर मैंने लिखा COGS और यहां पर मैंने लिखा मैंने कितनी bikes बेची है मैंने 200 bikes बेची है मैं कांसा method पार्व कर रहा हूं लीफो तो लीफो ने का वह 200 bikes कहां से भी की वह 200 bikes यहां से भी की मैंने यहां पर लिखा 200 इंटो 20 दाट मेंस 4000 और मेरी इंवेंट्री कितनी की है 300 multiply by 10 200 multiply by sorry 100 100 multiply by 20 and 200 multiply by 9 यह कितना है गा 2000 यह मेरा आगा 1800 और यह कितना बन गया 3800 मेरी इंवेंट्री है और 4000 मेरा क्या है 4000 मेरा है cost of books मैंने कितनी bikes बेची 200 और यह कितनी की है 300 मेंको बड़े जान से बताइए मैंने P&L में per unit cost कितना हिट लिया मैंने P&L में per unit हिट लिया 20 rupees per unit और यह मेरी costing कितनी आती है per unit यह मेरी per unit costing आएगी 12.67 per unit अब कंपनी ने क्या चलाकी करी कंपनी ने अगर अगले साल कंपनी production फिर से करेगी तो यह वाला portion कहां चला जाएगा P&L में यह वाला अभी भी क्या रहेगा balance sheet में कंपनी ने क्या चलाकी करी कंपनी ने अगले साल production बंद करेगी That means the next year company ने कोई भी production नहीं करी और company ने क्या करा जो 300 bikes inventory में पड़ी हुई थी वो 300 bikes company ने बेच दी और अगर company 300 bikes को बेचेगा तो company P&L में COGS कितना लेके गया Company P&L में COGS लेके गया 3800 This 3800 means 12.67 per unit मेरा बड़ा simple सवाल है इचले साल company per unit costing कितनी बुक कर चुकी है 20 rupees Since it's a rising price scenario मानके चलते हैं कि मेरी जो भी मैं Bikes बेचता था वो Bikes की कीमतें भी बड़ी होंगी अब जब मैंने sell करा होगा तब मैंने sell एक higher rate पे करा मानके चलते हैं यहां पे जब मैंने Bikes बेची मैंने Bikes बेची थी 30 rupees की तो मेरा per unit profit कितना था पर unit profit था 10 और मनके चलते हैं यहां पे मैंने Bikes बेची same 30 अब बड़े ध्यान से देखें मेरा per unit profit कितना आ रहा है मेरा per unit profit आ रहा है 17.33 लास्ट यह profit कितना था लास्ट यह profit था 10 अब profit कितना हो गया 17.33 मेरा बड़ा simple सवाल है कंपनी ने क्या कोई improvement करी है the answer is no कंपनी ने क्या करा कंपनी की performance improved नहीं हुई है कंपनी ने चलाकी करी कंपनी को पता था कि कीमतें बढ़ने वाली है इस साल हम एक extraordinary profit दिखा सकते हैं कैसे by stopping up the production तो इस concept को हम कहते है लीफो liquidation लीफो liquidation का मतलब है जब company की import की cost बढ़ रही होती है और company लीफो method follow करती है so there could be possibility company एक particular year में unusual profits दिखा सकती है वो unusual profits कैसे दिखा सकती है by stopping up the production अगर अब हम यह production को रोग दोगे तो एक साल ऐसा हो सकता है जब आप unusual profits दिखाईए क्या यह sustainable profits है the answer is no next year guaranteed है कि company की performance क्या होगी अगेंस एक company की profitability है वो debtorate होने रहाए ठीक है so अभी हमने किन concepts को करा हमने दो concepts को करा एक का नमता लीफो reserve एक का नमता लीफो liquidation लीफो reserve का मतलब था कि मैं अपनी closing inventory में जो लीफो के recording बन जाए और लीफो liquidation का मतलब है कि अगर आपकी input की prices बढ़ रहे है और आप लीफो method को follow करते हो there could be possibility कि आप एक particular यह में unusual profits दिखाओ वो unusual profits कैसे दिखा सकते हो by stopping up the production Excel आपकी profitability in terms of percentage boom करेगा but eventually आपने को performance improve नहीं करी है यह सिर्फ accounting entry थी and from the next year आपकी performance बात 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 से deteriorate थोगी so this was the concept of V4 liquidation ठीक है now I am moving to the next concept और इस concept का नाम है inventory evaluation inventory evaluation का मतलब है कि books में financial statements में मेरी inventory किस value पे जाएगी तो सबसे पहले मैं किस की बात कर रहा हूँ सबसे पहले मैं बात करूंगा IFRS की और मैंने आपको का था कि before you answer my any question आपको चार principles mind में रखने आपने matching रखना है consistent conservative and accurate अभी सिर्फ मैंने आपको मतलब किसका बताया अभी तक मने सिर्फ आपको matching का मतलब बताया अब आप एक और principle को mind में रखेंगे जिसका नाम होगा conservative conservative का मतलब क्या है अगर आपको कोई future में losses दिख रहे हैं उनको आप कब बुक करोगे उनको आप आज बुक करोगे So this is the meaning of conservative मानके चलते हैं कि मुझे मैंने कोई contract लिया और उस contract की costing है 500 और मैंने वो contract ले लिया 400 that means eventually मुझे 100 का loss होना है future में accounting standards क्या कहेंगे उस loss को आज बुक करें that means future के losses जो भी आपको दिख रहे हैं आपको right away आज बुक करने है मैंने का ठीक है इसका मतलब conservative है अब inventory books में किस value पे जाएगी eventually IFRS क्या कहता है IFRS कहता है cost जो आपने अभी ऊपर cost निकाली ली इपो फीपो average के cost or net realizable value whichever is lower मानके चलते हैं ऊपर मेरी costing कितनी आई थी inventories की मैं FIFO method ही ले रहा हूं विकाज I am talking of IFRS तो मेरा inventory कितना आ रखा मेरा inventory फक्की का रखा मेरी costing is 40 और मानके चलते हूं मेरा किसका business है अभी के लिए मानके चलता हूं कि that I am into the business of audio cashless इसकी value कितनी आ रही है 40 और over the period क्या हुआ over the period पहले cassettes होते थे cassettes से वो क्या बने cds की form में cds की form में cds की form में आज की date में कोई भी audio cassettes use नहीं करता मैंने का मेरी costing ADN audio cassettes को बनाने की let us assume 40 rupees net realizable value net realizable value का मतलब क्या होता है की market में यह cassettes कितने की बिकेंगी मैंने का market में यह cassettes बिकेंगी let us assume 28 rupees की that means eventually आपको loss कितने का होना है 12 रुपय का accounting standards क्या कहेंगे 12 रुपय के loss को आज book कर लो इसको P&L में लेके चले जो खर्चों में इसको हम क्या कहते हैं अगर आपका costing 40 है और 28 आपकी market में बिखेगा इसको हम कहते हैं आपने assets को क्या कर दिया impair कर दिया और आपने return down कर दिया it is the name of the concept कि आपने अपने assets की value को गिरा दिया अब आप अपने assets को कितने पर दिखाना चाते हो 40 रुपीस आपकी जेव से खर्चे हुए हैं आप चाते हो मैं इसको 28 पर दिखाऊ इस खर्चे या तो खर्चे हैं वो asset है अपने कम asset से 28 रुपय का दिखाना चाता है तो 12 रुपय को क्या दिखाना पड़ेगा बाइर रुपय आपको impairment loss दिखाना पड़ेगा मैंने का ठीक अगर यह कैसेट मार्केट में बिखती है जो कि टिपिकली नॉर्मल केस में क्या होता है एनर्वी आपकी हमेशा हायर होती है तो कि आप कुछ profit कमाने के लिए business कर रहे होते है majority of the cases में आपकी cost भी हम दिखाते हैं तो कि हमारी एनर्वी always higher होती है मार्केट चलते हैं मैं इस asset को बेच सकता हूं market में 60 रुपीस का कल यह asset बेचूंगा तब में को 20 रुपीस का gain होगा यह क्या बोलेंगे यह वाली बाते हम तब देखेंगे जब आप assets को बेचते हो रहे हैं कौन सा principle मैं follow कर रहा हूं मैं conservative principle follow कर रहा हूं कि जो losses होने हैं उनको आज book कर दो और जो gains होंगे eventually उन gains को हम तब देखेंगे जब वो हो जाएंगे जब आप यह 40 रुपीस की inventory को बेचत होगे तब हम gain को P&L में लेके चले जाएंगे लेकिन अगर losses हो रहे हैं तो losses को हम आज book करेंगे और अगर आपकी energy कम आती है तो energy क्या है आपने अपने asset को क्या कर दिया आपने asset को impair करें और यह 12 रुपय का loss कहां चला जाएगा इस वाले case में मेरा 12 रुपय का loss मैं P&L में लेके जाऊंगा as impairment loss और इस वाली case में कोई 40 और 60 वाली case में कोई loss होगा the answer is no मैं अपने inventory को 40 रुपीज में ही डिखा नगा ठीक है सब बट अभी मैंने किस की बात करी मैंने बात करी IFRS की और net realizable value का मतलब क्या है net realizable value का मतलब है कि आज इस asset को मैं market में बेचने ही जाऊं तो मुझे क्या value मिलेगे ठीक है प्लीस आप NRD की definition भी मेरे साथ लिखे है so the definition of net realizable value it is the estimated selling price of the goods that means market में इस goods कितने के बिख जाएंगे less अगर इन goods पर आपको कोई भी completion cost और incurred करनी है less the estimated completion cost of the goods मानके चलते हैं यह अभी WIP में यह goods अभी तक कुड़े finish नहीं हुए आपको लगते हैं market में बिखेंगे 28 रुपए अगर मैं इसको 2 रुपए का खर्चा और करूंगा तो 2 रुपए के खर्चे को मुझे माइनस करने इसका इसका मतलब क्या है आपने का मुझे लगता है यह और यू कैसिट्स है यह विकेंगी 20 और यू कैसिट्स पूरा से अगर चानी चॉप जाने लेटर से मेरा मेट्रो का खर्चा आगा 50 रुपीज इस 50 रुपीज को भी आप माइनस करो Net Realizable Value का मतलब है कि इन गुट्से आज as it is आपको कितने रुपए मिलने वाले उस vendor नहीं का मैं आपको दोंगा आपको दोंगा 30 रुपीज मैंने का माइनस करो 2 रुपीज जो मेरा मेट्रो का खर्चा आया माइनस करो 5 रुपीज जो मुझे अभी भी लगता है इस गुट्स को बनाने में जब वो खरीदेगा मेरे से तो मुझे इसको यूएस गाप ने भी का अगर आप फीफो मेथड या फिर एवरिज मेथड यूज कर रहे है तो तो जो आयए फार इसने का है कॉस्ट और एनर्वी विचेवर इस लोग है हम भी यही बेलें मैंने का ठीक है चुक किस कैसे मी अलग बात करेगा यह लडीक वाले केस में अलग बात करेगा तो इसका लिका -aşिब वाले कि आख करता है , व्यूफो की केस कॉछ और few की क Süक में क।ना रम का सुल श्यूंब पिध यह घूब कि सिरक करना है तो कॉस्ट तो वह अब क्या चीज लेके आया फिक्चर में वह फिक्र में लेको आया replacement cost nrv का मतलग था अगर आज आप मार्केट में बेश लें जाओ तो आपको कितने रूपय मलें इनफ में डिप्लेशमेंट का मतलग होता है अगर आज आप मार्केट में खरीद ने जाओ तो वो और यो कैसे अप कितने की खरीद होगे फिर इसने एक और चीज़ बोले विप्लेस्मेंट कास्ट चान आट बी ग्रेतर देन नर्बू ब्रेतर देन नर्बू अं चान नॉट बेलेस देन अब अन्य नर्मल प्रॉपर, मांचे चलते हैं, मेरी इन्वेंटीस की वाल्यू कितनी आ रही थे, मेरी इन्वेंटीस की वाल्यू की पॉट्टी, मेरी इन्वेंटीस की वाल्यू है 40, और रिप्लेस्मेंट कॉस्ट आ रही है 38, अब उन्होंने क्या कर, यह 38 रॉपीस, has to be in between Nrv and Nrv minus normal profit margin, मानके चलते हैं, मेरा Nrv है 24, तो रिप्लेस्मेंट भी कितना हो जागा, 24, one case, second case, मानके चलते हैं, मेरा Nrv ना 24, और इसमें, पूर ओपीस मेरे profit है, 22, 24, तो यह किस range के according होना चाहिए, यह 22 और 24 के भीच में होना चाहिए, यह 38 रहे है, तो इस 38 को में कितना बना दूँगा, 24, लेट एसमें रिप्लेस्मेंट आ रहा हता है 18, तो इस 18 को में क्या बना देता, 22, अगर यह value आ रही है 23, तो मैं as it is 23 ले क्याते है sir, IFRS यह कह रहा है, US GAP यह कह रहा है Q, so these are principles जो आपको याद करने हो पड़ेंगे, ठीक है, में बार फिर से आपको रिवाइस करवा देता हूं, in Vintage की Valuation, IFRS कहता है, cost or net realizable, whichever is lower, same principle applies to US GAP, but US GAP कहता है, अगर आप EFO method यह कर रहे हो, then it would be cost or replacement, and replacement cannot be greater than NRV and cannot be less than NRV minus normal profit margins, ठीक है, समझ में आए, और अगर वो value कम होगी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, वो आपको impair करना पड़ेगा, हमने impairment का concept समझा, हमने cost or NRV का मतलब समझा, अब next concept is, इसी का continuation में, subsequent, subsequent recoveries, मैंने क्या कर रहा था, IFRS के case में, मेरी cost आड़ी थी 40, and मेरा NRV था 28, तो मैंने क्या कर रहा, 12 रुपे के losses को book कर, आज मैंने क्या करा, मैंने 12 रुपीस का loss, book करा, as impairment loss, अब मानके चलते हैं, over the period audio cassette की market improve होगी, और over the period, मेरा next year inventories की value क्या आ रही है, मेरी next year inventories की value आती है, और इनकी NRV आ जाती है, latest assume, 50, तो lawmakers ने क्या का था, whichever is low up, इसको कितने पर दिखाऊंगा, 30 पर, अब मैं lawmakers के पास जाता हूँ, मैंने का sir आपको याद है, अपने last year, 12 रुपीस मेरे से loss book कर आया था, उन्होंने का last year आपने 12 रुपीस का loss क्यों book कर रहा था, मैंने का था, audio के asset की market तक अच्छा नी कर ले थी, जिसकी वज़ए से मुझे 12 रुपीस का loss book करना पड़ा, तो lawmakers ने का, अब आप क्या चाहते हो, lawmakers ने का sir, किछले साल, आपने मेरे से 12 रुपीस का loss book कर आया, अब मैं चाहता हूँ, to book a profit of 20 रुपीस this year, और मैं inventories को लेके आना चाहता हूँ, 50 रुपीस को, अगर मैं asset को increase करना चाहता हूँ, that means मैं आपने खर्चों को कम करना चाहता हूँ, lawmakers ने का, this would be against the principle of conservative, ये 20 रुपी का मुनाफ़ा तो आपको अगले सालों में होगा, हम आज आपको book करने कैसे देदें, तो उस बंदे ने का, sir, 12 रुपी का loss भी तो होना था, आपने book करवाया, तो lawmakers ने का, recoveries allowed only to the extent of losses book earlier, मैंने शुरू में losses केते हैं बुख कर रहे हैं, 12 रुपी के, तो lawmakers कहते हैं, इस वाले सिनारियो में हम क्या करेंगे, you are allowed to show inventory of 42 रुपी, यह 42 रुपी, यह 42 रुपी कैसे, 30 प्लस 12, और जो 12 रुपे आपने losses पहले book कर रहे थे, अब आप 12 रुपे से क्या दिखा दोएगे, अपने profits, तो अपने COGS को, आप 12 रुपे से कम अपने, यह सारी की सारी बाते किसकी हैं, अगेन आयो फार्स की, US Gap कहते हैं, subsequent recoveries are not up, किसी भी केस में US Gap बोलेगा, कि subsequent recoveries allowed नहीं हैं, IFRS बोलेगा, subsequent recoveries allowed only to the extent of losses booked earlier, in case of US Gap, no, subsequent recoveries are allowed, in case of IFRS subsequent recoveries are allowed only to the extent of losses booked earlier, तो मैंने कल आपको क्या कहता है, कि आप difference बनाएंगे difference between IFRS and US Gap, तो उसी को प्रीस आगे continue करते हैं, कल आपने first point लिख ली आता है, अब आपको ही second point लिखना है, इसमें क्या है, inventory valuation, NRV or cost whichever is lower, however, for companies using the LIFO method, for companies using the LIFO method, आपको क्या करना परेगा, replacement cost or cost whichever is lower, replacement cannot be greater than NRV and cannot be less than NRV minus normal profit margin, then my third point would be subsequent write-ups, allowed to the extent of losses booked earlier, और यहां आपको लिखेंगे not all, ठीक है, इस summary eventually आप लिए बहुत useful होगा, and I would appreciate कि अगर आप अपने handwriting में इसको please last key registers में load करते जाए, ठीक है, चलते हैं to the next concept, अब मैं किस पार्ट पर आउँगा, अब मैं आउँगा analysis के पार्ट के, मैं जब आपको complete finance सिखा रहा था, तब उस्ते मैं आपको क्या सिखाया था, तब मैंने वहाँपे आपको data days निकालना सिखाया, मैंने आपको inventory days निकालना सिखाया, मेरी inventory कितने तरीके के होती है, मेरी inventory 3 तरीके के होती है, एककॉम कहते है raw material, एककॉम कहते है WIP that means work in progress, और एककॉम कहते है finished works. Let us assume I am a dealer of bikes, तो मुझे tire चाहिए, tire would be raw material and typically let us assume I need 40 days to complete a bike, तो जितनी bike आधी complete होगी उसको मैं बुरूँ हो WIP में and finished goods means, जो मेरा complete finished goods है जो मैं बेचता हूँ that is the bikes. अब हमें analysis करना है और हर company को bifurcation देना जरूरी है, कि कितना उनके पास raw materials की inventory, कितना उनके पास WIP की inventory, कितने उनके पास finished goods की inventory है, inventory जाद अच्छी या कम, मैंने आपको सिखाया था, debtor days जितने कम उतना अच्छा, creditors जितने जादा उतना अच्छा, लेकिन मैंने आपको कहा था inventory has to be optimum, आपकी inventory इतनी जादा भी नहीं हो, कि absolute होने का डर है, आपकी inventory इतनी भी कम नहीं हो, कि customer आपकी दुकान पर आया है और उसके आपके पास goods नहीं है, उसको बेचनी के लिए, so inventory always has to be in optimum, अगर in comparison to your comparable companies, finished goods की inventory बढ़ती जा रही है, इसका क्या sign होगा, अगर finished goods की inventory बढ़ती जा रही है, इक साथ sign कि आपके goods मार्केट में बिक्रे हैं ये, there could be a possibility of कि ये inventory क्या है, ये inventory absolute हो रही है, अगर आपके पास raw material और WIP की inventory बढ़ती जा रही है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि आपके पास कोई बड़ा order आने रही है, that means मैं खुश होता हूँ अगर raw material और WIP की inventory बढ़ रही है, और मैं दुख होता हूँ जब finished goods की inventory बढ़ रही है, finish goods की inventory की बढ़ने का मतलब है, i.e. बिक्ने रही है ये खड़ाब होने के chances हैं, outdated होने के chances हैं, absolute होने के chances, raw material और WIP inventory के बढ़ने का मतलब क्या है, इनका inventory बढ़ने का मतलब है कि मेरे goods market में बिकने वाले हैं, मेरे पास एक बड़ा order आया है, जिसके preparation में मैं लगा पड़। आज मारूती के यहां मानके चलते हैं, पांचलाग गारी बेराहूस में पड़ी है, क्या implication रिकला है? इसके goods market में बिकने हैं, आज मारूती नहीं मानके चलते हैं, दस लाग टायर मंगवाएं, वो दस लाग टायर किस लिए मंगवाएं हैं, क्युक्यों इसको गारियां बनानी हैं, that means इसके goods फटा पर market में बिक रहे हैं, so it's a positive thing अगर raw material और WIP के inventory बढ़ रही है, and it's a negative thing अगर इसके inventory बरते हैं, ठीक है, मैं बार बार आपके इस वर्ड कहता था, that inventory has to be optimum, मानके चलते हैं, आपकी comparable companies की inventory days आता है 40, और आपका inventory days भी आ रहा है, आपका inventory days आता है 20, मैंने रहा था, inventory days इतने भी कम नहीं हो जाएं, कि आपकी sales growth hamper होने लगे, अगर आपकी sales growth hamper नहीं हो रही है, then it's good to control the inventory days, अगर आपके inventory days 20 है, और comparable companies के 40 है, these are comparable companies, अब मैं आपसे पूछूँँगा, कि sales growth क्या है, कितना माल विक रहा है, मानके चलते हैं, इनका sales growth है 5%, और आपका sales growth है, 5, then आपने अच्छा perform करा है, आपने inventory को सही धंग से manage कर, इनकी sales growth आ रही है, मानके चलते हैं, 2%, आपका है 5, अगेन आपने outperform कर, अगर इनकी sales growth हा रही है 12%, और आपकी area 5%, इसका indication क्या है, आपके पास sufficient inventory नहीं थे, आपके दुकान पर customer आया, आपके पास goods नहीं थे, जिसकी वज़से आपकी sales growth and product, अगर ये तरीका है, अगर आप अपनी sales growth को meet नहीं कर पारें, जो comparable companies क is not a good policy, आपके पास inventory days नहीं, तो ये analysis आपको करना है, खीक है, draw material की inventory जितनी जादा उतना अच्छा है, that is an indication क्या आपके पास क्या बड़ा order आया है ये, आपके goods cut off a big thing, finished goods की inventory के बढ़ने का मतला है, that means, it's a obsolete inventory, outdated हो रही है, आपके माल market में big नहीं रही है, inventory days, आपके और आपकी comparable, आपकी inventory days कम आ रहे है, with respect to your comparable companies, it's a good thing, अगर आपकी sales group उनके बराबर या उनसे जादा है, it would be a negative, अगर आपकी sales group कम है, इसका implication क्या निकला, इसका implication निकला, कि आपके पास sufficient inventory नहीं थी, to meet the requirement of your customers, ठीक है sir, now I am left with only two concepts, एक है मेरा, consistent principal tutor, and last one is only, disclosures, अब मैंने आपको IFRS के अंदर कितने principles बताए, मैंने आपको का IFRS के अंदर, you are allowed to use, FIFO, and average method, you are allowed to use any of two, but, मान के चलते हूं है, इस year मैंने यूज़ करा, average, and next year मैं यूज़ करना चाहता हूं, FIFO, is it allowed, concept principal, consistent, आपको consistent है नहीं होगा, अपनी approach से, accounting standards मना तो, average use करते हूँ आया है, average use करते जाओगे, मैंने का नहीं, आपको फीफो यूज़ करना चाहता, तो lawmakers कहते हैं, अगर आप फीफो पे आना चाहते हूँ, then it has to be retrospective changes, आपको अपने financial statements change करने पड़ेंगे, और आपको अपने financial statements सारे के सारे कैसे बनाने पड़ेंगे, as per PFO method, ये बात मैंने किसकी करी, I.O. policy, US gap भी सेम बात करते है, कि आपको average से PFO पे आना है, ये PFO से average पे आना है, so the amendment has to be retrospective, लेकिन, वो क्या कहता है US gap, US gap कहता है, कि अगर आप, और इस पूरे principle की सिर्फ एकी exception है, only one exception, अगर आप लिफो method को adopt करना चाहते हो, that means you want to change to LIFO, then retrospective amendments नहीं होंगी, तब आपको क्या आप करना पड़ेगा, प्वस्ति, सिर्फ एकी exception है to the consistent principle is that, कि अगर आप लिफो पे आना चाहते हो, तो आपको कोई retrospective amendments नहीं करने, तब आप प्रस्थेक्टिव कर सकते हो, बट अगर आपको average से लिफो पे आना है, लिफो से लिफो पे आना है, लिफो से लिफो पे आना है, all of them has to be retrospective, however, if you want to change to लिफो method, it has to be prospective, तो एक ये consistent principle की उपर था, and last one is the disclosures, हर financial, हर company को financial statements बनाते हो वक, क्या बनाने परते हैं, notes to accounts, और इन notes to accounts में वो क्या बताते हैं, कि उसनोंने inventories को कैसे value करे, उनोंने लिफो method यूज करा, फीफो method यूज करा, विक्रेट आपेज method यूज करा, कोई impairment हुई है, नहीं हुई है, impairment हुई है, कितने रोपीस की impairment थी, what is the reason of the impairment, इन सभी चीज़ों को हम क्या कहते हैं, disclosures कहते हैं, I would suggest कि आप disclosures वाले concept को सिर्फ पढ़ेंगे, mean not to mug up anything, and इस पर मैंने कोई question दिखा नहीं, तो सिर्फ आपको disclosures पता आने चाहिए, disclosures हैं क्या है, कि आपको काँसा method फॉलो करा, impairment क्या थी, what is the reasoning, NRB का मतलब क्या है, ये सारी की सारी बाते आपको notes to accounts देनी पढ़ते हैं, अभी मैं आपको एक company की annual report दिखा देता है, उन annual report में ही सारे के सारे hooks to accounts होते हैं, तो कांसी company हैं, C8 company हैं, तो अगर आप यहां पर control F करेंगे, आप यहां पर लिखेंगे, inventory, तो first of all देखिए, company ने क्या करा, company ने सारा bifurgation दिया, कि मेरे पास raw material कितना है, work in progress कितना है, finished goods कितने है, यह सारे की सारे bifurgation company को देने पड़ते हैं, then मैंने क्या करा, मैं इसके notes to accounts में आना चाहता हूँ, यह क्या है मेरे notes to accounts है, notes to the consolidated financial statements, और अगर आप इसके नीचे आएंगे, यह company ने पूरा बता रखा है, कि मैंने inventory को value कैसे कर, कंपनी ने का, कि inventory's are valued at cost, और NRB, whichever is lower, और इसके पूरा बाइफर्गेशन अपना दिया, उनोने सारी चीजो के एक्सेशन करा, यह नोने net realizable value की explanation भी दे रखी, यह सारी की सारी बाते मेंचे कां पर मिल्ती हैं, यह सारी की सारी बाते मेंचे मेरे notes to account मेंचे, So, with this, we have completed our first chapter, invent piece, I tried my level best की, जो जो important चीज़ें थी, वो मैं आपको सारी की सारी बता करूँ, ठीक है, So, अब आपको रिवाइस करने सारा चाप्टर, and सारा के सारा चाप्टर रिवाइस करने के बाद, आप क्या करेंगे, आप फटा-फट से अपने reference book के पीछे के questions करते, ठीक है, and one more thing, एक मैंने आपको impairment वाला concept बताया था, तो इस impairment का एक और नाम क्या है, इसको हम कहते है, written down, और इसको at times हम क्या बोलते है, valuation allows, एक ये चीज़ है, मैं वह एक्जाम्पल के एक बर continue करता हूं, I miss one thing, so ये cost और NRV, my cost was 40, my NRV is, let us assume 28, तो मैंने क्या करा होगा, मैंने 12 rupees के losses book करे, अब ये losses कहां जाएंगे, ये losses मेरे COGS में add हो जाएगा, मेरे COGS कितने से increase हो जाएगा, 12 rupees, अगर COGS 12 rupees से increase होगा, तो मेरा earning after ticks, 12 rupees से reduce हो जाएगा, और ये earning after ticks कहां पे चले जाते हैं, मेरी balance sheet में, equity का एक component होता है, जिसको हम कहते है reserves and surplus, so reserves and surplus means दीजागी profits, आप या तो आप ये 12 rupees को distribute कर दो, या पर ये 12 rupees कहां चले जाते हैं, reserves and surplus में profits accumulate होते रहें, तो जो profits company ने distribute नहीं करे, उसको हम कहते है reserves and surplus, ये profits कांपे चले जाते हैं, reserves and surplus में, अब reserves and surplus मेरी कितने से गिर गए, reserves and surplus मेरी 12 rupees से गिर गए, और definitely यहां पर कुछ liabilities का submission आता होगा, और यहां पर मेरे assets का submission आता होगा, आपने जब impair करा, तब आपने impair करते वक क्या कर रहा था, आपने 12 rupees से अपने assets को गिरा दिया था, 12 rupees को assets को जैसी आपने गिराया, आपकी costing 12 rupees increasing, profit 12 rupees से गिरे, और eventually आपका equity 12 rupees से गिर के, अब कुछ ratios की उपर बाते करी गही हैं, दो आपको ratios वाले chapter में भी repeat करूंगा, अब study mat में क्या लिखा है, वो आपसे पूछते हैं, अगर impairment होता है, तो मेरे ratios की क्या impact पढ़े हैं, मैंने का ठीक है, वो कौन-कौन सी ratios की बात करते हैं, वो बोलते है, return on equity, return on asset, debt equity, and debt upon asset, वो इन ratios के बारे में बात करें, फटर फट से बताईए, return on equity का formula क्या होता है, these are EAT upon equity, this is EAT upon asset, this is debt upon equity, debt upon asset, पटा-पट से बताईए, impairment हुआ, तो EAT कितने से गिर गर? EAT 12 से गिर गया, EAT में क्या change आया? EAT 12 से गिर गया, EAT 12 से गिर गया, equity भी कितने से गिरा? 12 रोपे से, sorry यहां पर AR, EAT कितने से गिरा? 12 रोपे से, asset कितने से गिर गया? 12 रोपे से, debt constant रहा, debt constant है, debt यहां पर भी constant है, equity गिर गया 12 रोपे से, asset गिर गया 12 रोपे से, मेरा पहला सवाई, debt equity और debt upon asset ratio क्या होगा? increase यह decrease? मेरा जो denominator है, denominator गिर गया, तो यह ratios बढ़ गही होगी, घड़ गही होगी, यह ratios मेरी increase होजाए, आती ही काफी, self-explanatory था, कि अगर मानके चलते हैं, debt equity आ रहा है, 2 is to 1, तो 2 is to 1 में अब आपको, equity को 12 रोपे से गिराना है, तो एकदम से debt shoot up करेगा, similarly, asset अगर गिर गया है, debt upon asset भी shoot up करेगा, denominator जैसी गिरा ratios बढ़ दे, अब मेरा आपसे question है, कि return on equity and return asset पे क्या impact आए होगा, यह improve होए होँगे, debtorate, मेरा numerator 12 से गिरा, denominator 12 से गिरा, numerator 12 से गिरा, denominator 12 से गिरा, बच्चों को लग रहा होगा, that there would not be any change in these ratios, but यह answer incorrect है, यह दोनो ही ratios क्या करेंगे, debtorate होँगे, यह दोनो ही ratios गिरेंगे, यह दोनो ही ratios क्यों गिरेंगे, समझते हैं, आपका original inventory कितना था, 40, आपने उसको 12 से गिराया, तो कितने पे आ गिया, 28 पे, और जो भी मेरे assets का total रहेगा, वो assets का total 40 से जादा होग, यह 40 से काम, सर्फ 40 से जादा, क्यों summation of all the assets, इसमें inventory भी included है, तो मांके चलते ही यह 100 है, इस 100 को भी आपने कितने से गिराया, 12 से, तो यह कितना बन गया, 88, similarly, मेरा liabilities का total भी कितना है, 88, और यह भी कितने से हो गया, 88, और इसमें क्या included है, equity profits, तो मांके चलते हैं, यह 100 से कम ही होगा, मांके चलते हैं, यह आपका है, 20, तो अब यह 20 को 12 से गिराया, that means, it would be 8, अब यह ratio क्यों deteriorate करेगी, because, percentage, formula क्या था मेरा, मेरा formula था, EAT, upon equity, percentage fall, in EAT, would be, more, in comparison to equity, equity कितने से गिर रहा है, equity तो सिर्फ 12% से गिरेगा, मांके चलते हैं, लेकिन, EAT जादा percentage से गिरेगा, जिसकी वज़सी दोनों की दोनों ratios क्या होगी, वेटो रेट हो ज़ए, आप यह देखिए किसका base बड़ा है, EAT का base बड़ा है, यह equity का, the base of equity is higher, the base of asset is higher, asset कितने से गिरे, asset तो सिर्फ 12% से गिरे, लेकिन, the falling profits would be more, अगर falling profits would be more, to ROE and ROA दोनों ही deteriorate, so impairment की वज़ज़स से, मेरी ratios में क्या impact होगा, debt equity increase होगे, debt asset increase होगा, no self-explanatory, but ROE and ROA दोनों के दोनों क्या करेंगे, reduce करेंगे, why, because the fall in profits would be more, in percentage terms, as compared to fall in equity and fall in ethics, so with this, हमारा inventory पूरा finish होता है, अब फटा फटा फट से पड़ेंगे, पीचे के questions कर लेंगे, and then we will be moving to the next time. Hello friends, today we are going to start with a new chapter, जिसका नाम है, long-term assets, जब मेरे अफरे स्कार्ट कर रखा था, मैंने आपको आथा, खर्चे या तो खर्चे है, या फिर खर्चे क्या है, assets है, that means, या तो वो रिविट एक्सपंडीचर है, या वो capital expenditure है, जो खर्चे हमें benefits more than 1 year तक देने अवाले हैं, उनको मैं कहता हूँ capital expenditure, अगर आपको लगता है कि sales 5 साल तक होने वाली है, मानके चलते हैं कि मुझे मेरी asset की life लगता है 5 साल है, तो खर्चे भी आप कितने साल तक बुक करोगे, खर्चे भी आप 5 साल तक बुक करोगे, based upon matching concept, ठीके सर समझ में आया है, अब मानके चलते हैं कि आज मैंने एक AC purchase करा, और जब मैंने AC purchase करा, तब मैंने freight के charges दिया, stabilizer का खर्चा दिया, installation के खर्चे करें, अब किन-किन खर्चों को मुझे capitalize करने हैं, और किन खर्चों को मुझे P&L में directly hit लेना है, तो accounting standard क्या करेंगा, accounting standard क्या करता है, और वो सारे के सारे खर्चे, जो आप incurred कर रहे हो, to make the asset ready for use, जिसके बिना incur करेंगे, asset ready नहीं है use करने के लिए, उन सारे के सारे खर्चों को आप क्या करोगे, आड करोगे उन सारे के सारे खर्चों को आप capitalize करने बाले हैं, तो examples क्या क्या दे रखें, पर्चेस कास्ट, तो मन के चलता है, अगर मेरे AC 20,000 अरपे का खड़ीगा, तो उसको में capitalize करोगा, freight के expenditure, installation का, testing का, और वो expenditure जो मैं incur करता हूं, जिसकी वजह से मेरे asset की life increase होती है, यह सारे के सारे खर्चे में क्या करोगा, capitalize, किन खर्चों को मैं capitalize नहीं करता, मैं repair & maintenance की खर्चों को capitalize नहीं करता & मैं training expenditures को capitalize नहीं करता, repair maintenance की हो, यूँकि repair maintenance से कोई life increase नहीं हो रही है, & training की खर्चे की की फसकी पर करना हूं अपने employees को train करने के लिए, यह खर्चे इसलिए incurred नहीं होिए, to make the asset ready for use, यह खर्च आप इंकर्थ करदें सो यह हमारे एंप्लॉई हमारे एसेट्स को यूज करूँगा दाट इस मेरे पेर इंटेनेंस और ट्रेन की खर्च को क्या करूँगा मैं सीधा कर सीधा P&L में हिट ले रहे बागा चीके सर समयच में आया है अब हुआ क्या है अब है मांगे चलते हैं की आनि दे बुझनस ऑफ फोड़ और अभी में वेट अब होड़ा रहा है जसको यूज को प्रच करने में लगिने थी जर स्वीएंस and post that there would be an operational period. And to construct this hotel, I have taken a loan from the bank and my bank 보세 loankeeper interest ते रहा हूगा, एक interest होगा during the construction period और एक interest है during the operational period. मेराब से सवाज है जो interest में दे रहा हूगा during the construction period उसका treatment क्या हने चाहिए और जो interest में operational period पे दे रहाँ उसका treatment accounting treatment क्या होना चाहिए Before to answer my any questions आपको चार principles को mind में रखना है वो चार principles काँ से थे Matching, Accruval, Prudence, Consistence इन चार principles को mind में रखते हुए आप मेरे questions का answer करेंगे अब वो क्या रहा है पहले तीन साल में पहले तीन साल में construction created अगर पहले तीन साल में construction है तो इस फोटल से पह कोई revenue कमारा होगा या नहीं कमारा होगा there would not be any sort of revenue from this hotel and post that definitely जब operational period में होगा तब इससे मुझे revenues आने शुरू हो जाए या law maintenance ने का based upon matching concept, match your expenses with respect to your revenue पहले तीन साल में कोई revenue नहीं अगर पहले तीन साल में कोई के सारे capitalise interest का खर्चा क्या होगा interest का खर्चा capitalise post that P&L में कैसे जाएगा यह खर्चा यह खर्चा P&L में जाएगा in the form of depreciation in the form of depreciation and जो interest के खर्चे हो रहे during the operational period इनको में क्या करोगा इनको मैं सीधा सीधा पने P&L में लेके जाओ ठीक है तो आप चार principles को मैंड में डखेंगे to answer any question और मैंचर ने क्या का था अगर आप पहले तीन सालों में कोई revenue नी कमा रहे हो तो आप पहले तीन सालों में कोई interest का खर्चा खुपनी करोगे पहले तीन सालों में सारे के सारे खर्चे क्या होगा और यह LOSD किसकी बात करता है LOSD किसकी बात करता है LOSD की बात करता है की depreciation के methods कितने है in totality there are three methods एक को मैं बोलता हूँ straight line method एक को मैं बोलता हूँ declining balance और WTB and third is units of production method मैं एक simple से example लोगा और एक simple से मैं आपको तीनों method सिखाऊँगा बट आपको एक चीज़ माइं में रखनी है कि मैं SLM method follow करूँ DB method follow करूँ units of production method follow करूँ eventually PNL में जितनी भी खर्चे जाएंग यह तीनों method से answer क्या आएगा सेम आईगा आपने से पहले क्या सिखा था आपने से पहले FIFO-LIFO method सीखे आप FIFO method follow करो LIFO method follow करो यह average method follow करो eventually PNL में जो खर्चे जाने थे वह सेम थे सेम वाइस हाँ पर depreciation के तीन method है तीनों method के quantity answer years में differ करता होगा बर cumulative जो answer होगा ठीक है चीक है सो मानके चलते है कि एक ओलर ड्राइवर है और उस ओलर ड्राइवर ने कार पर्चेस करी 4ड़ पीस 5 lakhs salvage value is 1 lakh salvage value का मतलब है कि जब यह asset scrap हो जाएगा तब मुझे कि 3 पीस मिलने वाले तब मुझे 1 lakh पीस मिलेगा जब इस गारी को बेचोंगा और as per the management the life of this car is 4 years so SLM के पाडिगरी SLM का formula क्या है SLM का formula है original cost minus salvage value divided by life this is equal to 5 lakh minus 1 lakh divided by 4 मेरा answer क्या आएगा my answer would be 1 lakh expenditure every year आपका in totality खर्चा कितना है 4 lakh रुप्रे का आप हर साल एक एक लाप रुप्रे का खर्चा भुप कर लिजे SLM के case में क्या आता है SLM के case में अगर मैं यहां पर year लिख को यहां पर मिले को amount of depreciation तो आपका amount of depreciation हो क्या होता है आपका amount of depreciation constant रहता है over the years so this was the first method over the years आपके PNL में कितना खर्चा गया over the years कि में आपके PNL में 4 lakh risk expenditure चल गया my second method is declining balance और अभी में कांसर सिखारों आपको double declining balance so double है तो मैं आपके क्या लिख का 2 hadn't been triple तो मैं बट क्या लिख का 3 so 2 divided by useful life multiply by opening book value यहां पर जो amount of depreciation है यह amount of depreciation differ करेगा but cumulative PNL में कितना खर्चा जाना चाहिए cumulative PNL में कितना खर्चा जाना चाहिए 4 lakh rupees so first year का depreciation कैसे आएगा 2 divided by 4 कितने का इसी खरीदा जाग 5 तो यहां पका लिख का 5 अगर आप इसको solve करेंगे तो आपका answer आएगा 2.5 lakh मेरे second year का depreciation का amount कितना होगा 2 divided by 4 अब remaining book value कितनी है 5 थी 2.5 of depreciation ले जा चुके तो अब remaining कितनी होगी 2.5 this is equal to 1.25 3rd year क्या होगी 2 divided by 4 multiply by 1.25 this would be equal to 0.625 4th year it would be equal to 2 divided by 4 multiply by 0.625 this is equal to 0.3125 अब यहां पर अपने एक चीज को breach करा अब आपका answer 4 lakh नहीं आड़ा होगा अब आपका answer 4 lakh से जाधा आए एक बड़ा आपक समग करी कि आपनी cumulative नी depreciation कितना चार्च करा यहां पर cumulative नी कितना आ रहे 4 आएगा sorry यहां पर 1st year में depreciation कितना आथा 2.5 1 or 2 का cumulative answer कितना आता है 3.75 यहां पर आपका आएगा 3.75 plus 0.625 4.375 plus 0.31 4.6875 बड़े ध्यान से बताइए आपका अस्त्री में खर्चा कितना था 4 lakh आप PNL में 4.6875 क्या यह गलत है the answer is yes तो इसका सही answer क्या होगा आपके 4 lakh rupees कांपे कुरास हो रहे हैं इन दो सालों में 3rd year आप कितना depreciation चार्ज करोगे 1st year आपका रहेगा 2.5 2nd year के आपका रहेगा 1.25 लेकिन 3rd year of depreciation कितना चार्ज करोगे you will charge only that amount of depreciation कि total कितना बन जाए यह total 4 lakh बन जाए 3rd year would be 0.25 and 4th year depreciation क्या होगा 0 अगर अब sum up करेए आपका आपका चार्णा खा रहे the answer is yes so that means आप WDP method follow करो eventually आपकी प्यर में खर्चे कितने जारे eventually आपकी प्यर में खर्चे जाए अब ढौण धीरे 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 क्या होता है यह अब धीरे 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 गिरता रहता है तो SLM की case में आपका graph किया बना था SLM की case में graph ऐसे बना WDB की case में आपका graph कैसे बनेंगा WDB की case में आपका graph declining में मेंगा and important point to be noted is that कि declining balance में कहीं भी को यूज नहीं करा, but the moment मेरा amount of depreciation 4 lakh हो जाते cumulatively उसके बाद मुझे depreciation को चार्ज नहीं करना, so this is a very important यहाँ पर मैंने कहीं के भी salvage value को यूज नहीं करा, but the moment cumulatively the amount of depreciation becomes 4 lakh rupees उसके बाद मुझे depreciation charge नहीं करना, आप SLM method follow करो, आप या WDB method follow करो, cumulatively आपके PNL में 4 lakh rupees text बनी चाहिए, अब मेरा third method कांग सा है, मेरा third method है, units of production method, मानके चलते हैं, कि यह जो गारी है मेरी, इसकी total costing यह भी चार लाग रोपे, 5 minus 1, salvage value that is 4 lakh, यह 4 lakh rupees और मानके चलते हैं, इसकी लाइफ कितनी है, इसकी लाइफ में 1 lakh किडोमेटर, तो पर किलोमेटर मेरी cost कितनी आई, पर किलोमेटर मेरी cost है 4 rupees, और मानके चलते हैं, मेरी गारी, 1st year में चलेगी 10,000, 2nd year में चलेगी 20,000, 3rd year में चलेगी 30,000, और 4th year में चलेगी 40,000, cumulatively के लिए 1 lakh आते हैं, the answer is yes, अब मैं माउट कितना चाज़ करूँ है, depreciation का, 40,000 गांपे, 80,000, 1 lakh 20,000, and 1 lakh 60,000, क्या अभी भी अमाउट मेरी 4 lakh आते हैं, the answer is yes, so that means, there are 3 methods to charge the depreciation, 1st one is SLM, 2nd is declining values, and 3rd is units of production method, इत्रिस्पेक्टिव आप कौनसे method follow करते हो, PNL में आपको कितना खटसे जाए रहा है, PNL में आपको 4 lakh आपो TC जाए, अब एक और concept है, जिसको हम कहते है, component depreciation, और यह component depreciation का concept है का आमने, this concept is under IFRS, अब मानके चलते हैं कि मैंने कार्ड पोर्चेस करी, और यह कार्ड थी for 6 lakh, अब IFRS क्या कहता है, IFRS आपको कहेगा कि इस कार्ड की लाइफ इत्रिए, मैंने का इस कार्ड की लाइफ है 6 years, उसने का ठीक है, अब IFRS आपसे पूछता है, क्या इस गारी का कोई ऐसा एक component है, जिसकी लाइफ आपको लगता है 6 साल से काम है, मैंने का येस, मुझे लगता है कि इंजन है hypothetically, इंजन की क्वास्टिंग है 3 लाइक रूपीज, और ये इंजन मुझे रिप्लेश करवाना कड़ेगा, तीसरे साल के इंड में, आपने का ठीक है, अब मैंको बड़े भ्यान से बताएए, कि आपका टोटल फर्चा होना कितना है, over this 6 years, आज मैंने काई पॉचेस करी, उसके लिए मैंने कितना दिया, 6 लाइक रूपीज, प्लस, जैसी 3 साल खतम होंगे, मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने इंजन को रिप्लेस करना पड़ेगा, और अब मुझे इंजन को रिप्लेस करना पड़ेगा, तो मुझे कितना पड़ेने पड़ेंगे? 3 लाइक रूपी यह प्लस, इसमेलेटिव नी मेरी जैब से कितना जा रहा है? 9 लाइक रूपी और जो प्लस, मैरी जैब से 9 लाइक रूपी जा रहा है, तो over the period मुझे कितना डेप्रेसिशन चार्ज करने चाहिए? कि over the period cumulative depreciation इतना हो, कि मेरे PNL में कितना चला जाए, मेरे PNL में 9 लाग और चला जाए component depreciation क्या थाएगा total खर्चा कितना हो है total खर्चा है 9 लाग और, तो ये काएगा, 9 लाग divided by 6 years इसको अगरा solve करेंगे, इसको अगरा solve करेंगे, इसको इकोल करेंगे 1.5 लाग टोटीश का depreciation चाज कर लेजें, पर ये और अगर आप component depreciation यूज नहीं करना चाहता है तो ये मुझे नहीं पाता करना है engine की value कितनी engine की life कितनी जाब हो तब देखा चाहेगा तब आप कैसे डिप्रिशिशिन चार्ज करोगे? टोटल लाइफ कितनी? 6 6 एंस और 6 एंस अगर लाइफ है और आप नेक्स पंडीचर कितना करा? 6 लाइफ लिप्रिश तो आप कितना डिप्रिशिशिन चार्ज करोगे? यह 1 to 6 आप रिप्रिशिशिन चार्ज करोगे 6 लाइफ डिवाइफ 6 एंस इस इकल टो 1 लाइफ पर यह और जैसे यह 3 to 6 यह आएगा आपको कितने रुपे स्प्रिंट करने अगे? 3 लाइफ पीस पर पीरिद आप 3 एंस यह 4 से 6 आप कितना डिप्रिशिशिन चार्ज करोगे? 1 लाइफ पर यह तो अगर मैं टोटल करू मेरा डिप्रिशिन ओगा 1 to 3rd यह 1 लाइफ और 4 to 6 त यह मैं डिप्रिशिशिन वोड़ भी 2 लाइफ अगर आप उनको मेटिप्लाइफ करें यह 3 लाइफ यह 6 लाइफ अगें आपके पीनल में कितना आ रहे? आपके पीनल में नौटल करच्चा आएफ फिर से समझते हैं component depreciation का मतलब क्या था? component depreciation ने का कि आज आपने गारी खरीदी गारी की लाइफ है 6 years और उन्होंने का कि आप अपने components को identify करो कि कितने कितने different components उन components जिनकी लाइफ आपको लगता है कि 6 years से कम तो मैंने कर मुझे लगता है engine की life है 3 years आज मैंने गारी खरी दी छेलाभी पर खर्चे की पोचे जी कार along with the engine and after 3 years मुझे लगता है मुझे engine को replace कराना पड़ेगा कितनी बार? 1 time so in totality the spin feature is 9,000 वो कहते है 9 divided by 6 every year the depreciation should be 1.5 this is the concept of component component depreciation नहीं चार्ज करना चाते है आपके जब engine replace कराओंगा तब देखी जाएगी तो अभी तब normal धंसे depreciation चार्ज कर लीजे जो आपका अंसर आता है 1.5 पीस and जैसे ही 3rd year end में आप वाको से 3.5 लाग को खर्चा चार्ज करोगे तब आपको उस सालों में multiply करेंगे तो आपका अंसर कितना आएगा आपका अंसर 9.5 पीसी आने ठीक है तो यह component वाला मैं आपको एक और example की help से करा था एक और example नहीं दे just so that अभी थोड़ो और easy हो जाए concept मानती चलते मैंने आज ए aircraft purchase करा और इस aircraft की costing है 50.5 पीस इसकी salvage value है 2 लाग रुपीस और इसकी total life है 30 पीस और मुझे लगता है कि मुझे अपने aircraft की इंटीर्स को replace कराना पड़ेगा 30 पीस और मुझे लगता है कि कब after 15th year और इसकी costing कितनी आनी है इसकी costing 30 पीस मेरा बड़ा 30 अगर आप इसको solve करेंगे तो आपको amount कितना आते है आपको amount आएगा 2.6 लाग पर यह यह component के थुरू करा और अगर आप केरते हैं कि नहीं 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 करना चाहता हूं तब क्या होगा तो पहले 30 years का खर्चा कितना है पहले 30 years का खर्चा है 48 रूपीस और आपको 30 लाग रूपीस के expenditure है for another 15 years तो आपने क्या लेखा आपने यहाँ लेखा 1.2.30 आप यहाँ पे depreciation कितना चार्ज करोंगे तो आपने क्या लेखा आपने हाँ लेखा आप यहाँ पे depreciation चार्ज करोंगे 1.6 lakh per year and यहाँ पे आप 16 to 30 year कितना depreciation चार्ज करोंगे 2 lakh per year यह कितने साल है यह 15 साल है यह कितने साल है अगेन आप इसको solve करेंगे तो आपका answer कितना आपका answer 78 lakh per year यह concept US के आप में नहीं है यह concept किस में है आपको जेतना total life का आपको खर्चा लगता है सबको जो लो divide by किससे कर लो divide by life तो आपका amount of depreciation every year के आएगा आपका amount of depreciation every year एक constant amount आएगा यहाँ पी आपका amount of depreciation है शुरू में कम आएगा बाद में जाद हो जाए इवेंचली मेरे पेनल में खर्चा इतना जाए इवेंचली मेरे पेनल में 78 lakh per piece के expenditure जाए ठीक है सो यह हमने concept concept करा we have completed concept number A we have completed concept number B now I am moving to next concept concept number E LOS E का मतलब क्या है LOS E SLM method and declining balance method में comparison SLM method में the amount of depreciation remains constant DB method में amount of depreciation the amount of depreciation keeps on declining वो शुरू में जादा amount charge करता है बाद में वो कम करता है but over the years मेरे PNL में कितना हिट जाएगा over the year मेरे PNL में 4 lakh किसका हिट जाना है मेरा बड़ा simple सवाल declining balance वाले method में शुरू में PNL में expenditure जाएगा अगर expenditure जाएगा तो profits का और अगर profits कम होंगे तो ROE कम ROA ठीक है आपको सिख 2 ratios याद करनी है ROE, ROA हम ratios वाले चाप्तों में के बाद में पढ़ेंगे but अगर profits गिर रहे हैं तो क्या होगा अगर profits गिरतने हैं तो मेरा ROE भी गिरेगा और मेरा ROE भी गिरेगा ठीक है ठीक है So with this we have completed 3 concepts Concept No.1 Concept No.D Now I am moving to the next concept L.O.S.C और L.O.S.C में वो क्या कहते हैं There are two ways एक तरीका है कि आप उसको PNL में हिट लो खर्चों को and the second way is आप क्या करो खर्चों को capitalize करो and over the period आप उसको PNL में लेके जाए Example आज एक पोलर ड्रीकों में कार पूर्चेस करो for 5 Lakh पीज The salvage value is 1 Lakh and the life of the car is 4 years So दो थरीके क्या है The one way is आप इस 4 Lakh expenditure को आज क्या करो आज आपने PNL में आप expenditure दिखा दो कार का straight away 4 Lakh पीज This is the first way Second week क्या है आप अपनी balance shift में asset create करो वो asset के पे का होगा वो asset आप जब बनाओगे तो first year उसकी value कितनी होगी 5 Lakh का पूर्चेस करो आपने 1 Lakh पीज डेपिशिशन चार्च करो 4 Lakh, 3 Lakh, 2 Lakh और 0 0-2 तो आपने asset बेचाओग और आपको 1 Lakh पीज मिल गेए और just for the sake of simplicity आप यहां पे लिख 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 फोल्ड है और salvage value लेए So this would be 3 Lakh, 2 Lakh, 1 Lakh, 0 अगर आप PNL में चार्च करते तो क्या कोई asset बनता है The answer is no तो asset का value क्या है 0-0-0-0 यहां पे asset की value कितनी रही 3 Lakh, 2 Lakh, 1 Lakh, 0 PNL में खर्चे कितने गए होगी PNL में expenditure गया 1 Lakh, 1 Lakh, 1 Lakh, 1 Lakh यहां पे PNL में खर्चे कितने गए 1st year में 4 Lakh, उसके पाद 0-0-0 मेरा बड़ा simple सवाल है If, अगर मैं assets को capitalize करता हूँ in comparison to charging it directly to the PNL account My profits in the initial year would be higher by 3 Lakh However, my profits in the later years would reduce by 1 Lakh अगर मैं खर्चों को capitalize करता हूँ तो मैं पहले साल में खर्चा कितना गए होगी 1 Lakh, visa भी 4 Lakh तो मेरा profits 3 Lakh से जादा that means my profits in the initial year would be higher However, बाकि जितने भी साल होगे बाकि 3 साल में मेरा profits 1 Lakh पैसे काँ क्यों? अगर मैं उसको expense बनाता था मैं बाकि 3 साल में कोई भी खर्चा भूप नहीं करता लेकिन capitalization की case में मुझे हर साल कितने expenditure भूप करना है 1 Lakh So, my profits in the first year would be higher but the profit in the rest of the years would be lower So, this is the first बड़े ध्यासे में बता हिए Assets की value जादा यका 3 Lakh, 2 Lakh, 1 Lakh, 0 compare it to 0 0 0 0 Assets की value would always be higher or hypothetically मैं रिस्यूं करतें की equity value थी 10 थी ये 10, 10, 10, 10 और यहापन में equity रिका 10, 10, 10, 10 and यहापन में profits ये 10 Lakh rupees 10 Lakh, 10 Lakh, 10 Lakh तो मैं overall profits would be 6, 10, 10, 10 और यहापन में profits 10 Lakh तो मैं overall profits would be 9, 9, 9, 9 यह profits ultimately किसको belong करते हैं यह profits ultimately equity वाल को belong करते हैं और मैंने क्या कात उसको अम नाम क्या देते हैं reserves and surplus सो यहापन मेरे reserves and surplus कितना होगा 6 Lakh, 16 Lakh, 26 Lakh, 36 Lakh यहापन मेरे reserves and surplus कितना होगा 9, 18, 27, 36 अगरमें समप करूँ 19, 28, 37, 46 यहापन मेरे equity के value कितनी आ रिया है 16, 26, 36, 46 now point to be appreciated is that at the end of fourth year मेरे asset के value क्या है? 0 यहापे भी asset के value क्या है? 0 at the end of fourth year equity के value क्या है? 46 यहापे भी equity के value क्या है? 46 46 बड़े जहां से आपने को बताईएगा you have to compare these two आपने पहले assets को compare करा assets अगर आपके applies करते हो तो assets की value जादा थीए कम assets की value जादा equity की value को भी compare करें equity की value क्या यहापे जादा आ रिया? 19, 16, 28, 26, 37, 36 क्या equity की value भी जादा आ रिया? the answer is yes क्या दू क्या दू कंपरिजन करें first comparison is the profits in the first year would be higher however the profits for the rest of the year would be lower would be lower would be lower second मैंने बोला यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर हमेशा higher equity and higher assets only और अगर higher assets and higher equity होगा तो मुझे स्रिफ दो रुशों के impact चाहिए debt upon equity and debt upon assets यह भी जादा है यह भी जादा है तो debt equity ratio would be lower debt upon asset ratio would also be lower अब बड़े ध्यान से देखके बताहिए profits कहाँ जाद है first year में profit यहाँ जाद है but rest of the years में profit कहाँ जाद है? यहाँ जाद है but rest of the years ROE and ROE will be lower अब एक point और दे रखाय है वह किस क्यों पर है? वह cash flows क्यों पर है? अब एक point और दे रखाय है वह किस क्यों पर है? कि आप cash flow वाले points को ignore करिए यह cash flow वाले points आपको कब समझ मैंगे? जब मैं cash flow statement करा देगा खीक है तो अभी के लिए आप अपनी books में highlight करके रखेएगा once cash flow वाले chapter में over कडा दोगा तब आपको वाले points लिए समझ में आजाए इस concept को रिवाइस कते concept concept यह यह LOSCA है इस में किनकी बाते कर रहे हैं कि अगर मैं capitalize करता हूँ विजवी उसको directly PNL में चार्ज करने से तो मेरे PNL में क्या impact आएगा? सबसे पहले मेरे first year में profits क्या होंगे? जादा होंगे लेकिन rest of the year में मेरे profits कम ही है जैसी मैंने यह राइग बोली आपने का first year में ROE ROE would be higher and rest of the year ROE and ROE would be lower मैंने का ठीक है और आपने का क्योंकि asset and equity की value जादा है तो मैंने का debt equity ratio and debt asset score always be lower अगर मैं capitalize करता हूँ और visa भी उनको directly charge करता है to the P&L आता ठीक है सार समझ गाए अब एक important point to be noted is बड़ा simple है मांके चलते हैं कि मैंने score करे 90 marks out of 100 maths के paper है और अगर मैं दोनों चीज़ों को 10 रूपय से गिरा दू अभी मेरा percentage के इतना आ रहे मेरा 90% आ रहे अगर मैं दोनों चीज़ों को 10 से गिरा दू that means it would be 80 this would be 90 percentage सेव रहेगी या percentage गिर जाएगी एक पर calculate करते है 80 divided by 90 would be 88.8 यह percentage गिर रहे however मैं नुम्रेटर को भी 10 से गिराया and denominator को भी 10 से गिराया my question is why यह percentage गिरा क्यों जब दोनों ही चीज़ों को मैंने दसते गिराया यह percentage इसलिए गिरा यह percentage नुम्रेटर को 10 से गिराया अब बच्चा कई बार confused हो जालता है वो यह कहता है I totally understand that sir कि यहाँ पर profits जादा है यहाँ पर profits जादा मैंने का yes और वो यह भी कहता है कि यहाँ पर equity भी जादा है मैंने का yes अब वो कहता है कि यहाँ पर RE Q जादा आएगा उसका यह भाग कोश्चन है कि आड़ी क्यों जादा है आप एक बार यहाँ पर आड़ी को compute करें यहाँ आड़ी आपका कितना आएगा यह आड़ी आपका आएगा 9 divided by 98 so this would be equal to 47 percent और यहाँ पर आड़ी आएगा 7 6 upon 16 यहाँ पर आड़ी आएगा 37.5 यहाँ पर मैंने फामुले के लिखा 16 6 upon 16 और यहाँ पर मैंने लिखा 9 upon 19 बड़े ध्यास से लेकिन दोरों में कितने का डिफरेंस है यह से कितना बड़ है आड़ कर दो 3 क्या यह बन जाएगा अगर आणसर इस percentage terms में numerator जादा है percentage terms में अगर percentage terms में numerator जाएगा रिशू क्या कर जाती है यह रिशू improvise कर जाएगा अगर आपको की समझ भी यहाँ था बहुत संकोसी बात है जहां पर प्रॉफित जादा वहां पर आरवी आया आरवी बूड आलवेज भी आया ठीक है 6 upon 16 now I am moving to the next concept LOS B LOS B में किसकी बात करता है LOS B में बात करता है intangible assets के बारे में अब tangible assets वो होते हैं जिनको हम touch कर सकते है intangible assets वो होते हैं जिनको हम touch नहीं कर सकते tangible assets की case में में क्या compute करता हूँ depreciation intangible assets की case में में क्या compute करता हूँ amortization amortization की वोही तरीके हैं जो की depreciation के हैं बस नाम चेंज हो जाले हैं मेरे intangible की examples क्या हुए मेरे intangible की example होए copyrights, patents, know-how, etc अब इनकी भी कुछ ना कुछ लाइफ होती है copyrights की, patents की इनको आप उसी वे में amortize करेंगे जैसे साब से आप tangible assets की उपर क्या charge करते हैं और यहाँ पर एक difference आता है किसकी उपर, एक difference आता है IFRS और US gap में किसको लेके research and development के expenditures को लेके research का मतलब क्या है research का मतलब होता है किसी चीज़ को investigate करना जिसके outcomes positive भी हो सकते है negative भी हो सकते है development का मतलब होता है कि उस investigation का use करना in the development of the product मांगे चलते है कि cancer के लिए कोई भी medicine exist नहीं करती और एक pharma company अभी उसके पर research कर लिए that means वह अभी testing phase में could be possible यह fruitful हो could be possible यह research fruitful नहीं हो development company कब करती है development company तब करती है जब 100% sure है कि उसकी जो research थी वो successful रही है अब उसकी commercial production के लिए वो planning करें डवलब करें आया फरस क्या कहता है research के सारे के सारे खर्चे को आप क्या करो research के सारे के सारे खर्चे को आप पी एल में charge करो और development के सारे के सारे खर्चे को आप क्या करो capitalize करो research के सारे के सारे खर्चे PL में और development के सारे के सारे खर्चे capitalize क्या यह वैसे साही है, the answer is yes, क्योंकि जो रिसर्च था, उसका आउटकम मुझे नहीं पता, और अपर आउटकम नहीं पता, तो मैं असेट कैसे क्लेट करो, what is the meaning of an asset, asset का मतलाबे the resources, which will eventually lead to inflow of cash, could be possible medium resource successful leading, तो इनोंने का सीधा का सीधा P&L में, और development की खर्चों को क्या करोगे, development की खर्चों को आप capitalize करोगे, based upon which principle, based upon prudence principle, इसलिए उनोंने ये सारे के सारे खर्चों को क्या करा, conservative होके, prudent होके, उनोंने का ये सारे के सारे खर्चे आप क्या करो, P&L में लेके चले जो, मैंने कर्थी कैसा, US Gap क्या कहता है, US Gap कहता है, research के खर्चे हैं, या development के खर्चे है, ये सारे के सारे खर्चे कहां जाएंगे, ये सारे के सारे खर्चे आपके P&L में जाएंगे, with only one exception, with respect to cost income, with respect to the development of software, अगर software की development की खर्चा हो रहा है, तो वो क्या कहते हैं, उसको आप क्या क्या कर दो, बाकि जितने भी research ये development के खर्चे हैं, वो क्या करो गया, वो सीधा का सीधा आप P&L में लेके चले जाएंगे, ठीक है, और इसी का एक last concept है, goodwill, आज, let us assume मैं कोई business acquire करता हूँ, and उस business के लिए, let us assume मैंने 50 लाक रूपीस दिये, मैंने acquire क्या करें, let us assume मैंने coaching institute को purchase करता किसी बंदे से, और उस बंदे को मैंने 50 लाक रूपीस दे दिये, अब उस बंदे को जैसे मैंने 50 लाक रूपीस दिये, accounting entry pass करने के लिए मुझे बताना पड़ते हैं, यह 50 लाक रूपीस मैंने किस के लिए दिया, example मैंने 50 लाक रूपीस furniture के लिए दिया, laptop के लिए दिया, mobile phones के लिए दिया, ipad के लिए दिया, तो जिस जिस असेट के लिए मैंने 50 लाक रूपीस मैंने 50 लाक रूपीस अब यह 3 लाक रूपीस के लिए, उस 3 लाक रूपीस को हम कहने है, goodwill, तो 3 लाक रूपीस वीए, goodwill के उपर कभी भी अमाताएशाशन चर्ड नहीं होता, first is land, land के लिए पर कभी भी अमाताईशाशन नहीं होता , लेकिन goodwill के क्या दिखा जाता है, goodwill का impairment test होता है, goodwill impairment के लिए test करा जाता है, और यह आप कहां पे सीखेंगे, यह आप सीखेंगे अपने CFA level, So with this, हमने कान-कन से concept कर दीड, we have completed our concept number A, B, C, D, E, और F और G, B, F और G में किया है, F और G में किसकी बाते करते हैं वही, Amortization के क्या principle से वही, SLM, DDP, Units of Production Method, यह सारी बाते करेगा, So with this, we have completed LOS till G, छीखें, thank you. So friends, now moving to the next concept, which is Impairment, Impairment का मतलब क्या था, Impairment का मतलब है कि Assets की Value हमारी Book में जाधा आ रही है, With respect to their market value, मानके चलते हैं, एक Ola Driver है, इस Ola Driver ने एक गारी पुर्चेस करी 5 लाक रोपीस की, और इस गारी का accident हो जाता है, जिसकी वज़से, इसकी market में value कितनी हो जाती है, इसकी market में value 2 लाक रुपे रह जाती है, अब accounting क्या बोलेगा, accounting standards हमें बोलेगे, based upon the prudence principle, क्योंकि अब तुमारी गारी की value 5 लाक नहीं है, तो अपनी value को क्या करो, अपनी value गारी की value को गिरा दो, मैंने पूछे कि मैंको अपनी गारी की value कितने भी दिखानी चाहिए, क्या accounting standards बोलेगे, आपको गारी की value 2 लाक को दिखानी चाहिए, और यह 3 लाक रुपे का loss है, यह 3 लाक रुपे की loss को अपने premium में book करोगे as impairment loss, क्या यही concept हमने inventories में भी कर रहा था, the answer is yes, पढ़ते हैं, impairment, impairment means जहां मेरी books की में जो assets की value हो जादा है, with respect to their market value, अब IFRS और US gap दो अलग-अलग बातें बोलेंगे, and since these are the rules, तो आपको यह थोड़ा mug up करना पड़े, IFRS क्या कहता है, condition to be satisfied, condition to be satisfied for impairment, में, वो condition क्या है, carrying value that means book value has to be greater than recoverable amount, recoverable amount का मतलब क्या है, recoverable amount का मतलब है, fair value minus selling cost, or TV of future cash flows whichever is greater, अब fair value का मतलब क्या है, अगर आज इस गारी को मैं market में बेचने जाता हूँ, मुझे कितने रुपए मिलेंगे, minus the selling cost, अब आपको याद हो, जब मैं impairment को concept सिखा रहा था inventory में, तब क्या word लिखा हुआ था, तब वहां पर word लिखा हुआ था, net realizable value, और यहां पर word क्या लिखा आ रहा है, यहां पर word लिखा आ रहा है, fair value minus selling cost, so there is a very thin line of difference इन दोनों में, NRV में पहली बात already selling cost minus होता है, तो fair value में नहीं होता हुआ, तो fair value में से मैंने selling cost को minus कर दिया, there would be an apple to apple comparison, second, मैं NRV word कहां पर use करता हूँ, मैं NRV word inventory के लिए use करता हूँ, और मैं fair value word fixed assets के लिए use करता हूँ, ऐसा क्यों है, क्योंकि, could be possible, जब मैं किसी good का manufacturer होता हूँ, तो could be possible, वो goods अभी तक मैंने complete processing नहीं होगी, so अगर ऐसा है कि वो goods अभी WIP में है, तो उसको बनाने के खर्चों और कितने लगने हैं, वो भी NRV में included होता है, बड़े ध्यान से सोचके बताये, मेरे पास एक गारी थी और वो गारी scrap हो चुकी है, क्या मेरे खर्चे होंगे, उस गारी को बनाने के यह बनाने वाला word किस के लिए यूज होता होगा, यह बनाने वाला word manufacturer के लिए यूज होता होगा, वो manufacturer जिनकी वो inventory है, तो हम fix assets के लिए वर्ट के यूज करते हैं, fair value और inventory के लिए वर्ट के यूज करते है, NRB, NRB में पहली बास selling cost already included है, प्लस वो एक और चीज़ क्या लेके चलता है, उस goods को complete करने के कितने खर्चे होने चाहता है, और PV of future cash flows whichever is greater, Ola driver आप बताईए कि अब इस गारी से आपको क्या-क्या function में cash flows हो सकते हैं, उन cash flows को discount करिए, उस value को किस से compare करिए, आज आज आप market में इस गारी को बेचने जाते हैं तो आपको कितनी value मुलेगी, जो भी इन दोनो value में से बड़ा होग, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे recoverable amount, मानके चलते हैं, कि मेरी गारी की book value है, five lakh rupees, उसका fair value है, four lakh, and selling cost है, fourty thousand, so net net कितना आया, the net net आया, three lakh sixty thousand, and PV of, future cashless, is equal to four lakh rupees, so मेरी accordingly recoverable amount क्या हुआ, मेरी accordingly recoverable amount, whichever is greater, so the recoverable amount, is equal to four lakh rupees, तो अब मैं assets को कितने पे लेक्या हुआँगा, अब मैं assets को four lakh पे लेक्या हुआँगा, पहली condition की impairment है या नहीं है, carrying value, my carrying value was five lakh rupees, क्या मेरी carrying value जादा है recoverable amount से, yes, अब मैं assets को कितने पे लेक्या आ जाँगा, अब मैं assets को लेक्या आँगा four lakh rupees पे, और मेरा impairment को loss कितना हो गया, मेरा impairment को loss हो गया, one lakh rupees, चीक है, सो यह अभी accounting treatment हमने किसके according सीखा, यह accounting treatment हमने सीखा, IFRS के according, further IFRS क्या कहता है, IFRS कहता है, अगर आपको future में लगे कि asset की value बढ़ गई है, example case 1, मुझे लगता है मेरी गाड़ी की recoverable amount अब आ रहा है, 4,80,000, and case 2, मुझे लगता है मेरा recoverable amount आ रहा है, 5,20,000, अब मैंने law makers को का, first case, इस वाले case में, मैंने law makers को का, कि भीजा मेरी गाड़ी 5,00,000 की थी, और आपको यादे last year आपने मेरी गाड़ी को impair करके, 4,00,000 पे लेके गए थे, अब मैं चाहता हूँ, कि मैं अपने गाड़ी को 5,20,000 पे लेके जाओ, law makers नहीं क्या का, based upon again, prudence principle based upon conservative principle, आपने P&L में loss कितना बुक कर रहा है, मैंने का मैंने P&L में loss बुक कर रहा है, 1,00,000 पे का, तो हम आपको gain भी कितना बुक करने देंगे, the maximum possible gain जो हम आपको allow करेंगे, that would be equal to 1,00,000, that means मैं अपने books में assets को कितने भी दिखा सकता हूँ, मैं अपने books पे assets को कितने भी दिखाऊंगा, 5,00,000 पे मुझे को 5,20,000 पे नहीं दिखाऊंगा, that means subsequent recoveries are allowed only to the extent of losses booked earlier, मैंने earlier losses कितने बुक करें थे 1,00,000 पे के, तो subsequent recovery में मुझे कितने के allow करेंगे, और इस case में वो कितना allow करेंगे, आगर मैं कहता हूँ मेरे asset की कीमत market में 4,80,000 है, तो वो मुझे allow करेंगे कि मैं 80,000 का gain hook कर लो, और assets को कितने भी दिखाऊंगा, assets को मैं दिखाऊंगा, 4,80,000. Similar to what we have done in case of invoice, ठीक है सब समझ आया, अब US gap क्या कहता है, US gap कहता है, कि carrying value should be greater than undiscounted cash flows, वहाँ पर क्या था discounted, यहाँ पर क्या है undiscounted cash flows, यह condition अगर meet हो गई, that means impairment होगा, और अगर impairment हुआ, तो अब assets को कितने पर लेके आओगे, अब आप assets को fair value पर लेके आओगे, ठीक है, further subsequent recoveries are not allowed, फिर से समझते हैं, इसकी condition क्या है, US gap की condition है, कि carrying value has to be greater than undiscounted cash flows, यह condition अगर fulfill होगे, that means impairment है, और अब आप assets को कितने पर लेके आओगे, अब आप assets को लेके आओगे उनकी fair value को, point to be noted क्या है, यह undiscounted what use करें, discounted नहीं करना, plus यह इसको कितने पर लेके आता है, यह इसको undiscounted पर नहीं लेके आ रहा है, यह इसको fair value पर लेके आ रहा है, और यह fair value में से selling cost को भी minus नहीं करता है, यह थोड़ा आपको मगब करना परेगा, example, मेरे car की carrying value है 5 lakh, undiscounted cashless की value है 6 lakh, fair value है 3 lakh, अब कई बच्चे सोच रहेंगे कि 2 lakh पर का impairment होगा, but मैंने अपको क्या कहता, first condition क्या है, carrying value has to be greater than undiscounted cashless, carrying value कितना है 5 lakh, undiscounted cashless क्या है 6 lakh, नहीं condition fulfill हो ही, तो मैं second step पर आऊंगा ही, first condition has to be fulfilled, second example, carrying value is 5 lakh, undiscounted cashless is 4 lakh, fair value is 3 lakh, first condition carrying value should be greater than undiscounted cashless, 5 lakh is greater than 4 lakh, yes, यह condition meet हो रही है, second, अब मैं कितने रुपय पर इसको ले के आऊंगा, मैं अपने assets को book करूंगा 3 lakh पूस पर, अब मेरा impairment loss कितना होगा, मेरा impairment loss होगा, 2 lakh पूस, अब यहां पर क्या है, यहां पर subsequent recoveries are not allowed, कहीं पर भी US gap नहीं बोलेगा की, subsequent recoveries are allowed, ठीक है, मैं third example, मैं carrying value is 5 lakh, मैं undiscounted cash flows is 4 lakh, और मैं fair value is 6 lakh, पहली बात, carrying value is greater than undiscounted cash flows, the answer is yes, second, मुसको कितने पर ले क्या होँगा, fair value पे, the answer is incorrect, मुसको कितने पर रहने दूँगा, 5 lakh पिक मुसको, 6 lakh पे नहीं ले क्या होँगा, it would be against the principle of prudence, मैंने क्या कहा था, मैं आपको gain book नहीं करने दूँगा, impairment का मतलब ही क्या था, losses book करना, अब आप कहे रहे हैं, मैं अपने asset को 6 lakh पो दिखाना चाहता हूँ, 6 lakh पो दिखाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा आपको gains दिखाने हो, losses gain, it would be against the principle of prudence, फिर से समझते हैं, मैंने का, we are going to start with the concept impairment, impairment का मतलब है, कि assets की book value जाद है, with respect to their market value, तो IFRS ने क्या का, IFRS ने का, if carrying value is greater than recoverable amount, that means there would be an impairment, और आप asset को कितने पे लेके आओगे, आप asset को लेके आओगे इसके recoverable amount पे, मैंने का, what is the meaning of recoverable amount, उनोने का PV of discounted cash flows, PV of future cash flows, or fair value minus selling cost, whichever is greater, मैंने का ठीक है, plus उनोने का, subsequent recoveries are allowed, to the extent of losses booked earlier, US gap ने का, if PV is greater than undiscounted cash flows, then there would be a situation of impairment, और हम उसको किस पे लेके हैंगे, हम उसको fair value पे लेके हैंगे, further no subsequent recoveries are allowed, तो मैंने आपको तीन example दिये, पहले वाले case में, मैंने क्या करा, पहले वाले case में impairment क्यों नहीं हुआ, क्योंकि मेरी first condition satisfied नहीं हो रही थी, मेरी first condition ही satisfied नहीं हो रही, second वाले case में मैंने impairment करा, और message को कितने पे लेके आगया, message को 3 lakhs पे लेके आगया, that means मैंने impairment loss कितने का book करा, 2 lakhs पे इसका, और third वाले case में मैंने impairment क्यों नहीं करी, despite मेरी condition fulfill हो रही थी, because it was against the principle of prudence, impairment का मतलब ही यह कि आप losses बुक करना चाहते हो, ना की gain, आपने का message को 6 lakhs पे रिखाना चाहता हू, 6 lakhs का मतलब है कि आप 1 lakhs पे रिखाना चाहते हो, this is not allowed, this is against the principle of prudence, ठीके, now we are moving to the next concept, concept number H, और यह H क्या है, this is based upon revaluation, यह revaluation का concept काम पे है, यह revaluation का concept है आपके, only in IFRS, यह US gap के में नहीं है, अब revaluation का मतलब क्या है, iFRS आपको अलाव करता है, कि आप अपने fix assets को चाहू, आप उनको उनकी बुक वाली पे दिखा सकते हो, बुक वाली निए जोभी उनकी carrying वाली हो, minus depreciation जोभी आपने purchase करा minus depreciation, आप उने उनकी बुक वाली पे भी दिखा सकते हो, तो आप उन्हें उनकी fair value पे भी दिखा सकते हैं. This is completely allowed to use. मानके चलते हैं मैंने एक गारी खरी दी, या मैंने एक land खरीगा, और इस land की value थी 1 crore पे था. Land की पर depreciation charge नहीं होगा, and मानके चलते हैं, जैसी यह खतम हुआ, इस land की value कितनी होगी, इस land की value होगी 2 crore पे था. अब एक तरीका है, मैं इसको book value पे दिखा हूँ, book value मैं इसको 1 crore पे दिखाता हुआ, चला जा. यह 2 crore होता है, यह 50 लाक होता है, यह कुछ भी होता है, मैं इसको book value पे दिखा. First way. Second way is, मैं इसको किस पे दिखाना चाहता हूँ? इसकी fair value पे. और अगर मैं अपनी land को fair value पे दिखाना चाहता हूँ, that means मैं अपनी land को कितने पे दिखाना चाहता हूँ? मैं अपनी land को 2 crore पे दिखाना चाहता हूँ? अब 2 crore पे दिखाना चाहता हूँ, that means मैं asset को increase करना चाहता हूँ? तो this would be against the principle of prudence. Fair value कहता है कि अगर आप assets की value को increase करना चाहते हो तो हम आपको allow करते हैं. However, however, gain आप PNL के थूरूर रूट नहीं करोगे, आप क्या दिखाऊँगे? Revaluation, reserve दिखा दोगे, कितने का? 1 crore. एक तरफ से मैंने asset increase कर दिए, एक तरफ से मैंने अपनी liability में क्या increase करा? Revaluation, reserve. But ये entry मैंने किस के थूरूर रूट करी है? ये entry मैंने panel के थूरूर रूट नहीं करी, ये entry directly मैंने काम पे कर दी अपनी liability side. Considering which principle? Considering the principle of prudence, मैंने अपने panel में 1 crore का gain नहीं दिखाया. और मानके चलते हैं, कि इस land की value कितनी हो जाती है? इस land की value हो जाती थी, latest estimate the end of post here, the value is equal to 50 रूट और the value is equal to 40 रूट अब मैं assets को कित्रे पर दिखाऊँगा? अब मैं assets को देखाऊँगा? 40 रूट पर. आप 60 रूट का loss हो रहा हैं? यह कहते हैं, 60 रूट का loss हो रहे हैं, यह आप किस के थो रूट करोगे? यह आप रूट करोगे, तiggered through PNL. Losses हो रहे हैं, तो PNL के थूट करो. तो गेंज हो रहे हैं, तो गेंज आप कैसे बूट करोगे, गेंज आप बूट करोगे through revolution जिसे, चीक है, अब मान के चलते हैं, कि मैंने land का, मैंने land के case में 60 lakh का loss बुक करा, और ये 60 lakh का loss कैसे बुक होगा, ये 60 lakh का जो loss होगा, that would be booked through, PNL account, और automatically मेरी equity कितने से गिर जाएगा, मेरा equity 60 lakh से गिर जाएगा, तो मेरी balance sheet टेली हो जाएगी, मान के चलते हैं, next year इस land की value हो जाती है, 80 lakh, अब 40 lakh का gain वो मुझे क्या कहेगा, ये 40 lakh का gain हम आपको allow करते हैं, to root through PNL account, हम कितना आपको PNL के थूरू root करने देंगे, जितने losses आपने book करें, मैंने losses कितने book करें, मैंने losses 60 lakh के book करें, तो ये 60 lakh rupees तक के gains मुझे PNL के थूरू root करने देंगे, hypothetically मान के चलते हैं, इस land की value हो जाती है, ये 1 crore 80 lakh, अगर ये 1 crore 80 lakh हो जाता है, तो accounting principle क्या कहेंगे, 60 lakh rupees का gain आप PNL के थूरू root करोगे, 80 lakh rupees का gain आप किस के थूरू root करोगे, revaluation is accurate, अब impairment और revaluation में फरक्त किया, ये एक important है, impairment का मतलब होता है, कि assets की value market में गिर गई है, there has to be fall, in the value of assets, plus ये concept mandatory है, ये कहां पर है, ये IFRS में भी है, ये US gap में भी है, on the other hand, revaluation का मतलब है, कि assets की value बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है, अगर बढ़ेगी, तो हम किस के थूरू root करेंगे, revaluation reserve के थूरू, अगर value कम होगी तो हम PNL के थूरू root करेंगे, और subsequent recoveries आती है, तो to the extent of losses booked earlier, वो भी हम PNL के थूरू root करने देंगे, यह mandatory नहीं है, यह voluntary है, and second, यह किस के under है, यह सिर्फ IFRS के under, impairment का मतलब है, compulsory है, plus impairment का मतलब क्या है, fall in the value of asset, revaluation का मतलब क्या है, fair value पर दिखाने चाहते है, यह fair value बढ़ भी सकती है, fair value कम दिए सकती है, और यह voluntary है, यह mandatory है, और यह किस के अंदर concept है, यह concept आता है आपका IFRS के थूरू, ठीक है, में, कर आता है, आता है, तो बाल माइक, जखाएंगा लिएक, break time eleven based, में, कर दो अपका पुरा का पुरा सिखाएंगा, लिखेंगे, fix asset account, यहां पर लिखेंगे, 2 balance brought down, 2 balance brought down, 2 purchases, यह क्या होगा, यह balancing figure होगा, to gain on sale of fixed assets, यहां पर लिखेंगे, by depreciation, by sale of fixed assets, by losses on sale of fixed assets, by balance, carat, तो जो चीज़े मेरे assets की value को बढ़ाती है, वो मेरी left hand side आती है, वो मेरी left hand side आती है, और जो चीज़े उसको कम करती है, depreciation, sale, losses, वो सारे के सारे मेरी क्या आती है, वो मेरे right hand side आती है, जिन बच्चों का accounting background नहीं है, do not to worry, mug up करने की कोई जरूरती है, at prime level best मैं आपको जितना समझापाँ, कहीं पहीं भी आपके course में account से related हो, इतना कुछ नहीं पूछेंगे, तो अगर आपको by chance accounting में थोड़ी problem आ रही है, तो at prime level best मैं आपके concept प्यूरा समझापाँ, यहां पर आप लिखेंगे debit, यहां पर आप लिखेंगे credit, यहां पर लिखेंगे credit, तो जो चीज़े increase करते हो, सारे के सारे debit है, जो चीज़े decrease करते हो, सारे के सारे credit है, मानके चलते है, मेरे pass, at the starting of the year, assets scale 5 lakh rupees के, और end में मेरे assets 7 lakh rupees के, plus मैंने 10,000 rupees का depreciation charge करे, and during the year, मैंने 2 lakh rupee के assets sale करे, 2 lakh rupee मुझे आए, जिसकी पर मुझे क्या था, 10,000 rupees का gain, ठीक है, अगर gain हो चुक है, तो losses नहीं आएंगे, अब आप दोनों sites का submission करें, जो भी heavy side आपको लग रहा, यहां पर submission करके कितना आएगा, यहां पर submission करके आएगा 5 lakh 10,000, यहां पर submission करके आएगा 9 lakh 10,000, तो आप यहां पर लिखेंगे 9 lakh 10,000, और यहां पर भी आप क्या लि इसमें मैं 4 lakh rupees जोर दूँगा, तो मेरा क्या बन जाएगा, purchases, यह purchases मेरा क्या था, balancing को, अब यह assets book से जाते हैं कैसे, आज लेटेस हजियों में, अगर 5 lakh rupees की गारी खरी भी है, तो यह 5 lakh rupees की गारी जाएगी कैसे, यह 5 lakh rupees की गारी कुद भी possible, वो क्या करें, यह 5 lakh rupees की गारी को वो बेश सकता है, कभी भी, first way, so first way is, वो asset को क्या कर देगा, वो asset को sell कर देगा, second way क्या है, वो asset को पूरा use करेगा, अगर उसकी life 5 years है, तो वो 5 years सक उसको use करता चला जाएगा, and the third way is, वो क्या करेगा, इस asset को exchange कर लेगा for the new car, so, एक asset book से जाते कैसे हैं, एक asset के जाने के त एक तरीका है, एक तरीका है, मैं इस asset को exchange कर लोगा, लेटर से जो मारी पास एक पुडानी गारी है, तो मैं एक new car के लिए उसको exchange कर सकता हूँ, second तरीका क्या है, इस गारी की जितनी life है, मैं उतना use करा, and eventually हो क्या बन गया, वो scrap बन गया, and third way क्या है, मैं उस गारी को कभी बेश सकता, so these are the only three possible ways, जिसके through my assets my books से जा सकते है, जब मैं sell करता हूँ, बहुत भी possible मुझे gain हो, बहुत भी possible मुझे losses हो, जब मैं exchangeकरता हूँ, बट जब मैं scrap करता हूँ, तो हर ताइम हर यह हाई प्रफॉप्रिटी इस क्या होगा कि मुझे लॉसे ही होगा तो दीजाधी पॉसिबल वे तो मैंने का को अकांटिंग वे में सिखाने की कोशिश करिये कि यह एसेट बुक से जाते कैसे हैं यह एसेट बुक से जाएंगे in the form of या तो पूरा आपने उनको यूस कर रखा है या फिर आप उनको सेल कर देते हो या फिर आप उन्हें क्या करते हो आप उन्हें एक्चेंज करते हो for some new assets ठीक है तो इस वाज सिंपल कंसेट ना आप मुझे तो दी नेक्स वाइं लॉस्क लॉस्क क्या कहता है what would be the impact of impairment तो वो ratios पर आपसे impact पूचना चाहता है impairment की वज़े से आपने क्या बुक करे थे आपने assets को गिराया और आपने losses बुक करे जिसकी वज़े से आपका equity भी गिर गया profits गिरे होगी क्योंकि आपने impairment loss बुक करा बदा सिंपल बताए दोनों बढ़ जाए चीक है profits गिरे आड़ोई आड़ोई दोनों गिरेंगे और तूकि equity गिर गई है तो debt equity बढ़ेगा debt upon asset भी बढ़ जाए same impact किस के case में आएगा same impact आपका आएगा revolution के case में भी revolution के case में आप क्या करते हो मांग के चलते हैं आप upward revenue कर रहे हो assets को बढ़ा रहे हो assets की कीमते बढ़ जाएंगी similarly यहाँ पर equity की कीमते भी बढ़ जाएंगी लेकिन वो जो gain है वो gain किस के तुरू root होते है वो gain मेरे कभी भी P&L के तुरू root नहीं होता तो ROE भी घटेगा ROAB घटेगा debt upon equity भी घटेगा यह घटेगा यह घटेगा और यह भी मेरा कम हो जगा यह self-explanet की है इस पर क्यों impact नहीं आएगा यह क्यों घटेगे क्योंकि आपने impairment की gains कैसे revolution की gain कैसे बुक करेते हैं revaluation deserve equity तो बढ़ गया लेकिन क्या gains बढ़े नहीं gains constant रहे हैं लेकिन denominator बढ़ गया तो ROE गिर जाएगा and ROE भी आपका गिर जाएगा ठीक है so this was the impact on the ratio and यह आपका impairment का impact and यह आपका revaluation का impact impairment का मतलब है losses बुक करना Losses बुक करे equity भी गिरा asset भी गिरा profits भी गिर है ROE गिर गर लेकिन यहां पर profits बढ़े नहीं equity और asset बढ़ गर तो ROE and ROE दोनों ठीक है यहां पर अपर भी घट रहे है और यहां पर download भी ठीक है next concept is disclosures तो एक company को क्या-क्य disclosures देने होते हैं again आपको सिर्फ disclosures पढ़ने हैं नहीं न तू मगर एक company को disclosures देना पढ़ेगा कि उसकी carrying values कितनी हैं उसका accumulated depreciation कितना है उन्होंने कितना reval कर रहुए assets को then impairment कितना हुआ and assets pledged as collected यह सारी की सारी चीज़े आपको काम पर देनी पढ़ती हैं यह सारी की पांच चीज़े आपको अपने disclosures पर देनी पढ़ेंगी carrying value कितना है accumulated depreciation कितना है pledges collectors कितना है कितना reval करा और कितना आपने impairment charge करा तो यह पांच चीज़े आपको किस महेंगी यह पांच चीज़े आपको कहेंगी disclosures ठीक है एक broad reading दीजेगा need not to mug up anything disclosures पर as such कोई भी questions रेकली नहीं पूछे जाते तो एक सिर्फ एक plain reading देजेग now मुझे analyze करना है कि मेरे asset की total useful life कितनी है कितनी life मैंनी use कर लिया है कितनी है कितनी है मांन की चलते है मेरे पास एक कार है 5 lakh पीस कि this was the original cost salvage value is nil and life is 5 years इसका मतलब क्या हुआ that means every year में कितना depreciation charge करूँगा every year depreciation is equal to 1 lakh rupees per year अब मान के चलते है यह 5 है और depreciation का amount है 1 lakh so what would be the total life the total life would be equal to 5 years so मैंने आपको क्या कहते है gross block मैंने कितने का खरीला था so gross block is 5 divided by 5 lakh rupees divided by annual depreciation which is 1 lakh per year कि कितना आ गया answer आया 5 years यह 5 years क्या आया यह 5 years है मेरी total life then मैं आपको अगर बोलता हूँ कि accumulated depreciation मेरा आ रहा है 2 lakh rupees का इसका मतलग क्या मेरी गारी कितने पुड़ाने हो गई है मेरी गारी 2 साल पुड़ानी है यह आपने कैसे निकाला age of the asset is equal to accumulated depreciation divided by annual depreciation per year यह वापस है कितना है 2 years और अगर मैं आपको बोलगो net block means value post deduction of the depreciation net block is equal to 3 lakh remaining life कितने है 3 years यह आपने कैसे निकाला divided by annual depreciation per year this would be equal to 3 years यह मेरे क्या आया remaining useful life यह answer आपकी किन cases में दिकतर correct आएंगे यह answer आपकी उन cases में correct हैंगे जो companies कॉंसा method use करती है जो companies SLM method use करती है तो अगर एक मेरे पास गाड़ी है पांच लाग पेकिया और मैं कहता हूं 2 लाग पे depreciation हो चुका है that means total life is 5 years 2 years 2 years खतम हो चुके है और 3 years अभी भी उसकी life बचुका है ठीक है Now my next concept is LOS N यहां पे अब लिखेंगे इंवेस्मेंट प्रॉपर्टी अगें गी concept कहां पे है इस concept is अंडर IFRS इंवेस्मेंट प्रॉपर्टी का मतलब क्या है IFRS कहता है कि अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है यह वो प्रॉपर्टी है जो आपने ले रखी है हम प्रॉपर्टी किस लिए लेते हैं इंटल इंकल और पर दी पॉर्पोस अप्रॉपर्टी अप्रॉपर्पेटल अगर आपने एक जमी ले रखे अजयों पॉर प्रॉपर्पोस्ज इंवेस्मेंट प्रॉपर्पर्टी क्या करिए और हम आपको allow करते हैं कि investment property को आप चाओ, तो cost पे दिखा सकते हैं, आप चाओ तो उसको fair value पे दिखाएगे, that means, IFRS कहता है, you're allowed कि आप investment property को किस पे दिखाएए, आप उसको cost पे दिखा सकते हैं, plus आप उसको किस पे दिखा सकते हैं, fair value पे भी, और अब वो एक ऐसी बात बोलेगा, जहांपे वो क्या concept principle को breach करेगा, prudence को, और कि एक लौता case है, जहांपे वो prudence principle को नहीं मानते, मानते चलते हैं, मैंने एक land खिंजा था 1 करोट का, और अब उसकी market में कीमत होगे, यह 2 करोट, यह मुझे कहेंगे कि हम आपको allow करते हैं, कि आप land को कितने पे दिखा दे 2 करोट पे, और जो यह 1 करोट का gain है, आप इसमें एक और चीज़ है, लिखेंगे कि हम आपको allow करते हैं, कि वो entry आप किसके through book करो, वो entry आप book कर सकते हैं, थ्रू या प्यानल अकाम, जहांपे वो क्या कहते हैं, वो previous को follow नहीं करते हैं, और वो आपको gain कहते हैं, that you are allowed to book the gains through PNL अकाम, चीज़ है, अब इसमें एक और चीज़ है, लिखेंगे, transfer from, transfer to, और यहां फे लिखेंगे, आप प्यू मिन्च नंतर विखेंगि जब फ्यू एफिट इसके हैं अब है, और यहांतर विखेंगे इस horrible, और उच्थे किगे इस किग धी एस अब्समन पपपपर Garcia Re십 ét par gün. Transports 2ards 2 investment property, investment property fix assets or inventors Phallelic is book the game through P&O book the game through P&O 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 अब मैंने क्या लिखा है मैंने लिखा सबसे पहले मैंको यह समराता है मांके चलते हैं मेरे पास एक लैंड का पार्सल आई हाव लैंड पार्सल और यह लैंड पार्सल मैंने 1 crore का खरीदा था और यह मैंने इसको कैसे दिखा हुआ है as investment property और मैं इसको किस पे दिखाता हूँ मैं इसको fair value पे दिखाता हूँ अब मैंने क्या करा अब मैं latest assume मैं इक डबलपर हूँ DLF और DLF ने पहले का यह जो land parcel है this is only for the purpose of to earn the rental income or for the capital appreciation अब DLF कह रहा है कि इसको पर मैं flats बना के बेचना साथ चाता हूँ that means अब मैं इसको क्या चाता हूँ कि वो मेरे लिए क्या हो जाए वो मेरे लिए inventory बन जाए तो lawmakers ने का अगर कोई आप investment property पो transfer करना चाते हो to fix assets or to inventory या आप इस जमीन को पर अपनी factory बनाना चाते हो तब हम क्या करेंगे मान के चलते हैं उसकी जो fair value है on the date of transfer on the date of transfer is 5 crore तो हम आपको allow करेंगे कि आप 4 crore के gain panel के थुरूर book कर सकते हैं फिर से समझते हैं मैंने के investment property बहुत पहले खरी दी थी लेते से थी हूँ 1 C act थी और हमेशा में इस property को किसको दिखाता हूँ fair value को दिखाता हुआ हमेशा है और अगर मैं अभी तक fair value को दिखाता है तो जो भी gains पगिएरा होते होंगे मैं क्या करता हूँग पांच करोड और लास्ट करती बन करोड नौदी दिफरेंस आफ 4 करोड यह कहेंगे कि हम आपको 4 करोड का gain book करने देंगे to the PNF similarly मानके चलते हैं मेरे पास एक land था और DLF ने का है मैं इसको पर flats बनांगा that means for DLF that land is inventory अब DLF कहते है नहीं मैं land नहीं बनाना चाहता अब मैं इसको hold करना चाहता हूं for the purpose of capital appreciation तो lawmakers ने का again as on the date of transfer जो भी fair value है मानके चलते इसकी fair value 6 करोड है तो हम आपको allow करेंगे कि आप 5 करोड के gains and losses को किस के तुरु book करो through PNL that means in दोनों cases में उन्होंने क्या का इस वाले case में भी और इस वाले case में भी उन्होंने का we will allow you to book the gain through PNL account but अगर यह fixed assets था that means इसके पर मेरी factory वे गह रहा थी यह मैंने plan करा तो मैं factory लेक्या हूँगा और मैं मना कर रहो मैं factory नहीं रख रहा इसको capital appreciation के लिए use करूँगा तब हम उसको क्या मन के चलेंगे तब हम उसको revaluation मन के चलेंगे अगर value बढ़ती है तो revaluation reserve के थूर entry pass करो घटी है तो PNL के थूर पास करो ठीक है फिर से एक बार what is the meaning of investment property investment property means a property which is held by you for the purpose of capital appreciation or for the rental purpose और बोथ अगर आपके पास कोई ऐसी property है तो law घटी है दोने ही चीज़ा किस के थूर book करोगे PNL के थूर this is the first case जहां पर IFRS ने क्या कर आप prudence principle को follow नहीं कर दिस इस only exception second उन्होंने क्या का उन्होंने का कोई बंदा अपने investment property को inventory बनाना चाहते है यह fix asset बनाना चाहते है तो उन्होंने का अब उन्होंने का अब उसको treat करेंगे as revaluation चीक है तब उन्होंने का we will treat this as the revaluation value बढ़ती है तो revaluation इस अब के थूर करो value कम होती है तो PNI के थूर करो चीक है तो अब मेरे chapter का last part है leases और इसमें मैं आपकी कितने LOS कवर करोंगा 28OP 30F G, H and I so I would request कि आपके 6K6 LOS एक साथ पढ़ने वाले है अब sir lease का मतलब क्या है lease दो तरीके के होती है एक को हम कहते है operating lease, एक को हम कहते है financial lease operating lease का मतलब है कि आप asset को खरीद नहीं रहे हो आप asset को क्या कर रहे हो rental basis पे ले रहे हो and financial lease का मतलब है कि आप asset को क्या कर रहे हो आप asset को खरीद रहे हो with the help of a debt example आप मानके चलते हैं कि आप अपनी city से गुरगावा move करते हैं और यहां पर आपको company के लिए accommodation के लिए आपको घर खरीद नहीं now there are two options one option is कि आप घर को खरीद लीजे with the help of a debt and the second option is कि आप उस घर को लेते हो on the rental basis अगर आप किसी चीज को rented basis पर ले रहे हो उसको operating कहते हैं और अगर आप किसी asset को खरीदते हो debt की help से उसको हम कहते हैं financial use ठीक है से अब मानके चलते हैं कि आपने घर किराय पे लिया और उस घर की कीमत बढ़ जाती है अगर उस घर की कीमत बढ़ जाती है क्या वो benefit आपको पासान होगा या नहीं होगा the answer is no वो landlord कहेगा अरे मेरे घर की value बढ़ी है तो मेरा value है यह तो मेरा increase है आपको मैं benefits थोरी पासान करूंगा बट मानके चलते जो घर आपने debt की help से खरीदा था उसकी कीमत बढ़ जाती है कल को जब आप उस घर को बेचे होगे जो finance value है क्या वो आपको मिलने वाली है the answer is yes that means operating lease में मुझे risk and reward transfer नहीं होते है यह risk and reward किस के पास रहते हैं यह मालिक के पास रहते हैं लेकिन financial lease के case में यह risk and reward मुझे transfer हो जाते है मान के चलते हैं मैं कोई गारी चाहिए again मैं गारी क्या कर सकता हूँ rental basis पे भी ले सकता हूँ और गारी को खरीद भी सकता हूँ आगर मैं गारी को खरीदता हूँ with the help of a debt और उस गारी के accident हो जाता है क्या वो मेरा loss है the answer is yes मान के चलते हैं जो गारी मैंने किराये पे ली थी उस गारी में कोई earthquake वगएरा है और उस गारी damage होगी क्या वो मेरा damage है the answer is no क्यों मैंने तो गारी rental basis पे लिया हूँ था that means यहां पे risk and reward transfer नहीं होते to the lessee यहां पे lessee को transfer हो जाते है risk and reward ठीक है एक बार पढ़ लेते हैं operating lease means taken an asset on rental basis financial lease means buying an asset with the help of a debt risk and reward remains with the landlord risk and reward transfer to lessee अब पढ़ते हैं Mr. A is planning to buy a house he has three options एक option है कि वो upfront payment कर दे दूसरा option है कि वो घर को खरीते with the help of a debt and third option is to take the house on the rental basis that means Mr. A के पास three option है और वो option two में bank के पास गया bank ने का अगर आप यह घर खरीतना चाहते हो तो आप एक काम करिये आप हर साल तीन सालों तक मुझे कितनी की payment करी 20,000 की rate of interest is 10% मैंने का ठीक है अब कोजिशन में को कह रहा है how to make these three options comparable मेरे पास तीन option क्या है एक मैं घर किराय पे ले लू दूसरे मैं घर को खरीद रूँ with the help of a debt और तीस राय की मैं upfront payment कर दे मैं bank के पास गया और bank ने मुझे का आप मुझे 20,000 की तीन payment करेंगे with a rate of interest of 10% अब मेरे आप से question है मुझे इन तीनों options को comparable करना है मैंने सबसे पहले क्या करा ये जो 20,000 की तीन payment sense को मैं क्या कह सकता हूँ PMT N कितना है 3 I by Y कितना है 10 मैंने क्या करा मैंने करा compute PV और ये PV को अगर आप compute करोगे तो आपका answer कितना आएगा आपका answer आएगा 49737 अब इसका मतलब क्या इसका मतलब है कि अगर आज आप में को upfront payment करते हो DLF को तो DLF को upfront payment कितना करना है 49737 और अगर आप कहते हो नहीं मेरे पास अभी 49737 नहीं है तो आप क्या कर रहे हो banker के पास गए और banker ने का कोई दिक्कत नहीं है यह 49,000 map के भियाफ पर दे देता हूँ आप मुझे रिटन क्या दे दो 20,000 की 3 installments दे दो 20,000 की 3 installments का मतलब हुआ 60,000 क्या bank का square interest included है the answer is yes तो अगर मुझे first and second option को comparable करना है तो first option में मैं क्या करूँँगा घर को आज कितने का खरीदूँगा 49737 ठीक है option 3 की बात अभी थोई देर बात करते है अब देखते हैं मेरा debt repayment schedule year 0 में बैंक ने मुझे कितने रोपे का debt दिया 50,000 का और यह 50,000 का debt में कैसे repay करूँगा 20, 20, 20 की 3 installments देखे और installments का मतलब क्या होता है installments would be constant and installments has two components one is interest, one is principal धीरे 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 interest का amount क्या ओता जाएगा कम होता जाएगा principal का amount बढ़ता जाएगा but इन दोनों का जो submission होगा उसको मैं क्या कहता हूँ installments और यह installments क्या रहती है यह installments मेरी constant रहती है तो मैंने first time 20,000 की payment करी अब यह 20,000 की payment के दो parts थे one is interest, one is principal interest कितना होगा 49737 का 10% और मैं 20,000 की payment करी तो balance मैंने क्या कर दिया principal को repay मेरा outstanding कितना रहा 34,000 फिर मैंने interest दिया 16,000 की payment करी कितना रहे गया 18,000 and eventually मेरा loan outstanding कितना रहा 0 रहा that means मेरे पास options क्या थे या तो मैं upfront payment कर सकता हूँ 50,000 की या फिर में 20,000 की तीन installments में या amount को repay कर सकता हूँ ठीक है सब अब बड़े ध्यान से देखेगा थर्ड वाले case में मेरा amount क्या होना चाहिए अब मुझे rent कब तक देना है रेंट मुझे देना है देना है तिल इन्फाइनाइट मुझे रेंट देना है तिल इन्फाइनाइट एसेट की आज market में कीमत कितनी है और मैंने आपको चीज़ सिखाई थी कि इन्फाइनाइट कॉंस्टेंट कैश्फ्लोस की पीव हम कैसे निकालते है अब पीव कितना है 49737 my discount rate cash flow upon discount rate कितना है मेरा discount rate है 10% अगर मैं इसको इससे multiply करूँ तो मेरा cash flow कितना हैगा my cash flow would be equal to 4974 इसका मतलब क्या है आप infinite मुझे कितनी cash flow देते जाओ on infinite basis अब मुझे 4974 के rentals देते जाओ क्या ये तीनों option comparable है answer is yes first option में मैंने का अब मुझे 49,737 दे दो second option में मैंने का 20,000 की तीन installments दे दो and third case में मैंने का for the infinite period अब मुझे कितना दो 4974 क्या ये तीनों options अब comparable है answer is yes बड़े धियान से देखेगा जब आप asset को खरीदते हैं तब आपकी books में asset आते हैं और जब आप asset को खरीदते नहीं है आप क्या करेंगे आप सिर्फ rent पे करते रहेंगे और ये rent मुझे आप कितना देना है ये rent मुझे देना है 4974 का for how many years for infinite years ठीक है तो मान के चलते इसकी life लाइफ इंफाइनाइट थी इस asset की एक house था इसकी life इंफाइनाइट थी अब मेरे पास option के exist करते है खरीद लो डेट की हल से ले लो या फिर इंफाइनाइट बेसेस पे rentals देते रहाओ और अगर इंफाइनाइट बेसेस में मुझे rentals देने है तो मुझे कितने rentals देने पढ़ेंगे मुझे rentals देने पढ़ेंगे 4974 के for an infinite period अब बड़े ध्यान से दिखते है accounting entry in case of operating lease operating lease का मतलब है आपने इसे को क्या करें rental basis पे tenant की book पे entry आएगी rental expenses to cash आपने rent पे करा और यह rent को आप कहां पे लिके चले जाओगे अपने P&L में landlord की book में accounting entry क्या होगी उसको cash मिलेगा और वो cash क्यों मिला है क्योंकि इसको rental income हुई है और यह rental income कहां चली जाएगी मेरे P&L account में ठीक है so operating lease के case में क्या accounting entry होती है आपने rent पे करा और यह rent आपका खर्चा है landlord को rent मिला और यह rent इसका क्या है income है और कोई भी accounting entry नहीं होगी financial lease के case में accounting entry क्या होगी financial lease के case में आपने asset को खरीद है अब assets आपकी books में आएंगे तो देखते हैं मेरी पहली entry हुई house account debit to HDFC मैंने house को कितने पे record करा आज अगर मैं उसको खरीदता तो कितने value पे खरीदता मैं उसको खरीदता 49737 का 49737 पे मैं उसको record करा अब हर साल क्या होगा मैं 20,000 की payment करूँगा that 20,000 की payment has two component one वो मेरे debt को कम करेगा और दूसरा वो मेरा interest होगा तो second year के accounting entry क्या होई HDFC account debit interest debit to cash interest कितना था interest था मेरा 4974 debt कितना repay कर दिया 15026 और balance इन दोनों का submission कितना आता है 20,000 तो मेरी जब से 20,000 गए और क्योंकि अब मैं asset का owner हूँ तो मैं depreciation चार्च करूँगा और यह depreciation और interest के खर्चे कहां चले जाएंगे यह depreciation और interest के खर्चे मेरे P&L में चले जाएंगे तो financial lease के case में क्या हुआ मैंने assets को खरीदा है तो पहले assets को लाने के entry वी और यह asset मैंने debt की help से खरीदा है तो एक तरफ asset बढ़ गए एक तरफ debt बढ़ गया अब यह asset पर deposition चार्च करूँगा और यह liability है जो debt आ गया इसको भी repay करूँगा और इसके उपर interest पर करूँगा interest और deposition कहां चले जाएंगे मेरे P&L में चले जाएंगे ठीक है सै अब मुझे समझना है accounting entry क्या होगी in the books of lesser अब lesser दो तरीके से हो सकते एक को मैंने नाम दिया DLF, एक को मैंने नाम दिया HDFC, that means मुझे पैसा जो दे रहा है वो क्या है could be possible यह पैसा मुझे जो जिसका business है वो ही दे रहा है, example DLF और could be possible यह पैसा मुझे कौन दे रहा है एक banking institution दे रहा है, banks दे रहा है bank की accounting entry क्या होगी विकास से पैसा लेना है और आज इसमें विकास को कितने रुपैद दी होंगे 49,737 second year में उसको 20,000 मिलेंगे that 20,000 has two components one would be debt repayment, another would be interest income और यह क्या करेगा interest income को अपने P&L में लेके चला जाएगा ठीक है, interest income को अपने P&L में लेके जाएगा क्योंकि interest इसका income हुआ but could be possible यह घर मुझे किसने finance करा है यह घर मुझे HDFC ने नहीं, मुझे DLF ने करा है अब DLF और HDFC में फड़क है DLF का यह nature of business उसका कामी यह एक घर बेचना उसने accounting entry क्या पस करी विकास account debit A account debit to sales matching principle की concept के according उसने क्या करा cost of goods sold को भी book कर मानके चलते हैं यह घर उसने बेचा 49737 का बट आपको लगते कि उसके यह costing भी इतनी होगी यह costing कम होगी costing definitely कम होगी मानके चलते हैं, the costing is 39,000 तो बड़े ध्यान से देखके बताईए क्या 10,000 का gross profit उसने first day book करा या नहीं करा उसने sales दिखा दिए 49,000 की और खर्चे दिखा दे 39 के इसने 10,000 की income दिखाई अब over the period विकास उसको 20,000 की payment करेगा जिसके दो component है, one debt का repayment, दूसरा interest income तो वो interest income को भी P&L में लेके जाएगा that means in case of DLF there are two income, एक घर को बेचने की वज़ा से और एक आपको debt देने की वज़ा से HDFC के बैंक के case में there is only one income which is the interest income ठीक है, so एक मैं quickly sum up करता हूँ operating lease का मतलब है आपने किराय पे लिया है financial lease का मतलब है कि आपने asset को खरीदा है with the help of debt अगर आपने with the help of debt एक asset को खरीदा है तो पहले आप उसको PV पे record करोगे over the period asset के पर depreciation charge करोगे और debt को repay करते वग आपको क्या देना है interest interest और depreciation के खर्चे कहां चले जाएंगे मेरे P&I में operating lease के case में there would be only one entry which would be the rental, आप rent देते हो और landlord को वो rent मिल जाता है अगर आपको यह घर finance करे DLF ने तो DLF दो income करेगा एक घर को बेचनी की वज़े से एक आपको पैसा देनी की वज़े से और अगर HDFC bank ने कर रहा है तो HDFC bank को सिफ एकी income मिलेगी वो income क्या है that income would be equivalent to the interest income ठीक है सब अब देखते हैं financial statements पे क्या impact आएगा which is an important one net income initial years में in comparison to operating lease बड़ ध्यान से देखना operating lease के case में मुझे कितना rent दे रहे है 4974 का for infinite और financial lease के case में मुझे क्या देना है 20,000 की 3 payment यह जैसी 3 साल खतम होंगे क्या कोई interest का खर्चा या कोई depreciation में गरा के खर्चे होंगे answer is no that means यहाँ पे expenditure exist only for first 3 years but यहाँ पर infinite आपको खर्चा करता जाना है पहले 3 साल में यहाँ पर profit जादा होंगे यह कम पहले 3 साल में यहाँ पर खर्चे जादा है तो पहले 3 साल में profits कम बट बाकी साल में profits जादा होंगे in comparison to the operating lease क्यों कि कि अब मुझे कोई payment करनी नहीं है बट टोटल income क्या होगा टोटल income वो remains the same फिर से समझते है आपने इन तीन options को comparable कर रहा था और इन तीन options को comparable करने के लिए आपने मुझे क्या का फर्स्ट option आप आज में को payment कर दो 49,737 सेकेंड option विपे में 20,000 for 3 years और थर्ड option विपे में 4900 for an infinite period अगर मैं 20,000 पैले 3 सालों में दे रहा हूँ पैले 3 सालों में cash flows बहुत जादा हो नगे क्योंकि खर्चे बहूत जादा मैं ले रहा हूँ interest का खर्च़ डैपीसेशन के खर्चे जादा हो तो पहले 3 सालों में मेरी income कम पर तीन साल के बाद मेरा कोई खर्चा नहीं होड़ा बढ़ यहां पर खर्चे अंगिनत होते रहेंगे तो यहां पर once three periods are over मेरे profits क्या हो जाएंगे मेरे profits जादा but overall income क्या रहने वाली है overall income मेरी constant रहेंगे अपने काठी क्या then यहां पर आप assets को book करते हो assets higher similarly आप liabilities को भी book करते हो तो liabilities भी higher और EBIT EBIT आपके क्यूं higher होते हैं क्यूंकि P&L में दो खर्चे गए दो खर्चे क्या आते हैं एक interest का एक depreciation का तो EBIT इसका हमेशा higher होगा क्यूं क्यूं कि मेरे P&L में इसने financial lease ने क्या करा खर्चों को दो पार्ट में divide करा वो दो पार्ट क्या थे one is interest one is depreciation operating lease ने उसको submission करके नाम क्या दिया rental expenses यह rental expenses सारे के सारे EBIT के उपड़ आ गए होंगे इसने खर्चों को दो पार्ट में divide करा इसलिए इसका EBIT जाधा आता है बट टोटल income क्या रहती है टोटल income इनकी बड़ाबर रहती है अब कुछ points हैं with respect to the cash flow यह आपको समझ में कब आएंगे अभी आपको इसको note कर लीजे बट यह cash flow वाले points आपको सारे के सारे समझ में आएंगे once हम कौन सा chapter कर लेते हैं cash flow statements का ठीक है तो अभी यह point cash flows वाले आपको आएंगे नहीं बट once मेरी cash flow का chapter over होता है तब आपको यह सारे के सारे points समझ में आजाएंगे ठीक है तो इक बड़ मैं फटा-फट से repeat करता हूँ impact on my financial statements net income initial year lower later year higher overall same cash flows भी overall same और EBIT मेरी क्यूं higher होंगे क्योंकि एक नहीं consolidated खर्चा करके EBIT से पहला डाला और मैंने खर्चों को दो parts में ड़ाइड कर एक को मेरे depreciation का एक को मेरे interest का इसलिए मेरा EBIT higher आए now few conditions है to be satisfied for financial lease IFRS and US gap यहाँ पर क्या आता है first condition is अगर आपको title transfer हो जाए at the end of lease period अगर आज आप गारी खरीते हो with the help of the debt तो होता क्या है आपको पहले debt को repay करना है और जैसी यह 5 साल का debt repay होगा bank आपके घर में क्या भेज देगा bank आपके घर में एक NOC भेजता है अगर आप अपनी गारी की RC देखेंगे तो वो RC के पीछे क्या लिकाता है it's written that it's hypothetical to HDFC bank that means अभी इसका owner कौन है HDFC है but once आप अपने debt को repay कर दोगे तो bank आपको क्या देता है NOC देता है and then eventually आपकी गारी में से HDFC का नाम हट जाएगा that means title transfer at the end of lease or title transfer at a nominal cost इसका मतलब क्या है at times bank आप से क्या charge करते है nominal cost charge करते है for release of NOC example one row की charge करा अगर nominal fees charge कर रहा है bank तो भी वो क्या है financial lease है then lease period is equal to the economic life मानके चलते हैं एक गारी की life ही 10 साल है और मैंने 10 साल के lease को rental basis पे ले लिया तो वो भी क्या है operating और financial lease है PV of lease is equal to PV of lease payment is equal to fair value of assets and fifth case में क्या है asset is of specialized nature that can be used by lessee only example ambulance vans और cinema seats अगर यह 5 conditions satisfied है तो हम इसको financial lease मानेंगे वरना हम इसको operating lease यह 5 conditions क्या है फट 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 at the end of the lease आप owner बन जाते हो यह आपको एक nominal सी cost देनी है third option is जो आप lease payment कर रहे हो उसकी PV asset की fair value के बड़ाबर है चौते case में आप जितने साल के लिए lease पे ले रहे हो उसकी economic life है and fifth में asset is of so specialized nature कि उसको सिर्फ lessy ही use कर सकता है और कोई बंदा use नहीं कर सकता ambulance van मानके चलते हैं हमने dental business पे लिए यह ambulance van कौन यूस कर सकता है सिर्फ hospital वाले तो उसको भी हमने क्या आखा financial lease US gap में भी same बाते हैं but lease period क्या कहता है lease period should be at least equal to 75% and PV of lease payment is greater than 90% of fair value of assets अब कुछ disclosures होते हैं कितना amount आप next 5 years में pay करने वाले हो आपको उसका देना पड़ता है and payment after 5 years can be aggregated and last part is आपको leasing agreements का क्या देना पड़ता है general description so यह दो disclosures आपको देने पड़ते हैं disclosures क्याद कने की ज़रूरत नहीं so with this we have completed your reading number 28 ठीक है thank you Hello friends Today we are going to start with a new chapter जिसका नाम है non-compliabilities and this chapter में हम सिखेंगे कि non-compliability scheme हमें accounting कैसे कर देना start करते हैं मानके चलते हैं एक company ने आज एक zero coupon bond issue करा and this zero coupon bond की life कितनी है 3 years and company कहती है at the end of third year मैं आपको 1 lakh rupees pay करो जो पैसा company हमें आखर में pay करती है उसको हम कहते हैं face value that means this bond का face value कितना है is bond का face value of 1 lakh rupees मानके चलते है as an investor your required return is 10% तो आज अब जब यह bond खरीदे जाओगे तब आप इस bond को कितने का खरीद होगे आप इस bond को महंगा खरीद होगे यह सस्ता तो आज की value मैं कैसे find out करूँगा मैं अपने calculator पर लिखूँगा my future value is 1 lakh n is 3 i by y is 10 compute pv तो अगर इसको अगर मैं solve करूँ तो मैंने calculator मुझे answer क्या देता है मेरे पास value आती है 7513y that means अगर आज मुझे यह bond खरीद ना है तो मैं कितने रुपए दूँगा 75,000 company के पास पैसा कितना आया company के पास 75,000 रुपीस आगर अब मुझे इसकी accounting treatment को सीखने तो यहां पर लिखते है year यहां पर मैंने लिखा interest expenses to be charge to BNL account यह पर मैंने लिखा पूपर और यह पर मैंने लिखा closing value I see तो शुरू मेरे पास कितने रुपए आए मेरे पास value I 75,000 131 मेरे investor को इसकी उपर कितना percent return चाहिए था 10% तो इस year का interest expenditure कितना हुआ 75,000 13 क्या मैंने इसको कोई भी पैसा pay करा मैंने यहां पर year one year two यहां पर मैंने इसको कोई भी और payment नहीं करे तो अब यह liability कितने की बन गई अब यह liability मेरे बन गई 75,000 131 plus 75,000 13 यह liability मेरे बन गई 826,000 44 second year का opening value कितना है 826,000 44 यह इसको पर वापास कितना percent interest चाहता होगा 10% 826,000 मी liability का amount कितना बन गया 9,0908 third year 9,0908 10% को वापास return चाहिए यह amount मेरे कितना बन गया यह amount मेरे बन गया वल्ला है अब आपकी accounting entry क्या होगी आप इस amount को कहां पर लेके जाओगे अपने P&L में और इस amount का कहां पर दिखाओगे अपनी balance sheet में as your debt अब जैसी third year end होगा year 0 पर accounting entry क्या होगी year 0 पर सबसे पहला कि पास cash आया होगा तो आप accounting entry पास करोगे cash account debit cash आया इंट्रस्ट और क्या ये इंट्रस्ट आपने P करा या नहीं करा नहीं करा तो आपने कर दिए इंट्रस्ट तू देट ये इंट्रस्ट कामाउंट फोस्ट ये कितना था 7513 7513 और ये इंट्रस्ट कामाउंट आपके खाहां चला जाएगा आप P&L में पी अनल अकाउंट डेट तू 75 करते जाओगी करते जाओगी इंट्रस्ट आप अकाउंट इंट्रस्ट क्या पास करोगी debt account debit to cash आपकी जिबसे कितना चला गया आपकी जिबसे वाल आप रूपीस चला आज आज मैंने एक बंदे को बोला कि मैं आपको at the end of 3rd year वाल आप रूपीस दूँगा आज इसको मुझे 75,000 देती है over the period कोई payment नहीं हो ली but क्या मेरे P&L account में interest की liability होगी the answer is yes, आपके P&L में interest expenditures को book करूँगा no doubt मैं payment नहीं कर रहा but मुझे अपने interest expenditures को तो book करना है based upon which principle based upon a cruel principle और पड़े धियान से देखिए क्या यह premium bond था यह discount bond था time zero पे आप इसको महंगा खरिदना चाहते हो सस्ता अगर आप सस्ता खरिदना चाहते हो तो इसको हम क्या कहते है discount bond और पड़े धियान से देखिएगा अगर मैं इसका graph गना हो मानके चलते ही यह 1 lakh value है जो face value है एक discount bond की value शुरू में कितने थी 75,000 और धीरे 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 बढ़ते बढ़ते या at the end of third year वो 1 lakh पे आगया the answer is company आपको कितना पोसें देरी थी पूपन company ने का मैं आपको 0% coupon दूँगी आपको required return था 10% अगर company आपके required rate से आपको कम दे रही है आप इसको महेंगा खरिना चाओगे सस्ता सस्ता तो मैंने का discount bond and discount bond की case में क्या होता है discount bond की case में liability धीरे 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 बढ़ते बढ़ते किसको आजाएगी eventually it will come to 1,000 it was an example of a discount bond अब हम एक और example करेंगे जिसमें मैं क्या लेता हूँ premium bond premium bond कब होगा मानके चलते हैं एक company में का map को 12% 1,000,000 आपका required date है 10% आपको 10% चाहिए company carrier में आपको 12% भूलगी आप इसको महंगा खरीदना चाओगी यह सस्ता आप इसको महंगा खरीदना चाओगी मिनिट टाइम में फिट से बनाया है company मुझे क्या कह रही है 1,2,3 मानके चलते है life इसकी 3 years company ने का every year मैं क्या दूँगी 12% of 1,000 which is 12,000 यह क्या है यह 12,000 मेरा फूपर है plus company ने का at the end मैं क्या दूँगी आपके 1,000 को की जी वापस कर दूँगी आपका required rate 10% इस bond को आज में कितने card करे दूँगी पहले तो मैं इस x की value चाहिए calculator पर कैसे करेंगे आपके पर कितने इस वाली वाली आपके इस दूँगी आपके आपके यह आंसर कितना आता है यह आता है 104 973 मैंने वापस से स्केडियूल बनाएं मैंने लिखा यह ओपनिंग वाल्यू इंप्रस एक्सपेंडिचर टी चाज्टी पी एनल अकांट यह पर मैंने लिखा उपन पेमेंट और यहां पर मैंने लिखा खुलोजिक वाल्यू यह वन के स्टाटिंग में ओप्रिंग वाल्यू कितना था 104973 उस बंदे को इंप्रस कितना चाहिए उस ब 497 पहां प्रऄस बंदी ग्राइप कर दी आपने 25दी जनम बंदी ऑपने 22,000 एक बंदा से 20,000 बंदी आपने 12000 धा रोपय करे तरच रुपिन सब्लेणाय करी तक कर दिया उस इंपकर दीदो दीडिग में आपने 15,500 यह क्या थे ऑप न्हिक सब्पने harा झसल प्रैआपर अ माइनस आपने ये रिपे कर दिया, अब मुझे आपसे और कितना प्रेसर चाहिए, यह कैसे हैगा, 104973 प्रस 10497 माइनस 12,000, यह वैलू कितना हो गया, 103470, अगें 10%, आपने कितना रिपे करा, 12,000, अब वैलू कितना रहे गया, अब वैलू रहे गया, 101817, मैं को फिर से आपसे कितना चाहिए, 10182, आपने कितना रिपे करा, 12,000, यह वैलू कितनी आगे, यह वैलू आपके आगे रिपालिया, पर इक घांसर देखने जाने का, आपने शुरू में इसको कितने का करीदा, शुरू मैं अपनी इसको खरीदा 104973, और क्या यह गिर्थे, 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 एक लग पर आगे, एक अनसर इस, इस, सो एक premium bond हो, या एक discount bond हो, at maturity, वो किस पर आजाएगा, वो अपनी face value पर आएगा, अब, यहां पे, over this period, मुझे जितना interest pay करना था, मैं payment इससे जादा करना हूँ या कम, मैं payment जादा कर देता हूँ, तभी तो तोर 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 के मैं 1 लाग पर आजाएगा, और यहां पर मुझे जितना pay करना था, मैं उतना pay नहीं कर रहा, तभी तो liability बर बर के, बर बर के, एक लाग रुपए हो जाती, premium bond की case में, मुझे pay कितना करना था, first year, premium bond की case में, मुझे first year में pay करना था, 10,000, मैंने pay कितना करा, 12, तो liability कम होगी, फिर मुझे 10 pay करना था, मैंने 12 pay करना, liability और कम हो लेकिन discount bond की case में मुझे जितना pay करना था मैं उतना pay नहीं करा, zero pay करा, liability बर बर के बर बर के कितने पर आगी, liability बरते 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 वाल ला कुपीस पर आगी अब premium bond की case में accounting entry कैसे है First year, time zero पर मेरे पास cash आया होगा, cash account debit, वो cash कितना है, 104973, to debt 104973, year one आया, year one के case में company ने payment कितने गी करी, company ने payment करी, to cash, 12,000, now this 12,000 has two component, one would be interest, one would be debt, interest आपने कितना pay करा, 10497, और आपने principal को कितने से repay कर दिया, 150, और ये debt आपका, ये जो interest काहां चला जाएगा, कि interest आपके PNL account में चला जाएगा, 150, अब ये accounting entries पास करते जाएगे, करते जाएगे, and at the end of third year अग्या accounting entry पास करेंगे debt account to cash, एक तरफ एक लाग चला जाएगा, एक तरफ से लाइटी चला जाएगा, एक तरफ से लाइटी चला जाएगा, market rate, that means the rate which is required by the investor, जाएगे मने रिकां, coupon rate, अब आप मुझे बता हिये, कि, अगर मेरा market rate 10% है, in all the three cases, that means, the return required by the investor is 10%, discount की case में coupon rate वो मुझे जादा देता होगा, वो उसको सस्ता खरीद रहा हूँ, तो वो मेरा require return के बड़ाबर दे रहोगा यह का, का, premium की case में मुझे coupon जादा दे रहोगा यह का, जादा, और bar की case में मुझे कितना coupon दे रहोगा, equal to the market, चीक है, equal to the market rate और कोई premium bond हो, power bond हो, या discount bond हो, वो eventually, over the period किस पर आजाएगा, वो over the period अपनी की case वालू पर आयता हूँ, यहाँ पर जितना interest देना था, कम दे रहा हूँ, liability बढ़ते बढ़ते एक लाग पर आगई, यहाँ पर जितना interest देना था, उससे जादा दे रहा हूँ, liability घटते घटते एक लाग पर आगई, जी है, प्र आपिमॉते है, आभ इमॉते है है।फ झा उतार ऑ्र प्रोट ब्रफट प्रफ कंवान से अठे जिल एंड फम फ्रफ यंड जय विस्क विस्काइब प्रफ प्रफ इंड फ्रफ तूसुष कि ओंड प्रफ एफ सुनौत मार्केट रेट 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 था मैं उसी भी इसको डिसकाउंट करता चाहूंगा ओवर दा पीरेट इन्वेस्ट की रिक्वाइर रिटन कम गिया जादा प्रूती रती है। I am least bothered with that. Book value of the bond क्या रहेगी? Book value of the bond would always be equal to period of cash flows discounted at market rate of interest at issuance. मांके चलते हैं, मुझे यहां पे bond की value के find out रहेगी, at the end of first year and as per you at the end of first year what is the bond value? 103470 यह value कैसे आ सकती है? Cash flows कितने है? 12000K N कितना है? 2 This is your PMT Your future value is 1 lakh I by Y is 10 अब क्या प्रेस करेंगे compute PV आपका PV कितना आएगा? 103470 एक बड़ करके देखते है My PMT is 12000 1 lakh is my face value 2 is my end 10 is my I by Y compute PV मेरा PV कितना आएगा? 103470 और यह मैंने कैसे निकाला? जो भी cash flows है उसको discount के spec कर दिया market rate at issuas मार्के चलते है question आपको कहता है at the end of first year rate increase or decrease हो गए? increase हो गए to 20% rate increase होते ही है decrease होते है I am least bother with that मुझे अगर किसी चीज़ की value निकालनी है book value निकालनी है that would always be equal to PV of cash flows discounted at market rate at issuas तो यह जो भी आपने liabilities निकाली यह liabilities आपने कैसे निकाली? यह liabilities आपने निकाली using book value अब एक और तरीका है निकालने का liabilities को आप इसमें दिखाना चाहते हो bond liabilities को दिखाना चाहते हो at their fair value अगर आप fair value को दिखाना चाहते हो तो क्या करोगे? it would be equal to PV of future cash flows discounted at current market rate और प्रेद्यान से कता है market rate as per you at the end of second year the bond value should be 103 47 कि क्या था? अगर market rate है 10% परेद्यान से बताईए market rate and bond value directly related है या anniversary related है अगर इस 10,20 कर दूँ यह value गिर जाएगी या बर जाएगी इस आर इन्वर्स्टी रिलेटेटेटेटे यह इन्वर्स्टी रिलेटेटेटे है मानके चलते हैं यहां पर payment कितना था? 12K 12K यह 1 lakh अब अब ज़रा value को compute करिए using I by Y to be 20 आपकी value कितनी आ जाती है? आपकी value आ जाएगी 8 7 7 7 7 आपकी इस आर इन्वर्स्टी रिलेटेट अगर रेट इंक्रीज होगा तो PB मेरी गिर जाएगी यह जो value आपने निकाली इस value को मैं कहता हूँ fair value इस value को मैं कहता हूँ book value अब बड़ा simple है IFRS US यह आप दोनों आपको कहते हैं this is as per the description of the management वो इसको book value पे दिखाना चाहते हैं या fair value पे और अगर आप fair value पे दिखाते हो तो इन दोनों का जो भी difference हाएगा अगर positive है या negative है वो कहाँ चला जाएगा that would be transferred to your income sleep अगर आप इसको book value पे दिखाना चाहते हो तो throughout आप क्या करो तो इसको discount करोगे at market rate at issuance अगर आप कहते हो कि नहीं मैं इसको fair value पे दिखाना चाहता हो तब आपको discount किस पे करना पड़ेगा market current market rate पे अगर current market rate बरता है तो bond की value come हो जाएगी and vice versa और इन दोनों में जो भी difference हाएगे वो दोनों differences कहाँ चले जाएगे आपकी income sleep ठीक है तो आपको दोनों ही method allowed so with this we have covered a discount bond a premium bond premium bond गिर गिर के एक लाग पे आते हैं discount bond बढ़ बढ़ के एक लाग पे आते हैं premium bond की case में मैं जितना coupon दे रहा हता हूँ coupon would always be greater than the interest payment in case of discount मैं जितना पैसा दे रहा हता हूँ that is less than the interest payment तभी वो liability बढ़ बढ़के एक लाग पे आ जाती है और आपको IFRS और 2S gap दोनों लाव करते हैं आप book value का भी दिखा सकते हो fair value पे और इन दोनों का जो भी difference आएगा वो कहाँ चला जाएगा वो मेरे income statement में चला जाएगा ठीक My next concept is LOS 30D Covenants Covenants means This is the restrictions which has been imposed by the bank आज अब किसी भी बंदे से पैसा बारू करते हो तो वो क्या करता है Lender आपके कुछ restrictions लगाता है इन restrictions को हम कहते हैं Covenants और यह restrictions दो तरीके के हो सकती है एक को हम बोलते है affirmative एक को हम बोलते है negative Affirmative को मतलब है Positive That means तुम interest को timely repay करोगे Principal को timely repay करोगे यह जो conditions है Income बोलते है affirmative Negative का मतलब है कि तुम किसी और बंदे से debt नहीं ले सकते हो आप किसी और अपने shares को बेच नहीं सकते हो आप dividend declare नहीं कर सकते हो Income कहते है negative That means जहां पर मैं company की उपर restrictions लगा रहा हूँ उनको मैं बोलता हूँ negative covenants और जहां पर मैं बोलता हूँ जो मैं benefits की बाते है जो मेरे administrative actions की बाते करता है उसको मैं कहता हूँ affirmative Example आप interest को timely repay करोगे Principal को timely repay करोगे So covenants का मतलब क्या हुआ Covenants का simply मतलब है restrictions और यह restrictions किस ने लगाई है यह restrictions मेरे lender ने लगाई है So that वो अपनी interest को safeguard कर सकते ठीक है Next LOS is based upon the disclosures So आप इसकी एक rough reading देदीजेगा हर company को बताना पड़ता है जो इसने पैसा borrow कर रहा है Next 5 years में वो कितना repay करने वाली है इनका effective rate of interest किया है इस लोड का purpose किया है और इन्होंने क्या-क्या assets को collateral रखा हुआ है for taking up this loan So it's a theory one एक simple सा reading दीजेगा and move to the next device ठीक है? Thank you Now friends we have already covered LOS FGHI यह किस से related है यह related है आपकी lease से तो हमने long lived assets के chapter में जब मैंने आपको lease सिखाया था lesser lessy दोनों point of view से सिखा दिये तो यह चारो LOS हमने कर लिये है My next LOS 30J यह 30J किस के उपर है? इस LOS deals with pension expenses that means my employee benefit अब employee benefit दो तरीके के होते है एककोम कहते है benefit plan and एककोम कहते है contribution plan that means एक employer अपने employees को दो तरीके benefits दे सकते है एक का नामे benefit plan एक का नामे contribution plan आज अगर आपको salary मिलती है और आपके employee नहीं का कि आपका PF कटेगा 8% के accordingly and 8% PF में आपको दोंगा PF stands for the provident fund अब आपका employee क्या करता है आपकी salary में इसे जो उसको PF देना था वो PF आपको नहीं देता वो क्या करता है PF authority के पास deposit कराने लगता है and कल को जब आप इनकी यहां से company छोड़ते हैं आप किसी new employer के पास जाओगे वो employer भी क्या करेगा आपसे आपका PF account number लेगा और उस PF में पैसा जमा करता रहेगा अब यहां पे हो क्या रहा है यहां पे मुझे पता है कि मुझे आपको कितना amount देना है और वो amount मैं आपका आज के आज ही क्या कर देता हूँ PF authorities के साथ deposit करता हूँ आपकी employee ने आपको का कि सर उसकी पर मुझे interest क्या मिलेगा मैंने का interest वगरा की बाते आप मेर से ना करिये आप किस से करिये PF authority वालों के साथ मैंने आपका पैसा वहां पे जमा करा दिया आप में का ठीक है सर that means contribution की case में क्या होता है जो पैसा मुझे contribute करना था वो पैसा already मैंने deposit करा दिया है issue पर rate of interest वगरा वगरा की बाते आप किस से करेंगे सीधा PF authorities के साथ करिये आप मेर से नहीं पूछेंगे की interest वगरा क्या है मुझे एक amount देना था और वो amount मैंने pay कर दिया इसकी accounting entry क्या होगी मान के चलते हैं एक employer को 500 रुपीज पीएफ देना था वो PF का entry क्या होगा pension expenses to cash और यह expenses कहां चले जाएंगे यह आपके PNL account में चले जाएंगे मेरे side से cash कम हो जाएगा और कल को अगर आपको कोई भी बाते करने हैं इस पैसे को withdraw करना यह जो भी करना है आप किस के पास जाएंगे आप pension authorities के PF authorities के पास जाने वाले लेकिन हर benefit provident fund की तरह नहीं होता example gratitude अब gratitude क्या होती है gratitude आपको मिलती है जब आप एक company के साथ 5 साथ complete कर लेते that could be possible और यह मिलेगे कर जब आप company छोड़के जाओगे अब पहली बात इसके लिए condition क्या है मैं 5 साल एक company के साथ रहू could be possible मैं 5 साल रहू could be possible मैं 5 साल कमनी के साथ नहीं रहू then यह gratitude का amount आता कैसे है based upon your last salary अब मेरी last salary क्या होगी that means income कहते हैं benefit plan benefit plan means आपके gratitude is an example of a benefit इसका मतलब है company ने का जब भी आप हमसे नौक्री छोड़के जाओगे हम आपको gratitude देंगे मैंने का sir वह gratitude होगी क्या उन्होंने का जो भी आपकी last salary होगी आपने जितने साल हमें serve कराऊगा मुझसे multiply करके कुछ एक figure लेके आएंगे क्या यह बहुत जादा factors की उपर dependent है answer is yes it is dependent upon a number of factors could be possible यह सारी की सारी के assumptions है could be possible यह हो could be possible यह नहीं हो example मैं अगर company को second year में छोड़ देता हूँ am I eligible for gratitude the answer is no okay that means this is dependent upon numerous factors अब इनकी calculation में किस से कराता हूँ इनकी calculations में कराता हूँ actuarial से जिन लोगों ने tutorial science pass करी है मैं एक tutorial के पास जाऊँगा और मैं बोलूँगा मुझे इनकी please computation करके दो अब बड़े ध्यान से समझेगा यह retirement benefit plans जैसे एक example मैंने आपको gratitude कर दिया वैसी कई retirement benefit plans और भी होते हैं अब मानके चलते हैं कि अब मुझे कुछ पैसा देना है gratitude का अब सरकार क्या कहती है सरकार कहती है हमें पता है कि यह पैसा आपको तब देने जब employee आपसे छोड़ के जाएगा बट क्या आपने कुछ खर्चा कर रहा है मैंने का yes abuse and negations क्या कहते है क्योंकि आपको कल 5 सल बाद 10 सल बाद एक employee का पैसा देना है and could be possible तब आपके पास क्या हो shortage हो cash की अब क्या करो आज इस पैसे के लिए कहीं न कहीं investment करना start करो मानके चलते है आज employee मुझे service दी और मेरे accordingly hypothetically that value is $500 दो यह पैसा मुझे अभी नहीं देना यह पैसा मुझे देना है 5-10 सल बाद अगर मुझे कोई पैसा देना है 5-10 सल बाद तो दिमाग क्या कहता है आप अभी से पैसे को invest करते जाओ so that at the end of 10th year I would be in a position to pay you $500 अब समझते हैं कि इनकी accounting entry कैसे हो पहली बात आज कोई भी पैसा नहीं जा रहा मानके चलते एक बंदा है Mr. Ram Mr. Ram ने मुझे अभी service दी तो matching concept कहता है match your expenses with respect to your revenue Ram ने अगर अभी service दी है तो Ram के खर्चों को P&L मे लेके जाओ बट मुझे नहीं पता यह खर्चा कितना जाना है मैं किसके पास जाता हूँ एक्चूरिल के पास और आपकी country में rules हैं government कहती है क्यों कि ये पैसा Ram को belong करता है आप Ram को pay नहीं कर रहे हो आप अभी से क्या करो अभी से इस पैसे को कहीं न कहीं invest करना start करो अब benefit plans की accounting आपकी books में covered नहीं है though earlier it was ये कहां पे covered है ये आपके level 2 में but still मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा की benefit plans की recording होती कैसे ठीक है तो देखते है सबसे पहले हम समझेंगी की IFRS scandals की recording कैसे होती है तो मैंने इसको 3 parts में divide करा एक को मैंने का service cost एक को मैंने का interest income and expenses और एक को मैंने का remeasurments अब एक employee ने अभी काम कर रहे उस services की value कितनी है उसको हम कहते है service cost ठीक है and एक और component है past service cost मांके चलते हैं मैंने अपनी employees को का था कि मैं आपको gratitude दोंगा 10% of your last round salary और अब मैं कहता हूँ कि मैं gratitude दोंगा 12% of your last round salary for the years you have worked इस साल के तो जो changes है वो तो मेरे P&L में हिट हो जाएंगे उसको मैं कहता हूँ service cost but जो उसने मेरे साथ पिछले 10 साल या 15 साल पहले काम कर रहे था उसके लिए वो उसको gratitude मिल रहे उसको मैं कहता हूँ past service cost ठीक है service cost past service cost कहां चले जाएंगे income statement में as pension expenses अब क्योंकि मैंने एक employee को पैसा अभी pay नहीं करा मैं over the period उसको pay करूँगा ये पैसा pay नहीं करा तो actuarial क्या करेगा actuarial सबसे पहले इनकालता है PV निकालता है फिर actuarial कहता है इसके उपर interest इस साल आपको मानके चलते हैं 210 पे करने थे आपने 200 पे नहीं करें और आपने इस liability को आगे लेके जा रहे हो तो क्या उसमें interest included होगा yes interest के खर्चे भी कहां चले जाएंगे interest के खर्चे भी आपके income statement में चले जाएंगे फिर से समझते हैं आज actuarial ने मुझे बोला कि भीया विविकास Mr. Ramani जो आपके साथ काम कर रहा है उसकी service cost बनती है 500 रुपए मैंने का ठीक है 500 रुपए को P&L में लेके चले जाएंगे और मानके चलते हैं अगर मैंने अपने plans में कोई amendment बगहरा करी मानके चला मैंने उनके rate को increase कर दिया तो जो Ramani मिर से पहले सालों का काम कर रहा है उसको मैंने नाम किया दिया past service cost IFRS कहते है service cost है यह past service cost ही कहां चले जाएगा income statement में और क्यूंकि मैंने पिछले सालों का पैसा पे नहीं करा तो interest आया होगा यह interest का amount भी कहां चले जाएगा यह interest amount भी आपके P&L में चला जाएगा ठीक है अब मैंने word लिखा हूँ है interest income first of all this is an expected return अब मैंने पैसा satisfied कर रखाऊगा that means मुझे आज किसी को गर 500 रुपे देने हैं पांक साल बात तो अभी मैं उस पैसे को invest कर रहा हूँगा उस पैसे की उपर आपको कितना percent लगता है आपकी income आईगी यह भी कहां चला जाएगा income statement फिर मैंने कुछ चीज़े बोली जो income statement में नहीं जाएंगी जो किसमें जाएंगी OCI में OCI stands for other comprehensive income जहां पे आपका net income खतम होता है उस में हम चार चीज़ों को add या minus करते है चार चीज़ों के adjustment करते है तो हमारे पास क्या आता है हमारे पास आता है total comprehensive income इन चार चीज़ों को हम क्या कहते है OCI other comprehensive income यह चार चीज़ें क्या है अभी के लिए छोड़ दीजे बस उस में से एक चीज़ क्या है pension obligation adjustments that means कि income statement में नहीं जाते है यह किस में जाते है यह OCI में जाते है अभी measurements में किसको लेके गया सबसे पहले में लेके गया actuarial gain and losses आप यह चीज़ देखिए मान के चलते है actuarial यह जितना भी figure था किस के पर बेस था? actuarial के assumptions के पर actuarial को कितना percent लगता है कि विकास कितना years काम करेगा विकास की last salary क्या होगी that means this is dependent upon the assumptions अगर actuarial अपनी कोई assumption change करता है वे respect to the past wage उसने लिया था और आज वो assumption change कर रहा है उसको हम P&L में नहीं लेके जाएंगे use come किस में लेके जाएंगे? OCI में लेके जाएंगे plus ये जो return था ये return क्या था? expected return actual return और expected return में जो भी difference आता है उसको भी आप किस में लेके जाओगे? OCI फिर से मैंने आपको का कि आपको कुछ ऐसे पैसे हैं जो आपको आज नहीं देने है ये आपको देने है let us assume 10 years तो accounting क्या कहती है? राम ने अगर इस particular year में काम कर रहा है तो ये खर्चे तो income statement में जाने जाएंगे इसको मैंने का service cost और मानके चलते हैं आपने कोई plans में amendment करी है जिससे बज़से liability बढ़ या कम जाती है उसको मैंने का pass service cost क्योंकि आपने ये पहला वाला पैसा अभी तक pay नहीं करा इसके उपर interest भी देना पड़ेगा ये interest के खर्चे भी PNL में जाएंगे और क्योंकि आपको 10 सल बाद एक amount देना है तो आप अभी से पैसे को जोड़ जोगे उसके उपर भी जो आपको लगता है आप कमाऊगे वो भी आपके income statement में जाएगा अगर actuarial अपनी assumptions को change करता है उसकी वज़े से जो भी gain and losses आएंगे वो OCI में जाएंगे and कल को जो भी आपके plan assets है उसकी उपर जो भी आपके actual return आईगी visa भी जो आपने book करी है वो भी काम पे जाएंगे वो भी आपके OCI में जाने वाले है मानके चलते हैं मेरे पास assets बनते हैं 500 के liability है सारे 700 तो इन दोनों को अगर मैं net off करूँ 500 बनता है मैं 500 रुपए के क्या दिखाऊंगा net pension liability और अगर यह जादा आ रहे थे मन के चलते हैं had it been this is 900 and asset is this तो मैं क्या दिखाता है net pension asset कितने के तो यह accounting treatment हमने काम पे सीखा यह accounting treatment हमने सीखा with respect to IFRS and one thing to be kept in mind यह accounting treatment आपकी books में नहीं given है यह पहले course में था अभी course में नहीं है just मैं आपको एक overview दे रहा हूँ so that आपको यह समझ में आ जाए ठीक है अब US gap का देखते है US gap ने का service costs, interest expenses, expected return यह तीनों की तीनों चीज़े कहाँ जाएंगी income statement में actuarian gain and losses का जाएंगे OCI में यह अभी तक सेम बाते बोर रहें उसने फिर एक और चीज़ बोली past service costs जो income statement में जाता था under IFRS US gap ने क्या का, US gap ने का यह कहाँ पर जाएगा OCI में and eventually amatized होके कहाँ पर आ जाते है, income statement में यह आप कहाँ पर सीखने वाले हो, यह आप सीखोगे in your level 2 तो फटा फटा फट, US gap ने क्या का, US gap ने का service costs, interest expenses and expected data तीनों income statement में वही बात जो आया पर इस ने कही बट इसने का past service costs का जाएंगे OCI में and यह over the period amatized होके किसमें आ जाएंगे, over the period amatized होके किसमें आ जाएंगे, income statement ठीक है, फिर से एक बड़ कोई क्रिवीजन, मैंने आपको का, मैं अपने employees को दो तरीके के benefit देता हूँ एक को मैंने का defined contribution plan, एक को मैंने का defined benefit plan अगर आप word, word यूज करते हो contribution, that means मुझे कोई amount contribute करना है, इसकी बड़ी simple accounting entry आपकी जेख से पैसा जाएगा, आपकी CPF authority को जम्मा करा दोगे and then वही amount आप अपने expenses में book कर लोगे, लेकिन कई बड़ आप अपने employees को क्या कहते हो, कई बड़ आप अपने employees को कहते हो, कि मैं आपको क्या देना चाहता हूँ, benefit, मान के चलते है, वो benefit का example क्या है, pension है, ये pension आपको का मिलती है, ये pension आपको मिलती है, जब आप नौकरी use करते हैं, practical life मुझे क्या है, मुझे सेटिस की accounting सीखनी है, और क्योंकि एक employee का पैसे और ये तब का पैसे जब इसको retirement पे मिलना है, तो सरकार में क्या था, अब अभी से इस पैसे को invest करके चलते जाओ, अब आपने जो भी उस बंदे को इस साल की जो उसकी कमाई थी, उसको म अगर एक्चुरियल अपने assumptions को change करते हैं, तो वो OCM में जाएगा, और जो भी कलको actual returns होते हैं, विजर भी expected return, वो भी कहां चले जाएगे OCM, ये बात किस की थी, IFRS की, US Gap ने भी यही तीन बाते बोली, starting की, लेकिन उसने का, past service cost कहां जाएगा, past service cost OCM में जाएगा, and past service cost and your agricultural gain and losses over the period amortize हो कि किस में आजाएगे, income stay, तो इसका accounting treatment आपको सीखना है नहीं है, just for your sake of knowledge, मैंने आपको ये explain का, ठीक है, now my next LOS is upon the ratios, 30K, ratios कौन सी है, solvency ratio, solvency ratio का मतलब है, ये banker देखता है, कि जो मैं पैसा दे रहा हूँ, क्या company के पास capability है, उसको pay करने की या नहीं, solvency, solvency ratios में हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं, debt upon equity, debt upon asset, debt upon, debt upon equity, इसको मैं क्या कहता हूँ, debt to capital ratio, debt to asset ratio, debt to equity ratio, ये ratio जादा होनी चाहिए ये कम, ये ratio जितनी कम, उतना banker खुश, क्यों, इसका मतलब ये है, कि आपके business में debt कम है, तो solvency ratios का क्या है, solvency ratios जितनी कम, उतना अच्छा, similarly banker एक और ratios में इंट्रस्टेट होता है, जिसको हम कहते हैं, coverage indicators, एक coverage indicator क्या है, एक को हम बोलते है, interest cover ratio, इसका formula क्या होता है, इसका formula होता है, EBIT upon interest, मानके चलते हैं, ये ratio एक कमपनी की है 3X, एक कमपनी की है 5X, 3X का मतलब क्या है, अगर मुझे एक रुपे interest देना है, तो कमपनी कितना रुपे कमा रही है, 5 रुपे, banker कब secured है 3x 5x जितनी ज़ादा ये ratio होगी उतना ज़ादा आपका banker secured cover का मतलब क्या है अगर आपको 1 रोपे interest देना है तो आप कितने times कमा रहे जितनी ज़ादा आपकी कमाई होगी उतना ज़ादा आपका banker secured so it's better to have higher coverage it is better to have low debt equity एक और होता है जिसको हम कहते हैं fixed charge coverage ratio it is good to have fixed expenditure मैंने आपको सिखाया है था कि जब आप छोटे होते होगी आप क्या चाहते हो आपके सारे के इच्छा सारे कर्चे क्या हो variable it's not good to have fixed expenditure in the initial years अब दिखते हैं इसका formula मैंने क्या बोला इसको भी के लिए मैं नाम क्या दे रहा हूँ rent क्या EBIT में से आपने rent को already minus कर रहा है yes मैंने का add कर दीजिए rent को divide करिए rent plus interest क्या interest भी fixed expenditure आपके इस अब रेंट और interest देने से पहले आप कितना कमाते हो मानके चलते हैं 20 कमाते हो और आपको पे करना है 1 rupees that means if you need to pay 1 rupees you are earning 20 rupees क्या banker secure है या नि yes so जितने ज़ादा cover होंगे cover कमाते कितने times आप उसके कमारे जितना आपको पे करना है जितने ज़ादा cover उतने ज़ादा banker secure तो इसमें मैंने क्या रेशों बताईगी इस दो रेशों एक मैंने solvency का एक मैंने coverage का solvency मैंने क्या देखा debt equity, debt asset, debt upon capital and coverage मैंने क्या देखा coverage मैंने क्या देखा interest cover and fixed charge coverage ठीक है with this we have completed this chapter thank you hello friends today we are going to start with a new chapter जिसकार हमें income taxes and इस chapter में सीखेंगे कि हमें income tax के खर्चों की recording कैसे करनी होती है ठीक है तो समझते है हमारी country में companies की उपर क्या लगता है companies की उपर लगता है companies एक 2013 and companies एक 2013 कहता है कि हर company को financial statements बनाते वग accounting standards को follow करने तो मैंने का सर्व accounting standards क्या है उन accounting standards को हम कहते है in days that is वो कुछ भी नहीं है वो क्या है दीजादी replica of IFRS आपने का ठीक है अब मैंने IFRS को follow करते वग अपने financial statements बनाने लगा तो मेरा कुछ profits का figure आया और ये IFRS के principles क्या थे इन IFRS का एक principle था prudence and prudence का मतलब था जो losses आपको future में होने वाले हैं आप क्या करिए उन losses को आज based upon the conservative principle आप उन खर्चों को आज बुक कर लिजे आपने इनी को follow करते करते अपने accounting standards को follow करते हुए अपने profits को compute करा और उसके basis पे एक tax का value भी आएगा that means आपका आया earning before tax और आपने का इस profits की उपर में tax पे करना चाहता हूँ आप किसके पास गए टेक्स देके आप टेक्स लेके गए income tax department के पास और income tax department ने इन profits को accept करने से मना कर दिया उन्होंने का ये जो आपने profits compute करे हैं ये profits कैसे हैं as per IFRS और हमें नहीं पता IFRS क्या कहता है तो मैंने इन से पूछा कि संफिर मुझे tax कैसे देना है उन्होंने का you have to compute the income tax as per the income tax 1961 उन्होंने का हमें नहीं पता IFRS क्या कहता है और IFRS का इक principle क्या था prudence prudence का मतलब था जब future के losses हैं उन्हें आप क्या कर लो आज book कर लो क्या income tax prudence principle को follow करता होगा या नहीं करता होगा prudence का मतलब है future के losses को book करो अगर मैंने future के losses को आज book करा तो मेरे profits काम अगर profits काम तो टेक्स के liability काम that means दोनों के principles different different है अगर income tax भी prudence principle को follow करेगा तो income tax department वालों का income tax का revenue काम होगा तो उनोंने का हम prudence principles को follow नहीं करते that means दोनों की approaches different है IFRS की approach different है income tax की approach different है but मैं आपको सिखा क्या रहा हूँ मैं आपको income tax सिखा रहा हूँ या IFRS सिखा रहा हूँ मैं आपको IFRS सिखा रहा हूँ that means accounting कैसे होनी चाहिए accounting तो होगी भी या IFRS के according लेकिन tax pay कैसे होगा pay तो वही value होगी जो income tax act 1961 कहता है ठीक है अब समझते है that means इन दोनों की approaches में difference है और अभी मैं एक बहुत simple example लेता हूँ किस चीज़ का depreciation का दोनों का depreciation निकालने का तरीका भी अलग है ठीक है मानके चलते हैं अभी IFRS कोई और figure बोल रहा होगा income tax कोई और figure बोल रहा होगा and with the help of this simple example मैं आपको सिखा हूँगा कि accounting कैसे होती है ठीक है sir so आप प्लीज नोट करते जाएंगे example यह मैंने लिखा as per accounts EBIT sorry EBIT मैंने अपना EBIT लिया 10 lakh 10 lakh 10 lakh 10 lakh this is year 1 year 2 year 3 और मानके चलते हैं मैंने एक machinery खड़ी थी the machinery value is 6 lakh salvage value is nil and life is 3 years तो इसका depreciation क्या है इसका depreciation मेरा आ गया 2 lakh rupees every year तो मैंने यह आप पर क्या लिखा minus depreciation and amortization 2 lakh 2 lakh 2 lakh my EBIT और मानके चलते हैं की interest के खर्चे नहीं है तो मैंने इसको का EBT यह कितना आया 8 lakh 8 lakh 8 lakh and tax मानके चलते हैं इस 10% तो यह value कितना हो गया 80,000 80,000 80,000 and my EAT are 7 lakh 20,000 7 lakh 20,000 7 lakh 20,000 that means अभी मैं आपको क्या सिखा रहा हूँ कि income tax का एगर depreciation किसी और तरीके से compute होगा और IFRS किसी और तरीके से depreciation को compute करना है तो IFRS के according depreciation क्या है 222 अब मैं बनाना चाहता हूँ as per income tax 1st year, 2nd year, 3rd year यह 10 lakh तो सेम है बट उन्होंने का हम यह depreciation नहीं मानते मैंने का सरब depreciation आपके according क्या है तो उन्होंने का हमारे according depreciation है 3, 2, 1 बड़े ध्यान से देखिए यहां पर भी depreciation का summation कितना आ रहा था? 6 lakh यहां पर भी depreciation का summation कितना रहा? 6 lakh that means eventually P&L में तो 6 lakh जाने है but accounts वाले कहरें 2, 2, 2 income tax वाले कहरें 3, 2, 1 अगर eventually P&L में same amount जाएगा that is the 6 lakh इनको हम कहते है temporary difference इनको हम कहते हैं timing difference that means if timing का difference है बाकी overall P&L में same value जाएगा तो timing difference का एक और नाम क्या हुआ? temporary difference इसकी बहुत जादा importance है अभी अब मेरे profits क्या रहे है 7 lakh, 8 lakh, 9 lakh मुझे tax कितना देना है? 70,000, 80,000 and 90,000 resultant answer कितना है? 6.3 lakh, 7.2 lakh and 8.1 lakh अब बड़े ध्यान से देखिए मैंने आपको क्या सिखाया था मैंने आपको बोला यह figure मेरे कहां जाएगा? यह figure तो मेरे P&L account में तो यही figure जाएगा जो accounts वाले कहते हैं however मैंने pay कहां सा figure करोगा? मैंने pay यह वाला figure करा है यह मैंने असली में pay करा है और यह मेरे P&L में figure जाएगा अब आप बड़े ध्यान से सोच के बताएगे मुझे 80,000 pay करना था मैंने pay करा सिफ 70 asset या liability फिर से सुनिएगा मुझे pay करना था 80 मैंने pay किया है 70 asset liability मुझे pay यह amount करना है और मैंने pay कौन सा किया है? pay यह amount करा है मैंने 10 रुपे कम करे that means कि क्या बन गया? इसको मैंने का defer tax liability defer tax liability कितने का? 10K का मुझे pay करना है 80 मैंने pay करा 80 कोई liability create होगी? answer is no तो यह liability as it is कहा क्या बन गई? 10K मुझे pay करना था 80 मैंने pay कर दिया 90 10,000 रुपे जादा asset अब 10,000 की asset 10,000 की liability है तो क्या यह knock-off हो गया? the answer is yes so impact क्या जाएगा? यह amount मेरी liability side आ जाएगा liability side क्या आ गया? defer tax asset 10K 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 minus और income tax के P&L में खर्चे क्या जाएगे? P&L में income tax expenditure would be 80K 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 यह खर्चा आपके P&L में गया और आपकी जेब में से cash कितना कम हो गया? आपकी जेब में से cash कम हुआ यह वाला लाली फिर से समझते हैं यह figure P&L में जाना ही जाना है तो यह मैं as a test P&L में लेके आ गया 80K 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 इसको मैंने नाम क्या दिया? income tax expenses और क्यूंकि मैंने खर्चे कम pay करे हैं जतने मुझे करने चाहिए थे क्या बन गया? liability ठीके? यह पूरा का पूरा concept बस इसी पे based है answer क्या आना चाहिए answer should be as per the accounts जो accounts वाले कहना चाहते हैं जो आपका income tax recording है वह आपने pay कर रहा है और जो इन दोनों का difference है या तो वह asset बनेगा यह liability बनेगा अगर वह asset बन रहा है उसको हम DPL अगर वह asset बन रहा है उसको हम कहेंगे defer tax asset अगर वह liability बन रहा है तो उसको में क्या बोलूँगा defer tax liability ठीक है? अब आगे और समझते है अब कुछ definitions है definitions क्या है? एक चीज़ है accounting profit and एक definition आपको दी गई है income tax expenses दूसरी definition आपको क्या दी है? taxable income and taxes payable अब समझते हैं accounting profit का मतलब है ebt as per accounts taxable income का मतलब है ebt as per tax income tax expenses का मतलब है खर्चे जो आपको pay करने है as per accounts taxis payable का मतलब है taxes जो आपको pay करने है as per taxation अब बड़े द्हान से देखेंगे फिर से that means यह वाला figure 8,8,8,8,8,8 यह क्या हुआ? accounting profit 7,8,8,9,8 यह क्या हुआ? taxable income 80,80,80 क्या हुआ? income tax expenses 70,80,90 क्या हुआ? taxes payable अब आप accounting entry समझे मुझे pay कितना करना था? मुझे pay करना था इसको हम बोलते हैं income tax expenses मुझे pay करना था 80 के मेरे जेब से cash कितना गया? 70 के और deferred tax liability मैंने कितने से बना दी? 10,000 रुपे 80,000 रुपे P&L में चले गए 70,000 रुपे cash से माइनस होगे और 10,000 रुपे की liability क्रियेट हो. यह जो भी मैंने करा इसको मैंने क्या का? इसको मैंने का deferred tax liability क्योंकि मैंने पैसे कम दी अब आप एक चीज़ appreciate करेंगे कि P&L में value कैसे जाती है? P&L में value जाती है as per accounts और वो value क्या है? 80K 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 But this is not the correct way to show in the P&L account फिर मैंने पूछा है कि सार तरीका क्या है P&L account में दिखाने का? उन्होंने का? आप दिखाएंगे income taxes payable मैंने का ठीक है plus change in deferred tax liability minus change in deferred tax assets और अब जो resultant answer आएगा उस resultant answer को हम क्या बोलेंगे? income tax expenses और यह answer आना कितना है? आपको अभी से पता है यह answer 80 के 80 के 80 क्या नहीं income tax payable कितने थे? 70 80 90 आपने deferred tax कितना बनाया था? आपने deferred tax बनाया था 10 के 10 के 0 अभी deferred tax liability है 0 से 10 हुआ कितने का change? 10 का 10 10 रहा कितने का change? 0 का 10 0 होगे कितने का change? minus 10 का 0 0 0 अब आप अगर इसको solve करेंगे क्या आपका answer 80 80 और 80 रहा है? इस आपका अपका इस आपका इस आपका आपका that means मैंने answer कैसे लेके आया P&L के थू 80 देने थे 70 दिये 10 का liability this is known as the P&L approach एक और approach भी होती है जिसका हम कहते है balance sheet approach बरे धियान से देखेएगा accounts following depreciation कितना charge कर रहा था? 2 lakh, 2 lakh, 2 lakh that means अगर मेरे पास 6 lakh रुपए का asset है तो at the end of first use की value किती रहागी? 4 lakh, 2 lakh and 0 और उसी की value as per text क्या है? text वालों का depreciation क्याता है 3, 2, 1 तो 6 lakh रुपए कैसे रता 3 lakh रुपए depreciation हो गया उसकी value कितनी रह गई? 3 lakh, फिर उसकी value कितनी रह गई? 1 lakh, फिर उसकी value कितनी हो गई? 0 अब बड़े ध्यान से देखेंगे accounts के according, book value जादा आ रहे है 4 है, 3 है accounts के according, book value जादा अगर accounts के according, assets की value जादा आ रहे है तो खर्चे, accounts के according expenses, accounts के according कम और अगर accounts के according, expenses कम तो tax जादा टेक्स liability जादा बनती थी आपने क्या करा? टेक्स की liability को कम पे करा DTA या DTL फिर से समझते है तो अब बैलेंशीट अप्रोच के थुरू भी अंसर कैसे आएगा बैलेंशीट के थुरू अंसर आएगा आप लिखेंगे बुक वाल्यू असपर अकाउंट्स आप लिखेंगे बुक वाल्यू असपर अकाउंट्स कितना है 4,2,0 बुक वाल्यू असपर टेक्स कितना है 3,1,0 अब आप क्या कम्प्रूट करेंगे डिफ्रेंस और इस डिफ्रेंस को मैं क्या कहता था टेंप्ररी डिफ्रेंस टेंप्ररी डिफ्रेंस वा डिफ्रेंस है अगर P&L में सेम इंपक्त जाए या या वन लाक या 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 जीरो आपका टेक्स रेट क्या था मल्टिप्लाइब टेक्स रेट आपका टेक्स रेट था 10 परसेंट परसेंट 10 परसेंट 0 10 परसेंट जर्ड़ा मल्टिप्लाइब करके आंसर बताईए 10 के 10 के जीरो अब यह जो भी आ रहा है यह लाइबिल्टी आ रहा है यह एसेट आ रहा है इस इस इक्वल टू डीटी यह डीटी यह कैसे आया खर्ची या तो खर्चे हैं या खर्चे एसेट हैं आपने का अकाउंट के अकॉर्डिंग एसेट की वैल्यू ज्यादा आ रही है दाट निस अकाउंट के अकॉर्डिंग expenses कम अगर accounts के according expenses कम तो accounts के according profits ज्यादा profit ज्यादा तो text ज्यादा आपने कम पेग करा DTA, DTL तो हमने एक simple से example करा और जो मुझे पेग करना था और जो मैंने असली में पेग करा है इन दोनों की difference से क्या बनता है इन दोनों की difference से बनता है DTA या DTL and then income tax के खर्चे को दिखाने का तरीका क्या है taxes payable plus change in DTL minus change in DTA तो आपके पास जो भी resultant answer आएगा that would be the income tax expenditure as per the accounts ठीक है सार समझ में आए अब मैं आपको एक और example देता हूँ जिसमें क्या बनेगा जिसमें DTA बनेगा example 2 यहाँ पर लिखेंगे accounts यहाँ पर लिखेंगे tax मैंने यहाँ पर लिखा EBT अच्छा उससे पहले एक और चीज़ मान की चलते हैं मैं आपके साथ एक partnership lead में एंटर करता हूँ you and me enter into a partnership जहाँ पर मैं आपको क्या कहता हूँ मैं आपको कहता हूँ कि मेरा share है 70% और आपका share है 30% आपने का ठीक है सब मेरा 70 आपका 30 हमारी company ने मिलके 100 रुपय profit कमाए मेरा share कितना 70 रुपीज आपका share कितना 30 आप बड़े ध्यान से सोच के बताईए कि अगर ये profits कमपनी ने कमाए तो 70 मेरा 30 आपका और अगर ये profits की जगा losses हो जाए क्या business में losses हो सकते हैं सरहा हो सकते हैं तो 70 मेरा 30 आपका क्या correct है answer is yes अब आप बड़े ध्यान से दिखेगा मान के चलते हैं आपकाउंट के अकॉर्डिंग profit आए minus 10 लाइ plus 10 तो text कितना आना चाहिए text लिखेंगे and then अभी हम पर लिखेंगे EAT फिर आप यहां पर भी लिखें EBT 10 negative 10 positive और अब Texas क्या आते हैं ऐसे कर दीज़े मेरे पिछले वाल एक्जांपल में मैंने का अगर बिजनेस में losses है तो आपने का 70 सर आपका और 30 मेरा बिल्कुल सही बात है और अब आप मेरे पास आए आपने मेरे से का की सर आप बिजनेस मेरे साथ आपने मेरे साथ partnership रीड एंटर क्यों करी थी मैंने का बेटा मैंने आपके साथ partnership रीड इसलिए एंटर करी थी क्योंकि बिजनेस में कल को क्यों होंगे profits होने थे बड़ आपने का सर आप तो loss करवारे मैंने का बेटा हाँ loss हो गया ये तो one time event है आगे जाके profits होंगे बच्चे ने का सर मैं आपको ये 30 रुपीस नहीं देना चाहता मैंने का क्यों क्यों सर आपने loss करा दिया मैंने का जब पिछले साल 100 रुपय का profits था तो क्या आपने मेरे से profit लिये थे उसने का हाँ तो मैंने का आप losses में क्यों contribute नहीं कर रहे हो बच्चे ने का सर आपने में को कहा था business में profits होंगे और मैं आपके साथ profit बाठता चाता हूँ losses नहीं मैंने का बेटा ये तो normal सी चीज़ है business में profit और losses दोन होते है बच्चे ने का अच्छे सारी बाते छोड़ो अब ये बताओ अगले साल profit कितना होगा मैंने का मुझे लगता है कि अगले साल profit होगा 200 उसने का अगले साल 200 रुपए का profit है तो 140 आपके मैंने का हाँ 60 मेरे हाँ बच्चा क्या कह रहा है बच्चा कह रहा है कि सर अगले साल मुझे 60 मत देना मैंने का फिर कितने दू उसने का अगले साल आप में को 30 दे देना प्रोवाइड इड आप में से आज 1 रूपे भी मत दूआ फिर से समझते हैं सेनारियो काम पे हम दोनों disagree कर दे बिजनेस में प्रोफिट और लॉसस चलते रहते हैं और एक बढ़ हमारा प्रोफिट क्या हुआ लॉसस में आ गया और जैसी लॉसस में आये क्योंकि बच्चे का मेरी बिजनेस में 30% शेर था मैंने का बेटा आप में को 30 रूपीज पे करो इन ओर टू रन दी बिजनेस की क्यों लॉसस में गये बच्चे ने का सर में 30 रूपीज पे नहीं करता क्योंकि में जे लगा था प्राफिट से कुझे बेटा कैसी बाते र्रये हो उसने का आप सारी बाते चुड़े इस साल तो लस है अगले साल का बताओ ब्रफिट मैंने अगले साल का प्रेट 200 उसने का मेरी 60 बंते हूंगे आप में को 30 देड़े इसे थोड़ी होता है लेकिन यह बच्चा नहीं है यह कौन है इस एस इंडियन गवर्मेंट और सची बताईए किया जब आप प्रॉफिट कमाते हैं कि आपको इंकम टेक्स पे करना पड़ता है अंसर इस क्या गवर्मेंट और आपका एक सौट आफ पार्टनर्शिप ही तो ह जो भी आप कमाते हो उसमें 30% गवर्मेंट करें बट इस शुट स्टांड्स प्रॉफ फॉर लॉसे जब आप लॉसेज में जाते हो तो क्या सरकार आपके घर आती है अपना 30% शेर देने अंसर इस नू सरकार क्या कहती है जब फ्यूचर में मुनाफिय जादा कमाओगे मेर खर्चे को क्या कर देना सेट आफ कर देना इस अन्सेट का नम क्या है इस कांसिप को हम कहते हैं मईस जनी खर्द कर तर्द के अब necessity कि य जाते हो तो सरकार आपके घर क्या करती है सरकार को कभी भी पैसे से वापस नहीं करती है सरकार क्या कहती है फूचर में लास प्रॉफिट्स होंगे उन प्रॉफिट्स से आप मेरे निट बैलन्स को पे करना कि मैंने का ठीक है अब आप देखिएगा कि यहां पर इसको ट्वेंटी कर दीजिए मांके चलते हैं टेक्स डेट एट 10% यहांपे 2 रॉपए तो मेरे पास 18 बचने चाहिए थे हाँपे 1 रॉपए सरकार का लास है तो मेरा लास कितने है असली में 9 रॉपए यह कहानी थी as per the accounts 10 रुपै का लॉस हुआ, 1 रुपै सरकार का 9 रुपै मेरा, similarly कलको जब 20 रुपीस के प्रॉफिट सुए, 2 रुपै सरकार के 8 रुपै मेरी, मैं income tax वालों के पास गया, मैंने का 1 रुपै दे दो, income tax वालों ने का, हम इस साल तुम्हें काम करो, हमें कोई भी tax मत दो, तो answer कितना आया, 10 रुपै अब बड़े ध्यान से देखिए, next year में कितना देना थाए, 2 रुपै देना चाहिए, लेकिन 1 रुपै पहला का set off करूँगा, तो मैं कितने दूँगा, 1 रुपै, resultant answer कितना आएगा, resultant answer आएगा, 19 रुपै अब बड़े ध्यान से देखिए, यहाँ पे profits का submission कितना आ रहा है, यहाँ पे profits का submission आ रहा है, 9, यहाँ पे profits का submission कितना रहा है, 9, यहाँ पे taxes का submission कितना रहा है, 1, यहाँ पे भी taxes का submission 1 रहा है, permanent difference, temporary difference, again it's a temporary difference, if expenses का submission over the year constant जा रहे है उसके हम क्या कहते है only there is a timing difference अब बड़े ध्यान से देख रहा है आप बताना DTA create होगा या DTL मुझे सरकार से एक रुपए लेना था देना नहीं है लेना है मुझे सरकार से एक रुपए लेना है सरकार ने एक रुपए भी नहीं दिया asset liability अपने क्या का this should be DTA यह DTA कितने का होना चाहिए वन लाग रुपीस का और फिर से मुझे सरक देने थे दो लाग रुपए मैंने दिया एक अपने का liability एक रुपए की asset और एक रुपए की खड़े है तो यह क्या हो गए यह eventually knock off हो गया तो first year मैंने DTA कितने का दिखाया 1,00,000 का second year मैं दिखाया कितने का दिखाया 0 का कैसे एक लाग रुपए लेने थे कुछ भी नहीं लिया एक लाग का DTA दो लाग रुपए देने थे एक लाग रुपए दी एक लाग रुपए कम अपने का liability पहले का यह एक लाग रुपए दो नहीं लाग रुपए कितने के रह गए जी लो के इस केस में मेरा क्या बना इस केस में मेरा बना DTA अब आपको एक और एक्जाम्पल कर रहा था हूँ एक और एक्जाम्पल लेते हैं तो यहां पर हमने किस चीज का treatment सीखा एक्जाम्पल 2 में यहां पर हमने सीखा treatment in case of losses अब मैं आपको एक और बताता हूँ एक्जाम्पल 3 वारेंटी एक्सपेंस आज मारूती सुजुकी है और मान के चलते हैं मारूती सुजुकी अपनी गारी के उपर कितने की आपको वारेंटी देती हैं मान के चलते हैं गिब यू दी वारेंटी फॉर 3 यह और कंप्री ने आज 100 कार सोल्ड करी और अगर कंप्री ने इस पर्टिकुलर फैनेशल एर में 100 कार सोल्ड करी हैं तो based upon the matching principle आपको अपने सारे के सारे खर्चों को match करना चाहिए with respect to the sales आपने का yes अब मैंने वारेंटी for 3 years मान के चलते हैं इस पर्टिकुलर एर में कोई भी वारेंटी के खर्चे नहीं आए बट के वारेंटी अभी भी कितने साल के लिए valid है for another 2 years and could be possible मेरा यहाँ पर खर्चे आ सकते हैं ठीक है law makers ने क्या का law makers ने का based upon the matching principle आप गारी को इस पर्टिकुलर एर में sold कर रहे हो तो वारेंटी के खर्चे को भी यहाँ पर book करके आप चलते जाओ आप provisioning करते चले जाओ मैंने का ठीक है बट मैंने का सर जो खर्चे future में होने उनकी provisioning कैसे करो उसनोंने का मारूची Suzuki तुम कोई नई company नहीं हो तुम्हें कैसी company हो जो for more than decade operate कर रही है तुम्हें अंदाजा तो होगा कि तुम्हारे warranty के खर्चे कितने होते हैं और ना estimation basis आप क्या कर लो provisioning बना के च एक्जांपल 3 difference कहां पर आएगा with respect to warranty तो इससे हुआ किया मैंने तीन चीज़े कवर कर ली एक मैंने एसेट कवर करा एक मैंने भी liability कवर कर दिया और एक मैंने losses का case कवर कर अब मानके चलते हैं मेरे profits है first year second year मेरे profits आ रहे है मेरा EBIT आ रहा है बड़ यहां पर मैंने लिखा before warranty expenses यहां पर मैंने लिखा 10 यहां पर मैंने लिखा 20 मैने का minus warranty expenses और वारेंटी के खर्चे हैं मुझे लगा यहाँ पे भी पांच रुपाग का खर्चा होगा और यहाँ पे भी पांच रुपाग का एक्स्पेंस है तो मेरे प्रफिट कितने हुए मेरे प्रफिट यहाँ पे वह ऐफ जा university 15 टेक्स्ट का रेट है मान के चलते हैं 10% sorry 20 ले लेते हैं तो यहां पर मेरा वाल्यू कितना आएगा यहां पर मेरा वाल्यू आएगा 1 यहां पर मेरा वाल्यू आएगा 3 So I am left with 4 I am left with 12 This is my EAT यह वाल्यू किसकी है यह वाल्यू as per accounts है मैं नहीं हम पर लिखा as per tax first, second 10, 20 income tax वालों ने का जब खर्चे होंगे तब देखे जाएंगे that means हम आपको provisioning नहीं करने देते मैंने का ठीक है, provisioning मत करने दो और मानके चलते हैं मेरा total खर्च यह टू के एंड में कितना हो गया 10 रूपीज का profits कितने 10, 10 tax की liability कितनी है, 2, 2 answer कितना है, 8, 8 बड़े ध्यान से बताईए, अभी भी expenditure कितना जा रहा है 10 रूपे, यहाँ पे भी expenditure total में कितना जा रहा है, 10 रूपे temporary difference, permanent difference these are the temporary difference अब ध्यान, पढ़िए गा समझते हैं, आप बताएंगे liability है यह asset है देने थे एक रूपे, दे दिये दो रूपे asset liability आपने का असर DTA, कितने से 1,00,000 रूपे देने थे 3 रूपे, दिये सिफ दो आपने का liability, एक रूपे की asset एक रूपे के करे हैं तो दोनों knock off हुए, तो यह value कितना बन गया यह value मेरा बन गया 0 का अब मैं आपको एक summary sheet बनाऊँगा और summary sheet से आपके answer हमेशा क्या हमेशा correct है ठीक है, दिखते है अगर assets है अगर assets की value accounts में ज़ादा आ रही है, as per tax अगर accounts की value ज़ादा है, that means खर्चे accounts में कम गए, खर्चे अगर accounts में कम गए, तो profit ज़ादा, tax ज़ादा, आपने कम दिया क्या बनना चाहिए, DTA, DTL आपका बनना चाहिए DTL अगर tax में value ज़ादा आ रही है, assets की तो आपका क्या बनेगा, DTA liabilities की value अगर liabilities की value accounts में ज़ादा आ रही है अगर liabilities की value accounts में ज़ादा that means accounts में खर्चे ज़ादा accounts में खर्चे ज़ादा अगर accounts में खर्चे ज़ादा तो accounts में profit कम, tax कम अपने ज़ादा दिया DTA और यहां पर क्या जाएगा DT बस आपको यह summary याद करने है और आपको मैंने balance sheet approach भी सिखा दिया मैंने आपको PNL approach भी सिखा दिया balance sheet approach में हम क्या करते हैं? हम दोनों का difference लेते हैं priority private tax rate करते हैं हमारे पास सीधा सीधा answer आ जाएंगे और हमारे पास सीधा सीधा answer आ जाएंगे और PNL approach में आपको देखना पड़ता है कि वो liability asset आपस में knock off हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं and class show करने का तरीका क्या है? आपको दिखाना है income tax expenses क्या होते हैं? income tax expenses का हम निकालते हैं सबसे पहले हम लिखेंगे taxes payable plus change in DTL minus change in DTA अब जो भी होगा आपके पास answer क्या आ जाएगा? आपके पास answer आएंगे as per accounts ठीक है? अब एक और important चीज़ sorry कई बार क्या होता है? कई बार income tax department हमें advantages देते हैं example common wealth games आए और जब common wealth games आए थे तब हमारे business हमारी country में किस चीज़ की requirement थी? क्योंकि tourist आने वाले थे हमें hotels की requirement थी and in order to promote की private लोग आएं hotels को construct करें तो income tax वालों ने हमें advantage दी वो tax की liability को increase करेंगे ये कम करेंगे? वो tax की liability को कम करेंगे उन्होंने advantage क्या दिया? उन्होंने advantage दिया कि अगर आप hotel construct करते हो तब हम सारा का सारा expenditure आपको first year में allow कर देंगे इसका purpose क्या हुआ? अगर आपको सारा का सारा hotel का खर्चा पहले साल में allow कर देंगे तोर तोर के नहीं करने देंगे तो आप अपने खर्चों को book कर पाओगे और अगर खर्चों को book करोगे तो आपकी profits कम profits कम तो tax की liability कम तो means income tax वाले कह रहे हैं हम आपको depreciation जादा allow करेंगे और अगर income tax वाले हमें depreciation allow जादा कर रहे हैं तो DTA, DTL it will always create जितना tax बनता था हमेंने कम पी करा तो मेरा DTL बनता है अब बड़े ध्यान से देखिएगा DTL कहांपे आता है DTL आपके liability side आएगा defer tax liability अब मैं इसको क्या treat करूँ इसको equity treat करूँ मैंदा इस खर्चे को या इस खर्चे को मैं liability की तरह treat करूँ अब ये सबसे बड़ा question mark आता है as a analyst आपको defer tax liability को कैसे treat करना चाहिए as a equity as a liability अब बड़े ध्यान से देखिएगा अगर आप एक ऐसे business में है यहां पर मैंने hotel बनाया फिर मैंने hotel बनाया फिर मैंने hotel बनाया hotel बनाया that means आपके business में detail क्या होता जा रहा है अगर आप rapid expansion mode में हो तो ये detail का value बढ़ता जाएगा increase होता जाएगा अगर इस detail का value increase होता जा रहा है और आप rapid expansion mode में और आप ऐसे business में जिसमें सरकार आपको benefits देती है एक और business कौनस है research and development अगर आप research करते जाते हो सरकार के तेम आपको ज्यादा deductions देंगे आपका detail का amount बढ़ता जाएगा इसको आप as a analyst क्या treat करने वाले हो equity और अगर आपको लगता है ये detail near future में reverse हो जाएगा अगले साल reverse होने वाला है तब आप इसको कैसे treat करोगे तब आप उसको liability की तरह treat करने वाले हो फिर से समझते हैं अगर आप एक ऐसे business में हैं जिसमें income tax department ने आपको कुछ advantages दे रखे example you are into the business of research and development you are into the business of construction of hotels तो आपको सरकारने का खर्चे हम आपको ज्यादा लाव करेंगे आपको शुरू में खर्चे कम देने जो आपको देना चाहिए था liability बन रही है और liability आपकी income state आपकी balance sheet में liability side आ जाती है अब आप rapid expansion mode में हो यह liability का amount बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा अगर ऐसा scenario है तो आप liability को क्या treat करोगे आप liability, defer tax liability को मान के चलोगे कि यह क्या है this is nothing but an equity और अगर यह liability का amount आपको लगता है reverse होने वाला है आपको आगे जाके जादा देना ही पड़ है अगले 2 सालों में यह 3 सालों में तब आप उसको liability की तरह treat करेंगे अगर आपको लगता है यह reverse नहीं होगा this is nothing but an equity और अगर आपको लगता है कि यह reverse होने वाला है तब आप इसको liability की तरह treat करेंगे ठीक है अब एक और question at times क्या होता है आपको paper में given आएगा कि income tax का rate 10% था last year और अब कितना हो गया है 20% so what would be the impact बड़े ध्यान से देखते है income tax expenses हमने कैसे निकाले थे income tax expenses हमने निकाले थे taxes payable plus change in DTL minus change in DTA A ठीक है अब आप बड़े ध्यान से बता है यह taxes payable क्या था जो भी EBT था as per tax आपने उसको tax rate से multiply करा अगर tax rate बढ़ जाएंगे तो यह value value बड़ेगा यह घटेगा यह वाला value increase होगा plus change in detail यह detail कैसे आता था book value as per accounts book value as per text अपने difference निकाला और इस difference को अपने multiply कर दिया था text rate के साथ अगर tax rate increase हो रहें तो defer tax liability भी increase और DTA भी increase that means यह तीनों चीज़े increase होती है लेकर income tax के खर्चे कैसे आते है इसको plus करना होता है इसको plus करना होता है और इसको minus करना होता है तो अगर rate increase होते हैं तो taxes payable increase, defer tax liability increase, DTA increase but क्योंकि DTA increase होंगे तो क्या हो सकता है income tax के खर्चे कम हो सकते हैं फिर से समझते हैं अगर tax rate increase यह increase, यह भी increase और यह भी increase और अगर change in DTA increase होगा तो income tax के खर्चे क्या होगे? कम होगे लेकिन अगर DTL इंक्रीज हो रहा है और Texas Pable इंक्रीज हो रहा है तो income tax के खर्चे क्या हो जाएंगे बढ़ जाएंगे ठीक है तो यह छोटा सा LOS था So with this हमने शुरू के चार LOS को cover up करा You have to be very much thorough with the definition मैंने आपको चार definition बताई Accounting Profit, Taxable Income, Texas Pable, Income Tax Expenses फिर आपको यह समझना है कब DTA बनने है कब DTL बनने है लेकिन PNL में तो वही value जाएगा जो उसके according आता है अब अगर आपने कम paker है अगर आपने कम paker है तो liability बन जाएगी जादा paker है तो asset बन जाएगा और यह सारे के सारे क्या होते हैं DTA, DTL eventually zero बनते हैं अगर यह eventually zero बन रहे हैं PNL में same amount जा रहा है over the period in differences का हम कहते है temporary difference ठीक है तो आपको यह video भाद ध्यान से देखना है और समझना है एक एक example को ठीक है तो आप move करेंगे to the next video ठीक है? Now friends प्लीज आप एक पले important note लिख लिएजे की, this is important from point of view of exam in case, in question, the income tax rate changes अगर अगर आपको question में बोलता है कि income tax का rate increase की है decrease हो गया है then in order to find DTA और DTL आप हमेशा क्या करने वाले हैं you are always going to use balance sheet approach balance sheet approach का मतलब है आप क्या करेंगे आप निकालेंगे book value as per accounts, book value as per text दोनों का difference निकाल लोगे and in order to find out DTA, DTL आप उसको किछी से multiply कर दोगे जो भी आपका text rate आपका answer हमेशा का हमेशा क्या हैगा correct आएगा so आप P&L approach फॉलो नहीं करेंगे आप कौनसी approach फॉलो करेंगे you are always going to follow the balance sheet approach ठीक है अब मेरे next concept है permanent difference and temporary difference DTA details किस की उपर बनाई जाते हैं DTA details बनाई जाते हैं only on the temporary difference and temporary difference का एक और नाइम था that is the timing difference income tax वाले कह रहे थे कि depreciation are allowed है 3 to 1 income accounts आप लोने का 2 to 2 that means cumulatively over the P&L मेरे कितना भी value जा रहा है 6 lakh अगर ऐसी बाते हैं तो उनका हम temporary difference और timing differences कहते है permanent difference की उपर क्या बनता है permanent difference की उपर DTA detail नहीं बनाई जाते अब यह सर permanent difference हैं क्या so हमारी country में एक रूल क्या है हमारी country में law है कि अगर आपको खर्चों की उपर tax deduction चाहिए तो उसके उपर आपको क्या करना पड़ेगा उसके उपर आपको TDS deduct करना पड़ेगा अब मानके चलते हैं आपने कोई खर्चा करा जिसके उपर आपने tax deduct नहीं करा income tax वाले कहते हैं कि हम कभी भी उसके उपर tax deduction अलाउँ नहीं करेंगे कभी भी यह क्या हो गया permanent permanent की उपर DTA DTL create नहीं होते similarly अगर कोई illegal payment है अगर illegal payment है वो भी tax deductible नहीं होते अगर वो tax deductible ही नहीं होते तो सारी के सारी क्या है permanent temporary मतलब income tax वाले करें अभी 321 है accounts वाले करें 222 है that means cumulatively eventually वो PNL में आ जाएगा लेकिन permanent differences का मतलब है कि वो कभी भी आपके PNL में नहीं आने वाल है ठीक है now my next concept is upon valuation allowance important point to be noted क्या है कि यह US gap का concept है यह IFRS में नहीं लगता अब बड़े ध्यान से देखेगा मैंने आपको एक scenario कराया जिसमें क्या था losses थे और जब losses हुए तो क्या बने क्योंकि सरकार ने आपको पैसा नहीं दिया तो यह DTA बन जाए बानके चलते हैं कि मैं कैसे business में हूँ जो पिछले 2-3 सालों के losses में अगर यह business losses में तो क्या और होगा मेरे P&L मेरे balance sheet में DTA बढ़ते जारेंगे बढ़ते जारेंगे और यह DTA की value कब कम होगी यह DTA की value सिर्फ एक ही scenario में कम हो सकती है अगर मेरा profit मेरा business क्या हो जाएगा मेरा business profitable होगा तब भी यह DTA की value कम हो सकती है वरना यह DTA की value बढ़ती जारी है बढ़ती जारी है अब US gap ने क्या का US gap ने का अगर आपको लगता है कि आपका business profitable नहीं होगा that means यह DTA reverse नहीं होगे आपने एक asset को books में दिखा रखा है और आपको लगता है कि यह कभी भी आपको उनकी gains नहीं मिलने वाले based upon conservative principle based upon prudence principle वो आपको क्या कहेगा assets को गिरा दो that means इस concept का economy क्या है impairment अब वो कहेगा assets को गिरा दो और corresponding link खर्चों को कहां लेके चले जाओ इन खर्चों को आप P&L में लेके चले जाए so what is the meaning of valuation allowance पहली बात यह कहां पे लगता है यह US gap पे लगता है second point अगर आपको लगता है कि आप कभी भी profitable नहीं आने वाले हो अगर आपको लगता है कि DTA reverse नहीं होंगे तो आज क्या करो इस DTA की value को गिरा दो based upon the prudence principle और खर्चों को का लेके चले जाओ खर्चों को अब लेके चले जाए अपने income statement में अब important क्या है IFRS में जब DTA बनाए जाते हैं यह only to the extent लिखेंगे याँ पर DTA are created only to the extent that management feels that it will reverse that means आपको उतने ही book करने है जितना आपको लगता है कि profits होंगे US gap क्या कहता है US gap कहता है आप DTA बनाओगे full value के और अगर आपको कभी future में लगता है कि आपके profit sufficient नहीं है तब आप उसको कैसे गिरा दोगे with the help of valuation allowance और यह valuation allowance कुछ भी नहीं है यह valuation allowance क्या है इस नथिंग बट impairment और एक और चीज़ अगर आपको लगता है कि future में आपके profit जादा हो गए है और आपको लगता है profitable situation हो गई है तो आप वापस से इसको reverse प्री कर सकते हैं इस अपवर्ड मुमेंट और रिवालिशन अलाउंस वु सारी वालिशन अलाउंस इस अलाउड तो फिर से समझते हैं इस कॉंसेप्ट को IFRS के का अप DTA उतने ही extent तक बनाएंगे जितना आपको लगता है कि आपके future में profits हो सकते हैं अगर आपको लगता है future में profits ही नहीं होगी तो आपको DTA बनाने की ज़रूरत ही नहीं US gap ने का आप DTA full बनाओगे और कभी आपको लगता है कि आपके profit sufficient नहीं होने वाले हैं तब आप उसको गिरा दोगे valuation allowance के थूँ valuation allowance is nothing but a sort of impairment आप assets को गिराते हो और खर्चों को P&L में लेके जाते हो और वो इसकी क्या कहते हैं वो वापर से कहते हैं कि आप इसको वापर से अफ़ट लगा सकते हो अगर कल को scenario's change होते हैं यह एकलौता case है जहां पर IFRS क्या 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 कहता है आप उसको अफ़ट लेके जा सकते हो so this is the only scenario inventory के case में impairment करा वो कहते है अफ़ट allowed नहीं है आपने उसमें long yield assets में assets को गिराया वो कहते है उपर वापस नहीं लेके जा सकते हो this is the only scenario जहां पर वो क्या बोलेगा क्या वापस उसको उपर लेके जा सकते है ठीक है so इसमें हमने दो concept करें एक concept मैंने क्या करा अपना permanent difference versus temporary difference and second मैंने करा valuation allowance valuation allowance concept का लगता है valuation allowance मैंने concept लगेगा only in case of US याद ठीक है so with this हमने majority of the chapter कर लिया अब आपके तीन LOS है LOS H I and J I strongly recommend कि यह जो तीनों LOS है आप कहां से करेंगे आप से वीडियो से करेंगे and need not to refer the books क्योंकि books में काफी confusing दे रखा है तो आप notes से परेंगे that would be more than sufficient ठीक है तो यह सिर्फ आपको यह तीनों concept आपको कहां से करने है यह तीनों concept आपको मेरी help with the help of video ही करने है so now friends मुझे last के तीन LOS करने है LOS H I and J अब हमारी country में क्या है हमारी country में different tax rate exists for the different hits of income इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि latest हजिम अगर आपकी कोई business income है तो हमारी country में business income क्यों पर tax rate कितना है हमारी country में effective tax rate आता है 34.608% अब इसमें क्या क्या included होता है 30% basic rate है अगर इस सारी चीज़ों को मैं मिला लूँ तो यह rate बनता है 34.608% का similarly अगर मैं assets को बेचता हूँ example मेरे पास machine ली थी car था मैंने car को बेचा उन के उपर में कोई gain your losses हो सकते हैं उसको हम बोलते है capital assets capital assets के उपर rate कुछ और है dividend से अगर income होती है उसके लिए tax rate कुछ और है share से अगर आप पैसा कमाते है उसके लिए tax rate कुछ और है that means हमारी country में different tax rate exists for the different hits of income अब वो यह कह रहे हैं DTA detail बनाते वक्त जब आप difference निकालेंगे उस difference को आप किस rate से multiply करेंगे जो भी उनका respective relevant tax rate है आप उसको उसी tax rate से multiply करने वाले हो आपने का ठीक है सर और जूसरा concept यह है क्यूंकि company के उपर 34.608% का tax rate रखता है लेकिन जरूरी नहीं है कि हर company का effective tax rate यही आ रहा हो मानके चलते हैं मेरी dividend income है और dividend income मारी country में 10 lakh rupees तक की examit है मेरी टोटल income थी मानके चलते हैं 100 करोड 100 lakh rupees जिसमें से 10 lakh जो है वो exempt है उसके उपर tax नहीं लगता और 90 lakh की उपर मानके चलते है tax rate लगता है 34.608% तक मैंने इस 90 lakh पर कितना tax दिया होगा इस 90 lakh की उपर मैंने tax दिया 31 रूपीस इसके उपर मैंने 0 दिया तो मेरा effective tax rate अब कितना रहा है 31% 31 plus 0 divided by 100 हर company को अब क्या करना पड़ेगा हर company को एक reconciliation statement बनाना पड़ेगा that means उन्हें reconcile करना पड़ेगा कि क्यों उनका effective tax rate 34 से ज़ादा या 34 से कम आ रहा है यह भी आपको कहां देना पड़ेगा अपने disclosures में तो अभी मैं आपको किस की annual report दिखाऊंगा मैं आपको C8 की annual report दिखा रहा हूं जहां पर C8 नहीं क्या कर रखा है इस reconciliation statement को बना रखा है देखते हैं तो हमारी country में effective tax rate क्या है हमारी country में tax rate जो business income के उपर लगता है 34.608% है फिर company को research and development के लिए additional deduction मिला allowances के लिए additional deduction मिला income tax rate special rates कर करा कि company का effective rate के तना रहा है 31.96% तो हर company को ये rate भी disclose करना पड़ेगा reconcile करना पड़ेगा कि क्यों उनका answer 34.608% से different आ रहा है ठीक है साथ अब एक और concept है जिसमें वो क्या कहता है जिसमें वो कहता है कि आप detail कैसे बनाऊगे अगर assets का revaluation होता है पहली बात आपने assets के chapter में सीखा था long live assets में करके हैं assets को rpm Brett कर सकते है हम इने अप्वर्ड भी कर सकते हैं js डाउंवर्ड भी कर सकते हैं और वह कहता है कि अगर आप अपने assets को अपवर्ड रिवाल्युशन करते हो पहली बात और किपस्क कर रहें is अगर हम अपने assets को upward revolution करते हैं तो based upon prudence principle क्या मैं अपने income statement को touch कर सकता हूं या नहीं मैं अपने income statement को touch नहीं कर सकता हूं मानके चलते हैं मेरे पास एक गाड़ी है 18 lakh की और मैं इसको 24 lakh पर दिखाना चाता हूं तो नहीं क्या का था ये entry pass कैसे होगी ये entry pass होगी with the help of revolution reserve एक तरह आपके assets बर जाएंगे और दूसरी तरफ आपके liability के अंदर एक item आएगा जिसका नाम होगा revaluation reserve 6 lakh 6 lakh और आपकी balance sheet 10 अब आपको इसका accounting treatment भी सीखना है आपकी reference book में इसकी उपर example नहीं दे हुआ बड़ जो आपके main c book में दिया हुआ है मैं उसी की example की help से आपको सिखाऊंगा कि इसका accounting treatment हम कैसे करने वाले है ठीक है तो समझते हैं पहले question को मान के चलते हैं मेरे पास एक asset है जिसकी value 20 lakh रोपीस है salvage value निल है और life as per accounts है 20 years और as per taxation life is 10 years तो depreciation का amount accounts के कोड़िंग के इतना है 20 lakh divided by 20 that means 1 lakh और tax के कोड़िंग मेरे depreciation आता है 2 lakh रोपीस अट दी बिगिन अफ थर्ड यो धी मैंजमें डिवेल दी एससे को 24 lakh further it is expected that the asset can be used for another 20 years आपको defer tax asset defer tax liability को compute करना tax rate आपको केतना दे रखा है tax rate आपको 40% दे रखा है आप देखते हैं मेरी शुरू में book value थी 20 lakh 1 lakh का depreciation चार्ज करा 19 फिर 1 lakh उपीस का depreciation चार्ज करा 18 lakh यहाँ पर 2 lakh का depreciation था 18 वाली फिर 2 lakh का depreciation का चार्ज करा 16 lakh आई at the beginning of third year company asset को rebel कितने पर करती है 24 lakh पर तो यह accounting entry किसके पास होगी एक तरफ से हम asset को increase कर देंगे एक तरफ से हम liability को increase करेंगे उस liability को मैंने नाम क्या दिया उस liability का नाम है revaluation reserve तो मैंने यह entry पास कर दी 24 lakh और अब उन्होंने का कि asset जो है that could be used for another 20 years तो 24 divided by 20, 1 lakh 20,000 depreciation charge करा और book में उसकी value कितनी आ रही है 22 lakh 80,000 and as per text the value is 14 lakh अब आपको DTA और DTL को compute करना है बड़े ध्यान से देखे मैंने क्या करा मैं balance sheet approach को follow कर रहा हूँ and as per balance sheet approach मैंने book value लिखा मेरा book value आया 19, 18, 22 lakh 80,000 मेरे text की book value आया 18, 16 lakh, 14 lakh इनका difference कितना आता है इनका difference आया 1 lakh, इनका difference आया 2 lakh इनका difference आया 8 lakh 80,000 और respective text rate से मैंने multiply करा 40K, 80K, 3 lakh 52,000 अब बड़े ध्यान से बताईए यह DTA बनेगा यह DTL accounts में book value ज़्यादा रही है अगर accounts में assets की value ज़्यादा तो accounts में खर्चे कम accounts में खर्चे कम तो accounts के profit ज़्यादा profit ज़्यादा तो take ज़्यादा, accounts वालों ने कम दिया DTA detail, that means यह जो बन गया मेरा detail बना तो detail आपके according कितना आएगा detail आपके according आएगा 40,000 at the end of first year 80,000 at the end of second year and 352,000 at the end of third year अब यह जो अपने third year का value निकाला है this is incorrect third year का मेरा value कितना आ रहा है 352,000 this value is incorrect अब मुझे इसी के accounting treatment को सीखना है ठीक है सब आप समझते है accounting treatment को सबसे पहले मैंने क्या करा मैंने अपने assets को 6,00,00 रुपी से increase करा and similarly मैंने क्या करा revaluation reserve को भी 6,00,00 रुपी से increase करा balance sheet अभी तक टेलिये चल रही है answer is yes अब बड़े ध्यान से सोच के बताईए आपने क्या करा आपने का मेरे asset की value 6,00,00 रुपे जादा है that means आपने inner way आप यह कहना चाहते हो अगर यह आपका gain था और अगर आपने अपने assets की कीमत तो 6,00,00 रुपे से बढ़ाया तो आपने gain को भी इनवे book करा 6,00,00 रुपे और जैसी आपनी 6,00,00 रुपे को gain book करा क्वान आया होगा आपके पास income tax department आया और income tax department ने का इस 6,00,00,00 में मेरा share कितना है इस 6,00,00 में मेरा share है 40% that means यह जो gain हुआ आपको 6,00,00,00 का इसके दो पार्ट है एक equity का है equity का कितना होगा 60% और government का कितना है 2,00,00,000 टेक्स रेट में को 40% दिया हुआ था और यहां पर मैंने लिखा 60% अब आप बड़े ध्यान से देखिए लेकिन आपने devaluation reserve कितने का दिखा दिया 6,00,00,00 का अब अपनी गलती को सबसे पहले rectify करिए यहां पर करिए minus 2.4 तो यहां पर कितना आना चाहिए 3.6 तो आपने का सर अब मेरी balance sheet टेली नहीं करेगी यहां पर मैं क्या नाम दूँगा टेक्स लाइबिल्टी और अकाउंट ओफ री वालुइशन यह वो पैसा है जो अभी तक आपने सरकार को नहीं दिया और इसको मैंने नाम दे दिया 2.4 क्या मेरी balance sheet अभी भी टेली है अब बड़े ध्यान से दिखिएगा अब गॉइंग फर्वर्वर्ड मेरी book value at the end of second year क्या था at the end of second year the book value is 18 lakh और इस 18 lakh को आपने कितना कर दिया इसमें 6 lakh जोडे और यह 24 lakh बन गया अब आप depreciation चार्ज करोगे depreciation for the 20 years यह बन जाता है 1.2 यह बनेगा 30,000 और यह बनेगा आपका 90,000 यह value आपकी आईगी 17 lakh 10,000 यह आएगा आपका 5 lakh 70,000 और यह आपका आएगा 22 lakh 80,000 ठीक है अगर मैं summation करता हूं तो क्या यही values आ रही है the answer is yes आप समझिएगा that means going forward जो depreciation होना है वो going forward मेरा depreciation कितान है वो depreciation मेरा होगा 1.2 lakh का अभीदा देखिएगा आपकी according अगर मैं difference निकालता हूं तो this difference is 8 lakh 80,000 और 8 lakh 80,000 को अगर मैं 40% से multiply करता हूं तो यह value मेरा आता है 3 lakh 52 और as per you this should be the deferred tax liability यह deferred tax liability नहीं होगा यह deferred tax liability क्यों नहीं होगा क्योंकि मैंने पहली एक liability on account of free valuation बुक कर ली वो कितने की बुक करी 2 lakh 40 की आपके according amount आ रहा था 352 तो अगर मैं इसमें से 240 minus कर देता हूं तो जो resultant answer आता है detail मेरी books में कितना आएगा मेरी books में detail आएगा 1 lakh 12,000 को इसका मतलब क्या है अगर आप अपने assets को revalue करते हो तो revaluation के पहले loss पहले tax liability को आ बुक करोगे उसके बाद जो net value आएगी वो आपका detail कहलाता है अब going forward अप treatment दिखेगा going forward अब आपका 1 lakh 20,000 का depreciation आने ये 1 lakh 20,000 पी अनल में नहीं जाएगा ये 1 lakh 20,000 का जाएगा 90,000 आपके P&L में जाएगे और 30,000 अब दिखेगा कैसे होगा ये 1 lakh 20,000 का depreciation है 90,000 तो आपके P&L में जाएगे अब आपका बच्चा 30,000 ये 30,000 किस के उपर था revaluation क्यों पर? 30,000 का 60% that is 18,000 यहां से सप्राक्ट होता जाएगा and 12,000 यहां से और eventually ये revaluation reserve or tax liability क्या बन जाएगे बुक्स में? 0 प्रास पीस समझे, important है मैंने एक asset को reval करा 18 lakh से 24 lakh पे आया और जो difference आने लगा, deferred tax liability आने लगी 3 lakh 52 की lawmakers ने का आप इसको नाम deferred tax liability नहीं दोगे पहले इन में से ये बताओ revaluation की उपर tax कितना बनता है मैंने का revaluation का tax है 2 lakh 40,000 तो उन्होंने का अगर 2 lakh 40,000 अपका revaluation का loss revaluation की उपर tax liability बनती है तो net value पर बनेगा detail तो detail का value कितना है 112,000 अब going forward जब मैं depreciation charge करूँगा that is 1 lakh 20,000 मैंने अपनी यहां से क्या करा 1 lakh 20,000 को minus करा 90,000 मेरे P&L में जाएंगे and जो 30,000 है 30,000 for 20 years यहां से 18,000 माइनस होता जाएगा यहां से 12,000 eventually at the end of 20 year क्या होगा ना मेरी books में revaluation reserve होगा ना मेरी books में tax liability on account of revaluation रहेगा so यह automatically क्या बन जाएंगे over the period of 20 years यह automatically 0 बन जाएंगे मैं अपने P&L में भी loss कितने का लेके जाऊंगा before revaluation before revaluation value कितनी 18,000,000 18,000,000 को 20 से divide करा 90,000 तो यह तो figure P&L में जाएगी आपने अगर अपने assets को 6,000,000 से reveal करा तो सबसे पहले revaluation reserve जैसी revaluation reserve 6,000,000 से बढ़ा है सरकार ने का इसके पर 2,40,000 मेरा है सरकार के 2,40,000 बुक करे और net net value जो भी आती थी उस पर detail बुक करा and going forward जो भी आप इसका depreciation होगा revaluation का वो P&L में नहीं जाएगा एक पार्ट में सरकार की liability से कम करूँगा एक पार्ट अपने reserve से अगर आपको by chance यह समझ में नहीं आता एक simple तरीका किया दोट सा difficult concept तो जो आपकी reference book में लिखा हुआ है अब आपको समझ में आ जाएगा कि reference book जो कहना चाती है क्या कहना चाती है और सिर्फ आपको क्या करना है उसको theoretical क्योंकि book में theoretical दिया हुआ है तो I try my label based कि मैं आपको एक example की हल से समझाने की कोशिश करूँ ठीक है अब मेरा बस एक last concept है और वो last concept है what is difference between IFRS and US gap with respect to defer tax assets and defer tax liability तो यह मैंने आपके लिए summarize कर रखा है मेरा पहला difference किया है रिकनाइजेशन का IFRS में आपको to the extent available profits यहां पर आपको क्या करते हो full recognize करते हो फिर आपको एक concept बने सिका है था revaluation allowances valuation allowances का मतलब है अगर आपको लगता है कि आपके profit sufficient नहीं होगी जिसके गेंसी DTA adjust हो सकता है तो आप उसको reduce कर सकते हो और आप इसको वापस upwardly valuation of valuation allows भी allowed है क्या ऐसी कोई requirement IFRS में होगी answer is no क्यों कि वो पहले ही कहते है जितना आपको लगता है profits होंगे उतने ही DTA को create करो US gap ने का आपको DTA को 100% create करना पड़ेगा और अगर आपको लगता है कि profit sufficient नहीं है तो उसको reduce करना पड़ेगा ठीक है सर फिर मैंने आपको एक revaluation का सिखाया revaluation के case में adjustments का होंगी equity में यहाँ पे not applicable क्यों क्यों क्योंकि US gap में हम revaluation की बात करते ही नहीं है then यह तीनों points important है tax rate IFRS में वो tax rate के बारे में क्या कहता है enacted और substantively substantively enacted enacted यहाँ पे लिखा हुए enacted only इसका मतलब क्या है हमारी country में budget कब पास होता है हमारी country में budget पास होता है February के मन और यह budget applicable कब से होता है यह budget applicable होता है 1st April से मानके चलते है आज है 20 मानके चलते है आज है Feb 19 तो Feb 19 में जो budget पास होगा वो हमारी country में applicable कब से होगा 1st April 19 से और मेरी financial statements का बनती है 31st March 19 को मेरा last day होता है financial statements का अब समझते हैं यह मेरा financial year 19 है और इस दिन तक हमारे tax rate हमारी country में applicable क्या था हमारी country में मानके चलते है जो tax rate है that is 30% budget आया February 19 में और budget में हमारे finance minister ने का कि next year के लिए that means for FI 20 the tax rate is 40% अब मेरा आपसे question है जब मैं deferred tax asset liability निकाल रहा हूँगा for the financial year 19 shall I use 30 और shall I use 40 IFRS कहता है आपको 40 करना चाहिए inacted और substantively inacted rate US gap कहता है कि इस year का rate क्या है 30 तो आपको 30 पे book करना चाहिए यह एक difference है आगे difference क्या है IFRS इसको हमेशा कहां पर दिखाएगा non current US gap कहता है हम इसको current भी दिखा सकते है non current भी दिखा सकते है based upon the classification of assets and liability फिर यह कहता है कि हम सिफ net amount दिखाएगे that means हम defer tax ऐसे defer tax liability अलग अलग नहीं दिखाएगे यह इन दोनों को net करके value दिखाएगा यह कहते है हम DTA DTL दोनों को अलग से दिखाएगे और दोनों को net नहीं करेंगे so these are the theoretical points जो आपको याद होने चाहिए ठीक है so with this we have completed our defer tax it's a sort of very difficult chapter I would request किया वीडियो से पढ़ लीजे and last के 3 LOS को बुक से पढ़ने की जरूरत नहीं है जितना हमने notes में लिखवा है this is more than sufficient and numerical is not important numerical से इसलिए कराया so that आपको theoretical जो बुक्स में बाते लिखे हुई है वो आपको समझ में आजए hello friends now we are going to start with our new chapter जिसका नाम है income statement and इस chapter में हम सीखेंगे कि company के P&L account को हम कैसे बनाते हैं जब हमने FRA start कर रहा था तब मैंने आपको एक broad format लिखवाया था income statement का आज उसी format हम क्या करेंगे extend करेंगे and comprehensive हमें समझेंगे कि company के income statement कैसे बनाए जाते है अब income statement का मतलब क्या है income statement का मतलब है कि company ने during a period कितने मुनाफ़े कम है अब before to answer any question मैंने आपको का था कि IFRS चार principle क्यों पर based है अब उन चार principle को mind में रखेंगे and मेरी questions का answer करते चले जाएगे वो चार principles कान से हैं 1st is matching, 2nd is accrual, 3rd is conservative and 4th is consistent इन चार बातों का आप भ्यार में रखेंगे बाकी सारी की सारी चीज़ आपको क्या लगेंगी logically लगेंगी कि हाँ ये सारी बाते correct जा रही है ठीक है I start with sales sales मैंने minus करा cost of goods sold cost of goods sold का मतलब क्या था मान के चलते हैं मैंने 500 bikes बनाए और सिफ 200 बेची है तो matching concept क्या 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 होगा P&L में सिफ 200 खर्ची भी जाएंगे बाकी 300 कहां चले जाएंगे बाकी 300 गुट भी माय inventory मैं gross profit पर आया मैंने other operating expenses इनको अलग से दिखाने का purpose क्या था क्यूंकि ये matching concept की पर based नहीं है minus करा मैंने depreciation को depreciation को अलग से क्यूं दिखाया है क्यूंकि ये non cash expenditure था minus करा मैंने interest ये interest कि कि को belong करता है ये interest क्यूंकि debt holders को belong करता है इसलिए मैंने minus करा और फिर हम नहां पर आये थे ebt ebt में से मैंने tax को minus कर रहा था और eat पर आ गया था इतना अभी तक हमने समझाया अब आगे समझते हैं अब P&L में खर्चों को आप कैसे club कर सकते हो P&L में आप खर्चों को club कर सकते हो उनके nature के according और उनके functions के according नेचर का मतलब क्या है मैंने सारे के सारे depreciation को एक साथ club कर दिया अब यह depreciation car का भी हो सकता है यह depreciation machine का भी हो सकता है यह depreciation किसी भी चीज़ को सकता है that means जिनके nature एक जैसे है उनको एक साथ club कर दिया और आप खर्चों को club कैसे इसका कर सकते हो बाइधे फंक्षन example cost of goods sold cost of goods sold में खर्ची क्या क्या आ रहे होंगे raw material का रहा होगा, labor का रहा होगा, power का रहा होगा, freight invert रहा होगा यह तो आप खर्चों को functions के according क्लब कर सकते हो यह आप खर्चों को nature के according कर सकते हो nature का मतलब है deposition के सारे खर्चे क्लब कर दिया selling के सारे खर्चे क्लब कर दिया पेनल में दिखा दिया और खर्चों कैसे दिखा सकते हो by their function जो वो सारे के सारे खर्चे जो goods बनाने के काम आए raw material का सकता है, labor का सकता है, power का सकता है ठीक है sir, समझ में आया अब कुछ मैं एक company में जो पैसा लगाता हूँ मेरी जो investments होती है वो investment तीन तरीकी के हो सकती है एक को मैं कहता हूँ subsidiary company एक को मैं कहता हूँ associate और एक को मैं कहता हूँ other investments अगर एक company में आपके 50% से अधिक ownership है वो मेरी सबसी के लाएगी अगर मेरी ownership 20-50% है उसको मैं associate कहता हूँ और अगर मेरी इस company में ownership less than 20% है तो वो मेरी other investment के लाएगी मानके चलते एक company है Jio and hypothetically मानते हैं इस Jio में Reliance Industries कितना उन करती है 70% Atal का कितना है 20% and Vodafone का share कितना है 10% that means एक company Jio है उस Jio के तीन shoulder है एक का ना में Reliance, एक का ना में Atal एक का ना में Vodafone Reliance की ownership 70 है Atal की 20 है Vodafone की 10 है तो from Reliance point of view Jio का क्या हुआ उसकी सबसी company है from Atal point of view उसकी क्या है associate है and from Vodafone point of view वो क्या है other investment अब इसका purpose क्या अब Reliance के लिए accounting treatment कुछ और होगा Atal के लिए accounting treatment कुछ और होगा associate and less than 20 that is my other investment अब lawmakers क्या कहते है lawmakers कहते है कि अगर वो आपकी सबसी company है that means उसमें आपकी 50% से अधिक होने shift है अब इस company में जो भी हो रहा है वो Reliance तुम करा रही है आज Jio में कोई भी decisions लेने है तो shoulders का approval चाहिए और ordinary resolution मलब कोई भी चीज पास करने के लिए मुझे कितने percent vote in favor चाहिए 50% अगर more than 50% vote in favor है तो वो काम हो रहा होगा तो lawmakers ने का Reliance Jio में जो भी हो रहा है वो कौन करवा रहा है वो तुम करा रहे है तो तुम क्या करोगे अब जब तुम अपने financial statements बनाऊगे तुमें दो financial statements देने पनेंगे Reliance ने पूछा दो financial statements कौन कौन से एक को नोने का stand-alone financial statements और एक को नोने का consolidated मांके चलते है Reliance में सिफ एक ही काम होता है that is their oil refinery और इनकी सबसी company है Jio जिसमें telecommunication का business है तो law makers ने का Reliance तुमें दो financial statements देने पढ़ेंगे एक होगा stand-alone एक होगा consolidated stand-alone means सिफ तुमारे oil refinery business के P&L account and consolidated का मतलब है including the P&L account of Jio आपने एका ठीक है मांके चलते है Reliance की stand-alone sales है 100 rupees profit है 20 rupees and Jio की sales है 50 and Jio की profit है hypothetically and Reliance owns 70% in Jio तो एक तो मुझे stand-alone P&L देने और एक मुझे consolidated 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 means including the results of Jio मेरा question आपसे बहुत simple है Reliance जब consolidated financial statements बनाएगा तब वो sales कितनी दिखाएगा option number one sales 150 दिखानी चाहिए option number two 100 के दिखाओगे plus 50 Jio की है उस Jio में मेरा कितना है 70% अगर मैं इसको solve करूँ that would be 135 मेरा question आपसे यह है मुझे sales अपनी 150 दिखानी चाहिए consolidated या 135 similarly profit मुझे अपने 25 दिखाने चाहिए या 20 plus 5 का 70% which would be equal to 23.5 सोचिये कि अगर मुझे Jio Reliance के consolidated financial statements बनाने है मुझे sales 150 दिखानी चाहिए 135 मुझे profit 25 दिखानी चाहिए 23.5 बच्चा सोच रहा होगा कि मुझे sales दिखानी चाहिए 135 profit दिखाना चाहिए 23.5 This is incorrect answer correct answer क्या है अब sales दिखाएंगे 150 profit दिखाएंगे 25 और अब इस profit को क्या करोगे इस profit को आप दो भागों में divide करोगे एक जगा आप लिखोगे belonging to parent company parent company का कितना है parent company का है 23.5 और बाकी आप नाम क्या दे दोगे बाकी आप नाम दोगे MI stands for minority interest और minority को अब कितना दोगे 1.5 that means consolidation होती है consolidation किस basis पे होती है consolidation 100% business पे होगी और जो profits तुमारे नहीं है 25 रुपय में 1.5 रुपी तुमारे नहीं है that means consolidation कैसे होती है consolidation is on 100% basis immaterial to me आपका 70% है यह 90% है consolidation तो 100% होता रहेगा और जो पैसा मेरा नहीं है जो profits मेरे नहीं है उसको में नाम क्या देजिता हो MI मान के चलते है company की balance sheet है यह reliance की balance sheet है standalone basis पे reliance में equity है 100 रुपीज fixed assets है 70 और investment है 30 रुपीज यह investment कहां पे है Jio में और Jio की balance sheet में equity कितना है मान के चलते है equity 50 रुपीज है fixed assets है आपके 50 रुपीज यह balance sheet है अब Jio मेरी क्या हो गई क्योंकि Jio में मेरे 50% से जाद है तो Jio मेरी सकसी है और मैंने आपको काप consolidation होगी 100% basis में बड़े ध्रान से देखके बताएएगा Jio में reliance में 100 रुपे लगे 17 रुपे रुपे यहां पे लगे और 20 रुपे अलग से लगे That means असली में Reliance plus Jio में कितना पैसा लगा हुए Reliance plus Jio में Reliance में लगा हुए 70 रुपीज Plus Jio में कितना लगा हुए 50 That means In totality 120 रुपे लगे पढ़े अब मैं क्या करूँगा Balance Sheet बनाते वाक्त अब मुझे Balance Sheet बनाने ए Consolidated मैं Line by Line Consolidation करता चला जाओगा Equity कितना है Equity 50 रुप है था मैंनी हाम पे लिखा Equity 100 रुप है अब इस में इस 50 में 20 रुपे किसी और के है मैंनी घाम पे दिया MI 20 रुप है और Fixed Assets अब कितने के दिखा दूँगा Fixed Assets में दिखाऊंगा 120 के क्या मेरी Balance Sheet बनाने Answer is Yes That means Consolidation कैसे कर रहा हूं 100% Business पे Business में in totality 120 रुपी रगे 100 रुपी रे लगाए 20 रुपी रुपी किसी और बंदे न लगाए उस Non-Controlling Inclus को मैं क्या बोलता हूं Minority Inclus थीक है, तो अगर कोई कंपनी अपकी सक्षिरी है, तो आपको दो financial statements बना रहे हैं, एक होंगे stand-alone, एक होंगे consolidated, consolidated का मतलब है, including the P&L account of your सक्षी companies, consolidations would be on 100% basis, and जो profits आपके नही है, आपके राम दोगे, profits belonging to minority interest, चीक है, तो अभी मैं आपको क्या कर रहा हूँ, मैं आपको C8 के annual report दिखाता हूँ, और मैं आपको कौन से financial statements दिखा रहा हूँ, consolidated, तो आपको क्या कर रहा हूँ, इन consolidated profits को दो parts में divide कर रहा हूँगा, एक को बोलगा profits belonging to the parent company, और एक को कर रहा हूँगा profits belonging to minority interest, यह company में क्या करा, company में रिखाया profits for the year, और यह profits किसको बिलॉग करता है, यह profits, equity holders को बिलॉग करते हैं, और non controlling interest को बिलॉग करते हैं, non controlling means minority interest, यह treatment किसका हूँआ, यह treatment अभी आपने सीखा सक्सुरी companies का, अब treatment हम समझते हैं, associate का, अगर किसी company में आपकी 20 से लेके 50 पोसिन तक ownership है, तब law makers क्या कहते हैं, आप एक ही financial statements दोगे which is stand alone, और in stand alone financial statements में single line item आएगा, और single line item क्या होगा, share of profits from associate company, share of profits from associate company, मान के चलते हैं, जियो के profits है, 100 रुप है, और ATL की ownership है, इसमें 25%, तब ATL अब क्या करोगे, अपने PNL account में single line लेके आओगे, और single line क्या होगा, उसमें simple सा लिखाओगा कि आपके profits associate company से कितने हैं, इस case में आपका answer कितना आता है, इस case में आपका answer आता है 25, तब सब एक single line लेके आओगे और 25 डिपीस के profits दिखाते हैं, मैं गर आपको income statement दिखाओँ, जहां पर उन्हें क्या दिखाया, share of profits and losses of associate and JV, there would be a only single line item, कोई consolidation लेकर नहीं होगे, अप सिर्फ एक single line item दिखाओगे, और दिखाओगे कि आपका profits उस associate company में कितना था, और अगर ये other investments है, तो other investments की case में क्या होगा, other investments तीन तरीके के हो सकती है, एक को मैं कहता हूँ, health till maturity, एक को मैं कहता हूँ, available for sale, और एक को मैं कहता हूँ, current investments और trading investments, current investments का मतलब है, अगर आप उस investment को hold करोगे, for less than one year, health till maturity का मतलब है, मानके चलते हैं कि मैंने किसी bond में invest करका है, और मैं उस bond को till mature नहीं हो जाता, hold करने वाला, that means इसको मैं कब तक hold करूँगा, till उसकी maturity, तो उसको हम कहते है, health till maturity, और अगर हम उसको hold करना चाहते है, for less than one year, उसको हम कहते है, current investment, और shares की case में हम जहां पर मानके चलते हैं, latest asume में invest कर रखा है, तो मैंने का इस company के shares में कब तक hold करूँगा, latest asume 5 years का, तो भी हम उसको क्या मानेंगे, health till maturity, अब available for sale क्या है, available for sale का मतलब है, अगर आप उस investment को hold करोगे, for more than one year, but less than five years, उसको हम कहते हैं, available for sale, अब इन तीनों की accounting treatment अलग है, current investments, मानके चलते हैं, मैंने बजाज का share खरीदा, for 1700, और आज बजाज का share market में कितना trade कर रहा है, 2100, और मैंने अभी तक shares को बेचा नहीं है, तो यह क्या कहेंगे, किताबों में आप investments को कितने पर दिखाऊगे, इनकी market value पे, यहां पे भी वो कहता है market value पे, बट यहां पे वो बोलता है, कि आप उसको कहां पे दिखाऊगे, उसकी cost पे, until there is a case of permanent loss of value, अब इसका मतलब क्या है, मैंने एक share खरीदा था, 1700 रुपए का, market में इसकी कीमत हो गई है, 21 रुपए, बट अभी तक मैंने share बेचा नहीं है, यह कह रहा है किताबों पे asset को दिखाऊ 2100, 2100 और books में assets को दिखाऊ 1700, अब asset 1700 रुपए के लिए थे, अब वो कह रहे है 2100 रुपए दिखाऊ, that means 400 रुपए unrealized gain and losses है, इस case में वो कहते हैं, जो 400 रुपए का unrealized gain and losses है, यह कहां जाएगा, P&L में, इस case में कहते हैं, जो 400 रुपए का unrealized gain and losses है, वो कहां जाएगा, OCI में, OCI का मतलब है other comprehensive income यह अगे हम थोई देर में सीखने वाले हैं, और इस case में तो unrealized gain losses आएंगे ही नहीं, but यहां पर मैंने चीज लिखी, cost until there is the case of permanent loss of value, इसका मतलब क्या है, मानके चलते हैं मैंने King Fisher में पैसा लगा रखा था, और King Fisher एक company जो bankrupt हो गई, अगर वो bankrupt हो गई है, तब तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसको इसकी fair value पर लेकर आना पड़ेगा और losses को book करना पड़ेगा, based upon true death principle, बट अगर कोई permanent loss का case नहीं है, तो आप हमेशा इसे को कितने पर दिखाओगे, cost पे, यह 16 हो जाए, तब भी 17 सो पर दिखाओगे, एक की सो जाए, तब भी 17 सो पर दिखाओगे, until there is a case of loss of value, इस case में उनने का analyze gain and losses का जाएंगे, PNL में, इधर analyze gain and losses का जाएंगे, OCI में, OCI stands for other comprehensive income, अब प्लीज देखिए गा, अगर मैं अपने चार्ट को complete करूँ, तो investments तीन तरीके की है, एक है सबसी, एक है associate and एक है other, सबसी की case में आपको क्या करने है, आपको दो financial statements बनाने, standard and consolidation, consolidated financial statements would be prepared based upon 100% consolidation और जो share आपका नहीं है, आप क्या बोल दोगे, ये MI को belong करता है, associate की case में there would be only single line, और ये single line भी कैसे आएगी, ये single line भी before tax आने वाली है, other की case में depend करता है कि वो investment आप कब तक hold करना चाहते हो, अगर आप उसको less than 1 year hold करना चाहते हो, current investment, अगर आप उसको more than 1 year, less than 5 year available for sale, और अगर आप उसको long period के लिए hold करना चाहते हो, held till maturity, यहां पर आप market वाली पर दिखाऊगे, यहां पर आप market वाली पर दिखाऊगे, यहां पर आप cost पर दिखाऊगे, इसका unrealized gain and losses OCI में जाएगा, इसका unrealized gain and losses का पर जाएगा आपके PNL account में उचाहते हो, ठीक है, तो एक बार फिर से ठीक है, जो मैंने format बनाया, तो मैं यहां तक आया, profits before share of profits of associate and tax, मैंने क्या काया, single line दिखाई share of profits of associate, मैं ebt पर आया, ebt में से मैंने tax को minus करा, मैंने लिखा income after tax before adjustments of discontinued operation, इसको अभी छोड़ते हैं, यह net income आई, और चार चीज़े जोड़ी जिसको मैंने OCI का और मैं आगिया, total comprehensive income है, इस income को मैंने क्या करा, इस income को मैंने दो parts में divide करा, एक को मैंने नाम दिया parent company और एक को मैंने नाम दिया minority interest, अब आपके P&L में, सारी की सारी चीज़े आपके P&L में जाती हैं, सिर्फ 4 items को छोड़े, और इन 4 items को मैंने नाम क्या दिया, OCI है, that means other comprehensive income, that means my net income plus OCI कर दूँ, तो यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा total comprehensive income, इस net income में मैंने चार चीज़े और जोड़ निया, बाकी सारी की सारी चीज़े P&L अकाउंट में जाती है, except for the 4 things, और अगर इन चार चीज़े को भी जोड़ दूटश को मैं totality में क्या बोलूँगा, total comprehensive income, अब वो चार चीज़े है क्या, एक चीज़े तो मैंने अभी आपको बताया, unrealized gain and losses from, investments held from, available for sale, फिर एक और चीज़े, unrealized gain and losses from, cash flow hedging derivatives, अब derivatives होते हैं हम derivative के chapter में सीखेंगे, बट ये भी एक sort of investments है, इसको भी आप इस पे दिखाते हो, fair value पे, इसका भी जो भी unrealized gain and losses होगा, वो कहां पे जाएगा, OCM में जाएगा, and point to be remember is that, I am talking only of unrealized gain and losses, अगर realized हो चेक हैं वो तो P&L में जाएँगे, only unrealized gain and losses, then एक और item है, जिसका नाम है, foreign currency translation, अब foreign currency translation के है, आज Facebook है, Amazon है, इस companies are earning in multiple currency, अब मान के चलते हैं, आज Amazon के financial statements बन रहे हैं, and Amazon is a company which is listed in US, उन्होंने मान के चलते हैं, तीन companies हैं, की, एक Amazon US, एक Amazon Germany, और एक Amazon India, अब अपने consolidated financial statements बनाते हैं वक्त, Amazon को क्या करना पड़ेगा, इंडिया वाले को भी dollar में convert करना पड़ेगा, और euro वाले को भी dollar में convert करना पड़ेगा, अब उसको convert करने की वज़ज़ से, जो भी foreign currency का gain and losses आता है, वो भी कहां जाएगा, वो भी आपके OCR में जाएगा, समझते हैं फिसर, मानके चलते हैं, company Amazon, it's a company listed in US, but they have operations in multiple countries, एक है US, एक है German, एक है India, अब उसको Amazon वाली company को क्या करना है, US वाली को अपने consolidated financial statements देने, उसको इंडिया वाले को भी, रुपीस को भी डॉलर में convert करने हैं, यूरो को भी डॉलर में convert करने हैं, उसकी वज़ज़ से जो भी foreign currency के gain and losses आएगे, वो भी कहां जाएगे, आपके OCR में, और एक चीज़ है, pension obligation adjustments, यह हमने कहां सीखा था, यह हमने सीखा हुए, अगर मैंने इंकम में यह चार चीज़ जोर दू, तो मेरा क्या बन जाएगा, वो मेरा total comprehensive income बनेगा, यह चार चीज़ हैं क्या, यह है आपका foreign currency translation, एक है आपका pension obligation adjustment, unrealized gain and losses from available for sale, unrealized gain and losses from cash flow hedging, sum up करेंगे, यह आपका बन जाएगा, total comprehensive income, और इस comprehensive income को क्या करोगे, दो भागों में divide करोगे, एक को आप बोलोगे, belonging to the parent company, और एक को आप बोलोगे, belonging to the minority interest, ठीक ऐसा, अब, एक question आता है, कि financial statements का, मतलब यह, और मैंने आपको का था, financial statements का मतलब है, P&L account, balance sheet, cash flow statement, अब एक और चीज़ भी आईगी, फोर्थ को हम कहते हैं, statement of, changes in, equity, इसका मतलब क्या है, यह total comprehensive income आये, यह total comprehensive income किसको belong करता है, यह total comprehensive belong करता है, equity को, अब आपको एक और statement बनानी परेगी, statement of changes in equity, इसमें आप क्या दिखाऊगे, इसमें आप दिखाऊगे, सारी की सारी transactions, किसके साथ, with shareholders, shareholders के साथ, क्या-क्या transactions होती हैं मेरी, shareholders को मैं dividend देता हूं, तो वह यहां पर आएगा, मानके चलते हैं मैंने new shares issue करें, मैंने shares को buyback करा, यह सारी की सारी चीज़े काम पर आएगी, statement of changes in equity में, यह P&L का पार्ट नहीं होता, देखते हैं, इस case में मेरा total comprehensive income आया, और यह total comprehensive income दो पार्ट को belong करता था, अब आप देखेएगा company क्या करेंगी, company ने क्या दिया, statement of changes in equity, और इस statement में वो क्या बताती है, यह company के profits थे, यह OCI था, यह total comprehensive बना, अब इन्होंने क्या दिखाया, इन्होंने दिखाया, transactions with the shoulder, payment of dividend, payment of dividend tax, यह सारी की सारी चीज़े उन्होंने दिखाई, और यह सारी की सारी चीज़े कहां पर आती है, यह मेरा P&L का पार्ट नहीं है, यह किस का पार्ट है, statement of changes in equity का, यह चीज़ आपको याद रखने है, ठीक है सब, अब इसमें जो last component है मेरा, जो मैंना अब भी तक आपको नहीं बोला, that is, profits, from, discontinued operation, net of tax, अब इसका मतलब क्या, मानते चलते हैं, एक company की 3 divisions है, मानते चलते हैं, इसकार्स लिमिटेड, और स्कार्स लिमिटेड की 3 divisions है, यह तीन divisions कांग सी हैं, one is tractor division, एक इनका railway equipment division है, और एक इनका auto components का division है, और यह auto component, मानके चलते हैं loss making था, और company ने decision लिया, कि हम इस company को बेजने वाले हैं, इस division को close करने वाले हैं, अब lawmakers ने का, जो भी division आप close करोगे, उसके results आप कैसे दिखाने वाले हो, उसके results आप net of tax दिखाओगे, important point, और उसको क्या बोलोगे, profits from discontinued operation net of tax, यह एकलाता item है, income statement में, जो net of tax दिखाया जाता है, यह कहां दिखाया जाता है, profit after tax के बाद आप एक line item लोगे, उसको नाम क्या दोगे, income from discontinued operations, और यह कब होता है, यह हमेशा net of tax आप दिखाने वाले है, ठीक्या, सहीए साथ, अब आप देखे, क्या आपको कोई भी problem है, मैं इसको में निमाइस करता हूँ, so I started off with my, sales, minus cost of goods, gross profit आया, minus other operating expenses, EBIT, minus depreciation, EBIT, minus interest, फिर मेरे पास आये profits, before share of profits of associate, फिर share of profits of associate लिया, EBIT, minus tax, income after tax, फिर मैंने discontinued operation को करा, इसको मैंने net income दिया, और net income में चार इंचीज़ों को जोरा, जिसके बाद मेरे पास क्या आगया, मेरे पास मेरी total comprehensive income आगया, अब एक और चीज़ है, अब होता क्या है, मान के चलते हैं, मेरे को depreciation के दो method है, एक है SLM, और एक है DDP, और SLM method के लिए, मेरी cost थी 5 लाए, और मैंने assume करा, salvage value would be 0, और life would be 5 years, तो मेरे depreciation क्या होगा, मेरे depreciation होगा 1 लाए, 1st year, each year 1 लाए, और जैसी 2nd year खतम हुआ, मुझे लगता है कि life, अब remaining 3 है, अब life remaining 3 ना होगे, अभी भी life remaining कितनी है, 6 है, that means I want to change my estimates, अगर आप अपने estimates को change करते हो, अपनी assumptions को change करते हो, तो उसका impact आप कैसे दोगे, always prospectively, prospectively का मतलब है, मेरी books में अब asset की value क्या होगी, at the end of 2 year, 3,00,000 लोपीस का asset बच्चा है, और आप life कितनी कह रहे हो, 6 years, तो अब आप depreciation कितना charge करोगे, for the next 6 years, अब कितना charge करने वाले हो, चुप्टी को, that means, अगर आप अपनी कोई assumptions को change करना चाहते हो, या estimates को change करना चाहते हो, वो सारे के सारे क्या होगे, prospectively, मान के चलते हैं मैं पहले SLM method follow कर रहा था, and now I want to move to DDP, क्या है ये, मैंने का था, मैंने किनीव बातों का answer करने से पहले, चार बातों को ध्यान रखेंगे, prudence, accrual, matching, and fourth one would be, consistent, क्या ये policy consistent है, आप SLM से DDP पर आना चाहते हो, law makers में का, अगर आप SLM से DDP पर आना चाहते हो, तब आपको क्या impact देना पड़ेगा, आपको retrospective impact देने पड़ेगे, by retrospective impact means, आपको शुरू से depreciation किसके according charge करना पड़ेगा, आपको शुरू से depreciation, DDP के according charge करना पड़ेगा, फिर से समझते हो, अगर आप अपने methods को change करना चाहते हो, अगर आप अपने methods को change करना चाहते हो, अगर आप अपने estimates ये assumptions को change करना चाहते हो, इसका impact आप क्या दोगे, ठीके, so with this we have covered 4 LOS, ये 4 LOS हमने कान आप कान से cover करे, A, F, L, आप नो Правेंज, इन वीडियो, we would be covering 5 LOS, 23 B, C, D, E, and G, and जब मैंने IFRS आप राथा, तो मैंने आपको काहत हा कि Xiaofừng का, one of the principle is Accruval, and Accruval का मतलब था, कि पैसे से हमें लें देना कुछ नहीं है अगर ट्रांजिक्शन्स हो चुकी हैं तो आप ट्रांजिक्शन्स को रिकार्ड करोगे मानके चलते हैं कि मैं एक बच्चे को सर्विसेज दी दूरिंग प्यूरिट और उसने मुझे का कि सर मैं आपको पैसे बाद में दूंगा और मानके चलते हैं जो सर्विसेज मैं इसको दी दाट इस पर 50,000 क्या मुझे अपनी सेल्स 50,000 की बुक करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए एक रूवल प्रिंसिपल कहेगा अगर आपनी सर्विसेज रेंडर कर दी हैं इट्स इम्माटीरियल टू मी की पैसा मिला है या नहीं मिला तो आप सेल्स को बुक कर लीजे similarly मानके चलते हैं कि मेरा बैश स्टार्ट होने वाला था और बैश की स्टार्ट होने से पहले मुझे कई बच्चों ने अप एडवांस फीस पेकर दी है अब क्या मैंने उस एडवांस फीस को अपनी सेल्स दिखानी चाहिए या नहीं क्योंकि अभी तक मैंने सर्वेसेस रिंडर नहीं करी है अगे इन मटील की पैसा आया है यह नहीं आया मैं उसको क्या करूंगा उसको उस पर्टिकुलर एडवांस जो मिला है उसको मैं अपनी सेल्स नहीं दिखा सकते हैं ठीक है ?That means मैं सेल्स कब बुक करूंगा अगर यह पांश कॉडिशन फिल्फिल होती है कि तब आप सेल्स को बुक कर सकते यह कैसे क्या है फोस्ट कॉंडिशन इस कि रिस्क रिवार्ट शिट्ट बी ठांस्वरड रिस्क रिवार्ट ठांस्वर होना चाहिए आपको पता होना चाहिए आपको कितना revenue आना है, उसकी costing कितनी है and you are reasonably assured that कि पैसा आपके पास आ जाएगा, that means assurance कि there would be an economic benefit, अगर ये 5 conditions fulfill होती है, आप sales को book करोगे, वर्न आप sales को book नहीं करने वाले, conditions कान कान सी है, risk and reward should be transferred, the management should not have the control over the goods, third, आपको पता होना चाहिए आपको कितना revenue मिलने वाला है, उसकी लागत कितनी है and you have the reasonable assurance that कि ये पैसा आपको मिल जाएगा, अगर ये 5 conditions fulfill हैं, आप sales को book करिये, और अगर ये 5 conditions fulfill नहीं हैं, तो आप sales को book नहीं कर सकते, ठीक है सब, अब मान के चलते हैं, कि एक long term contract है, let us assume मैंने contract लिया to constructor road, और ये road बनाने में मुझे लगते हैं 3 साल, और ये contract है 30 lakh और जो costing है, that costing is 20 lakh rupees, अब मेरा अपसे सवाल है, कि इस road को construct करने के लिए मुझे 3 साल चाहिए, total anticipated revenue is 30 lakh and costing is 20 lakh, अब मैं अपनी cost, profits, revenues को कैसे show करूँ, सबसे पहले में treatment आपको किस रिस्पेक्ट में बताऊंगा, IFRS की रिस्पेक्ट में तो IFRS कहता है, अगर आप outcomes को reasonable estimate कर सकते हो, आप कांसा method follow करोगे, आप percentage completion method को follow करने वाले हो, में को project को complete करने के लिए कितने चाहिए, 20 lakh रुपे, तो management तुम बना, बताओ, कि हर साल तुम कितनी cost को incur करोगे, मांगे चलते हैं, यहां पर मैं 10 lakh रुपीज incur करूँगा, यहां पर 5 lakh रुपीज, यहां पर 5 lakh रुपीज, यहां पर 5 lakh रुपीज, total is 20 lakh, 10 lakh रुपीज कर दी, कितना percent project complete हो गया, 50%, 25%, 25%, 25%, now, irrespective आपको पैसा मिला है या नहीं मिला, यह कितना पैसा मिला है, मैं sales कितनी book करूँगा, in totality मुझे कितना पैसा मिलना है, 30 lakh, 30 lakh का 50%, 15 lakh, 30 lakh का 25%, this is equal to 7.5, this is equal to 7.5, मेरी costing कितनी है, 10 lakh, 5 lakh, 5 lakh, तो मेरे profits क्या होंगे, my profits would be 5 lakh, 2.5 lakh, and 2.5 lakh, तो मैंने concern method follow करा, मैंने percentage completion method follow करा, जितना जितना percent मेरा project complete हो गया था, to the extent of that मैंने revenues को book करा, and मेरे eventually profits आ गये, मुझे in totality profit कितना आना था, 10 lakh रुपे, इस 10 lakh की profit को मैंने book कैसे करा, first year 5 lakh, then 2.5 lakh and 2.5 lakh, मान के चलते हैं, आप outcomes को estimate नहीं कर सकते हो, that means, these are, आप reasonably estimate नहीं कर सकते हो कि इतना इतना complete होगा, अब considering the prudence principle, मैं क्या follow करूँगा, I will follow a cost recovery method, आप cost recovery method क्या कहता होगा, आपकी costing कितनी थी, your costing was 10 lakh, 5 lakh, 5 lakh, मैं मान के चलूँगा, की sales कितनी होई, sales equivalent to the cost, 10 lakh, 5 lakh, in the first, in number of years, and सारे के सारे profits कब बुक करूँगा, सारे के सारे profits मैं last year में बुक करूँगा, मुझे in totality कितना पैसा मिलना था, 30 lakh, 15 lakh औरेडी बुक कर चुका हूँ, 15 lakh यहाँ पर बुक करके, मैं profits जो हैं 10 lakh रुपीस के, वो कब बुक करूँगा, last year में, चीक है, एक बाफ फिर से समझते हैं, अगर आप outcome of a long term contract को reasonably estimate कर सकते हो, then percentage completion method, अगर आप reasonably estimate नहीं कर सकते हो, तब आप पहले साल में क्या करोगे, revenue को उतना ही recognize करोगी, जाता मने passing कर कर है, and profits को अब कब recognize करोगे, only at completion, only in the final year, अब मानके चलते हैं, कि आप की company ने contract एंटर करा, और इसके लिए costing है, 20 lakh rupees, बट आपको revenue मिलेगा 15 lakh, that means, it's a loss making contract, अब क्या करोगे, इस case में, IFRS आपको कहेगा, कि अब फ्रेंट ली आप क्या करो, 5 lakh के losses को बुक करो, based upon prudence, principle, चीक है, तो अब यह मैंने आपको, किस के counting treatment बताया, मैंने आपको long term contract को बताया, long term contract की case में, अगर आप estimate कर सकते हो, बोस्टम डिश कंपीशन मेथड, estimate नहीं कर सकते हो, cost recovery मेथड, and अगर वो एक loss making contract है, तो जितने भी losses आपको होने वाले, उन losses को आप time zero पे पहले book कर लिजे, ठीक है सा, अब IFRS, अब US gap क्या कहता है, US gap की case में भी यही तीन सेनारी है, आप outcomes को estimate कर सकते हो, cannot estimate, and it's a loss making, तो loss making की case में, जो US gap ने का, जो IFRS ने का, वो ही US gap काएगा, outcome estimate के case में भी, जो भी IFRS ने का, वो ही US gap काएगा, difference कहां पे आजाता है, difference हाजाता है, cannot estimate के case में, यहां पी US gap क्या काएगा, in the initial years, we need not to do anything, ना आप cost को book करो, ना प्रेवेनिस को book करो, और सारी की सारी चीज़े आप कब करोगे, last year में, अगर मैं पहले वाल example लो, यह revenues, यह cost, इन्होंने का, कुछ भी book मत करो, ना revenues को book करो, ना cost को book करो, और सारी की सारी चीज़े आप कहां पे करोगे, last year में, तो profits कितने हैं, 0010 lakh, क्या IFRS की case में भी answer 10 lakh आ रहता है, 0010, answer is yes, बट यहां पर यह कहता है, need not to do anything in the first two years, and revenues and profit and cost को book करो, third year में, on the other hand, IFRS कहरता था, कि in the initial years, book the revenue to the extent of cost, and profits को book करो, ठीक है, एक बार नोट से दिखते हैं, US gap, outcome को अगर estimate कर सकते हो, same as IFRS, loss is expected, same as IFRS, लेकिन अगर आप estimate नहीं कर सकते हो, तो completed contract method is used, accordingly revenue, expenses and profits are recognized, only when the contract is completed, ठीक है, तो हमने किस का accounting treatment सीखा, हमने long term contracts का accounting treatment सीखा, अब मांखे चलते हैं, कि आज मैं एक mobile shop पे गया, और इस mobile shop पे, मैंने वोड़ा फोन का 500 और पीस का recharge कराया, अब मेरा आप से question है, कि जब मैंने इस mobile shop पे गया, मैंने 500 का recharge कराया, तो इसको मिला क्या in return, मानके चलते हैं, वोड़ा फोर वालों ने इनको commission दिया हुआ था, 50 रुपीस, मेरा पहला question आप बच्चों से है, कि यह जो mobile shop vendor है, यह अपनी sales कितनी दिखा है, 500 और 50, और second question है, वोड़ा फोन की sales कितनी है, 500 और 450, पेसे समझते हैं, आज मैं शाप्पे गया, और शाप्र में ने क्या करा, mobile, वोड़ा फोन का रीचार्च करा, 500 रुपीस का, जैसे रीचार्च करा, वोड़ा फोन कांप्री ने उसको 50 रुपीस commission दिये, इस vendor की sales कितनी थी, 500 और 50, और वोड़ा फोन की sales कितनी है, 500 और 450, अब बड़े ध्यान से देखेगा, मेरा पहला question आब बच्चों से, before to answer this question, मान के चलते हैं, कल को, मैंने 500 का रीचार्च कराया, और इसमें कुछ सिग्नल की प्राव्ब्रम आने लगे, इंटरनेट नहीं चल रहा, ये सारे के सारे issues आने लगे, अगर ये issues आने लगे, तो आप कहां जाएंगे, आप vendor के पास जाओगे, जिससे आपने ये coupon खरीदा, या फिर आप Vodafone के customer care पर कॉल करोगे, पैला question, दूसरा question, ये 500 और पीस का coupon बिकेगा, ये price किस ने decide करी, vendor ने decide करी, कि Vodafone ने decide करी, उस vendor को 50 और पीस का commission मिलना है, ये बात किस ने decide करी, vendor ने decide करी या Vodafone ने decide करी, Sir, अगर मेरे latest azim network नहीं आता है, ये x, y, z issues आते हैं, मैं किसको contact करने वाला, मैं Vodafone को contact करने वाला, ये coupon 500 और का market में बिकेगा, ये भी किस ने decide करा, Vodafone ने decide करा, और मुझे 500 और commission मिलना है, ये भी किस ने settle करा, ये भी Vodafone ने decide करा, that means, ये जो mobile vendor था, it is basically acting as an agent, on behalf of Vodafone, Vodafone मेरा principle है, और ये जो mobile vendor है, ये क्या है, it is only acting as an agent, अगर आप agent हो, तो आप क्या आप revenues book करोगे, you will book the net revenues only, by net revenue, I mean, आप books में कितने दिखाऊगे, सिर्फ 50 और पीस, and main obligator कौन है, इसके अंदर, Vodafone है, अगर obligator क्या करेगा, obligators अपनी sales दिखाएंगे, 500 और पीस के, that means, अगर आप सिर्फ एक agent हो, तो आप सिर्फ अपनी net revenues दिखाऊगे, that means, 50 और पीस, and जो main principle है, वो principle कितने की sales दिखाएगा, वो principle sales दिखाएगा for 500 और पीस, ठीक है, जो यह concept था, gross reporting versus net revenues reporting, ठीक है सर्, अब एक और scenario आपकी बुक में discuss कर रखा है, with respect to battle transaction, battle transaction का मतलब क्या है, मान के चलते हैं, मैं बच्चों को coaching देता हूं, और आप में सिक्षोई, tires का vendor, तो उस बच्चे निमें को का, कि सर्, आप मुझे फीस मत लीजे, मैं आपकी गारी में 4 tires लगा देता, that means, यहां पर हम क्या कर रहे हैं, यहां पर हम, for my services, I am not taking the money, for my services, what I am doing, I am taking the tires, that means, battle transaction हो रहे हैं, अब अगर battle transaction होगी, तो मैंने आपको sales करी, और in return मैंने आपसे क्या लीजे, 4 tires लिये, मान के चलते हैं, तो मैं चार टायप की costing है 16,000, और मेरी fees है 25,000, had in beat में किसी और बच्चे को यह fees देता, अब IFRS, और US gap क्या कहेंगे, IFRS और US gap कहेंगे, कि आप Revenues को book करोगे, उस value पे, अगर यह services आप किसी दूसरे बंदे को देते, अगर मैं अपनी services किसी दूसरे बंदे को देता है तो 25,000 पे तो मैं sales को book कितने पे करूँगा 25,000 पे और आप अपने टायप किसी और बंदे को बेचते तो कितने पे बेचते है 16,000 पे तो आप भी revenues कितने पे book करने वाले हो 16,000 पे इन material मेरी coaching की value कितनी है, अगर मैं किसी दूसरे बंदे को यी services provide करता, तो कितनी value पे करता, similarly अगर आप ये टायप किसी दूसरे person को देते, तो किस value पे देते, तो आप respective revenues को आप book करने वाले हो, ठीक है, एक बार नोट से देख लेते हैं, revenue from barter transactions must be based upon the fair value of revenue from similar non barter transactions with undileted party, IFRS में undileted word लिखा हुआ है, that means वो person should not be the related party, that means अगर ये ही coaching में किसी undileted person को देता तो कितने पे देता, US gap में word undileted नहीं है, revenues can be recognized at fair value only if the firm has historically received cash payment for such goods and service, otherwise the revenue is recorded at the carrying value of the asset cylinder, ठीक है, so मुझे किस पे record करना है, मुझे record करना है fair value पे, fair value of revenue, जो मैं किसी एक similar non barter transaction करता भी सम undileted parties के साथ, अब एक और concept है, with respect to installment sales, यहाँ पे मैंने लिखा IFRS, यहाँ पे मैंने लिखा US gap और यहाँ पे देखते हैं, first case is, collectability is certain, मान के चलते हैं, कि मेरे पास, एक थाउजन लुपीस का land parcel है, यह मैंने आपको थाउजन लुपीस का land sell करा, and payment कितना आना है मुझे, 400, 400, and 200, and the cost of this land is 800, तो मैं आपको क्या कर रहा हूँ, यह asset को बेच रहा हूँ in the form of installments, IFRS क्या कहेगा, जो भी cash flows है, इनकी क्या करो, इनकी PV को compute करो, और PV पे sales को record करो, यह काम हमने काम पे सीखा था, यह काम हमने long live assets में सीखा, under the heading, financial lease, तो जो treatment हमने financial lease के cases में कर रहा था, वो ही treatment हम IFRS के case में भी कर रहा हूँ, US gap कहता है, book delivery, asset list, कितने पर revenue book कर लो, 1000 रोपीस पर book कर लो, IFRS नहीं क्या का, PV compute करो, और PV पे record करो, and over the period जब 400, 400, 200 आएंगे, तो आप एक और income आपको होगी, वो काँसी income होगी, वो आपको interest की income होगी, बट यहां पर वो कहता है, सीधा revenues को book करो, अगर collectability cannot be reasonably estimated, अगर आपको लगता है, आप estimate नहीं कर पा रहे हूँ collectability को, तब इसने क्या का, cost recovery method, और इसने का, installment sales method, तो सबसे पहले मैं आपको installment sales method समझाता हूँ, अब आपको collection कितना आन है, 400, 400, 200, आपकी costing कितनी थी, 800 की, और आप बेज कितने का रहे हो, 1000 का, आपको profits कितने है, 200 के profits है, और अगर sales से divide करूँ, आपका profit है, मैंने यहां पर लिखा, sales, और यहां पर मैं क्या लिखूँँगा, cost, और यहां पर क्या लिखा, profits, मैं profits कितने बुक करूँगा, 400, 400, 200, मैं profits दी, सिफ 20% इबुक करने वाला, तो यहां पर मैं profits कितने बुक करूँगा, 80, 80, यहां पर मैंने प्रॉफिट कितने बॉक कर रहा हूं, इसको मैंने का installment sales method and third case is if collectability is highly uncertain, इसने का cost recovery method और इसने भी का cost recovery method cost recovery method का मतलब क्या है, cost, sales, मुझे यहां पर कितने पैसे मिले, 400, 400, 200, मेरी costing कितनी थी, 800 रुपय, तो मैंने के चला, मेरी cost recovery हुई, मेरी cost recovery हुई, यहां पर कोई cost बची नहीं, तो मेरी profits कितनी कि हुए, मैंने profits सबसे पहले जो collection हुई, मैंने का मैंने cost को recover करा, and जो remaining value थी, उसको मैंने का वो मेरा profit है, फिर से समझते है, installment sales method, installment sales method में हमने उसको कितने parts में divide करा, उसको हमने divide करा कि collectability is certain, collectability cannot be reasonably estimated, collectability is highly uncertain, अगर collectability certain है, तो US GAAP, IFRS ने का पीवी compute करो, US GAAP ने का बुगदी revenue straight away, अगर collectability cannot be reasonably estimated, अब आप क्या करोगे, अगर आप estimate नहीं कर सकते हो, तो installment sales method है, under US GAAP, IFRS cost recovery method, uncertain है, तो US GAAP ने का cost recovery method, IFRS ने का cost recovery method, installment sales method का मतलब है, book the profit to the, book the profits as a percentage of sales, total as a percentage of sales profit कितने हो रहेते है, 20%, इस year अगर आपको 400, 400, 200 मिला है, तो अगर profits किता हो रहोगे, 80, 80, 40, and cost recovery का मतलब है, कि पहले जो collections होंगी, वो मेरी cost को recover करेंगी, and once मेरी पूरी की पूरी cost recover हो गई है, balance would be the profit, तो इस case में profits का बाते हैं, in the later years, और इहां पर मैं profits को क्या करता हूँ, profits को evenly as a percentage of sales over the years divide करता हूँ, ठीक है, तो हमने चार चीज़े सीखी, long term contract, installment sales, barter transactions and gross revenue versus net credit, ठीक है, अब आपको analyze करना है, कि company की policy, aggressive है, या conservative है, conservative होगी, जो profits को last year में book कर रहे होंगे, aggressive होगे, जो profits को evenly over the period book कर रहे होंगे, तो जब भी कल को आप किसी comparable companies के financial statements को analyze करोगे, तो आपको यह देखना है, कि इनकी accounting policies aggressive है या conservative, उस company की conservative होगी, जो profits को last year में book कर रहे है, in comparison to a company, जो profits को evenly over the period book कर रहे है, ठीक है, अब यह जो differences मैंने आपको बता है, यह differences पहले exist करके थे, अब यह differences exist नहीं करते है, कि IFRS क्या कहते है, US gap क्या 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 है, क्यूंकि May 2014 में हुआ क्या, IFRS को कान बनाता है, IFRS को बनाता है International Accounting Standard Body, and US gap को बनाता है Financial Accounting Standard Body, इन दोनोंने का, क्यूंकि globally, हर company के accounting policy consistent होनी चाहिए, comparable होनी चाहिए, तो इनोंने क्या करा, इनोंने converged principles बनाया, और इन converged principles पे इनोंने क्या करा, इनोंने percentage completion method को follow करा, इनोंने किसको follow करा, percentage, completion method को, और इनोंने का, जैसे जैसे आपका project complete होता जाता है, only to the extent of that आप अपने profits को book करो, तो इनोंने five step process बताया, वो five step process क्या है, first is identify the contract with customer, जा कर दो डवका बाBक नरव जुक पूती। बच में अधिस्याप्जिद फूड विस्याप्ज्दाइ cu everything. Liberalबा, सिर्फान्फ्याबिस्याप्श र्यखिम्रはब्यक्पटिरा, З थर्नेफिस्याप्टिक्टिम्र है फेडिटन्सथ्किनविद प्रॉटicar, धन्येम अफन्या करिफ ये इसलिए फर्फे इसलिए फटीा है प्रिकите चिह इसके उंदी पिंदुलिए अबना अउंद स्वांक्षट और शॉर्रेAAAAAAAA इसका मतलब क्या है? सबसे पहला आप ये बताइए आपका कस्टमर के साथ कांट्राक्ट किया identify the contract उसमें आप भी बताइए कि आपको क्या काम करना है? आपकी performance obligation के आपको क्या काम करना है? इस काम के लिए आपको क्या कीमत मिलेगी? फोर्थ वन इस ये जो पैसे मिलने हैं ये पैसे मुझे कब मिलेंगे? मान के चलते मैंने contract करा, ये contract है 30 लाग रूपीस का और इसमें मेरी costing हने वाली है 20 लाग रूपीस अब इन्होंने मेरे से ये बोला और मेरे को लगा कि first year में मैं complete कर लूँगा 30%, 50% and 20% अब मुझे पैसा कैसे कैसे मिलने वाला है? allocate the transaction price and eventually जैसी आपने first lot खतम करा आप अपने profits को book कर लो over the period फिर से समझते है identify the contract with the customer, identify the performance obligation आपको क्या काम करना है? determine the transaction price, इस काम करने के लिए आपको तिकनी कीमते मिलने वाली है अब allocate, जो पैसा आपको मिलने वाला है, allocate the transaction price to the performance obligation उस price को divide कर दो कि आप जैसे जैसे काम खतम करोगे उस price को allocate करो and divinies को book करो, जैसी वो काम आपका खतम हो जाता है तो यह five step process बोला, आप दोनों में differences exist नहीं करते हैं but from the exam point of view आपको दोनों ही चीज़े आनी चाहिए, differences पहले क्या थे और आप differences exist नहीं करते हैं, आप वो converge हो चुके हैं तो आपको दोनों ही बाते आनी चाहिए ठीक है मैं मुविंग टू दी नेक्स कांसेप्ट विच इस माइ LOS 23E इसमें उन्हें डेप्रीसेशन फीफो लीफो की बाते कर रखी हैं जो आपने मैं औरेडी डिसकस कर दिया है वट इसमें एक important बात है जिसमें किसकी बात करता है warranty expenses की मानके चलते हैं मैं मारू की सुजु की हूँ और मैं अपनी हर कारी पे 3 साल की warranty देता हूँ इस साल मैंने 100 रुपे की सेल करी और जो warranty मेरे पास आई actual expenditure is only two rupees but अभी भी मेरी warranty कितने years के लिए valid है for the another two years जो गुर्स मैंने अभी बेचे अब मेरा आपसे question है कि जो खर्चे कि आने वाले सालों में होने हैं क्या मुझे उन्हें अभी पुक कर लेना चाहिए ये खर्चे हुए नहीं तो based upon prudence principle based upon matching principle आपको इन दो सालों के खर्चे को भी क्या करना पड़ेगा अभी estimate करके book करना पड़ेगा मारूती तुम कोई नई company नहीं हो तुम पिछले 25 सालों से automobil के business में हो तुम्हें पता है कि तुमारी कितनी गारी return होती है कितना तुमारा warranty का खर्चा है estimate basis पे आप क्या करोगे अपने खर्चों को इहां पे book करोगे and provisioning बनती जाएगी कल को जो असली खर्चे होंगे तो आपको P&L को hit करने की ज़रूरत नहीं है आप अपने क्या करोगे provisions में से ही पैसे को transfer करते चले जाओगे ठीक है तो क्या मुझे warranty expenses को actual basis पर बनाने है the answer is no आप warranty expenses को बुक कैसे करोगे कितना आपको लगता है कि आपने जो इस ताल गारिया मिलची है उसकी उपर होगा and corresponding लिए आप क्या करेंगे आप provisions बनती जाएगे ठीक है so with this we have covered all the LOS 23B, C, D E and your G1 ठीक है thank you now friends in this video हम क्या निकालना सीखेंगे हम सीखेंगे कि company का EPS कैसे निकालते है and EPS का मतलब है earning first share so हर company को क्या करना है अपने P&L के face में उन्हें basic EPS and dilutive EPS दिखाना mandatory है अब भी basic और dilutive में फरक के वह बात में सीखेंगे but EPS का मतलब है earning first share earning post share means equity वालों ने per share कितने रुपय कम है इसका formula होता है net income minus preference dividend net income में से जो profits थे उसमें से मैंने क्या minus कर दिया preference के dividend को and divide कर दिया weighted number of outstanding shares during the year अब जो भी चीज़ आएगी वो क्या होगा मेरा basic EPS so मैं आपको again C8 के annual report दिखाता हूँ अब इस annual report में आप देखिए company ने क्या कर रखा है अपने P&L के face पे उन्होंने दो चीज़ें disclose कर रखिया एक को उन्होंने का है basic EPS और एक को उन्होंने का है diluted EPS ठीक है सा अब एक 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 एंपट लेते हैं the information belongs to the company RS Follow you have to compute the basic EPS Net Income is 26,25,000, Preference Dividend is 4,20,000, Equity Dividend is 2,20,000, and Number of Share Outstanding is equal to 6,00,000. मुझे क्या Compute करना है? मुझे Basic EPS Compute करना है. इसका Formula क्या होता है? My Net Income is 26,25,000 minus Preference Dividend divided by Weighted Number of Outstanding Shares during the year. Now, Point to be Remember is that, आप Equity Dividend को minus नहीं करोगी. क्यों? EPS का मतलब है कि Equity Shoulders नहीं क्या कमाया? So, Point to be Remember, आप यहाप पे Note लिखेंगे. Note is, Need Not to Deduct Equity Dividend. ठीक है? तो अगर Question में आपको Equity Dividend देता भी है, तो Basic EPS निकालते वक्त आप उसको minus नहीं करने वाल हो. अगर इसको हम Solve करें, तो Answer कितना आएगा? So, the answer would be equal to 3.675. ठीक है? अब दिनॉमिने पी क्या दे रखा था? दिनॉमिने पी दे रखा था? Weighted Number of Outstanding Shares During the Year. ठीक है? तो अभी Concept है, जिसको हम कहते हैं, Stock, Split and दूसरा Concept है, Bonus Shares. अब Stock, Split और Bonus Shares का मतलब क्या है? मानके चलते हैं, कंपनी का शेर है, 70,000 रुपीस का, पर शेर, हमारी कंप्री में सबसे महेंगा शेर किसका है? हमारी कंप्री में सबसे महेंगा शेर है MRF का, और उसका पर शेर कितने का है? Close to 60,000. मैंने एक ऐग्जामपल लिया, कि एक शेर की मार्केट वैल्यू है, 70,000 रुपीस. अब आप में को बड़े ध्यान से बताइए, अगर यह 70,000 रुपीस का है, तो अगर इसको मैं कंपेर करना चाहूं, एक शेर जो 200 रुपीस का है, आपको किसमें लगता है, वाल्यूम जादा खुरीदा बिचा जाता होगा, जो चीज सस्ती होती होगी, अब कंपनी क्या करती है कई बार, अपने स्टॉक के प्राइज़ को गिराना चाहते है, अगर यह शेर मार्केट में टूट गया, अगर अगर कम वैल्यू पे होगा, तो वाल्यू को प्रमोट करने के बेचे अब उसका तरीका क्या है एक तरीका होते है stock splits एक तरीका होते है bonus share मानके चलते हैं मेरे पास इस company का share है for 70,000 and क्यूंकि 70,000 की value बहुत जादा और इसकी volume को promote नहीं कर रहे है क्योंकि हर बंदा खरीदिया बेच नहीं सकता company नहीं क्या कहती है I divide I split this share into two parts जैसी company ये बात कही ही मेरा एक share अब कितने का हो गया एक share की value हो गई 35,000 बर अब मेरे पास number of outstanding shares कितने है तो मेरी net worth अभी भी कितनी रही मेरी net worth अभी भी 70,000 रही So what is the purpose of split split आपके share number of share outstanding को increase कर देता है बर correspondingly per share वाली को उसी according ली गिराता है In such a manner कि आपकी net worth बराबर रहती है मानके चलते हैं मैं इस share को 7 parts में divide कर देता हूँ जैसी मैं 7 parts में divide करूँगा तो मेरे पास shares कितने हो गए 7 फिर correspondingly मेरे per share value कितनी हो गई 10,000 मेरी net worth अभी भी कितनी रही 70,000 और एक और concept होता है bonus share bonus share का मतलब क्या है यह stock dividend इसका मतलब है company कहती है कि हर बंदे के पास जिस बंदे के पास एक share है मानके चलो मैं इसको 3 share और देती है अगर आप ऐसा काम कर रहे हो तो अगले दिन stock exchange में क्या होगा मानके चलते है मेरे पास एक share है पर 60,000 और company ने का जिस बंदे के पास एक share है में इसको 3 share देती हूँ तो मेरे पास 3 share हो गए इसके लिए मैंने कोई price pay करी no at the end of जैसी company 3 shares में को देगी मेरे पास केतने share होगे 4 60,000 अगले दिन stock exchange में इसकी कीमत कितनी हो जाएगी per share 15,000 और ये काम companies क्यों करती है इसमें आपकी network पे कोई भी फारक नहीं परता but trading volume को promote करने के लिए ताकि जादे से जादे लोग आपकी shares को खरीदे तो हमारी country में सबसे महेंगा share किसका है MRF का तो मैं money control पे गया और यहां पर मैंने लिखा MRF और एक और मैंने लिखा Apollo Tires तो दोनों टायर सेग्मेंट के अब MRF का एक share 62,000 का है और बड़े इसके side में volume देखिए यही अगर मैं Apollo Tires से compare करूं तो Apollo Tires को volume कितना है 1.4 मिलिया अब volume को promote करने के लिए इसके स्टेप्स लेती है अपने shares को या तो bonus देती है या विफो stock spreads लेती है overall आपकी network सेम रहती है बड़ shares per unit उनके value गिर जाती है और number of share outstanding increase हो जाते है अब मेरा question क्या है लिखते है example मानके चलते है company के starting में 10,000 share outstanding थे company 1 April को 2,000 shares 24,000 shares 24,000 shares 24,000 shares और issue करती है company 8 July को 20% stock dividend देती है that means bonus share देती है and company 1 September को 1200 shares को buyback करती है आपको क्या निकालना है आपको weighted number of outstanding shares during the year निकालना है अब point to be remembered क्या है यह जो stock dividend मैंने दिया 1 July को अब क्या मानेंगे it will apply to मानके चलते हैं यह 10,000 वालों के पास अब कितने हो standing हो जाएंगे 2,000 वालों के पास अब कितने होंगे 20% extra होंगे यह इन सभी shares वालों को मिलने वाला है मैं मानके चलूंगा यह 20% stock dividend एक जुलाई को नहीं दिया गया यह कब दिया गया यह इन वाले share वालों को एक January को और इन shares वालों को एक April को दिया गया क्यों इसका कोई purpose नहीं था मेरे net worth को impact करना इसका सिर्फ purpose था number of outstanding shares को increase करना तो जिस दिन यह declare हुआ मैं मानके चलूंगा कि यह इस दिन ना होके कब हुआ है यह एक April and 8 January को respectively हुआ है that means अब मुझे number of outstanding shares निकालना है 8 January को कितने shares outstanding थे 10,000 20% stock dividend दिया that means 12,000 यह कितने महिने के लिए outstanding है 12 divided by 12 1 April को कितने outstanding थे 2400 20% stock dividend दिया 2880 अभी कितने महिने 9 divided by 12 1 July नहीं आएगा और 1 September को मैंने shares को buyback करा कितने shares को 1200 buyback करें तो share increase होंगे decrease कम हो जाएंगे यह मेरा आएगा 12,000 यह मेरा आएगा 2160 यह मेरा आएगा 400 negative तो during the year मेरे कितने share outstanding है 13760 आपको किस बात को mind में रखना है कि जो stock dividend यह stock splits होते हैं इनका purpose मेरी net worth को impact करना नहीं होता इनका purpose होता है number of outstanding shares को increase करना तो मैं मान के चलूँगा कि यह outstanding shares को first starting sale मिले थे और अगर कोई shares during the year issued हुए हैं तो उनको भी respectively उसी date को यह shares issue मिल गए थे ठीक है तो इसबार फटा-फट पढ़ते हैं if a company declares a stock dividend, stock split or a stock dividend, the weighted average number of outstanding shares should be calculated based upon the assumption that the additional shares have been outstanding since the date the original shares were outstanding तो मैंने मान के क्या चला यह इस दिन 10,000 नहीं थे यह इस दिन कितने थे 12,000 the stock splits and stock dividend are applied to all the outstanding shares prior to the split prior to the split जितने भी थे यह सबको लगेगा they are not applied to any share issued or repurchase after the announcement इस पर यह नहीं लगने वाला और इस पर यह लगने वाला ठीक है तो आपने समझा मैंने कैसे निकाला मैंने जितने shares जितने महिने के लिए outstanding तो उसको उससे multiply करा divided by 12 तो मेरे पास rated number of outstanding shares आगए एक और question करते हैं Example मानके चलते हैं कि साल की शुरुआत मेरे पास केतने shares है 10,000 then on first March मैंने 2,000 on first March मैंने 3600 shares और issue करें on first September मैंने 50% stock dividend गिया अब मुझे compute करना है number of outstanding shares तो पहली बात यह stock dividend है मैं उसको इस दिन नहीं मानूँगा मैं इसको इन respective rates पर मानूँगा कितना % है 50% तो मैंने माने यह 10,000 नहीं है यह कितना है यह 15,000 है कितने महीन है 12 टोटल कितने महीन है 12 यह 15,000 आया then 3600 multiply by 1.5 multiply by कितने महीन के लिए outstanding है 10 months divide by 12 अगर आप इसको solve करेंगे 4500 तो आपको resultant answer कितना आएगा 19,000 1500 ठीक है सब अब हमें क्या निकालना है अब हमें dilutive EPS निकालना है अब dilutive EPS का मतलब क्या है कई बार हमारे capital structure में कुछ items होते हैं जो कैसे होते हैं which are of the equity निचो example convertible preferences convertible debt debt and stock options यह क्या है यह तीनोही चीज़े equity की है अब समझते हैं that means these could be possible यह क्या हो dilutive in nature यह anti-dilutive भी हो सकते हैं यह dilutive भी हो सकते हैं अब समझते हैं मान के चलते हैं मेरा basic EPS आया 2.45 यह मेरा basic EPS है और मैंने dividend दिया preference dividend 10,000 का और यह 10,000 का dividend मैंने कितने shares पर दिया 10,000 preference shares पर that means 1 rupee per share and these 10,000 preference shares are convertible into 10,000 equity shares क्या ही convertible है yes now could be possible यह dilutive in nature अब लिखेंगे in order to find whether a particular security is dilutive आपको क्या compute करना है अगर कल को यह preference shares dividend equity में convert हो गए तो क्या आपको preference dividend देना पड़ेगा answer is no आपको preference dividend नहीं देना अगर आपको preference dividend नहीं देना तो आपकी earning कितने से increase हो गई 10,000 correspondingly आपके shares कितने से increase हो गई 10,000 क्योंकि per shoulder को आपने कितने दिये 10,000 रूपीस यह ratio कितने आपके 1 इसको मैंने बोला step 1 इसको मैंने बोला step 2 if step 2 is less than step 1 the security is dilutive dilutive in nature ठीक है अगर यह नहीं होती तो anti-dilutive था less than है that means it's dilutive in nature अब step 3 क्या है आपको dilutive EPS निकाल ला dilutive EPS का formula क्या हुआ net income minus preference dividend divided by number of outstanding shares अब हम मानके चलेंगे dilutive EPS का मतलब क्या है मानके चलेंगे convertible debt convertible preference shares preference shares नहीं है यह क्या है अगर यह equity है तो अब क्या preference dividend दोगे no मैंने preference dividend को add करा और नीचे के add करा number of equity shares to be issued to be issued in respect of these preference shares so dilutive EPS का मतलब क्या है dilutive EPS का मतलब है यह जो potential securities है हम क्या मानके चलेंगे हम मानके चलेंगे कि यह preference shares नहीं है हम मानके चलेंगे यह equity है अगर यह preference shares है तो मुझे dividend देनी की ज़रुरत नहीं है मैं dividend नहीं दूँगा और correspondingly अपने denominator को increase कर दूँगा with new equity shares to be issued in respect of these preference shares ठीके तको सिफ तीन steps को याद करूँगा अब मैं आपको तीन examples करूँगा a company earns profit of 25 950000 for the year end rate 31st December 2008 the company has 1 million weighted average number of outstanding shares during the year pay checks at the rate 40% the company has 1000 convertible preference shares outstanding which pays a dividend of 50 rupees per share every year each convertible preference share can be converted into 100 common shares, calculate basic and dilutive EPS. So, मैंने लेखा question number 2, step 1, step 1 क्या है, आपको basic EPS को compute करना है, basic EPS का formula था, net income minus preference dividend divided by number of, weighted number of outstanding shares, minus income is 25 lakh minus preference dividend, the company has 1000 convertible preference shares, which pays a dividend of 50, तो मैंने dividend कितना दिया, 50,000, मेरे shares कितने हैं, 10 lakh, तो मेरा EPS कितना है मेरा EPS हाया 2.45 क्या मेरे में कोई potential dilutive security है Yes, convertible preferences अब मैंने क्या करा Step 2 अगर ये preference shares preference share नाओ के equity होते तो मैं को कितने रुपए मेरी income बढ़ जाती है मेरी income बढ़ जाती है 50,000 से बढ़ मुझे नए shares कितने इशू करने पड़ते है 1000 1000 1000 convertible preference shares Each convertible preference share can be converted into 100 common shares that means 100 multiply by 1000 ये कितना आता है ये मेरा आता है 0.5 is step 2 is less than step 1 the answer is yes that means क्या है ये dilutive in nature है और अगर ये dilutive in nature है तो step 3 में मैं क्या करूंगा 25,000,000-5000,000 लिए प्रयूज़ था और ये जी फफ्रयूज़ नहीं देने पर ढखेंगे divided by 10,00,000 plus 1,00,000 this would be equal to 2.27 and 0.2 remember, dilutive EPS would always be less than equal to basic EPS. ठीक है, anyways अगर यह जादा आ रहाता तो dilutive नहीं है, तो यही answer, तो मैं क्या बोलता है, यही basic है और यही मेरा dilutive है, अगर step 2 is greater than step 1, तो नहीं not to go to step 3, तो अब क्या control करोगे, basic EPS is equal to the dilutive EPS, ठीक है सब, अब हम question 3 करेंगे, question 3 में क्या होगा, convertible debt होगा, परते हैं, लें लें प्राट यौ से नहीं बोड नहीं, यह रडियर लिखरल under 45,000 तो नहीं धासर तो लेंगे लेंगा, 10 लेंगे जाओं से नहीं ट्सारीन स्नख्डर Aly आपको basic and dilutive EPS निकालना है, सबसे पहले step 1, basic EPS, basic EPS में रख कितना होगा, 25 lakh minus 50K, divide by 10 lakh, 2.45, step 2, अब यह convertible debt है, और अगर convertible debt, debt now की equity होता, तो आपकी income पे क्या फरक आता है, आपको interest पे नहीं करना परता, interest, net of tax, पे नहीं करना परता, divided by number of new shares to be issued, number of new equity shares to be issued, 75,000 का कितना interest दे रहे हो, 10 पोच, लाकिन 7500, net of tax, तो मैंने लिखा, 75,000, into 1 minus 40%, और कितने नहीं से issue करने पड़ेंगे आपको, 7,000, इसको अगर आप solve करेंगे, यह आप कहाता है, 0.64, क्या यह answer step 1 से काम है, yes, that means यह भी क्या है, dilutive है, तो step 3 में मैंने क्या करा, 24,000, 25,000, minus 50,000, plus 45,000, divided by 10,00,000, plus 7,000, इसको गर आप सोफ करेंगे, दिस वोड बी एक्वल तो 2.43, इन मैं लास्ट एक्जाम्पल में क्या लूँगा, stock options, और stock warrants, stock options का मतलब क्या है, at times मैं अपने employees को option देता हूँ, कि आप क्या कर लीजे, आप में से stocks खरीद लीजे, at जो market में rate है, उससे ज़्यादा है, उससे कम, उससे कम, मैं अपने employees को एक advantage देना चाहता, आप सबसे पहले अप क्या दिखेंगे, कि क्या ये stock options, in the money है, या out the money है, in the money का मतलब कि क्या ये आप right exercise करना चाहोगे, ये right को exercise ही नहीं करना चाहोगे, आप rights को तब exercise करना चाहोगे, जब वो आपको सस्ते मिल भें, that means, when average market price, is greater than the exercise price, market में टीमाच चल रही है, 70 रुपए है, मैंने का मैं आप से 50 रुपए पर आपको दूँगा, तभी आप इस option को exercise करने वाले है, तभी ये इंदा मनी है, LC क्या होगा, आउट दा मनी, और अगर ये आउट दा मनी है, तब तो बाती नहीं है, अगर ये इंदा मनी है, तभी आपको next step पर proceed करना है, आप समझते हैं, अचा एंद एक और चीज, वर्ट average important है, पेपर में क्या होगा, आपको average वर्ट भी दिया होगा, आपको closing price भी दियोगी, आपको last day price भी दिया होगा, आपको किस पर focus करना है, average day, अब मानके चलते हैं, मेरी company का share market में चल रहा है, 500 का, और आपका exercise price है, 200, क्या आप ये इंदा मनी है, आउट दा मनी है, average market price is 500, exercise price is 200, क्या आपको exercise करना चाओगे, ये ये इंदा मनी है, और मैंने आपको कितनी shares सी राइट दिये, मन के चलते हैं, 10,000 shares के मैंने आपको option दिये, मैंने money कितना collect करा होगा आपसे, मैंने money click करा, 200 multiplied by 10,000, that means, मैंने आपसे 20 lakh रोपीज कलेक करें, और इस 20 lakh रोपीज की health से, मार्कर में कीमा चल ली थी 500, मैंने कितने shares purchase कर लिया होगे, मैंने 4,000 shares purchase करें, बट मैंने आपको वादा कितना कर रहा था, कि मैं आपको कितने shares दोंगा, मैं आपको, 6,000, 10,000 का था, 4,000 ता आपके पैसे से purchase कर लिया, तो मुझे कितने इशू करने परेंगे, 6,000, अब ये 6,000, एक और तरीके से भी आ सकता था, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम, प्रेजरी स्टॉक मेथड कहते हैं, समझते हैं, मानके चलते हैं, share की कीमत है, एक रुपए, आपने कितने रुपए दिये, आपने का, ये share पांसो रुपए का था, और मैंने आपसे कितने मांगे, 200 रुपए, तमेंस, 200 डिवाइड बाइ 500, मैंने आपसे 40% मांगा, अगर 40% आपसे मांगा है, तो 60% मैं दे रहा हूँ, मैंने किसे साथ इसको मिल्टिप्लाइ करा, number of shares, for which, right is given, पिर से समझते हैं, मैंने आपको का, in totality एक share की कीमत है, एक रुप है, और आपको का, 40% आप दे दो, तो 60% मैं दे रहा हूँ, मैंने आपको कितने, कितने shares का right दिया था, 10,000, तो मुझे market से, कितने shares इसे करने पड़ेंगे, मुझे कितने अपनी जिप से, नए shares इसे करने पड़ेंगे, मुझे 6,000 नए shares इसे करने पड़ेंगे, in order to meet the commitment, आप मेरे employee थे, मैंने आपको का, 500 रुपे मेरी company का share चल रहा है, मैं आपको 200 रुपे पर देता हूँ, that means, 60% मैं बेर करूँगा, 10,000 shares का option था, तो 6,000 नए shares मुझे, इसे करने पड़ेंगे, इसकेस में आप क्या करोगे, अगर stock option है, अगर stock option इंदा मनी है, then it would always be dilutive, और dilutive EPS क्या होगा, net income minus preference union, divided by number of outstanding shares, plus number of new shares, to be issued, अगर वो इंदा मनी है, तब अग सीधा सीधा क्या करोगे, अपने denominator में वो shares को increase कर दोगे, क्यों आपके कुछ savings नहीं होनी P&L में, बट आपका denominator increase को रहा है, समझते एक example से, the company earns 25 लाग, and has 10 लेक outstanding shares, the company has preference dividend 50,000, average market price is 50, stock option 10,000, and exercise price कितने है 30 तो सबसे पहले मैंने क्या find out करा मैंने अपना basic EPS find out करा which is equal to 25,000,000 minus 50,000 divided by 10,000,000 या या 2.45 अब stock options थे तो सबसे पहले average market price क्या है 50 exercise price क्या है 30 क्या इंदा money है yes step 3 number of new shares to be issued 1 रोपीस है मैंने अपको कितना पॉसेंट आप दे दो 30 अपन 50 और कितने stocks को option दिया है 10,000 मैंने अपसे 40% मांगा तो कितने नेशेस मुझे इस्यू करने पढ़ेंगे 4000 step 4 diluted EPS is equal to 25,000 – 50,000 10,000,000 plus मुझे कितने से increase करना पढ़ा 4000 से अगर आप इसको solve करेंगे, this would be equivalent to 2.44, ठीक है, तो हमने क्या सीखा, हमने basic EPS and dilutive EPS को निकालना सीखा, basic EPS का मतलब था, earnings which belongs to the equity shoulders, dilutive का मतलब था, जो potential dilutive capital structure में equity हैं, उनके लिए आपने dilutive EPS को निकाला, now the last concept is 23J and 23K, इसमें वो क्या कहता है, for analysis purpose आपको क्या बनाना चाहिए, आपको common income statement बनाना चाहिए, common income statement का मतलब क्या है, मेरी P&L में जो भी चीज़े आ रही हैं, मुझे सब को क्या करता हूँ, sales से divide करता हूँ, और जैसी में sales से divide करता हूँ, सारे की सारे line items किसमें आ जाएंगे, percentage terms में, और अब मैं analyze करता हूँ, कि in comparison to my peers and in comparison to my previous year performance, मैंने कैसे perform करा है, So, for analysis purpose हम क्या बनाते हैं, common income statement, common size income statement का मतलब है कि हम अपने P&L की हर line item को क्या करेंगे, sales से divide करेंगे, and now हम percentage को analyze करेंगे, कि whether हमने अच्छा perform कर रहा है या बुड़ा perform कर रहा है, plus, दो profitability ratio जो हम देखते हैं, एक को हम कहते हैं, gross margins, the formula for this would be, gross profit divided by sales, और एक को हम कहते है, net margin, इसका formula हते है, net income divided by sales, so, यह दो profit ratios है, जिनको हम देखते हैं कि कंपनी की performance, profitability इंप्रूव होई है, या डेटरेट होई है, चीक है, so with this, we have completed the income statements, चीक है, thank you, hello friends, now we are going to start with a new chapter, जिसका रहा हमें balance sheet, and इसमें हम सीखेंगे कि कंपनी के balance sheet हम कैसे बनाते हैं, assets, liabilities को किस कीमत पे लेके हम balance sheet में आते हैं, now हमने study session 8 काफी detail में कर लिया है, तो almost इस chapter की जितनी भी बाते थी, वो हमने already respective chapters में देख लिया है, तो अब इस chapter में इतना कुछ नहीं है समझाने के लिए, ठीक है, so अगर आप यह chapter देख रहे हैं, तो make sure that आपने study session 8 अपना बहुत अच्छे ढ़ंग से complete कर रहा है, ठीक है, अब अगर में अपना balance sheet का performa देखू, तो यहां पर आता है liabilities, और यहां पर आता है assets, और इसके नीचे वो क्या बोलते हैं, इसके नीचे मेरा आता है, shareholders fund, then it's debt, फिर मेरा आता है current liability, फिर यहां पर आते है non current assets, and non current assets का part हो जाएगा मेरा, fixed assets, long term investments, and current assets, current assets पर मेरे पास मेरे आजाएगे debtor, inventory, all this stuff, so एक यह मेरा पर्फार्मा है balance sheet का, now what is the meaning of assets, and what is the meaning of liability, क्या criteria meet होने चाहिए, मुझे left hand side आने के लिए, क्या criteria meet होने चाहिए, to be on the right hand side, so, assets, assets are the resources, which will result in, inflow of cash in the future, येक resources है, जिनकी वज़े से मुझे लगता है, future मेरे पास क्या आने वाला है, पैसा आने वाला है, what is the meaning of a liability, the liabilities are the obligations, which will result in, outflow of cash in the future, मान के चलते हैं, ये debt बुक से कब जाएगा, जब मैं इस debt को repay कर दूँगा, तो ये debt क्या है, मेरे उपर एक obligation है, which will result in, outflow of cash in the future, अब मैंने इस balance sheet को कैसे bifurget करा, ECOMENICA, non-current assets, current assets and current liabilities, now what is the meaning of current assets and what is the meaning of current liabilities, अगर आपको लगता है, इन वाले assets से मुझे cash मिल लाता है, अगर आपको लगता है कि आपको इन से cash मिल जाएगा, that means it will be converted to cash, within a EO, or an operating cycle, operating cycle का मतलब गया था, data days plus inventory days, whichever is greater, अगर आपको लगता है कि ये cash में convert हो जाएँगे, अभी के लिए मांके चलता है, within a EO, that will satisfy the definition of a current liability, and अगर आपको लगता है, within a year, आप liability को paid कर दोंगे, that will meet the condition of a current liability, तो current liability के लिए आने में क्या conditions मेट होनी चाहिए, it has to be paid, within a EO, current assets के conditions क्या है, it has to be converted to cash, within a EO, अगर ये conditions मेट है, तो आप इनको current assets और current liability में डाल दो, वरना आप उसको क्या बना दो, नाम कर दो, ठीक है सब, तो ये मोटा माटी मेरा balance sheet का performer था, अब balance sheet की health से हम करते क्या है, balance sheet की health से, हम दो important ratios को compute करते हैं, जो हम ratios के chapter में सीखेंगे, एक को हम कहते हैं solvency ratios, और एक को हम कहते हैं liquidity ratios, जो solvency ratios होती है, वो basically इस part के साथ deal करती है, और जो liquidity ratios होती है, वो इस part के साथ deal करती है, solvency का मतलब है, कि क्या company अपनी long term liabilities को pay कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, इसका हम कहते हैं solvency, और liquidity का मतलब है कि company अपनी short term liabilities को pay कर पाएगा या नहीं कर पाएगा that means with the help of balance sheet हम दो ratios को compute करते हैं एक को मैने का solvency ratios एक को मैने का liquidity ratios अब ये solvency ratios और liquidity ratios होते क्या है ये हम detail में सीखेंगे in the chapter ratios ठीक है सब अब मुझे सीखना है कि accounting treatment हर item का क्या होना चाहिए तो मैं जब देखना चाहता हूँ मेरी balance sheet में items आते क्या है मेरी balance sheet में पहला item है cash तो cash को किस कीमत पर दिखाऊ आज मेरी जिब में 200 रुपए है उसकी कीमत क्या है 200 रुपए तो इसको आप क्या दिखाईए जितने आपके पास जो भी आपके पास cash है इसको अपने exact value पर दिखाईए inventories को किस value पर दिखाते हैं यह हमने inventories के chapter में सीखा कि net realizable value और cost whichever is lower impaired में विगड़ा यह हम already कर चुके है fix assets को किस पर दिखाना चाहिए यह भी हमने कर लिया है investments को किस value को दिखाना चाहिए आप investments को तीन parts में bifurget करोगे एक को बोलोगे available for sale एक को बोलोगे trading एक को बोलोगे healthy maturity और जिसका जो nature होगा debtors को किस value पर दिखाऊ debtors को दिखाऊगे amount receivable जो भी आपको लगते हो इस बंदे से amount मिलेगा net of bed debts bed debts का मतलब है मानके चलते हैं मैंने आज आपको goods उधारी पर बेचे और वो goods बेचे 500 रुपए के और आपको लगता है 100 रुपए नहीं आएगा that means आप मुझे केताबों पर कितने दिखाऊगे 400 रुपए और 100 रुपए जो आपको लगता है नहीं आएगा based upon the prudence principle आज आप लॉसेज बुक कर लोगे ठीक है goodwill हम सीख चुके है intangible assets हम सीख चुके है then would be bond bond का treatment भी हमने सीख लिया the last one would be accounts payable accounts payable का मतलब है creditors वगेरा जितना amount हमें इन लोगों को देना है हम उसको उसी value पे दिखा देंगे that means अगर में एक चीज बोलू तो balance sheet में कुछ चीजे अपनी market value पे आती है example current investments current investments किस पे आती है अपनी market value पे कोई चीजे अपनी book value पे आती है example land, land के पर depreciation चार्ज नहीं होता तो land हमेशा उसी book value पे आता रहेगा and कुछ चीजे किस पे आती है अपनी amortized cost पे जैसे की debt that means balance sheet में जो figures आती है वो market value नहीं है सारी के सारी वो book value भी नहीं है वो क्या है these are the mixtures of amortized cost, book value and the market value और assets का मतलब है resources जिसके वज़े से हमें लगता है पैसा आएगा liabilities का मतलब है obligation जिसके वज़े से हमें कल को cash देना है ठीक है so broadly हमने यह chapter बहुत detailed में करा हुए now the last part of this chapter is equity तो equity का क्या है first component is equity share capital second is retained earnings third is other comprehensive income other comprehensive income fourth is minority interest fifth is preference stock and last one is treasury stock तो यह 6 parts किसके होते है equity के equity share capital का मतलब है जो पैसा चलाने के लिए उसने शुरू में दिया हमान के चलते है उसने 100 शुरू में 100 रुपीस contribute कर रहे थे retain earnings का मतलब है जो भी आपके EAT आये थे अब वो EAT किसको belong करते है shoulders को अगर दो तरीके या तो आपने EAT को क्या कर रहा होगा business से निकाल दी होगा in the form of dividends या आपको में reinvest कर रहे है तो retain earnings का मतलब है profits which has been reinvested by the shoulders these would be the retainer earnings EAT कहां पर चले जाते हैं EAT retainer earnings बन जाते हैं other comprehensive income हमने चीज़ सीका था P&L में सारी की सारी चीज़े आती है except for the four things उन चार चीज़ों को मैंने क्या का OCI ये भी किसको belong करती है equity को MI का मतलब है minority interest मैंने कहा था जितनी भी आपकी सबसी companies है consolidation होगा और मानके चलते उस सबसी company में 30% आपका नहीं है उसका मैंने नाम क्या दिया minority company preference stocks भी शू करती है और last one is the treasury stock ये जो item है treasury stock इसका मतलब क्या है वो shares जो company में क्या कर ली है buyback आज मानके चलते हैं TCS अपना buyback लेकर आने वाला ये विपर अपना buyback लेकर लेकर आता है जब भी shares अब होता क्या है company के पास capital होता है और over the period company क्या करती है अपने debt को मानके चलते है जो मने लगते कि पैसे के requirement नहीं वो अपने debt को zero पे ले आती है और company को लगते है अभी भी मेरे पास cash पड़ा हुआ है और मेरे पास नहीं है कि इस पैसे को मैं कहीं पर invest कर सकती हूँ तो company क्या करती है अपने ही shares को market से buyback करने लगती है so what is significance of a buyback मेरे पास cash पड़ा है और अब मैं इस cash flow कहीं invest नहीं कर सकता तो मैंने सोचा जिन लोगों से पैसा लिए उन लोगों का पैसा मैं वापस कर दूँ treasury stock का मतलब है वो stocks जो company ने buyback करें यह किस के साथ आते हैं यह negative figure के साथ आते हैं एक तरफ से equity share capital कम हो जाती है एक तरफ से cash कम हो जाता है and कुछ period के बाद हम इन shares को क्या करते हैं cancel करते हैं अब समझीए आज मैंने 100 रुप equity raise कर रहा था और 20 रुपए को मैं buyback करता हूँ तो इस 200 रुपए को मुझे minus करने और simultaneously मैं cash में से minus करूँगा इसकी कुछ requirement होती है as per the company's act company's act कहता है कुछ time के लिए इसको balance sheet में दिखाओगे as a negative figure and बाद में ये negative figure मेरी क्या आती है balance sheet से अपने आप हट जाती है so what this negative figure signifies that ये shares जो है मैंने क्या करें है buyback करें ठीक है और इस chapter में वो कुछ common size balance sheets के बारे में भोलेगा तो ये सारी की सारी बात है हम ratios में करने वाले है so this was a brief overview about this chapter ये already हमने काफी detail में कर रहा है तो एक reference दीजेगा and proceed to the next chapter thank you hello friends today we are going to start with a new chapter जिसका नहां है cash flow statement and इस chapter में हम सीखेंगे कि एक company के हमें cash flow statement कैसे बनाए जाते है इस chapter में वो क्या काएगा इस chapter में वो बताएगा कि एक company ने जितना भी cash कमाया है earn कर रहा है उसको आप three parts में divide करो income कहते हैं cash flow from operating activity, income कहते हैं cash flow from investing and income कहते हैं cash flow from financing अब before to start with मैंने दो notes लिखे है note number one and note number two ये दोनों ही notes most important है so ये notes anyways हम आपको provide करेंगे तो ये आपको अपनी books में note down कर लेना है so both the notes are very important ठीक है so समझते है so मैंने का cash flow from operating activity cash flow from investing and cash flow from financing activity that means एक company ने जितना भी total year में cash कमाया है उसको आपको three parts में divide करना है और अगर मैं आपनी balance sheet बनाओ this is equity, this is debt this is my creditor, debtor and fixed assets so ये वाला जो position है ये किस के साथ deal करता है investing के साथ ये वाला position किस के साथ deal करता है financing के साथ ये वाला position मेरा किस के साथ deal करता है operating activities के साथ तो उन्होंने का एक company ने जो cash कमाया उसको आप three parts में divide कर दीजे ये ने का ठीक है अब सुचिए कि क्यों lawmakers ने ये का इसको three parts में divide कर दीजे and as a investor, as a analyst, अब क्या analyze कर रहे है मान के चलते एक company का cash flow from operating activity previous year था zero crore ये भी zero था और ये भी zero था and this year, this is 100 CR, 100 CR, 100 CR cumulatively company ने कितना cash कमाया 300 last year cumulatively company ने कितना कमाया था zero as a investor, zero से 100 होगे operating is it a positive or it is a negative news from your point of view company की performance improve होई है ये deteriorate होई है similarly investing zero से 100 होगे performance improve होई है, deteriorate होई है financing zero से 100 होगे performance improve होई है ये deteriorate होई है अब आपको ये analyze करना क्या आप तीनों ही scenarios में खुश हो maybe possible अब भी आप कह रहे हो हां कि company ने तीनों ही जगा से 100 CR कमाया है, so company की performance improve होई है अब मैं आपको एक example दूँगा जिसकी form से मैं आप समझाओंगा कि आप कब खुश होते हो positive cash flows हो और आप कब खुश होते हो कि negative cash flows हो that means इन में से एक activity में positive cash flow आया है but as a investor मैं खुश नहीं ठीक है सब मान के चलते हैं मेरा CA complete हुआ and जैसी मेरा CA complete हुआ मेरी job नहीं लग रही थी job नहीं लगा, it has been two years हो गए मेरी अभी भी job नहीं लग रही और finally after two years of struggle मेरी job लग जाती है with 20,000 per month 20,000 per month की job लगी और मैं घर आया, मैंने अपने मम्मी को ही 20,000 औपीस दिये मेरी ममी खुश या दुखी ममी और भी रही हापी कि मेरे बच्चे की job लग दे अब वो ही विकास इसकी job नहीं लग रही है हुआ क्या मेरी ममी ने पूछा विकास तेरी job लगती ही क्योंने तुन्हें CA clear कर लिया मैंने का mom the problem is that कि मैं time to interview पर पहुच ही नहीं पाता मुझे interview पर पहुचने के लिए आप एक काम करो active आ ले दो ममी ने का ठीक है मैं active आ ले देती हूँ ममी ने मुझे active आ ले दी अब हुआ ये मैं वही विकास अगले दिन गया हूँ अरगफार में ये स्कूटी को बेच दिया सर आपकी ममी आपकी पिटाई करेगी क्यों पिटाई करेगी कल भी तो मैंने वी साजर दिए थे और आज बhim वी साजर दे रहा हूँ आज जो आप 20,000 रुपै दे रहे हो आपthree इसे दे रहे हो acids को बेच के that means यहाँ पर मैंने क्या करा sale of assets और अगर आप sale of assets के through cash कमा रहे हो as a investor आप खुश हो या दुखी as a investor you would be sad आपकी company क्या कर रही है अपनी company assets को बेच के cash कमा रही है company तुम्हारा काम assets को बेच के cash कमाना नहीं था तुम्हारा काम था कि इन assets की help से sales को generate करो और profits earn करके दो नाकिन assets को बेच दो और अगर तुम्हें इसी तरह assets को बेचते गए तो अब क्या question आएगा आपकी going concern पे question mark उठने start हो जाएगे okay sir समझ में आए that means एक important चीज जब assets increase होते हैं तब पैसा जाता है that means it's a negative cash flow और जब asset decrease होते है तब क्या होता है positive inflow मान के चलते हैं मेरे पास card नहीं थी last year so balance sheet में card zero आ रहा है और अब मेरी balance sheet में card आ रही है 50 lakh rupees asset increase हो रहे हैं अगर asset increase होते हैं that means मैंने मेरी जेब से 50 lakh rupees आए होंगे या गए होंगे मेरी जेब से 50 lakh rupees गाए होंगे और जब liabilities decrease या increase होती है मान के चलते हैं मेरे पास debt था zero वो debt हो गया 50 जब liabilities increase होती हैं तो पैसा आता है asset increase होते हैं पैसा जाता है liability increase होती है तो पैसा आता है अब सोचो यहाँ पर operating था यहाँ पर investing था यहाँ पर financing था यहाँ पर भी आपने 100 crore कमाया यहाँ पर भी 100 कमाया यहाँ पर भी 100 कमाया अगर investing positive आ रहा है तो आपने मशिनरी खरीदी होगी या बेची होगी Investing relates to मशिनरी fix a six This signifies कि आपने मशिनरी को sell करा और अगर आप मशिनरी को sell कर रहे हो Is it a good thing or it is a bad thing? It is a very negative news As an investor क्योंकि ये कोशन मा किस पो उठा रहा है ये कोशन मा को उठा रहा है मेरी going concern पे You always want And sir financing Financing positive है Financing positive का मतलब है कि cash आया है ये cash आने का मतलब है इधर अपने क्या raise करा होगा इधर अपने equity raise करा है ये आपने bank से debt लिया है अब समझेए जब मैं छोटी company होगी That means in the initial stages of my operation I need the money मैं को debt raise करना पड़ता है equity raise करना पड़ता है But over the period मेरे operations stable होते है मेरे profitability stable होती है और मैं तब क्या चाहता हूँ as a investor कि मेरे debt का level reduce हो That means Financing क्या है Initially Positive Initially positive signifies कि मैंने market से debt उठाया But eventually It should turn negative Turn negative means कि मैं अपने debt के level को क्या कर रहा हूँ अपने debt के level इसको reduce कर रहा हूँ So इसलिए lawmaker ने का कि company ने जो cash कमाया है It has to be divided into three parts Ecom कहते है operating, Ecom कहते है investing, Ecom कहते है financing Operating means आपके business operations के थुरू Investing means fixed assets And financing means equity and debt Agar operating increase हो रहा है That means आपकी company ने profits earn करें Investing increase हो रहा है That means आपने fixed assets को बेचा है And if financing increase हो रहा है That means आपने क्या करा है Aपने equity को ये debt को risk करा है As an investor you always want operating to be positive As an investor you always want investing to be negative And you always want financing initially to be positive And eventually to be negative Okay sir, so this ये एक logic था कि उनोंने का आपको cash flow statements को Three parts में divide करने दूसरा reason क्या है cash flow को बराने का मेरा जो income statement होता है वो किस principle के उपर based है That is based upon the accrual principle और accrual का मतलब था Cash आया है या नहीं आया Transiction हो चीशिए तुसको record करो Cash flow statement में हम किस की बाते करेंगे Cash flow में हम accrual की बाते नहीं करेंगे हम cash की बाते करेंगे ठीक है So this is the two reasons why we need to prepare the cash flow statement ठीक है सब So एक बार फिर से देखते है ये balance sheet है Equity Equity के दो पार्ट होते है Equity, Equity के दो पार्ट होते है Debt Creditor, Debtor Fixed Assets ये मेरा हो जाएगा Investing ये दोनों मेरे हो जाएगे Financing ये मेरा Operating के मुनाफ़े होते है Operating, Operating And Operating और बस आपका ये चैप्टर Almost, Almost Over आपको बस माइड में एक चीज और याद रखनी है अगर asset increase होते है पैसा आता है ये जाता है पैसा जाता है Liability increase होती है तो पैसा आता है ठीक है सब अब मैं एक example लोगा उसके help से मैं आपको cash flow statements बनाना सिखा हूँ But before to start with that example I want कि आप क्या note कर लिजेगा अपनी note books में Note No.1 And Note No.2 ये दोनों ही notes most important है And then आपकी reference books में क्या लिखा है आपको वो refer करने की ज़रूरत नहीं है आपकी answers automatically correct आहीं ठीक है समझते हैं आगे अब मान के चलते हैं कि मेरी पीरेड में sales हुई 100 रोपीस की और मेरे डेटर है opening debtor is 20 and closing debtor is 60 This is my opening debtor and this is my closing debtor मैंने एक बंदे से 20 रोपे अभी भी लेने है और उसको मैंने 100 रोपे का माल बेचा that means in totality मुझे उससे कितने रोपीस receive होने है 120 रोपीस और वो अभी भी कह रहा है कि मुझे आपके 60 रोपे देने है तो मैंने उससे cash कितना receive कर लिए होगा during the period मैंने during the period उससे 60 रोपीस का cash receive करा मान के चलिए मेरा जो customer है उसका नाम है ABC ABC ने का sir मुझे आपके 20 रोपे देने मैंने का ठीक है और साल के आखिर में कह रहा है मुझे आपके 60 रोपीस देने और मैंने देखा during the period क्या हुआ during the period मैंने उसको 100 रोपे के goods और बेचे शुरू में 20 रोपे लेने थे 100 रोपे के goods और बेचे that means in totality I should receive 120 और वो अभी भी कह रहा है कि मुझे 60 रोपीस आपके देने that means पूरे इस पूरे सेनारिय में मैंने कितने रोपे receive करे मैंने 60 रोपीस receive करे मेरा formula क्या बना cash receive from customer is equal to opening data plus sales minus closing data this is 20 plus 100 in totality I should receive 120 और अभी भी 60 रोपीस receive करने बाकी है that means मैंने पास कितना पैसा आया मेरे पास 60 रोपीस आया अब first point अपना बड़े ध्यान से पढ़े लिए cash receive from customer is equal to opening data plus sales during the period minus closing data ठीक है now मान के चलते हैं मेरे expenses है insurance का expense है 50 रोपीस जो P&L में आ रहा है and liability side क्या रहा है liability side आ रहे है outstanding insurance expenses opening value is 10 closing value is 30 अब दिखते हैं मुझे एक बंदे को साल की शुरुवात में 10 रोपे देने थे उसने मुझे पचास रोपे के goods और दे दिये services और दे दी expenses reported in P&L plus opening liability minus closing liability 50 plus 10 minus 30 is equal to 30 रोपीस मेरे insurance के खर्चे कितने हैं पचास रोपे के और साल की शुरुवात में मुझे 10 रोपे देने थे that means is insurance company को in totality मुझे कितने देने 60 रोपीस ठीक है sir और मैंने क्या करा 30 रोपीस अभी भी देने बाकी है that means during the period when इस बंदे को कितने रोपे दे होंगे 30 रोपीस ठीक है मान के चलते ये outstanding नहीं है ये क्या लिखा हुआ है this is advance और prepaid लिख देते है prepaid asset side आता है prepaid value आ रहा है let us assume 5 and 15 अब मैं इस पार्ट को इग्नोर कर रहा हूँ मैंने साल की शुरुवात में कितने रोपे पिक्स्टा दी होए थे 5 रोपे 50 रोपे की services all ले ले that means अब मुझे कितना पैसा देना चाहिए in totality मुझे 45 रोपीस देने चाहिए मैंने 15 रोपे का और advance दे दिया तो मेरी जिब से पैसे कितने गए समझते हैं फिर से पूरे साल में मैंने 50 रोपे की service ली लेकिन मैंने 5 रोपे पहले से दे दिये थे that means इस सल मुझे कितने देने चाहिए 45 लेकिन वो बंदा कह रहा है आपने मेंको advance 15 रोपे अभी भी आपके advance मेरे पास पड़े होए that means in totality मैंने उसको कितने रोपेस दिये during the year 60 रोपीस कैसे आएगा expenses reported in P&L again अपने क्या sign यूज कर रहा था उपकर ये plus ये within bracket था opening minus ये मैं इसी को same रखोंगा मैंने रिखा opening asset minus closing asset और आगे मैंने sign क्या लगा दिया minus का देखते हैं 50 minus 5 minus 15 ये minus हाएगा minus minus plus क्या आपका answer 60 आता है the answer is yes एक और चीज़ देखे जब asset increase होते हैं तब पैसा आता है ये जाता है पैसा जाता है कितने रोपे गए 10 पचास रोपे देने थे तो in totality कितने गए होंगे 60 अगर asset increase होते हैं तो पैसा जाता है that means अगर मुझे एक simple सा formula बनाना हो तो simple सा formula क्या बना अगर मुझे direct answers निकालने हो expenses reported in P&L minus क्या कर दो opening asset minus closing asset plus कर दीजिए opening liability minus closing liability इसको मैं क्या बोल सकता हूँ minus change in asset plus change in liability change in asset अगर asset बढ़ते हैं तो पैसा जाता है minus sign liability बढ़ती हैं तो पैसा आता है अब आप पढ़ेंगे point number 3 मेला point number 3 क्या है expenses paid in cash is equal to expenses reported in P&L account minus change in asset plus change in liability ठीक है cash receive signifies inflow of cash cash paid signify outflow of cash तो outflow तो उसको मैं किस sign के साथ दिखाऊंगा उसको मैं negative sign के साथ दिखाने वोले ठीक है साथ अब थार इक point आता है COGS का cost of goods sold अब cost of goods sold मैंने P&L में क्या जाता है मैंने जितना माल बेचा बट अब मुझे क्या निकालना है cash paid to the suppliers तो cash paid to the supplier में कैसे निकालूँगा अगें asset अगर increase होते है minus liability increase होते है तो add दिखते हैं मुझे निकालना है cash paid to the supplier COGS cost of goods sold is equal to opening inventory plus purchases minus closing inventory तो मैं क्या लिख सकता हूँ और purchases is equal to COGS minus change in asset और फिर मुझे निकालना है cash paid to the supplier purchases plus शुरू में कितना देना था minus अभी भी कितना देना है तो अगर net net मुझे COGS निकालना हो तो net net COGS निकालना हो sorry net net अगर मुझे cash paid to supplier निकालना हो क्या करो COGS यह COGS कहा होते है PNL में that means expenses reported in the PNL account minus change in asset minus change in inventory plus change in liability plus change in creditors क्या मेरे पास answer आजाएगा the answer is yes so first or first quickly revise करते है तीन चीज़े है first is cash receive from customers is equal to opening debtor plus sales minus closing debtor अगर मुझे निकालना है cash paid for expenses is equal to expenses reported in PNL account minus change in assets plus change in liability मुझे निकालना है cash pay to the supplier expenses reported in PNL account which is COGS minus change in asset that means minus change in inventory plus change in liability that means plus change in creditors और मेरा तीनो के तीनो points कब रहे है ठीक है ये फोस्त नूर था था दन एक और इंपर्टें पॉंट है विद रिस्ट टू इंटर्स के खर्चे और दिविदेंट एक्सपेंडिचो प्लस इंटर्स रिसीव्ड और दिविदेंट रिसीव्ड ये किसको signify करते हैं दोने ये paid है ये भी paid है तो मैं अगर अपनी balance sheet देखो equity, debt, fixed assets, investment मुझे interest किसकी उपर मिलाओगा मुझे interest अपनी investments पर मिला है dividend भी किस पर मिलता है मुझे मेरी investments की उपर dividend मिलता है ये वाला काम कौन से portion पर आ रहा है investing वाले में तो IFRS ने का interest receive को हम investing मानेंगे dividend receive को भी हम investing मानेंगे और उन्होंने का हम इसको operating भी मान सकते लेकिन US gap ने क्या का interest receive would be operating dividend receive भी क्या है operating IFRS ने का investing भी हो सकता है operating भी हो सकता है US gap कहता है दोनों के दोनों income क्या है operating in nature है मैंने का ठीक है similarly मैं interest किस की उपर देता हूँ debt की उपर dividend किस की उपर देता हूँ equity की उपर यह कहां पर आ रहा है इस वाले content को मैंने कहता है क्या होगा this would be equal to financing IFRS ने का यह financing भी है और operating operating और financing IFRS कहता है US gap कहता है interest paid would be operating and dividend paid would be financing तो यह चीज़ अब आपको एक और याद करनी है क्या याद करना है as per as per US gap interest receive और dividend receive would be operating लेकिन IFRS क्या कहता है operating और investing interest paid क्या है operating और financing यह कहता है operating dividend paid क्या है operating और financing यह क्या कहता है financing और अगर question silent होगा तो मैंने कहा था हम क्या follow करते है IFRS बट इस case में मैं बोलूँगा अब क्या follow करो US gap क्यों अगर आप US gap फॉलो कर रहे हो क्या eventually आप simultaneously क्या आप IFRS को भी follow कर रहे हो the answer is yes so by default हम interest receive interest interest receive dividend receive को क्या मानने वाले operating interest पेट को क्या मानने वाले operating dividend पेट को क्या मानने वाले है finance and यह बहुत ही important है from the exam point of view this Q पर आप मांक कर लीजे most important very important ठीक है so now we are ready with the question मैं को जितना बता आना था मैंने आपको बता दिये और अब मैं क्या करूँगा एक company के properly आपको cash flow statements बनाके दिखाऊंगा with the help of an example यहां पर मैंने लिखा cash flow statement और cash flow statement का मतलब है कि company ने जो cash कमाया उसको आपको कितने parts में दिखाना है three parts में को हमने का operating एक का investing और एक को मैंने का financing यह operating निकालने के दो तरीके हैं एक को हम कहते हैं direct method एक को हम कहते हैं indirect method अब direct method follow कर रहे हैं या indirect method follow कर रहे हूं answer दोनो scenarios में क्या आना चाहिए तो मैं दोनों मेथड से आपको करते दखाऊ चलिए करते हैं अपने कुश्चिन को Falling is the income statement and balance sheet of ABC You have to prepare the cash flow statement using direct and indirect method मुझे sales गिवन है, expenses गिवन है equity dividend, taxes and मेरी balance sheet गिवन है जिसकी हल से मुझे क्या करना है मुझे अपने cash flow statements को बनाना है चीक है So लिखते है Cash flow statement of ABC company मैं सबसे पहले क्या निकालूंगा Cash flow from operating activity Cash flow from operating activity as per the direct method तो मेरी सबसे पहली क्या आ रहा है Sales Sales की किस में मैं क्या निकालता हूं Cash receive from customers तो मैंने लिखा Cash receive from customers मेरे cash receive क्या होता है Opening debtor Opening debtor is 4500 plus sales plus sales which is 50,000 minus closing debtor which is 5000 तो यह value कितना है 49500 Then मैंने लिखा COGS है तो COGS की case में मैं क्या निकालता हूं Cash paid to the suppliers So यहां पर मैंने लिखा Cash paid to supplier यह amount क्या आएगा Expenses reported in P&L which is 20,000 फिर add क्या कर दो Sorry Add आप करेंगे Liabilities का creditor 2500 minus 4500 Minus अब क्या करेंगे Change in Assets minus 3500 minus 2500 तो यह minus होजागा 2000 Sorry, minus होगा 1 minus होगा 2000 That means this would be 17,000 और cash paid कर रहा है Positive, Negative Negative फिर मेरा next figure है Wages मैं क्या लेकोंगा Cash paid for wages क्या आएगा Expenses reported in P&L which is 2500 which is 2500 plus opening liability My opening liability is 4000 minus 2250 So, if we solve this This would be equal to 25 plus 4 minus 2250 This would be 4250 with a negative sign अगर आएगा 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 तो मैं आएगा interest Again, expenses reported in P&L plus opening liability which is 1500 minus 1750 plus 1500 minus 1750 अगर आप इसको solve करेंगे तो negative 250 interest हो गया, gain from sale of land, ignore करेंगी क्यों, gain from sale of land क्या होगा? it would be investing activity, taxes, मैंने लिखा 10,000, plus opening liability, 2000, minus 2500, within brackets, plus deferred tax की liability भी गिवन है, तो deferred tax भी क्या बता है, income tax, plus 7500 minus 10,000, तो यह 500 negative, 10,000 minus 500 minus 2500, so this would be equal to 7,000 negative, मेरे पास क्या आगया? cash flow from operating activity, और अगर आप इसको solve करेंगे, आपका answer आएगा, minus 252, minus 4250, 17,000 plus 49, so this would be equivalent to 21,000 रुटीस आपका क्या आगया? 21,000 आपका आगया? cash flow from operating activity as per the direct method, तो indirect method के according to answer क्या आना चाहिए? indirect method के according to answer आना चाहिए 21,000, मैने तीम चीजों को इगनोर करा था, मैने उगनोर करा depreciation को, मैने इगनोर करा gain from sale of land, and मैने इगनोर करा था, अपना equity dividend को, depreciation को क्यों इगनोर करा? it's a non-cash, gain from sale of land को क्यों इगनोर करा? because it's an investing and equity dividend को क्यों ignore करा because it's a financing अब जब मैं indirect method use करूँगा तो मैं इनी तीन चीजों को use करने वाला ठीक है तो अभी हमने answer 21,000 निकाला as per the direct method now I'm going to compute the same answer as per the indirect method अब indirect method में मैं start किससे करता हूँ मैंने start करा profits transfer to reserve तो मैंने लिखा profits transfer to reserve कितना था 14250 मैंने equity dividend को ignore करा था अब मैं करूँगा add कर दो equity dividend क्योंकि equity dividend इस figure में से minus है वो operating नहीं है वो क्या है वो financing है तो financing में minus करना यहां पर क्या कर दो add तो मैंने का add करो equity dividend क्योंकि equity dividend इस value से minus हो रहा है तो मेरा equity dividend कितना है मेरा equity dividend है 4250 प्लस आपने क्या का आपने का यह gain 5000 का इस figure में included है येस क्या यह gain include होना चाहिए नो क्योंकि यह क्या है यह तो मेरा investing है तो आपने का minus कर दो gain from sale of land gain कितना है 5000 का आपने का minus कर दो मैंने का ठीक है और फिर आपने का depreciation को add करो क्यों depreciation एक non cash expenditure है मेरा depreciation कितना था 3500 बड़े ध्यान से देखिए जो चीजे मैंने direct method में छोड़ी थी इन direct method में मैंने सबसे पहले उनी तीन चीजों को consider करा मैंने resultant answer से start करा equity dividend इसमें से minus था add कर दो depreciation minus था add कर दो gain included था minus कर दो क्यों? क्योंकि equity dividend financing है depreciation non cash है and gain from sale of land के investing है आपने का ठीक है कुछ एक answer आएगा इसके बद आप क्या करोगे? adjustments for working capital और अगर assets बढ़ते हैं पैसा आता है ये जाता है assets बढ़ते हैं पैसा जाता है liabilities बढ़ती हैं पैसा आता है assets बढ़ते हैं पैसा जाता है liabilities बढ़ती हैं पैसा आता है अब मैं क्या करूँगा सीधा सीधा अपनी working capital पर हिट करूँगा debtors, debtors क्या हो रहे हैं? increase, increase in debtor means पैसा जाएगा तो आपने लिखा, increase in debtor, debtor कितने से increase हो रहे हैं? 500 से, आएगा जाएगा? जाएगा inventory, decrease हो रही है कितने से? 1000 से पैसा आएगा कितना पैसा आया? 1000 रुपीज liabilities बढ़ती हैं, पैसा आता है, creditors बढ़ रहे हैं पैसा आएगा कितना? 2000 wages घट रहे हैं, liabilities घटती हैं तो पैसा जाता है, कितने से गया? decrease in liabilities wages, पैसा जाएगा कितने से? negative interest, liabilities बढ़ रहे हैं, पैसा आएगा 250 taxes, liabilities बढ़ रहे हैं, पैसा आएगा 500 defer tax liability भी बढ़ रहे हैं, पैसा आएगा अब अगर इसको solve करोगे, आपका answer वापर से कितना आना चाहिए? आपका answer 21,000 आएगा so मैंने indirect method में क्या करा, मैंने profit transfer to reserve लिया, जो तीन चीज़े पहले छोड़ी थी, सबसे पहले उनको लिया और adjustment for working capital, अगर asset increase होते हैं, पैसा जाता है, liabilities increase होती है, तो पैसा आता है अगर आप इसको solve करिया, चो इस वोड बी 14250, plus 4250, minus 5000, plus 3500, minus 500, plus 3000, minus 1750, plus 250, plus 3000, तो अगर आप इसको solve करेंगे, आपका answer क्या आएगा, आपका answer positive 21,000 आएगा, तो मैंने क्या operating निकाल लिया, yes, direct method से भी, indirect method से भी, आप कोई भी method follow करो, आपका answer क्या आएगा, आपका answer सेम आने वाल, अब मुझे क्या निकालना है, cash flow from, investing activity, and cash flow from, financing, ठीक है, आपने direct method में तीन चीज़ें छोड़ी थी, वो direct method में तीन चीज़ें क्या थी, depreciation, gain, and equity dividend, equity dividend क्या होता है, financing, तो आपने लिखा, equity dividend paid, मैंने बोला, expenses reported in P&L account, expenses reported in P&L account क्या है, 4,2, 4,2, 5,0, plus liability, opening liability, minus closing liability, फिर मैंने आपको का, common stock, liabilities, decrease हो रही हैं, पैसा गया होगा, 25,000 रुपे की equity, 20,000 की हो गई है, तो 5000 से कम हो गया है, 5000 से क्या हुआ होगा, buyback, तो मैंने यहां पर लिखा, buyback of equity, 5000 पैसा गया, यह वाला आपको कितना आएगा, 4,2, 5,0, plus 500, minus 3,000, तो यह आपका आजाएगा, 1750 negative, यह भी मेरा हो गया, यह हो गया, अब एक चीज़ क्या बच्ची है, loans, loans क्या बच्ची है, increase, पैसा आया होगा, गया होगा, आया होगा, debt, raised, during the period, कितना, 25 रोपे, तो cash flow from, financing activities कितना आगया, मेरा cash flow from financing आएगा, negative 4250, अब मुझे निकालना है cash flow from investing, आपके पास 20,000 रोपे की land थी, अब वो 17,500 की बच गई है, 25 रोपे से कम हो गई, तो आपने क्या करोगा, अपने जमीन को बेचाओगा, खरीद होगा, अपने जमीन को बेचाओ, 25 रोपे आने चाहिए थे, और आप करेवा, मुझे गेन है 5000 रोपे का, तो इन तोटलिटी आपके पास पैसा केतना है या, इन टोटालिटी आपके पास पैसा आया 7500 25 और पैसे तो बुक वाल्यू काम होगी प्लस आप कहड़े हो मुझे गेन हुआ है 5000 का तो इन टोटालिटी पैसा कितना आया 7500 तो मैंने यहां पर लिखा proceeds from sale of land 7500 फिर एक और चीज़ क्या है ग्रास यह क्या लिखा हुए plant and machinery का तो मैं आपको सिफिक account बनाना सिखा हूँगा और इस account की help से आप figure को find out करोगे कि company ने कितना purchase गया कितना sell कर है तो आप एक working note बनाएंगे नीचे working note number one और यहां पर देंगे fix asset account यहां पर लिखेंगे to balance brought down यहां पर लिखेंगे by balance carried down मेरा balance brought down कितना है मला opening value 25,500 closing value कितना है 34,500 अब प्लीज देखेगा यहां पर क्या आता है जो चीजे assets को घटाती है वो credit side आता है by depreciation by sale और जो चीजे increase करती है वो कहां पर आती है वो यहां पर आती है to purchases या तो sale हुआ होगा या purchases हुए होगे depreciation आपको कितना दिया था आपको depreciation दिया था 3500 तो आपने ही हम पर लिखा 35 अब आप क्या करेंगे जिस भी side का weight जादा आ रहागो उसका total करेंगे यहां पर total कितना आता है 25,500 यहां पर total कितना आएगा यहां पर आपका आएगा I think 38,000 तो यहां पर लिखेंगे 38, 38 अब मुझे कुछ न कुछ add करना चाहिए यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कुछ नहीं करो यहां पर करो तो कितना add करो 12,500 यह मेरा क्या आगया balancing figure तो purchases हुई है पैसा आया होगा गया होगा पैसा गया होगा यह figure एक और तरीके से भी आ सकता था यह figure कैसे आ सकता था अगर आप इन दोनों figures को देखते पहले estate 30 के थे अब 42,500 के हो गये हैं लेकिन यह क्या है gross कितने से बर गये 12,500 तो पैसा आया गया पैसा गया मैंने यहां पर लिखा purchase of fixed assets 1 to 500 यह purchase है तो negative और एक और चीज़ आ रही है investments investments पांच की थी दस की हो गई है 5000 से बढ़ गी पैसा आया गया गया so increase in investments 5000 पैसा गया अगर आप इसको भी solve करेंगे आपका अंसर कितना आएगा आपका अंसर आएगा 10,000 negative so that means company ने in operating से कितना कमाया company ने operating से कमाया 21,000 investing से कितना कमाया 10,000 negative और financing से कितना कमाया financing से company ने कमाया 4,2 5,0 negative तो net net company के पास पैसा कितना आया होगा company के पास पैसे आए that means cash received during the year कितना हो गया 6,750 so now friends we have to cover the last LOS of this chapter जिसमें क्या निकालना है हमें निकालना है free cash flows to firm and free cash flow to equity सबसे पहले ये समझते हैं कि इसकी significance क्या है जब मैं equity का chapter सिखाऊंगा तो equity के chapter में कायेगा valuations और valuations करते वग मुझे कैसे निकालना होता है valuations की technique होते है जिसको हम कहते है discounted cash flow उसमें क्या करते है हमें cash flows को project करके company के value निकालना होती है example आज में एक reliance की share की value निकालना है तो मैं cash flows को project करूँगा और discount करके उनकी as on rate value को निकालूँगा इस value को हम कहते है intrinsic value that means value जो मेरे according आ रही है और मनके चलते है मेरे according value आती है 1200 और ये share market में चलते है 1000 का तो मैं क्या करूँगा इस share को buy कर लूँगा and vice versa मैं क्या कर दूँगा sell कर दूँगा so that means अगर हमें किसी भी share की कीमत निकालना ही होती है तो हमें क्या करना होता है हमें cash flows को project करना होता है और cash flows दो तरीके के होते है एक को हम कहते है free cash flow to firm एक को हम कहते है free cash flow to equity firm का मतलब होता है अब किस की बात कर रहे हो debt plus equity की और equity का मतलब है अब खाली किस की बाते कर रहे हो equity की अगर आप firm की बाते कर रहे हो तो आप उसको किस से discount करोगे WAC से और अगर आप खाले equity की बाते कर रहे हो तो आप उसको किस से discount करोगे cost of equity के साथ only that means these are the two approaches to value a company अब हमें कहां firm यूज़ करना चाहिए कहां equity यूज़ करना चाहिए अगर आप firm यूज़ कर रहे हो तो firm में क्या होना चाहिए debt plus equity और यह debt और equity कब तक होने चाहिए business में हमेशा होने चाहिए that means what is the life of the business the life of the business is infinite it's a going concern but कुछ businesses ऐसे होते हैं जिनकी life finite होती है example toll road toll road के case में क्यों आता है एक developer road को construct करता है that means इसको कैसे क्याते हैं इसको हम कहते हैं BOT build, operate, transfer उसको बनाएगा, develop करेगा कुछ time period के लिए operate करेगा उस period में उसको क्या मिलने वाल है उस period में उसको toll मिलेगा and after the end of that particular period वो toll road को क्या करेगा transfer to the government that means eventually the owner of that road is government in businesses में क्या होता है in businesses में जिनकी life finite होती है एक time के बाद debt रहता ही नहीं debt दीरे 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 कम होगा और eventually zero हो जाएगा उस case में हमें क्या use करना पड़ता है उन cases में हमें use करना पड़ता है free cash flow to equity that means हम free cash flow to equity कहा ही use करते है जहां पर business की life क्या होती है finite होती है example toll road अगर मेरे business की life finite है तब हम use करते है free cash flow to equity और अगर मेरे business की life infinite है आप free cash flow to firm use करो या free cash flow to equity the answer would be same in both the scenarios बट ये बाते हम कहां पर करेंगे ये बाते हम anyways equity के chapter में करने वाले अभी आपको मैं क्या सिखाना चाहता हूँ कि firm कैसे निकालते है और equity कैसे निकालते है firm का मतलब है debt plus equity equity का मतलब है only equity ठीक है sir debt or equity ने मिलके क्या कमाया debt or equity ने मिलके कमाया earning before interest and tax और इसमें से मैंने minus क्या कर दिया tax के खर्चों को equity ने क्या कमाया equity ने कमाया EAT आपने का sir add कर दो depreciation क्योंकि depreciation क्या है एक non cash मैंने यहाँ पर भी depreciation को क्या कर दिया add back करा आपने का minus करो capex incur asset increase होते हैं तो पैसा जाता है मैंने यहाँ पर भी क्या करा minus करा capex incur minus करिए working capital additional working capital requirement minus करिए additional working capital requirement that means अभी तक इन में क्या चेंज आया है इन में चेंज आया है यहाँ पर हम स्टार्ट करते है EBIT 1-T के साथ यहाँ पर हम स्टार्ट करते है EAT के साथ बाकी तीन अजिस्मेंट्स होती है हम depreciation का add करते हैं EPEX को माइनस करते हैं और working capital को माइनस करते हैं क्या दोनों केसे में सेम होगा answer is yes और यहाँ पर एक और चीज़ हम करते है adjustment for debt अगर आप debt ले रहे हो पैसा आया होगा add कर दो अगर आप debt को repay कर रहे हो पैसा गाया है माइनस कर दो इसको हम कहते हैं free cash flow to equity और इसको हम कहते हैं free cash flow to इसके लिए discount factor क्या होता है vac इसके लिए discount factor क्या होता है key और बड़े ध्यान से देखेगा मैंने starting point क्या लिखा था firm की case में EBIT 1-T इसको हम एक और नाम से भी जानते हैं EAT plus interest 1-T बड़े ध्यान से प्तिस का मतलब क्या है debt और equity ने मिलके क्या कमाया तो मैंने का equity वालो ने यह कमाया और debt वालो ने यह कमाया debt वालो ने interest कमाया interest की उपर tax देना होगा तो net of tax उनोंने interest कमाया और equity वालों ने क्या कमाया, EAT कमाया, क्या ये दोनों ही बाते सेम है, answer is yes, मैं आपको प्रूव भी कर सपता हूँ, मान के चलते हैं, EBIT है 100 रोपीस, interest है 10, this is 90, EBIT and tax rate is 20%, that means ये आपका 18 आया, ये आपका 72 आया, EAT, तो मैंना भी आपको क्या बोला, EBIT, 1-T, EBIT कितना है 100, tax rate कितना है 20%, ये कितना है 80, और एक और तरीका क्या है, EAT plus interest 1-T, equity वालों ने कितना कमाया, 72, debt वालों ने कितना कमाया, 10, लेकिन 20% tax दिया होगा, तो 8 रोपीस, this is equal to 8, तो उपर वाली चीज़को मैंने और कैसे सही करना चाहूँ, जो मैंने ये लिखा हुआ था, इसको मैंने करेक्ट करा, और इसमें लिखा, EAT, तो EAT plus interest 1-T, एक मेरा बन गया free cash flow to equity, एक मेरा बन गया free cash flow to firm, और बड़ी ध्यान से दीखेगा, आपने जब index method के according to cash flow from operating to निकाला था, आपने किस से start कर रहा था, EAT के साथ, उसमें add कर रहा था depreciation, और उसमें क्या कर रहा था, working capital की adjustment, that means EAT plus depreciation minus working capital requirement क्या होता है, इसको हम कहते हैं, इन तीनों चीज़ों को हम क्या कहते हैं, cash flow from operating activity, तो मेरा क्या बना final formula और, अगर मुझे इसको और polish करना है, तो मैंने इसको भी अटा दिया, इसको भी अटा दिया, और इसको भी अटा दिया, मैंने क्या लेखा, free cash flow from operating, oh cash flow from operating activity, plus interest, minus capex incurred, similarly, यहां से भी मैंने वही चीज़े हाटा दि, तो मेरा formula यहां पे भी क्या बन गया, cash flow from operating activity, minus capex incurred, then adjustment for the debt, पैसा अगर डेट से आया है, तो add कर दो, नहीं आया है, तो minus करना है, तो इसको हम दोनों तरीके से लिख सकते हैं, तो आपको note क्या करना है, आपको यह दोनों चीज़े note करना है, तो free cash flow to firm क्या होता है, EAT, plus interest, plus depreciation, minus capex incurred, minus working capital, और इसको हम क्या क्या सकते है, cash flow from operating activity, plus interest, net of tax, minus capex incurred, तो इस दो तरीके थे, plus आपके books में कुछ performance ratios के बारे में दे रखा है, so these are self-explanatory, वो आपको खुद करने है, ठीक है, so with this, we have covered this chapter, Hello friends, today we are going to start with a new chapter, जिसका नाम है Financial Analysis Techniques, and this chapter हम सीखने वाले हैं की, completely financial performance from कैसे analyze करते, अब मानके चलते हैं, की मेरे maths में, last year राइख एट माक्स, and अभी में score करा है, 70, और मैं अब से पूछ रहा है, की क्या मेरी performance improved वे ये, अब तो आंसर में any question आप क्या बोलोगी, की सर, ये जो 8 माक्स आपने score करे थे, ये 8 माक्स आपने कितने में से score करे, that means, आप isolation में numbers को compare नहीं कर सकते, और किसी भी चीज का analyze करने के लिए, हमें क्या करना पड़ता है, उसको किसी ने किसी चीज में, इसको ratios में convert करना पड़ता है, तभी हमें एक meaningful analysis कर सकते हैं, अब आपने में से पूछा, की सर, ये paper कितने marks का था, और मैंने का, ये paper 8 marks का था, और ये paper 200 marks का था, आपने कर सर, इस exam, ने, that means, last year, आप कितना percent score कर रहे थे, आप 100 percent score कर रहे थे, and now, आपने score कर रहे 35 percent, that means, आपकी जो performance है, वो deteriorate हुई है, that means, जो financial statements होते हैं, वो क्या होता है, वो raw data है, अब उसको meaningful analysis में convert करने के लिए, हमें क्या करना पड़ता है, हमें ratios की help लेनी है, और ratios पर हमें बताएंगे, की हमारी performance improve है, या deteriorate है, time series analysis, और दूसरा है, cross sectional, time series का मतलब है, की मैं अपनी ही performance को, over the period compare करना चाहता हूँ, मानके चलते हैं, last year में मैं मास्क में कितने थे, उस से एक साल पहला कितना था, और अभी में कितना score कर था, that means, मेरा comparison खुट से, over the period of time, cross sectional में क्या करता हूँ, अपना comparison, अपने class में इस के साथ करता हूँ, आज मेरी class में मानके चलते हैं, 10 बच्चे, उन 10 बच्चों में मेरी performance कहां पर stand करती है, उस analysis को हम कहते हैं, cross sectional, आप time series करने चाहते हैं, या cross sectional, आपको क्या करना परेगा, raw data को convert करना, raw data को हम किसमें convert करते हैं, raw data को हम convert करते हैं, into the ratios, ठीक है, तो अब हम सीखेंगी की ratios की limitations क्या है, uses क्या है, and कौन-कौन से, different type की ratios है, जिनको use करके हम analysis कर साथ हैं, ठीक है, तो देखते हैं, So, the various tools and techniques, that I use to convert data into meaningful analysis, include ratios, common size analysis, graphical analysis, and regression, यह बाग की 3 क्या होते हैं, यह हम बाद में देखेंगे, but in totality, there are 4 particular ways, अब सबसे पलमने का ratios का, अब ratios को analyze करने की जरूरत क्या, मान के चलते हैं, एक बंदा है, जो plan कर रहा है कि मुझे, Reliance Industries में, पैसा लगाना चाहिए, या नहीं लगाना चाहिए, अब वो क्या करेगा, वो सबसे पहले, Reliance की performance को evaluate करेगा, both time series analysis करेगा, and cross-sectional analysis करेगा, Reliance एक company है, जो basically majority of revenue कैसे कमाती है, साथ है through, all you find me, मैं देखूंगा, कि Reliance की performance, over the period कैसी रही है, and जो इस particular industry में, और companies है, उसके respect में, Reliance की performance कहां पर standout करती है, मैंने दोनों ने analysis करेगा, और अब मैं क्या करता हूँ, अब मुझे इनकी evaluation करना है, मैं equity के chapter में सीखूंगा, कि अब मुझे सोचना है, कि आज की date में, according to my assumptions, what is the value of Reliance, अब मुझे क्या करना परेगा, एक टेक्नीक होती है, valuation की जिसको हम कहते हैं, BCF, BCF को मतला है, discounted, discounted cash flow, अब मुझे future की, cash flows को क्या करना है, project करना है, और आज की date पे, company की valuation को लेके आए, that means going forward मुझे क्या सीखूंगा, going forward मैं चीए project करना है, कि Reliance के मुनाफिक क्या होगी, मैं सिफ एक assumption लेता हूँ, बाकि सारी की सारे assumptions क्या आती है, बाकि सारी की सारे assumptions, relative to sales होती है, इसका मतलब क्या है, मानते चलते हैं कि मैं 5 यस के लिए, Reliance की projection करना चाहता हूँ, और मैंने एक figure माना, कि जो sales होँगी, let us assume वो 100 होगा, 120 होगा, 150 होगा, 160 होगा, 170 होगा, इस figure मैंने ते लिया, अब बाकि सारी की सारी चीज़े में कैसे project करूँगा, relative to sales, मतलब, sales का 10%, मेरे fixed asset कितना होगा, sales का 2%, मेरी working capital कितने होगी, sales का 3%, that means practical life में मैं से एक assumption लेता हूँ, और बाकि सारी की सारी चीज़े क्या होगी है, relative to sales, और मैं देखता हूँ, company के historically margins कितने रहे, मान के चलते के company के historical margins रहे हैं, 10, 9, 10, 9.5, इस range में, तो मैं मान के चलूँगा, कि going forward भी company के margins इसी range में रहने वाले, या बाइचास में सोच रहों कि improve होने वाले हैं, या deteriorate होने वाले हैं, then what is the rationale for the particular reason, okay, that means, कल को मुझे projections करनी हैं, तो वो projections भी क्या ratios की मदद से उने वाली हैं, yes, So, what are the uses of ratios, the first uses, कि कल को आपको क्या सीखना है, कल आपको सीखना है कि एक company की मुझे वालेशन कैसे करनी है, second, एक company की performance को evaluate करनी के लिए, और इसके लिए क्या करते हो, दो तरीकिक अनलेसे, एक को मैंने का time series, और दूज़रे को मैंने का class section, देखते हैं, project earnings and cash flow, इस point का purpose क्या है, so that कि मैं company की क्या कर पाऊ, मैं company की वालेशन को conclude कर पाऊ, evaluator firm's flexibility, the flexibility in terms of, whether company has the ability to pay its debt, or not, इस चीज़ को देखने के लिए, मैंने यह यूज़ का करा, evaluator firm's flexibility, management की performance को evaluate करने के लिए, evaluate changes in the firm, and industry over time, and compare the inform with the competitors, so these are the uses of ratio, limitations क्या है, ratios are not useful when viewed in isolation, इसका मतलब क्या है, मुझे comparable companies चाहिए, तभी मैं बता सकता हूँ, कि आपकी performance, इसका मैं बता सकता हूँ, कि आपकी performance, इंपुरूब ही है, इसका में बता सकता है, और मैं देखना चाहता हूं कि Reliance की performance इंप्रूव होई है या डिपो रेट, मुझे क्या चाहिए, मुझे इससे मिलता जूता comparable company चलिए, क्या Reliance जैसी की comparable company ढूनना मेरे में एक मुश्किल काम है, या नि ये एक बहुत मुश्किल काम है, क्यों, आज बाते चलो कहते हूं कि ATL is the company which is not present in oil and gas, petrochemical defendable company है, जो से टेलीकॉम में, या रोतों इसकी comparable company है, भारत Petroleum, भारत Petroleum is the company which is only in the business of oil, crude oil के business में, वो टेलीकॉम में नहीं है, वो petrochemical इसमें नहीं है, क्या comparable company भूनना, अपने में एक challenging task है, यस, इस वन आप दी most challenging task, कि मैं अपने जैसा एक comparable company को भूने, required adjustments, when different company use different accounting treatments, मान के चलते एक कंपनी ने P4 उसका रखा है, एक कंपनी ने Average method उसका रखा है, क्या में एक लिए लिए कंपारिजन करना मिश्कुल होगा, the answer is yes, comparable ratios may be hard to find for the companies that operate in multiple industry, वो ही फस्त वाला point जो भी इस्पीन करा, ratios must be analyzed related to one another and determine the range of acceptable values for a ratio could be different, so these are the uses and the limitation of ratios, अब हम क्या करेंगे, अब हम different ratios को लिखेंगे की different कितने types की ratios हैं और उसके basis पे हम conclude करेंगे की company की performance improve हो रही है या different है, तो हमारे स्कोर्स ने किपनी ratios हैं, पहली ratio है activity, activity, various liquidity, solvency, profitability and valuation ratios, activity का मतलर है की company कितने अपने अपने resources को utilize कर रही है, ठीक है, तो इसमें सीखेंगे की company कितने अपने अपने resources को utilize कर रही है, इसके तीन पार्ट है, पहला है total asset turnover ratio, then fixed asset turnover ratio and working capital turnover ratio and working capital turnover ratio के भी three parts है, एक का नामे inventory turnover ratio, receivable turnover ratio and pay-based turnover ratio, अब मानते चलते हैं की ola driver है और इस ola driver के पास एक गारी है, तक निस आपीक्स acid, 5 lakhs rips, यस इस ola driver a और एक क्और ola driver है जिसका नाना b इसके पास भी काह रही होई 5 lakh lach rips है, जो a की sales है, a की sales है 50 lakh rips और b की sales है 100 lach अब मैं एक ratio कंप्ueet कर आओ, जिस ratio का नाम क्या है, इस रिशियो का फॉर्मुला क्लाया है सेल्स अपॉन निट फिक्स एसेट्स और यह बना मेरा इस केस में यह रिशियो आता है 10x और इस केस में यह रिशियो आती है 20x की बड़े ध्यान से बताईए कि कौन अपने रिसूर्स को efficiently utilize कर रहा है A efficiently utilize कर रहा है या B efficiently utilize कर रहा है मैं आपको पढ़ना सिखा रहा है और आपने एक रिशियो गर पढ़ना सीख लिया बाती सारी की सारी रिशियो आप पढ़ लोगे इसका मतलब है 10x इसको मैंने कैसे लिफा 1 और यहां पर मैंने लिफा 10 अगर मेरे पास ₹ का asset है तो मैं 10 ₹ की Sales करता हूँ और 20 इसका मतलब है अगर मेरे पास ₹ का asset है तो मैं 20 ₹ की Sales करता हूँ A अपने resources को जादा की km की utilize कर है या B answer would be B क्योंकि अगर B के पास ₹ कीзя है वह 20 ₹ की sales कर रहा है वलिफी day essay 1 sop एक कितने रुपे की सेल कर पा रहा है, एक सेल कर पा रहा है, उनली 10 रुपीस की, that means B is more efficiently utilizing its resources. नो दूस्वा इंपोंट पूइंट अपो क्या रहा है, और कोई भी रेशो आजाए, कोई भी रेशो आजाए, आप क्या करोगे इसको हमेशा, अब इसी format में करवात करोगे, और स्टार्ट करोगे, अगर बंडूपी के fix asset है, तो सेल कितने रुपे की आ रहा है, एक जगा सेल 10 रुपे की है, एक जगा सेल 20 रुपे की है, that means B is more efficiently utilizing its resources. Now second point to be remember, मानते चलते हूं, मेरी P&L में, interest cost आडा है 10 रुपे, and मेरा debt का opening value था 100, and closing value है 200. I am asking, in percentage terms, what is my interest cost? P&L में, मने 10 रुपे interest cost लिया, debt मेरा opening value है 100, closing value है 200, I am asking, in percentage terms, what is my interest cost? Option number 1, 10 upon 100, Option number 2, 10 upon 200, Option number 3, 10 upon 150, जो बच्चे कह रहे है, 10 upon 100, ये मने लिखा 0, ये मने लिखा 1, ये मने लिखा 100, ये मने लिखा 200, मैंने लिखा 100, मैंने during the year, कितनी बाड़िंग करी होगी? मैंने during the year, 130 की बाड़िंग करी, तभी वह answer 200 आ रहे, जो बच्चे कह रहे हैं, कि 100 रुपए, डिनामिनेटर शुब भी 100, वह बच्चे क्या कह रहे हैं? ये additional 100 रुपए, मैंने साल के आफिर में बाड़ो करा, तभी इसके उपर में interest नहीं दे रहा, जो बच्चे कह रहे हैं, डिनामिनेटर शुब भी 200, वह कह रहे हैं, ये 100 रुपए मैंने बाड़ो करें, साल के शुरुवात में, और जो बच्चे बोड़ रहे हैं, डिनामिनेटर शुब भी 150, वह कहना चाहते हैं, ये 100 रुपीस, मैंने uniformly, over the period, बाड़ो करें, कांसी assumption realistic है? 100 वाले ने माना, ये पैसा साल के आप्र में बाड़ो करें, 200 वाले ने माना, ये पैसा साल के शुरुवात में बाड़ो करें, और 1.500 वाले ने माना, कि ये पैसा, uniformly, over the period, बाड़ो करें, तैकनिस उसने क्या माना? ये पैसा मैंने बीश में बाड़ो करें, किसकी assumption realistic है? सब्चिस अदर realistic assumption लिया, option no.3rd, अब, आपको क्या आया करने, ये 150 कैसा है सक्ता था, ये 150 आया, average of 100 and 200, that means, ये 10 एक P&L item थी, P&L upon balance sheet item or balance sheet upon P&L item, अगर कोई आप SE ratio compute कर रहे हो, आप मेंशन क्या करोगे? आप balance sheet item का average लोगे, ठीटे? अब मेरे वाली case में क्या साफ़ांबा? मेरे वाली case में का sales upon fix assets, sales एक P&L item है में मेंशन balance sheet item का क्या लोगा? Average and average का होता है opening value plus closing value divided by 2 ठीक, यह by default यह standard relation जो आपको याद करने और जहां पर भी आपको P&L or balance sheet item होगे, जिसकी रिशो में आप balance sheet item का average लेने वालो अगर आपको opening values नहीं गिवन है तब आप closing लेलोगे अगर opening गिवन है तो आप हमेशन opening और closing का क्या कने वालो? divide by 2 तबके इसको compute कने रहा ठीक है? यह फिर्स इशो में क्या सीखी? हमने फिर्स इशो सीखा fixed asset turnover ratio अभी मेरी balance sheet हो यहां पर मने लिखता equity यहां पर मने लिखता debt यहां पर मने लिखता fixed assets और यहां पर मने लिखता networking capital और अभी जमें networking capital की बात कर रहाऊं इसमे cash included हो अभी इसमे cash included अब मैं एक और ratio compute करना चाहता हूं networking capital turnover ratio इसका formula क्या होगा? इसका formula होगा sales upon networking capital और बड़े ध्यान से देखिए इस जगह को आपने काथा sources of funds और इस जगह को आपने काथा application of funds that means यह वो पैसा है जो मैंने अभी apply कर रहे that means इतना पैसा मैंने खर्चा है अब एक बंदे की sales है 100 rupees और दूसरे की sales है 100 बट एक की working capital requirement 2 rupees है और एक की working capital requirement 80 है फिरसे हम क्या करेंगी ratios को compute यहां पे मेरा आएगा 50 और यहां पे मेरा आएगा 1.25 पर्फोर्मेंस A की अच्छी है यह B की फढ़ेंगी अगर मेंको एक रुपे working capital चाहिए तो मैं 50 रुपे की sales करता हूं अगर मुझे एक रुपे working capital चाहिए तो मैं 1.25 रुपी की sales करता हूं A अच्छी जादा performance दे रही है यह B जिसका जितना ज्यादा working capital turnover ratio ज्यादा उसकी performance उतनी अच्छी तो मैं उतने कम पैसे के साथ उसी लड़ी का business कर रहा है जो की B कर रहा था अब मैं क्या करूंगा अब मैं working capital को तीन पार्ट्स में divide करूंगा एक को मैं बोनूंगा debtor base एक मैं बोनूंगा inventory days और एक मैं बोनूंगा creditor days अब मैं क्या करूंगा days terms में compute करूंगा debtor कितने, inventory कितने and creditors कितने पहरी बार is it good to have more debtor or less debtor debtor जितने कम उतने एक्छे creditors जितने ज्यादा उतने एक्छे और inventory में सीखा था, inventory has to be optimum inventory कम भी नहीं होनी चाहिए, जादा भी नहीं होनी चाहिए अगर inventory कम होगी तो customer हमारी दुकान के होगा हमारे पास माल नहीं होगा और inventory बहुत जादा है, तो हमने बहुत जादा पैसे को inventory में रख रख है, खुद खुद भी पासिबल कि ये inventory क्या हो जाए, ये inventory हमारी खराब हो जाए debtors जितनी कम उतनी अच्छे बट विजा condition कि आपकी जो sales है वो sales growth आपकी hamper नहीं होनी चाहिए you are able to meet the industry growth rate अगर मैंके चलते हूं, मेरे debtor है मेरे debtor days आ रहे है 0 days के, that means मैं लोगों को भार देता ही नहीं और मेरी comparable companies के आ रहे है 30 days that means वो लोगों को 30 दिनों का समय देते हैं payment करने के लिए मेरी जो sales growth है वो है 2% और जो मेरी industry की sales growth है मांके चलते हैं वो 40% अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि आपकी credit policies इतनी strict है that means जिस business में आप operate करते हो वहां पे आपकी customers को उधार दिया जाता है क्योंकि आप उधार नहीं देते हो जिसकी वजह से जो आपकी sales growth है वो कम है Is it good? The answer is no अगर आपके debtor days कम है which is a good thing यह कम है provided that you are able to meet the industry sales growth अगर आप industries की sales growth को meet नहीं कर पा रहे हो that means जो आपकी credit policy है वो कासी ज्यादा tight है आपको थोड़ा lose कने की ज़रूरत है so that आप भी sales उसी level की कर सबो जिस level की आपकी comparable companies का रहे है अब formulae comp बनाते है मानके चलते हैं मैंने पूरे सार में 725 पीस की sales करी and 360 days होते हैं in a year और मेरे books में जो debtor है वो debtor कितने के खड़े हैं वो मानके चलते हैं debtor 90 पीस के खड़े हैं अब मैं आपसे पूछ हूँ यह 90 पीस के debtor कितनी दिन की sales को represent करते हैं और उसी का answer क्या बन जाएगा debtor, days that means सबसे उपर मुझे क्या चाहिए days तो मैंने unitary method करा unitary method में मैंने क्या करा मैंने का 360 upon 720 यहां पे मैंने लिखा days यहां पे मैंने लिखा rupees that means अगर यह ratio कितना आता है यह ratio आपका 0.5 मैं एक रुपेकी sale आगे ज़र में करता हूँ तो 90 रुपे की sale मैं कितने दिन में करूँगा 90 रुपे की sale में करूँगा 45 days तो मेरी 90 रुपे की payment जो बख्ची हुई है वो कितने दिन को represent करती है वो 45 days को represent करती that means मेरे customer मुझे 45 दिन के बाद payment करते और इस formula को में एक और तरीके से भी लिख सकत पाता है 360 और 365 multiply by sales divided by sales and multiply by your debtor figure or 360 upon sales divided by debtor figure or debtor days is equal to 365 divided by debtor turnover ratio where debtor turnover ratio is equal to sales upon average debtors and अगर आप इस formula में put करेंगे यह formula में आपका answer कितना हैगा 45 days debtor days जितने कम उतन अच्छा provided that आप अपनी sales growth को meet कर पाड़े जो इंडस्रीटी sales growth है वही sales growth आपको मिल रही है and बड़े धना से बताएगे is there a inverse relationship between debtor days and debtor turnover ratio yes debtor days जितने कम उतन अच्छा और debtor turnover ratio जितनी जादा क्या मैं inventory के लिगी formula बना सकता हूँ inventory days would be equal to 365 divided by inventory turnover ratio and table days is equal to 365 divided by creditor turnover ratio दोनों के formula बनगा लेकिन point to be remember inventory turnover ratio का formula क्या होता है turnover ratio नीचे तो average inventory आएगा यहां पे भी average payable आएगा यह average creditor आएगा लेकिन यहां पे जो numerator आगो क्या है creditor नीज वो लोग जिन से ने उधारी पे माल प्री रहा है तो यहां पे word आएगा purchases और यहां पे word क्या आएगा inventory के case में cost of goods sold तो बड़ धांस है turnover word है तो could be possible आप क्या यूज कर सकते हो sales आप sales यूज नहीं करोगी क्यों inventory किसे link है आपके पास 200 पे की inventory है और मैंने का किपने का माल आपने बीचा So inventory is linked with cost of goods sold and tables is linked with purchases वो लोग जिनसे मैंने माल उधारी पे खरीदा debtor की case में debtor की case में मैंने sales की release करा था क्योंकि debtor वो लोग है जिनको मैं उधारी पे माल बेचता हूँ redditor वो लोग है जिनसे उधारी पे माल खरीदता हूँ और inventory inventory is based upon cost of goods sold ठीक है so it point to be remember plus could be possible आपको purchases पेनल में आगे वोगा तो आप purchases को लिकालने के लिए क्या formula जूस करेंगे note में लिखेंगे my cost of goods sold is equal to opening stock plus purchases minus closing stock मानके चलते हैं मैंने पूरे साल में 20 books खरी दी 10 mere past stock में के और अब stock में 2 बच्ची है कि मैंने पूरे साल में कितबे बेची 28 अब मैं आपसे पूचना चाहता हूँ this is equal to cost of goods sold अब आप मैं पूचना चाहता हूँ कि मैंने पूरे साल में कितनी books खरी दी मैंने बेची केतनी 20 दो अभी भी stock में थे तो क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ और purchases is equal to cost of goods sold plus closing stock minus opening stock यह कितना था 28 यह थाद 2 minus 10 कि मैंने पूरे साल में कितनी किताबे खरीदी होंगी मैंने पूरे साल में 20 किताबे खरीदी होंगी P&L आता कैसे P&L आता sales minus cost तो purchases अपको drinking नहीं गिवन होंगी तो purchases क्या करना परेगा आपको purchases का amount आपको compute करना परेगा debtor जितने कम उतन अच्छा creditor जितने जादा उतन अच्छा but अपने creditor को तंग मत कर दे ना कि वो goods supply करने से बंद कर दे and inventory always to be optimal अगर inventory बहुत कम है अगर inventory बहुत कम है that means आपकी उतकान को customer आया goods नहीं थे बहुत जादा है तो कुब भी possible आपकी inventory खड़ा हो सकता ठीक है and the last part of the activity ratio is एक हम ने करा working capital एक हम ने करा fixed asset now its total asset turnover ratio तो formula बता ही turnover है sales upon total asset और ये ratio भी जितने आपकी जादा क्यों ची कहा से एक बार note से go through कर लेते है हम ने करा total asset fixed asset and working capital और working capital के तीम पाट ते inventory turnover, receivable turnover and payable turnover so working capital ratio is equal to net sales upon net average working capital और इसी के बाद मैंने क्या क्या compute कर लिये था average collection fee similarly inventory के ले मैंने क्या use करा 365 divided by inventory turnover ratio और inventory turnover is equal to cost of goods sold upon average inventory then payables के ले मैंने क्या use करा 365 divided by payable turnover and इसके लिम्रेटर क्या आता है purchases और अगर purchases आपके question में न गिवन हो तो आप कैसे compute करोगे cocks plus closing stock minus opening stock बाद की आपने करा fix asset turnover ratio or total asset turnover ratio and fix asset turnover ratio and fix asset turnover ratio अभी मैं comprehensive question कराऊँगा जिसमें मैं यह सारी की सारी ratios आपके compute करके दे देंगा ठीक है अब अगला चलते हैं अगला मारा क्या है liquidity ratios it determines the firm's ability to pay its short term liability अब अगर यह मांते चलो यह company की balance sheet है this is equity this is debt this is my fixed assets और यह मेरी क्या होंगे यह मेरी current assets है और यहांपे मेरा क्या है current assets है liabilities now the liquidity ratio जो है वो क्या करेगी वो सिफ इस पार पे focus करने वाली है सिफ इस पार पे focus करेगी मेरा पहली ratio आती है जिसको मां बोलता है current ratio and current ratio का formula होता है current assets upon current liability current assets upon current liability current assets upon current liability और यह ratio मैंने आपको का था की working capital excluding cash should be negative but including cash it should be positive और current ratio ideally कितना माना जाता है the ideal current ratio is 2-1 इसका मतलब क्या हुआ अगर आपको लोगों का 1 rupee देना है तो आपके पास 2 rupee होने चाहिए यह मैंने लिखा liabilities यह मैंने लिखा assets liabilities का मतलब क्या था liabilities are the obligations which will result in outflow of cash assets are the resources which will result in inflow of cash मैंने का यह ideal ratio कितना है 2-1 अगर 1 rupee की current liability है तो 2 rupee की current asset होने चाहिए अगर लोगों का 1 rupee देना है तो 2 rupee आपके पास होने चाहिए अब मानके चलते हैं एक company A हो एक company B हो एक company C हो company A का जो ratio आ रहा है current ratio that is 1 by 1 company B का है 2 by 1 and company C का है 6 by 1 As a investor अब A से कुश हो D से कुश हो या C से कुश हो अब majority of the बच्चा क्या सोच रहा होगा कि C की performance अच्छी है C is in a better position to pay its short term liability तो कि उसके पास 6 rupee है अगर उसका लोगों को 1 rupee देना है यह ratio अगर जादा है तो भी बुरी है और कम है तो भी बुरी है और कम है तो भी बुरी है It is the optimum ratio अब समझते लिए optimum क्यों है जहां के अगर लोगों का 1 rupee देना है तो जेब में 1 rupee पड़े तो भी possible मैं कल तो default कर दूँ यह जिन लोगों से मुझे ले रहा है जितना मैं MPs कर रहा है उतना पैसा मुझे नहीं मिला तो मैं अपनों obligations को और नहीं करता है यह तो समझवा है सर यह की जलत है मान को चलते हैं यह current assets बनते कैसे हैं यह debtor हो सकता है inventory हो सकता है और यह cash हो सकता यह तीन item हो सकता है debtor अगर किसी company में जादा है तो पैसा डूबने का ड़र है inventory अगर किसी business में बहुत जादा है तो inventory खड़ाब होने का ड़र और अगर cash किसी business में बहुत जादा है तो तो मैं इस पैसे को invest यू नहीं करते हो तो तुम अपनी pocket में क्यों रगते हो मैं तो इक और simple example मान के चलते हैं मैं daily daily से बुर गाउं जाता है और में जो में लगता है 50 rupees मेरे daily expenditure 50 rupees और मेरे भर से जब भी नहीं कलता हूं मेरी mom कहते है विकास you should have 100 rupees in your pocket मैंने कहें क्यों mom क्यों मैं मैंने कह बाइचास कल को metro में तो इस problem आगई आगई आपको बस से आना पड़ा है ये x-way-z so just on the safer side there should be a 100 rupees in your pocket ये मेरी mother की और मानके चलते मेरी friend की mother ने का you should have 50,000 in your pocket is it required to have 50,000 in your pocket the answer is no पैसा उतना जेव में रखो जितना जहूरत है अगर आपके पास बहुत जादा current assets है वो current assets मानके चलते से तीन चीज़ हो सकती है debtors debtors जादा है तो पैसा ढूबने का ड़ा inventory जादा है तो थड़ा गोने का ड़ा और cash अगर जादा तो तो तुम invest क्यों नहीं करते हो तुमने अपने pocket में ये पैसा क्यों रखता है this ratio is ideal ratio इसमें हम जितना भी seeking गो सारी के सारी क्या है optimum ratio ना भाद जादा ना भाद कम ठीक है पढ़ते हैं note से 4 तुमने पैसित सारी के सारी के सारी के सारी की चीजा दन एक और अर्ज़के लिखा हुए acceptable current ratio is 2 इसन1 दन अम सीखिँगे quick ratio क्या जोडिए my formula is quick assets क्या जोडिए upon current liabilities क्या है cash plus marketable securities plus receivables इसमें से मैंने क्या चीज़े हटाई इसमें से मैंने inventory को नहीं जो रहा इसमें मैंने prepaid expenses को नहीं जो रहा तो मैंने अपनी ratio को और छोटा कर दिये तो यह माना जाता है कि inventory को बेशने में काफी time लग सकता है तो company को अगर जल्दी से पैसा recover करना हो तो किन चीज़े से कर सकती है cash plus marketable securities plus receivables marketable securities का मतलब है मेरे पास shares है किसी company के और यह shares कौन से है these are the listed shares और अगर आज मुझे पैसा चाहिए तो मैं क्या करूँगा stock exchange में जाऊँगा और फटा फटा फट इंशेर को बेचाँगा और मेरे economy क्या जाएगा पैसा जाएगा यह भी liquid है debtor भी liquid है cash भी liquid है इसलिए मैंने क्या करा inventory को हता है या prepaid को हता है यह ideal कितना माना जाता है यह ideal ratio है 1-1 अगर मैंने अपनी numerator को छोटा कर दिया तो मैंने अपनी expected range को भी कितना कर दिया 1-2-1 then is cash ratio इसमें मैंने एक और चीज हटा दिया इसमें मैंने क्या हटा दिया receivables ठीक है सबसे पहले हमने करा current ratio current ratio का formula था current assets upon current liabilities कोई ratio का formula था कोई cases upon current liabilities और जहां कोई cases का मतलब था cash plus marketable securities plus data cash ratio में जैसी है मैंने क्या करा मैंने formula बनाया cash plus marketable securities divided by current liabilities मैंने किस चीज को हटा दिया मैंने receivables को हटा दिया next is basic defense interval इसका formula क्या है it indicates the number of days of average cash expenditure the firm could pay with its current liquid assets formula इसका है basic defense interval ratio is equal to quick assets divided 5 daily expenditure और मन्ते चलते हैं यह ratio आता है 2x का यह answer आये था days में that means मानते चलते हैं अगर दिन का खर्चा है 100 रुप है और मेरे पास जो assets है वो 200 रुप है को जो आपके पास assets जेड में पड़े हैं उसकी हैं से अब कितने दिन का खर्चा उठा सकते है अपना daily तो मैं अपने दो दिनों का खर्चा उठा सकते हैं optimum होनी चाहिए ना भाद जादा ना भाद का फिर से समझते इसका मतलब कोई cash upon daily cash expenditure मान के चलते ही value आती है 200 रुप है 100 रुप है रुप रुप है आपस में कट गए यह अनसर कितना आ जाएगा 2 days that means मेरे पास जो current assets quick assets है उसकी हल से मैं कितने दिन अपने चला सकता हूं 2 दिन के खर्चे उठास ठीक है then its my cash conversion cycle cash conversion cycle का formula क्या है debtor days plus inventory days minus paid balance ठीक है so it was a very simple ratio हमने 2 ratio कर ली एक हमने करा activity एक हमने करा liquidity अब एक कोशन करते है so following are the financial statements of ABC company which we will use to calculate and interpret various financial ratios यह company का P&L account है और हमने कंपनी की दो साइक की balance ship given मैंने अब आपको क्या सिखाया मैंने आपको activity ratio सिखाया और मैंने आपको क्या सिखाया liquidity तो अब मैं liquidity ratios और क्या compute करने वालों company के activity ratios तुम्हें सबसे पहले compute करने लगा activity ratio activity ratio में हमने सबसे पहले सिखाय था debtor turnover ratio और turnover ratio और debtor turnover ratio का formula था sales upon average debtor मेरी sales कितनी है my sales is 5,000 मेरी average debtor कितनी है this is 27 this is 34 तो अगर इसका में अभी निकार 27 plus 34 this would be equal to 30.5 तो यहां पुम्हें पुम्हें 50,500 तो तुम्हें पुम्हें better turnover ratio is equal to 16.39 16.39 अब मैं क्या compute करूंगा debtor days that is मेरा पैसा किते देनों कि लिए फॉसा रहता है यह formula था 365 upon debtor turnover ratio this is equal to 22.265 days that means on an average मुझे अपने debtor से payment किते दिनों में आती है मुझे payment आती है 22 दिनों मैंने फिर्ट कम्टूट करा inventory turnover ratio inventory turnover ratio का formula क्या था cost of goods sold divided by average inventory मैंने का था COGS आपको कहां पे given होगा COGS आपको P&L में given है this is 3,80,000 मैंने लिखा 3,80,000 divided by average inventory inventory कितनी है 16 and 34 so the average कितना है 25,000 inventory turnover ratio is equal to 15.2 अमें क्या computer हो inventory days this is equal to 365 upon inventory turnover ratio this is equal to 365 divided by 15.2 यह आपका आथा है 24 days my fifth is creditor turnover ratio this is equal to purchases upon average creditor अब purchases आपको question में given नहीं है तो अब purchases आप कैसे निकालोगे Purchases is equal to cost of goods sold plus closing inventory minus opening inventory तो मेरा cost of goods sold कितना था 3,80,000 plus closing inventory कितना है 34,000 minus 16,000 minus 16,500 this is equal to 3,28,000 divided by average creditors my creditors are 27 and 20 the average would be equal to 23,500 this is equal to 398 divided by 235 00 16.93 criminal account creditors days this is equal to 365 upon creditors turnover ratio this is equal to 21.55 days that means on an average creditors कि payment कित जिन में करता हूं 21.55 जिन में करता हूं 21.55 जिन में करता हूं जिन में करता जिक कितना जिए Higher तो मेरी working capital 2006 में के ने की और 2007 में के ने की ने की working capital is equal to current assets upon current liabilities, minus current liabilities current assets का summation ही यहां पे 149,500, यहां पे है 100,500, current liabilities का है 397,000, 37,000 सो मेरी working capital इस इतना आया मेरी working capital is 60,800, 1,12,500, plus average कितना हो गया, यह average हो गया, it is 6,650, government के solve करो, this would be equal to 5.77x, अगर मेरे पास एक रूप एक की working capital है, तो मैं 5.777 की क्या करता हूं, sales करता हूं, then 8, fixed assets turn over ratio, this is equal to sales divided by average fixed assets, my sales gross ₹ customers, average net fixed assets केने केना, मेरे कास fix assets से掉すashed oss, 151,000 2,54,000 उंका में एवरेश करूंगा So, this would be 2,25,000 So, this would be equal to 2.469 Last part is Total Asset Turnover Ratio This is equal to Sales upon Average Total Assets My Sales is 5,00,000 Mayre Total Assets कितने थे? 2,51,500, 4,3,500 मसकर क्या करूंगा? Average दोंगा This would be equal to 3,27,500 To, अभी मैंने क्या compute करा? मैंने अभी सारी की सारी Activity Ratio को compute करा Now, I am going to compute the Liquidity Ratio बारेक्स Liquidity Ratio मैं फस्क्राइश कर रिए था Current Ratio is equal to Current Assets upon Current Liabilities my current assets, now my entire focus would be on this particular area, sorry, this particular area, here or either mirror, my focus would be, be over here. and here, current assets upon current liability, this would be equal to 149,500 divided by 37,000, second is quick ratio, quick ratio is equal to quick assets upon current liabilities, this is equal to cash plus short term investments plus receivables. 32,000 plus 22,000 plus 34,000 divided by 37,000, my third is cash ratio, cash ratio conversion cycle is equal to debtor days plus inventory days minus creditor days. This would be equal to 149,500 divided by 37,000, 4.04. 2.378, 1.45. My debtor is 22.265 plus inventory is 24 minus creditor is 21.55. So, this would be equal to 24.75. So, this would be equal to 24.75. That means quick assets, that means quick assets divided by daily cash expenditure. That means quick assets divided by daily cash expenditure. Quick assets are how much? Quick assets are how much? Quick assets are how much? 32,000 plus 22,000 plus 34,000. So, this would be equal to 88. और आपकी खर्चे के कितने हैं, तो जो आपके expenditure हैं, एक expenditure आपका 3,80,000 को, एक expenditure आपका 29,000 को, और यह सिफ, operating income से उपर की खर्चो को मानता है, और deposition क्योंकि खर्चा नहीं है, इसलिए में deposition को include नहीं कर रहा. तो मेरा total खर्चा कितना है? मेरा total खर्चा है 4,9,000 को, तो 4-day expenditure, 4-day expenditure divided by 365, this would be equal to, 1120.547 to 1120.547, 7, this is equal to 78.53 days. तो हमने क्या करा? हमने activity ratio को सीखा, और हमने किसके सीखा? हमने अपनी liquidity ratio को सीखा, ठीक है? Now, I am proceeding to the next ratios. My next ratio is solvency. और solvency ratios basically कौन यूस करते हैं? Solvency ratios is used by the bankers. जो लोग हमें पैसा उधार कर देते हैं. अब वो यह देखना चाहते हैं, कि इस बंदे को मुझे पैसा देना चाहिए कि इस बंदे को मुझे लोन देना चाहिए, कि इस बंदे को मुझे लोन देना नहीं चाहिए. First ratio is debt to equity. इसका formula क्या होगा? Debt upon equity. Then its debt to capital. इसका formula होगा debt upon debt plus equity. और बड़त जहां से देखो क्या यह दोनों ही balance sheet item है? क्या मुझे average use करना है या नहीं करना? मुझे average worth use नहीं करना. Debt to asset. Debt to asset का formula होता है debt upon total assets. और financial leverage को मतलब होता है total assets upon equity. यह जो चार मेंने भी आपको कर रहा है. इन चार को हम क्या बोलते हैं? इन चार को हम बोलते हैं debt ratios. फिर है interest cover and fixed charge coverage ratio. इसके मैं अभी आँगा. बड़ यह पहले चार क्या थे? यह पहले चार है debt ratios. और बड़े जहान से बताईए bank debt equity को चाहता होगा जादा हो यह कम. debt equity जितनी जादा मानके चलते हैं. एक company का debt equity आ रहा है 2x. एक company का debt equity आ रहा है 4x. From the banker point of view company AXE है यह company B. इस company में अगर एक रुपे equity है तो दो रुपे debt है. इस company में अगर एक रुपे equity है तो चारुपे debt है. किसमे debt जादा? इस company में debt जादा? तो banker point of view से इस company को fund नहीं देना चाहेगी. क्यूं? इस company में बहुत जादा debt है. यह ratio जितनी कम उतना अच्छा. यह ratio जितनी कम वह signify करेगी कि आपकी business में उतना कम debt है, तो और debt जितनी भी banker से वह और debt आपको देना चाहेगी. ठीक है? second bit is debt to capital. again self-explanatory. यह भी ratio जितनी कम उतना अच्छा. मानके चलते हैं, एक company का debt equity है 2x. इस 2x का मतलब क्या है? कि in totality business को कितना रुपए चाहिए थे? 3 रुपए चाहिए थे. जिसमें से 2 रुपए debt है, और 1 रुपए equity है. इसका मतलब यह हुआ, कि इस company में 66.67% क्या है? debt है. और 33.33% क्या है? equity है. अब आप दिखेगा. अगर मुझे compute करना हो, debt upon capital, तो debt कितना है? 2 रुपए. और capital कितना है? टोटालिटी में? 3 रुपीस. 66.66% इस signifies कि अगर आपको पोटालिटी में 100 पीस के requirement है. 66% आपका क्या है? यह ratio भी जितना कम, उतना अच्छा, जितनी ratio कम, वो signify करते हैं, कि आपके business में क्या है? debt कम. ना बैनेंशीट का यह side था, sources of funds, और यह side है, application of funds. आपनी यहांपे का debt, और यह debt आपने क्या करऊगा? इन debt से आपने खरीदा होगा, बढ़े ध्जान से next ratio का देखियो, debt to asset, formula क्या बना, debt upon asset, ये ratio भी जितनी कम उतना अच्छा, that means, in assets को खरीदने के लिए आपने क्या करा है, आपने debt कम लिया, आपने leverage के chapter में भी सीखा था, as a investor, मुझे क्या पसंद नहीं है, मुझे company में debt पसंद नहीं, और जो last ratio है, that is financial ratio, financial leverage, financial leverage का formula क्या है, financial leverage का formula होता है, average total asset upon average total equity, important point to be remembered, यहां दोनों जगह मैं word क्या use कर रहा हूं, यहां दोनों जगह एक को पहली बात में average word मिस करता हूं, और यह boost ही चीज़ क्या है, यह ratio signified क्या करती है, समझते है, simple से examples, मान के चलते हम, आज मैंने एक asset खरीदा 100 rupees का, और इस 100 rupees के asset के लिए, मैंने 100% equity लगा है, और और कुद भी possible, यहां दो सेनारियो की यह share 80 rupees का रसकता है, यह share 120 का रसकता है, यह share 120 का रसकता है, यह कितने % का loss, loss is equal to 20% and gain is equal to 20%. In the next case, मैंने यह 100 rupees का share खरीदा, और अब मैंने क्या introduce कर दिया, मैंने introduce करा debt, मान के चलते है, equity is 60 rupees and debt is 40, वापर से यह 80 हुआ, यह 120 हुआ, सबसे पहले मुझे debt to repay करने, मैंने debt to repay करा 40, मैंने debt to repay करा 40, मैंने debt to repay करा 40, now I am left with 80 and I am left with 40, मेर 60 rupees 40 बंगे, मेर 60 rupees 80 बंगे, that means 20 rupees का gain and loss, 20 rupees का gain and loss over 60 rupees, तो gain percentage कितना, 33.33, loss percentage कितना, 33.33, और मैंने भी रेशो compute करी, total asset कितने का था, 100 rupees, equity कितना था, यह ratio आपका एगा 1.67, और अगर आप 1.67 को 20 से multiply कर दे, क्या answer 33.33 आता, येस, अब बड़े ध्यांसे दे परी, जो wallet, 1 और 1 की थी, by introducing the debt, आपने उस volatility को कितना कर दिया, आपने उस volatility को 1.67 करा, that means जैसी debt आता है, आपकी gains and losses क्या हो जाते हैं, magnify हो जाते हैं, आप gains भी अंदे होंगे, और losses भी क्या होंगे, अंदे, इसलिए हम आपको कहते हैं कि business में जितना कम debt, तो financial leverage का formula कहता, asset upon equity, और अगर आपका 100 रुपे का asset है, और equity 60 रुपीस का है, यह 1.67 आया, यह ratio जितनी जाजा, यह signify करते हैं कि आपके business में कोतना debt, यह minimum possible कितना हो सकता है, यह minimum हो सकता है 1, and 1 signify कि आपके business में debt नहीं हो, तो जितना कम उतना चाहिए, बरे दिलाएं से देखें, क्या यह जितने भी debt ratios थी, यहां पर मैंने 80 word यूज करा, वो एक word क्या था, कि यह ratios जितनी कम bank पर उतना ज्यादा secure, अब हम बात करेंगे coverage की, और यह coverage ratios जितने ज्यादा उतना bank पर secure, first ratio is interest cover, interest cover का formula होता है, EBIT upon interest, और दो नहीं P&L लेटर ने तो कहिंके की average नहीं होगी, मान के चलते हैं यह ratio आती है 6x, मतलब क्या हुआ, अगर मुझे एक रुपय का interest देना है, तो interest देने से पहले में 6डर कमाता हूँ और एक company का है ATEX, अगर मुझे एक रुपय interest देना है, तो, interest देने से पहले में कितना कमाता हूँ, 8位 pay, that means, मैं हम इ papi interest को कितने times cover कर रहूँ, मैं अपने इंट्रस्स का आठ गना कमाता हूं और मैं अपने इंट्रस्स का छे गना कमाता हूं बंकार कहा पर जाधा सिक्यों हो रहा हूं बंकर कहा खुशो कुद। आर ठीए और कुदु बी यह राशियो ई जितनी जाधा बंकर लोटिखना सिक्यों okay then the next one is इसका formula क्या है EBIT plus rent divided by rent plus interest then is the fixed expenditures. वो fixed खर्चे क्या मेरे EBIT में already minus हो चुछे है? Yes. So, मैंने उनको वापस से जोड़ा. और यह क्या signify करता है? यह fixed खर्चे देने से पहले में कितना कमाता है? और यह fixed खर्चे कितने ही कितना है? मान के चलते हैं, this is 1 lakh and this is 25,000 that means 5 bucks. अगर मुझे एक रो पेकर rent or interest मुझे मुझे वन रोपीस के fixed cost क्या है? तो मैं 5 खर्च कमाता है. वो उस cost को 5 गुना cover कर रहा है. यह ratio जितनी ज़्यादा भांकर उतना secure. इसने क्या बताया interest cover ने? कि मैं अपनी interest cost को कितने times cover कर रहा हूँ? और fixed charge ने बताया मैं अपनी fixed cost को कितने times cover कर रहा हूँ? और बड fixed cost rental रहा हूँ? तो मैंने इसको पहले जोड रहा हूँ. जोडने का purpose कि मैं इस खर्चे से पहले कितना कमा रहा हूँ? और इस खर्च को करने के लिए मैं उसको कितने times cover कर रहा हूँ? तो अगर यह 55 है? यह 1 है? तो अगर 1 गुपे का खर्चा है, तो मैं उसको 5 times cover 1. So, this was the solven यह दोनु ही एक कौम कहते हैं, debt ratios, एक कौम कहते हैं coverage ratios, debt ratios जितनी कम उतना अच्छा, coverage ratios जितनी ज्यादा उतना अच्छा, ठीक है कभी एक numerical की हैं से करेंगे. My first is debt upon equity, my debt in the business is 83 and the equity is 283 500, the Hidesha Kutna Banam, 83 000 divided by 283 500 divided by 283 500 this is equal to 0.2927, debt upon capital is equal to 83 000 plus 83 000 divided by 83 000 plus 283 500, this is equal to 0.264, this is equal to 0.264, then its debt upon asset 83 000 plus, total asset skipping, sold as 3500, 0.2057, financial leverage is equal to 0.2057, financial leverage is equal to asset upon equity, equity, equity कितना है, यह minimum कितना होता है, 1 और यह जितना ज्यादा उतना बड़ा, then interest coverage issue, EBIT upon interest, मेरा EBIT कितना है, operating income is known as EBIT, so this is 79 000, और मेरे इंप्रस के खर्चे कितना है, 80 000, so this is equal to 43 8a tax, data में, question में fixed expenditure का data नहीं गिवा, so we are not in a position to compute, but मानके चलते हैं, अगर यह lease payments हमें दिया होता, 20 000 का, तो में क्या करता, fixed charge coverage ratio is equal to EBIT plus lease payments ordained divided by interest plus lease, this is equal to 79 plus 20 divided by 1800 plus 20, गर में को सूल्स करूं, 99 000 divided by 218 00, this would be equal to 54.54 tax, ठीक है, so हमने कितनी ratios कर ली, हमने activity ratio करा, हमने solvency करा, and हमने liquidity करा, activity में मैंने 3 चीज़े सीखी थी, एक को मैंने बोला, total asset, total, sorry, एक को मैंने बोला, total asset turnover ratio, एक को मैंने का था fixed asset, और एक को मैंने का था working capital, और इस working capital को मैंने 3 part में divide करा था, मैंने का था debtor days, inventory days, and private areas, ये जितना ज्यादा उतना अच्छा, जितना ज्यादा उतना अच्छा, जितना ज्यादा उतना अच्छा, ये जितने काम, और debtor turnover ratio जितनी ज्यादा, ये जितना काम, प्रवाइड दा की inventory days जितने काम उतना अच्छा, प्रविज्चे पर नहीं हो रहे हैं और यह जतना ज्ञादा उफने अच्छा कि यह अत्वी में आपकर आपके। Solvency में आपने सीखवा, Debt Ratio Coverage, जितने ज्यादा उफना अच्छा, जितने कम उतना अच्छा और लिक्विडिटी में अपनी क्या सीखा? आइडल वेश्ट यह जादा नहीं होनी चाहिए यह इतन ही होनी चाहिए जितने हो चैनल ठीक है? Now friends, we are going to start with profitability ratios और profitability ratios को मैंने दो parts में divide कर रखा है एक को मैंने का है based upon sales और एक को मैंने का है based upon return Based upon sales में क्या दिखेंगे? हम company के profit margins को दिखेंगे और ये profit margins जितने जादा उतने अच्छे मेरा पहला नम क्या आता है? पहला है net profit margin net profit margin का मतलब है your net income divided by sales और ये जितने जादा होंगे उतना अच्छा इसका मतलब क्या हुआ? मान के चलते हैं आपके net profit margins हा रहे हैं 0.20 के और 20% इसका मतलब है अगर आप 1 रुपे की sales करते हो तो 0.20 आपके क्या है? net profits है फिर आए आपका gross profit margin gross profit margin का formula होगा gross profit divided by sales operating profit का margin next is operating profit margin इसका formula है EBIT upon sales and my last one is pretext margin pretext margin का मतलब है EBIT upon sales और यह जितने जादा उतना अच्छा फिर मेरा आता है based upon return based upon return का मतलब है यह ratios मुझे क्या बोलेंगे? कि अगर मैंने business में एक रुपए लगाया तो अपने एक रुपए की उपर मैंने कितना कमाया और यह ratios भी जितनी जादा उतनी अच्छी लेकिन मैं due point में बोलूँगा it is not always true अधिकतर cases में जितना जादा return उतनी अच्छी बात है except for one scenario जो हम किसमें सीखेंगे जो अभी हम due point analysis में करने वाले है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अगर मैं business में एक रुपए लगाता हूँ तो मैं अपने एक रुपए की उपर कितनी return कमा रहा है अगर आप बड़े ध्यान से देखिए अगर ये मेरी balance sheet है this is equity debt this is my fixed assets this is my current assets and current liabilities अब इन लोगों ने पैसा दिया है अब मैं इनकी return compute करना चाहता हूँ इन्होंने जो मेरे business में एक रुपए लगाया इन्होंने कितने रुपए कमाया है first one is return on assets so return on assets का formula क्या होता है return on assets is equal to net income divided by average total assets जहां total assets का मतलब क्या है current assets plus fixed assets और at times हमें क्या compute करना पड़ता है हमें adjusted ROI को भी compute करना पड़ता है adjusted ROI में हम क्या करते हैं हम net income लेते हैं plus interest के expenses को add कर देते हैं और यहां पर लिखते हैं average total asset now what is the logic of adding the interest here क्योंकि हम कहते हैं हम इन दोनों पर निकालना चाहते हैं return और इन दोनों को अगर मैं देखू balance sheet का total तो balance sheet का asset is always equal to the liability तो क्या इसमें debt included हैं yes तो कई लोग क्या करते हैं adjusted ROI भी निकालते हैं जिसमें वो क्या करते हैं interest को खर्चा नहीं मानते वो कहते हैं कि interest के साथ हमने मिलके कितने रुपए कम है तो net income इसे interest minus होता है मैंने वापस interest को add करा और जैसी मैं interest को add करने लगा तो जो tax की savings थी है वो tax की savings नहीं होंगी तो इसलिए मैं उसको net of tax add करा now point to be remember is that यहां पे वो किस की बात कर रहा है यहां पे वो gross interest expenses की बात कर रहा है आप उन्हें net मत कर दीजेगा net का मतलब क्या है इसमें से interest की income को minus नहीं करेगा simply आपको add क्या करना है interest expenses net of tax so ROI का मतलब क्या है अगर मैंने 1 रुपए business में लगाया हुआ है तो उसकी उपर मैंने कितने percent return कमाया next one is operating return on assets यह simple है यहां पे मेरा numerator हो जाएगा EBIT upon average total assets return on total capital employed का formula होगा EBIT debt or equity ने मिलके क्या कमाया debt or equity ने मिलके कमाया EBIT divided by short term debt plus long term debt plus equity and final is ROE ROE का मतलब है कि equity holders ने क्या कमाया equity holders ने कमाया net income minus preference dividend divided by equity तो हमने profitability ratio सीखी profitability ratio की case में मैंने क्या करा उसको दो parts में divide करा एक को मैंने का based upon sales एक को मैंने का based upon return यह जितने जादा उतना अच्छा based upon return ने क्या का अगर मैं बिजनिस में लगा रहा हूँ उसकी उपर मेंने कितने कमाया और based upon sales ने का अगर एक रूपे की sales हो रही है तो उसके अंदर मुनाफिय कितने हैं ठीक है सब अब एक example की हज से हम यह सारी की सारी ratios को compute कर लेते हैं so my first one is net profit margin so net profit margin would be equal to net income which is 54,000 divided by sales जो की है मेरा 5,00,000 then मेरा था gross profit margin gross profit margin is equal to gross profit 1,20,000 1,20,000 divided by 5,00,000 then it's EBIT margin operating income क्या कहते हैं EBIT this is equal to 79,000 divided by 5,00,000 and my last one is EBIT margin which is equal to earning before tax 75,000 divided by 5,00 तो मैंने सारे के सारे profitability ratios निकाली अब मैं कौन सी ratios निकालूँगा return ratios so return ratio में मेरा first क्या है return ratio मेरा first है ROA और ROA के लिए मैं आपको formula क्या बोला था net income divided by average total assets my net income is 54,000 and my average total asset is 251,500 plus 403,500 divided by 2 this would be equal to 16.48% फिर मैंने आपको सिखाया था adjusted ROA adjusted ROA की case मैं क्या करते हैं net income plus interest net of tax divided by average total asset ये तो आपने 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 निकाल रखा है my numerator would be 54,000 plus interest के खर्चे interest के खर्चे interest के पर नीचर कितना है 1800 अब इसको मुझे क्या करना है पड़ेगा net of tax अभी मैं tax का rate कम्प्यूट कर लूँगा divided by 251,500 plus 403,500 raised to the power 2 और बड़े धियान से देखिए मेरा tax rate कितना है मैं 21,000 का tax देता हूँ और इंकम आफ 75,000 तो मेरा tax rate कितना हुआ मेरा tax rate है 28% अगर आप इसको solve करेंगे तो मेरा निक्स क्या था मेरा. नियरोणोड रविल्या मैरा निक्सा रविल्या रविल्या आपका EBIT कितना है 79,000 divided by 25100 plus 403500 less to the power 2 अगर आप इसको solve कर देंगे this would be equal to 24.12 percent. My next is return on total capital employee ROCE formula वत P upon total capital employee this is equal to 79,000 और मेरा capital employed कितना था मेरा capital employed का मतलब होते है long term date plus equity short term date given नहीं है तो 2006 मेरा capital employed था 218 00 plus 190,000 2007 मेरा capital employed है 83,000 plus 283 00 अगर आप इसका average कर लेंगे 27.32% and my last is ROE this is net income upon average total equity net income is 54,000 plus this is the average equity 1,90,000 plus 283,500 divided by 2 so this would be equal to 22.80% तो अगर equity holders एक रूपर बिजनस में लगाते हैं तो वो कितना कमाते हैं वो 0.2280 रूपीज कमा रहे हैं for their 1 रूपी इन्वेस्टे इन दी बिजनस so with this we have completed all the ratios हमने activity ratio देखा, liquidity देखा, solvency देखा and profitability देखा ठीक है and I would really appreciate कि जो भी आपकी reference book में questions दी हैं यह काफी simple थे तो आप प्लीज एक दो questions करेंगे तो automatically आपका इस पे आपको knowledge आजाएगी plus from the exam point of view these are very important for a में ऐसा कोई question नहीं होगा जिसमें ratios नहीं होगे तो ratios भाती जादा important topic है ठीक है आगे देखते है so now अब हमें क्या करना है अब एक example हम करेंगे जिसमें हमें क्या कर रखा है हमें companies के कुछ ratios दे रखी है और हमें देखना है कि रखा है या निकरेंगें है परते हैं which of the following choices best describe a reasonable conclusion that an analyst might make about the company's efficiency level over the 4 year period company A has shown a greater improvement in efficiency than company B as indicated by total asset turnover ratio increasing from 0.6 to 0.2 to 1.19 तो ये क्या कह रहे हैं ये कह रहे हैं कम्पनी एक की टोटल एसे टनोव रिशो इंप्रूव हुई है 0.6 से लेके 1.19 ये अच्छी बात है ये बुरी बात है देखते हैं वो इस रिशो की बात कर रहे हैं ये रिशो कम्पनी एका था 0.6 और 0.6 से ये बढ़ते बढ़ते कितने पर आगया 1.19 और कम्पनी बी की ये 1.19 से गिर की कितने पर आगया 1.02 टोटल एसे टनोव रिशो जादा अच्छी ये का ये जितना जादा उतने एफिशेंटली आप अपने रिसोर्स को क्या कर रहे हो यूटिलाइज कर रहे हो और कम्पनी ए का ये 0.60 से इंक्रीज हो गया है 1.19 क्या ये अच्छी बात है ति आंसर इस येस कम्पनी ए की परफॉर्मेंस इंप्रूव होई है कम्पनी ए ने इन कम्पारिजम टो भी अपने एसेट्स को जादा एफिशेंटली इउटिलाइज कर रहे हो अगला पढ़ते हैं इन 2007 कम्पनी ए इन्वेंट्री देज 5 के थे इन्डिकेट्स दाट इन लेस एफिशेंट आट इन्वेंट्री मैनेजबंट दाट कम्पनी भी विच हैड आ इन्वेंट्री देज और इसके inventory days कितने हैं 41 के, मैंने कहा था inventory days के और चाहिए optimum, और अगर आप अपनी sales growth को meet कर पा रहे हैं, जो भी industry की sales growth है, that means assuming all other things to be constant, inventory days जितने कम उतना अच्छा, that means यहां पर मैं assumption क्या ले रहा हूँ, मानके चलते हैं, क्योंकि sales growth को data नहीं गिवा, तो मानके चलते हैं, assumption, both have same sales growth, जो दोनों companies हैं, उनकी sales growth ब्राबर है, अब जिसके inventory days कम, that means वो अपने resources को उतना efficiently utilize कर रहे हैं, क्योंकि मैं आपना पैसा कम फसा के रखा है, यहां पर क्या वो सही बात बोर रहे हैं, in 2007, company A, inventory days of itna, indicate that it is less efficient, क्या वो less efficient है यह more efficient है, company A is more efficient in inventory management than company B, so this is incorrect statement, in 2008, company A, companies B, receivable turnover of 8, indicates that it was more efficient at receivable management than company A, which had a turnover of 11.57, मैंने एक चीज आपको सिखाई थी, कि debtor days is equal to 365 upon debtor turnover ratio, और मैंने का था, debtor days जितने कम उतना अच्छा, that means debtor turnover ratio जितनी जादा उतना अच्छा, अब 2008 में, इनका turnover कितना है, इनका turnover है 11, और इनका turnover कितना है, इनका turnover है 7, और अगर यही बात में debtor days में करना चाओ, तो इनको payment मिलती है 35 दिन में, इनको payment मिलती है 35 दिन में, company A better है, यह company B, company A is more efficient in debtor management, क्योंकि इसको पैसा कितने दिनों में मिल रहा है, उसको पैसा मिलता है 35 दिन में, वीजा भी company B को कितना मिल रहा है 45, देखते हैं उनका लिखा है, company B is more efficient, answer is incorrect, क्योंकि company B को पैसा कितने दिनों में मिल रहा है 45 दिन में, और company A को पैसा कितने दिनों में मिल रहा है 35 दिन में, so company A is more efficient, यह भी गलत है, over the 4 years company B has shown improvement in efficiency then company A as indicated by net profit margin of 4.62 क्या ये लाइन भी सही है ये गलत है ये लाइन incorrect है क्यों उसने क्या बोला efficiency efficiency net profit margin से पता नहीं लगती efficiency किस से पता लगती है activity ratio से so ये statement भी आपका incorrect है क्योंकि profit तो ये बताते हैं कि आप मुनाफिक इतने ज़्यादा कमाते है efficiency होती है resources की so efficiency is governed by activity ratio वो profitability से compare कर रहा है this is also the incorrect answer तो आपकी exam में ऐसे questions आने वाले हैं चीक है अब दिखते हैं अगला question और सारी अगला concept जो की है due point मैंने अभी आपको बोला था कि ROE means equity holders ने क्या कमाया जो उन्होंने एक रूपे लगाया था उन्होंने कमाया net income divided by equity तो अगर वो एक रूपे लगाते हैं अपने एक रूपे की उपर उनकी कितनी कमाई है और इसको मैं थोड़ा extend करके लिखना चाहता हूँ और आप बताएगे क्या मैंने सही लिखा या गलत मैं इसको एक और स्टाइल में लिखना चाहता हूँ और ROE यहां पर EAT लिखना हूँ EAT EAT EBT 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 EBIT EBT TIBIT W cycl겠다 EBT TOTAL assets upon assets, मैं लो total assets divided by equity, क्या मैं लिख सकता हूँ, the answer is yes, और अभी मैंने आपको कह था, ROE जितना ज्यादा उतना अच्छा, this is incorrect, इस ROE को मैंने क्या करा, इस ROE को मैंने फाइफ पार्ट्स में डिवाइट करा, और यह जो पहले चार पार्ट्स हैं, यह जितना ज्यादा उतना अच्छा, that means अगर ROE पहले चार फाक्टर्स की वज़े से ज्यादा आ रहा है, it's a positive thing, और यह लास्ट चीज़ की वज़े से ROE जादा आ रहा है, it is a negative, अब आप में को नाम बतारेंगे, चीक है, इस के लिए मुझे इस ratio के लिए अच्छा सा नाम बताईए, कि आप इस ratio को, मैं leverage ratio कह सकता हूँ, और मैंने आपको कहा था, यह leverage ratio minimum कितना होगा, इससे ROE जादा आ रहा है, this is not a positive thing, क्यों, आज मुनाफ़े जादा हुए हैं, no doubt, बट कल को अगर आपके बिजनस में losses हुए, तो losses भी आपको जादा होने वाले हैं, यह profit आपको क्यों होने हैं, क्योंकि आप में business में क्या था, leverage था, leverage magnifies the gain, आज यह अंधे होएं, कल को losses भी क्या होंगे, अंधे होंगे, यह leverage ratio है, यह जितना कम, उतना अच्छा, बाकि सारी चीज़ें, जितनी जादा, उतनी अच्छा है, यहाँ पर लिखेंगे, leverage ratio minimum कितना हो सकता है, leverage ratio, minimum, इस के लिएक अच्छा सा नाम दीजी, sales upon total asset, क्याइस को मैं बोल सकता हूँ, asset, turnover ratio, और asset, turnover ratio आपने का था, जितने जादा, उतना अच्छा, इसके लिए मैंने word यूज करा, ABIT margin, इसके लिए मैंने word यूज करा, interest burden, और यहाँ पर मैंने word यूज करा, text burden, और यह दोनों कितने हो सकते हैं, यह दोनों maximum 1 हो सकते हैं, अब लिखे, यह दोनों कितने हो सकते हैं, यह दोनों maximum 1 हो सकते हैं, समझते हैं, मान के चलते हैं, एक कंपनी का EBIT है 100, इंकर चलते हैं, एक क्या चलते हैं, एक कुछ अब चलते हैं, एक क्या लिखे, एक क्या लिखे, 90 upon 100 और इस particular चीज़ को मैंने का text burden और इसको मैंने का interest burden बड़े ध्यान से देखिए 90 रोपे मैंने कमाए अगर ये text 0 होता तो यहां पर value किया जाता 90 90 divided by 90 that means ये ratio maximum कितना हो सकता है ये ratio maximum 1 और जितना जाधा text होगा 30%, 40%, 50% ये ratio क्या आती जाएगी ये ratio आपकी गिरती जाएगी और इसको हम एक और तरीके से भी लिख सकता है अगर आप इसको solve करेंगे तो ये आपको कितना आता है ये आप कहते है 72 divided by 90 this should be 80% और ये 80% एक और तरीके से भी आ सकता था 1 minus tax rate tax rate 20% था तो क्या 80 हुआ? येस और जितना जाधा tax rate होता जाएगा मानके चलते हैं कमपनी का tax rate है 50% तो tax burden कितना हो 50% ROE आपका गिर जाएगा जितना कम tax उतना जाधा आपका ROE similarly मानके चलते हैं यहाँ पर interest जो होता वो 0 होता तो यहाँ पर 100 आ जाता 100 divided by 100 यह ratio भी maximum कितनी हो सकती है यह ratio भी maximum 1 होगी और जितना जाधा आपमें interest का burden होगा numerator आपका छोटा होता जाएगा और numerator छोटा होगा तापकी ROE कम हो जाएगा that means मेरे पहले 4 components जितने जाधा उतना अच्छा अगर यह जाधा आ रहा है in respect to the comparable company that means मेरे उपर tix का button का में मेरे उपर interest का button का में मेरे अंदर margin जाधा है और मैं अपने assets को efficiently utilize कर रहा हूँ अगर last component जाधा है that signifies आज के gain अधिक हुए है no doubt but यह किस की वज़स से हुए है debt की वज़स से कल को अगर losses हुए तो losses भी क्या होने वाले है make me find ठीक है तो देखते हैं question करते है so हमने कान सा करा यह basic वाला quit कर लीजएगा हमने कान सा करा 5-way that means the extended one इसको मैंने का tax burden इसको मैंने का interest burden इसको मैंने बोला EBIT margin इसको मैंने का assets turnover ratio और last वाले को मैंने का leverage ratio और last वाला जितना कम उतना अच्छा बाकि चार components जितने ज़्यादा उतना अच्छा देखते हैं consider the following information ये company का ROE है और अगर में सारी चीज़ों को multiply करूँ एक दूसरे से क्या मेरे पास ये ROE वाला figure आजाएगा तो ये ROE वाला figure होगा based upon this information comment on the negative trend in the company ROE आपको negative trend पे compare करने की company की ROE 24 से 9 पे क्यों आ गई है क्या factors हैं मैंने सबसे पहले देखा text burden और text burden ये वाला answer जितना जादा उतना चाहिए maximum possible कितना सकता है why ये 62, 62 ये almost constant रहा है इसमें कोई change नहीं है interest भी almost constant रहा है EBITDA margins EBITDA margins company के 14 से गिर के कितने पे हो गए 8.63 क्या अगर EBITDA margins गिरेंगे मेरा ROE गिरेगा answer is yes so one of the factor is EBIT margin और company के EBIT margin 14 से गिर के कितने पे आ गए है 8.63 पे asset turnover ratio भी जितनी जादा उतना अच्छा शुरू में company की asset turnover ratio थी 1.58 और अब asset turnover ratio कितनी है 8.85 so the second reason is decline in ROE is asset turnover ratio leverage आपको almost constant रहा है so what are the two factors जिसके वज़े से मेरा ROE गिरा है decline in the EBIT margins and decline in the asset turnover अब hypothetically मान के चलते है कि यहां पर यह ratio होता 1 और यहां पर यह ratio होता 2 क्या यह negative होता या positive कि इसको आप negative मानने वाले because there has been increase in the financial leverage तो आप इसको positive नहीं मानोगे इसको भी आप क्या मानोगे negative बाकि चार components जितने जादा उतने अच्छे last वाला component जितना कम उतना अच्छा ठीक है सब now हम सब अब एक रिश्यो और रह गई है जो हम किसमें सीखने वाले है equity में और income कहते हैं multiples पहले मतलब समझ लेते हैं though we are going to cover this in detail कहां पर यह हम detail में सीखेंगे in the chapter equity अब जब मैं किसी company के valuation करता हूं तो valuation दो तरीके से होती है income कहते हैं absolute approach और income कहते हैं relative approach income कहते हैं absolute approach income कहते हैं relative approach और मान के चलते हैं आज मैंने अप्से पूछा कि आपके घर की कीमत क्या है धालेशन करना चाहते हों और क्या practical life में आपने कभी किसी चीज की valuation करी है the answer is yes आपने number of time से variation करे है example मैंने आपसे पूछा कि बेटा आपके घर की कीमत क्या आपने का sir the value of my house is 2 करो मैंने का भी ये 2 करोड का value आया कांसे आपने का sir अभी अभी मेरी गली में घर विका है और वो घर 2 करोड का विका है तो मुझे लगता है आपका admission हुआ ISB में और मैंने आपसे पूछा what is the average package you are expecting आपने का sir I am expecting a average package of 22 lakh मैंने का ये 22 lakh का figure आया कांसे आपने का sir अगर मैं last year का placement report देखू तो average package 22 का है तो मुझे लगता है मेरा package भी 22 का होगा that means relative valuation करते वक्त आपने दो assumptions लिए वो दो assumptions क्या है पहली बाद ये जो 2 कोरोड का rate है this is the correct rate मानके चलते हैं जब ISB आई थी जब कैंपस में companies आई थी last year तब क्या था तब e-commerce boom पे था higher package चला गया ये market election year था market में इतना ज़दा बूम नहीं था जिसकी होज़े से वो package कम लगा आप मानके चलते हैं ये 22 लाग का package जो है that is a true rate this is the first assumption second assumption is that you are equal to an average guy could be possible आप एक average बच्चे से अच्छे हो could be possible आप एक average बच्चे से कम हो but आपने क्या माना आपने माना कि मैं एक average बच्चे के बड़ा ब़ग अब relative का मतलब समझो relative का मतलब है किसी से मेरी तुलना करो और बताओ कि मेरी value क्या होगी और हम इसमें क्या निकालते हैं इसमें हम multiples निकालते हैं और multiples का मतलब simple एक ही है for one rupee profit what is the price I am pink तुम्हें एक रुपे मुनाफ़े के लिए क्या कीमत पे कर लागते हैं मान के चलते हैं एक और example so that आपको clear हो जाए बड़ ये multiples हम निकालना कहां पर सीखेंगे ये multiples हम निकालना सीखेंगे in the chapter equity मान के चलते हैं कि एक लड़का है उसको एक लड़की से प्यार हुआ और जब लड़की से प्यार हुआ तो अब घर पे शादी की बाते चल लेगा और ये जो लड़का है इसकी कालिफिकेशन क्या है ये बीकौम है। CA है, CFA है, ISB है और लाखो डिग्री है और इसका package अभी है 10 लाख रुपए का और इस 10 लाख रुपए के लिए उसने बोले क्योंकि मैं अन करता हूँ So I want a dory of 60 लाख रुपीस ये deal किस multiple पे हो रही है ये deal हो रही है मेरे 6 के multiple पे That means multiple का मतला क्या हुआ, for 1 रुपी profit, what is the price I am ready to pay मांग के चलते हैं, इसी जैसे एक और comparable लड़का है और उसका package है 20 लाख तो आप उसके लिए क्या package निकालोगे उसके कितना उसका value क्या है उस लड़के का value हो जाएगा 1.2 करोट और ये 1.2 करोट कैसे आया आपने simply वो multiple उठाके जो आपने उपर निकाला था comparable companies का वो ही multiple इसकी earnings पे लगा दिया point to be remember for a premium company we are ready to pay a higher price एक microphone है, एक iPhone है क्या मैं iPhone के लिए higher price पे करता हूँ, yes, why? because it's a premium product ठीक है तो ये detail में हम काम पे सीखने वाले anyways ये हम detail में सीखेंगे in the chapter valuation जो आएगा equity के under so this about price to earnings, price to cash flow, price to sales simple एक ही लाइन अप पढ़ेंगे for one rupee profit what is the price I am paying now credit analysis करते वाग credit analysis का मतला है banker जब आपको लोन देथा है तो वो किन ratios में इंक्रस्टेड है the banker is interested in only one ratio जो कि है आपकी solvency वो देखेगा कि debt ratios कितनी है और coverage ratios debt ratios जितनी कम उतना अच्छा और coverage ratios जितनी जादा उतना अच्छा now my next LOS is explain the requirement for segment reporting and calculate segment reporting ratios अब मैंने अपको इस क्लास जब स्टार्ट हुई थी तब मैंने आपको एक एक ग्जाम्पल दिया था that reliance जो है for different businesses में so reliance कौन कान से business में it is in oil refinery it is in petrochemicals it is in oil and gas it is in digital business as well अब मुझे reliance की valuation करनी है तो मैं reliance की valuation करूँ तो करूँ कैसे reliance की valuation करने के लिए कौन सी approach follow करते हैं हम SOTP approach follow करते हैं सरब SOTP का मतलब क्या है SOTP का मतलब है sum of total parts that means मैं क्या करूँगा इस business की अलग से value करूँगा इस business की अलग से value करूँगा इस business की अलग से value करूँगा और इस business की अलग से value करूँगा बट सर अगर आप इन businesses को अलग से value करना चाहते हो क्या आपके पास इनके अलग-अलग financial statements हैं तो accounting standards क्या कहते हैं accounting standards कहते हैं है reliance तोमारी जितने जितनी segments है उस सब के आपको क्या करने पड़ेंगे उस सब के आपको हमें देने पड़ेंगे segment reporting कि उस particular business से आपने कितने रुपै कमाए उस particular business में आपके क्या losses क्या profit थे यह सारे के सारे आपको disclose करने पड़ेंगे तो अभी मैं आपको क्या दिखा रहा हूँ अभी मैं आपको reliance का annual report दिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि reliance ने क्या कर रखाए यह segment reporting करके दिखाई हुई है कि वह oil and gas से कितना कमाता है petrochemical से कितना कमाता है oil and gas से कितना कमाता है अब इन सब का विसे purpose क्या है कल को तुम्हें equity में valuation सीखनी है और आपको reliance की valuation करनी है कि आपके according उसकी value कितनी है तो आप कौनसी approach follow करोगे sum of total parts हर business को अलग-अलग value करोगे और जोर्दोगे और हर business को अलग value करने के लिए मुझे किसकी help चाहिए again मुझे उससे analyze करना है with the help of ratios किसी business की जादा profitability होगी किसी में जादा debt होगा किसी में कुछ होगा यह सारी की सारी चीज़े मैं कहां से दिखूँगा segment reporting से तो आपको इक पर मैं दिखाता हूँ so this is the annual report of reliance और यहाँ पर मैं control if करता हूँ segment reporting और देखे कंपनी ने अपने segment reporting क्या दिखा रखिया है कंपनी ने यहाँ पर दिखा रखा है refinery, petrochemical, oil and gas, retail, digital, others और उसने बताया कि हर एक से मेरा turnover कितना है profits कितने है, interest के खर्चे क्या है यह सारी की सारी बाते कंपनी अपने segments में दे रही है उसके assets कितने है, उसकी liabilities कितनी है क्या यह मेरे लिए as a analyst important है yes, क्यों कि मुझे कल को in totality इनकी valuation करनी है similarly, एक और example में आपको दूँगा ITC, ITC is a company which is into FMCG business, hotel business, cigarette business क्या हर business को मुझे अलग से value करना है yes, मैं क्या देखूंगा मेरे लिए उनकी segment reporting एक बहुत important part है ठीक है सार, इक बार देख लेते हैं a business or a geographic segment is a portion of a firm that has risk and return distinguished from the rest of the firm and accounts for more than 10% of the firm's sales and assets यह क्या कहने चाहता है अगर किसी particular business segment से तुमारी मानकों चलता है total sale है 100 रुपए और उस particular business में से 10 या 10 रुपए कि जादा की sale हो रही है तो आपको उसकी segment reporting करना mandatory है ठीक है अब यहाँ पर देखेंगे एक जगा उसने word क्या लिखा है एक जगा word उसने लिखा है others इस others में क्या होगा इस others में Jio included है तो इन्होंने Jio को अलग से अभी क्यों नहीं दिखाया could be possible कि अभी Jio इतना बड़ा नहीं है from the reliance point of view जिसकी segment reporting मुझे अलग से करनी पड़े ठीक है तो इस वस अन्धी segment reporting now the next LOS is describe how ratio analysis and other techniques can be used to model and forecast earnings ये point हाला मैं आपको अरड़ी बता दिया कि मैं क्या करता हूँ मैं सिफ sales की assumption लेता हूँ और बाकी सारी की सारी assumptions क्या होँगी relative to sales debt कितना percent होगा sales का इतना percent equity कितना होगा profits कितना होगी that means with the help of ratios मैं company का historical behavior देखता हूँ historically companies के क्या margins देखता है और उसी के basis पे मैं क्या करता हूँ forecasting करता हूँ so these are help in making the forecasting statements और forecasting की हगसे में क्या करूँगा पहला काम valuations करता हूँ और दूसरा काम credit underwriting the meaning of credit underwriting is कि क्या मुझे उस बंदे को पैसा उधार की form में देना है या नहीं और valuation का मतलब है कि क्या उस business में मुझे equity की तरह invest करना है या ठीक है now the last part of the chapter हमने सीख लिया था कि फोर तरीके होते हैं एक को मैंने का था ratios एक को मैंने का था common size एक graphical एक regulation तो common size का मतलब क्या है ratios हमने कर लिया common size दो तरीके के होते हैं एक को हम vertical कहते हैं एक को हम horizontal कहते हैं मानके चलते हैं एक कमपनी की sales है 100 और EAT है 20 यहाँ पर sales ही 200 और यह हो गया 30 मैंने क्या compute करा मैंने profit margin compute करे profit margin यहाँ पर थे 20 परसें और यहाँ पर मेरे आते हैं I think 15 परसें यह जो मैंने analysis करा इसको मैं क्या कहता हूँ vertical vertical का मतलब क्या है जितने भी PNL के components थे उन सब के लिए मैंने base क्या use करा मैंने इसको सब को divide कर दिया उस year की sales से और मैंने का अब बताओ कि मेरी profitability इंप्रूव हुई है या debtorate इस तरीके को हम कहते हैं vertical PNL के case में मैं सारी के सारी line items को किस से divide कर दूँगा sales से और balance sheet में मैं किस को divide कर दूँगा by total assets horizontal में हम क्या करते हैं इसको compare करते हैं विधी प्रिविए से मैं सेल्स हाज ग्रोण बाई 50 परस्ट मैं सेल्स हाज ग्रोण बाई 100 परस्ट मैं प्रोफिट्स हाज ग्रोण बाई 50 परस्ट अगर आप ऐसा analysis कर रहे हैं इसको हम horizontal कहते हैं और vertical की case में हम कैसे करते हैं सारी की सारी चीज़ों को sales से divide एबर पढ़ते हैं vertical stated as a percentage of sales for income statement and as a percentage of total assets for balance sheet horizontal में क्या करते हैं हम previous year से compare करते हैं कि मेरी value improve हुई है या debtorate हुई है graphical यहां पर हम graphical presentations करेंगे line charts बनाएंगे और बताएंगे कि company की performance improve है यह data rate and last one is the regression regression का मतलब क्या है regression हम सीखेंगे portfolio में but regression का मतलब गी है based upon which हम दो dependence में क्या करते हैं दो dependent variables में relationship find out करने की कोशिश करते हैं और में GDP growth का figure लेके आया 7% अगर GDP growth rate इतना होगा तो what is the sales I am targeting that means I want to know the relationship between GDP growth was and my sales growth तो इसको हम कहते हैं regression एक बार फिर से ratios हमने पूरा detail में करा फिर हमने सीखा common size common size में as a percentage of sales निकालता हूँ and as a percentage of total asset और मैं क्या करता हूँ या तो मैं मैं previous year से compare करता हूँ previous year से compare कर रहा हूँ तो उसको हम कहते है horizontal as a percentage of sales कर रहा हूँ तो उसको मैं कहता हूँ वर्टिकल फिर मैंने अपको का graphical graphical की forms में different different graphs बनाते हैं और बताते हैं कि company की performance कैसे रही है and last one is the regression regression में मैंने का I've tried to identify the relationship between two variables ठीक है दो जब हम beta का formula करेंगे तो beta का formula किस क्यूपर based है beta का formula based होता है regression क्यूपर और इसका formula क्या होता है वैसे though it is not required covariance upon variance covariance of my stock return with the market divided by the variance of the market that means मेर और market के returns में क्या relationship है ठीक है so this we try to find out with the help of a independent variable so with this we have covered your ratios and believe me कि अगर जितने भी chapters हम नहीं करें FRA में कोई एक chapter जिसके उपर मैं भहत जादा emphasis करने चाहता हूं that is going to be the ratio and mark my words जितने FRA के questions आएंगे उन सब में ratios आने वाला है ठीक है so do this chapter properly numericals इतने नहीं हैं जैसे भहत basic basic numericals है but आपको identify करना आना चाहिए कि कौनसी रेशो जाद अच्छी है कौनसी रेशो कम अच्छी है ठीक है? Thank you Hello friends Now we are going to start with our next chapter जिसका नाम क्या है? introductory chapter हाला यह chapter हमने starting में करना चाहिए था but हमने क्या करा हूं हमने सब से पहले जो मुश्किल study session थे study session 8 & 7 हमने उनको रापक करा अब हम basic study session पे आ रहे है which would be the introduction now इसका logic क्या था मैंने ऐसा करा क्यों मैंने इसलिए ऐसा करा क्योंकि मैं अपने regular batches में भी क्या करता हूं सबसे पहले में difficult topics को उठाता हूं ना the best part would be कि एक बार आपको difficult topics समझ में आदे तो यह introductory basic chapters हैं आपको बहुत अच्छे रंग से समझ में आएंगे है ठीक है? अब इस chapter में मैं सीखने वाला हूं कि सबसे पहला LOS जो है मेरा which would be the LOS A वो कहता है कि company को financial statements बनाने की ज़रूरत क्या है? क्यों एक management financial statements को बना है? जब मैं word use करता हूं financial statements इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ मेरा P&L account my balance sheet my cash flow statements and notes to accounts और H इस हमने और सीखे थी statement of changes in equity अगर में इन 5 चीज़ों को जोड़ दो तही मेरा financial statements बनते हैं अब इसकी requirement क्या है? Now the requirement is that there are different stakeholders जो मेरी company में interested है वो लोग कौन interested है? Number one would be the investors जिन लोगों ने मेरी company में पैसा लगा रखा है company तुमारा हद बनता है कि बताओ कि particular period में तुमारी performance कैसी रही तुमने कितने मुनाफ़े कम है, कितने loss करे और क्या तुमारा debt or assets का क्या amount है क्योंकि मैंने तुमारी company में क्या कर रखा है? मैंने तुमारी company में पैसा invest कर रखा है तो as a investor यह मेरा right है कि मुझे पता हो second would be the lenders या potential lenders मांके चलते हैं आज आज आप bank के पास जाते हो और bank को कहते हैं कि मुझे पैसा चाहिए आप bank कहता है कि भईया मुझे आपको पैसा देना है या नहीं देना तो मुझे आपको financial statements देने परेंगे third person would be the creditors creditors आपको माल उधारी पर चाहिए वो भी कहता है कि मैं आपकी credit worthiness check करूँगा कि क्या आपकी capability है में को pay करने की अगर होगी तो मैं आपको उधार दूँगा वरना मैं आपको उधार नहीं दूँगा एक और stakeholder होता है government government कहते है मुझे compute करना है कि आपको कितना text देना चाहिए that means एक company को financial statement इसलिए बनाने चाहिए so that जो भी different stakeholders है वो एक economic decisions पे आए until unless आप उने ही data नहीं दोगे वो analyze कैसे करेंगे so the purpose is so that कि यह जो लोग है यह economic decisions ले सगे इसलिए company तुम्हें यह सारी के सारी data को क्या करना पड़ेगा यह सारी के सारी data तुम्हें provide करना पड़ेगा अब एक growth level पर समझते हैं मन की चलते हैं कि मैं company की valuation कर रहा हूँ और उस company का नाम है बल्रामपूर चीनी मिल्स अब यह company क्या करती है this company is the largest producer of the sugar in the country यह हमारी country में sugar बनाने वाली company है और मैं इसकी valuation कर रहा हूँ और मैं सोच रहा हूँ मैं potential investor हूँ कि क्या मुझे इस company के equity shares में invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अब as a investor कौन-कौन से documents हैं जो मुझे company के बारे में पढ़ना चाहिए मैं आपको इस बात बताना चाहूँगा कि बेटा at the end of the day आप CFA इसले ही कर ले हूँ so that कि आपको कल को investment banking की job मिले और investment banking की job is nothing but a job of a research आपको सिर्फ ग्यान भूदना है कि एक sector कैसे operate करता है what are the projections और जितने correct आपके inputs होंगे, inputs are the assumptions, जितना correct आपके inputs होंगे उतना ही सही आपकी valuation है that means investment banking is nothing but a pure research job अब मुझे इस company की valuation करने, अब मुझे क्या-क्या documents को देखना चाहिए सबसे पहले एक statement होती है जिसको हम कहते है quarterly results मैं आऊंगा धीरी-धीरे सब पर second is annual report third is investor's presentation fourth is earning guidance fifth is transcripts मुझे as a potential investor यह सारे के सारे documents देखने चाहिए अभी documents हैं क्या आपकी country में हर district entity को क्या करना जरूरी है हर district entity को quarterly results लेके आना mandatory है मानके चाहते है यह particular year है this would be my first April this is my 31st March अब सभी क्या कहती है सभी कहती है हर district entity तुम्हे quarterly results लेके आने होंगे मेरा first quarter end होता हुआ 38 June, 30 September, 31 December and 31 March इस दिन मेरा quarter end हुआ मानके चलते हैं आज आपका CFA का paper खतम हुआ results के आज ही आते हैं थ्रूआ time लगता है results आपके approximately 45 days लगते हैं तो यहां पे भी सभी ने क्या का कि company तुम्हें 45 days के अंदर अपने results को that means by 15th of August, by 15th of November, by 15th of February and by 15th of May ठीक है अब यह word क्या use करा से भी ने within 45 days इंडियन क्या पढ़ते होंगे इसको इंडियन क्या पढ़ते हैं as-on सभी as-on नहीं है company तुम 45 दिन के अंदर कभी भी अपने results को declare कर सकते हो यह जो results आते हैं इनको मैं बोलता हूँ quarterly statements मैं quarterly statements भाद ध्यान से पढ़ने वाला और इन quarterly statements का purpose क्या आता है हमारी country में कई businesses seasonal है example जितने भी consumption sector है वो सारा का सारा seasonal business है क्यों क्योंकि दिवाली के time consumption एकदम से बढ़ जाती है that means मैं देखना चाहता हम कि क्या यह किसी pattern के उपर based है कुछ seasons है या नहीं है इसलिए मैं quarterly results को भाद ध्यान से देखोंगा then हर company को क्या करना पढ़ता है जिसन इसका financially close होता है उसके six months के अंदर अंदर उन्हें क्या करना पढ़ता है एक AGM करने पढ़ती है उस AGM का full firm है annual general meeting अब इस annual general meeting में क्या होता है इस meeting में जो border directors है वो dividend shoulders को propose करते हैं कि shoulders हम इतना dividend देना चाहते है then जो shoulders है वो resolution pass करते हैं कि हमें dividend देना या नहीं देना similarly board auditors के लिए भी होता है that means इस meeting में क्या होता है company बताती है कि उनकी performance पूरे साल में कैसी रही कितना वो dividend देना चाहते हैं क्या auditors हों के कौन director होगा यह सारी की सारी बाते इस meeting में होती है अब इस meeting में जाने के लिए हमें कुछ ना कुछ invitation चाहिए उस invitation को मैं कहता हूं annual report और यह annual report public domain में कब आती है 21 day prior to eGM जिसे मेरा eGM होगा उससे 21 दिन पहले क्या आ जाता है उससे 21 दिन पहले यह public domain में आता है पहले यह आपके घर में courier होता था जितने भी shoulders थे अब क्या आता है क्योंकि हम e-governance को follow कर गया है तो company अपने website पे investors column के अंदर इस annual report को upload कर देती है मुझे इसको भी पढ़ना है और इसमें बहुत important important data होता है इसमें क्या data होता है इसमें company बताती है कि यह जो financial statements बनाएगर यह financial statements बनाते है वक्त हम में क्या क्या assumption use करी example मुझे salvage value की assumption लेनी होती है आपने inventory को value करा fixed assets को value करा console method को follow करा fifo को करा leafo को करा क्या आपने को impairment ली यह ने ली यह सारी की सारी बाते इन financial statements में दी जाती है इनको मैं क्या कहता हूँ notes to account इनको आप disclosure भी अभी तक पढ़ रहे थे क्या यह मुझे एक important data देते हैं yes क्योंकि valuation करने के लिए मुझे क्या चाहिए valuation करने के लिए मुझे दो companies में comparison करने मानके चलते हैं बल्रामपुर एक company जो चीनी बनाती है और दूसरी company है द्वारकेश या दूसरी company है धंपुर अब मुझे compare करना है कि मेरी performance अच्छी है या नहीं है तो मुझे यह भी देखना होगा कि क्या दोनोंने same accounting policy को follow करा है या नहीं करा है that means from our investor point of view क्या notes of accounts भी मेरे लिए के important है yes यह notes of accounts मुझे कहां पर मिलेंगे यह notes of accounts मुझे मिलेंगे मेरे annual report में इस annual report में एक और भात important चीज होती है जिसको हम कहते हैं management, discussion and analysis MDA session इसको कहते हैं यह सबसे important session होता है पूरी annual report का इसमें क्या बताया जाता है इसमें company बताती है कि globally environment क्या चाहिए business को लेके global sector क्या है इंडिया में क्या चल रहा है and what are the challenges जो यह sector face कर रहा अब मैं आपको एक example देता हूँ बल्रामपुर का अब बल्रामपुर is the company which is into the sugar और शुगर बनाने के लिए क्या चाहिए होता है शुगर बनाने के लिए आपको चाहिए होगा शुगर के और मैं आपसे एक भाद simple सा question पुछता हूँ आज मुझे market में शुगर किस कीमत पे बेचनी है यह कौन बताएगा मानके चलते हैं मैं आपको CFA पर हाड़ा CFA की कीमत मुझे क्या रखनी चाहिए आपको बेचनी के लिए वो कौन decide करेगा मैं खोड decide करूँगा जो भी market में competition होगा मानके चलते हैं को market में fees चल रहे थटी तो मैंने जो भी market में fees चल ली थी उसके accordingly fees रख लिए that means sugar market में किन कीमतों पर बिखेगी जो भी market में demand supply होगा मानके question is मैं sugarkin किस price पर खरीदूँगा sir again sugarkin में आप उसी price पर खरीदोगे जो भी market में sugarkin की demand इस अप्लाई होगी the answer is no मैं sugarkin किस price पर खरीदूँगा यह कौन बताता है यह बताती है आपकी सरकार हमारी country में rule है हम इसको क्या बोलते हैं इसको हम SAP भी बोलते हैं and FRP भी बोलते हैं I am going somewhere out of the way just to explain you one point so SAP का मतलब क्या होता है state administrative price FRP का मतलब होता है fair administrative price अब इक लिए दोनों चीज़े एक ही मानिए अब this is the price हमारी country में सबसे ज़े शुगर के इंकाम पे है UP करनाट का महराश्ट का सरकार कहती है मैं बताऊंगी कि तुम गन्ने कितने कीमतों पे खरीदोगे अब पिछले साथ हुआ कहता 2014 में दुनिया का सबसे बड़ा producer कौह है Brazil is the biggest producer of the sugar and Brazil की currency over the period depreciate कर रही थी अगर Brazil की economy over the period depreciate कर रही थी और अगर इंडिया है इंडियन currency के comparison में तो इंडिया से good सस्ते हो गए अब दिखेगा हमारी country में अगर आप पहले Brazil से sugar आती थी तो there is no import duty और क्योंकि Brazilian currency depreciate हो रही थी क्या हुआ जैसी Brazilian currency depreciate हुई मेरे लिए वो माल सस्ते हो गए इंडियन्स ने Brazil से माल मंगवाना शुरू कर दिया यहां पर गन्ने की कीमत है कितनी थी यहां पर गन्ने की कीमत ही थी 25 रूपए और sugar market में कितने का बिक रहा था 22 रूपए किलो के that means gross regards level में कितने रूपए का loss कर रहा था 3 रूपए का नुकसान कर रहा था क्या sector में एक भाती problems आने वाली थी yes क्यों गन्ना में को 25 रूपए का खरीब नहीं on the other hand market में शुगर कितने की बिक रही थी 22 रूपए की अरे मुझे तो शुगर की बनाने के लिए अभी तो मुझे लेबर को पैसे देनी है processing fees देनी है क्या मैंने 3 रूपए का loss gross gross level पे कर रहा था yes that means मुझे sector की knowledge होना भाज अगर जरूरी है that what are the मुझे क्या करना पड़ता है SWOT analysis करना पड़ता है क्या मेरी company की strength है क्या weakness है और क्या sectors की problem है यह सारी की सारी बाते companies कहां पे discuss करती है अपने management discussion and analysis में so from the investor point of view this is a very important it would be very important area जो आपको as a investor पढ़ना चाहिए so अभी मैं आपको कर दिखाना चाहता है so I have downloaded the report यह बल्रामपुर की annual report है यहाँ पे मैंने control of करा management discussion and analysis अब देखी यहाँ पे company ने क्या discuss कर रखा है sugar industry का overview then price print से इनोंने discuss कर रखा है then Indian industry का overview दे रखा है plus इसमें company एक और चीज़ बताती है कि going forward हमें क्या लग रहा है कि हमारी company कैसा perform करने वाली है क्या यह सारी की सारी बाते मुझे अच्छा input दे रही है so that my assumptions accurate कर पहूं the answer is yes क्या मुझे यह भी पढ़ना चाहिए yes it is very important आगे देखते हैं फिर क्या होता है जब भी कोई company के quarterly results आते हैं तो उससे पहले क्या होता है company साथ के साथ आपको एक investors presentation भी देती है इस investment presentation का purpose क्या आता है so that यह तो quarterly results से सिर्फ P&L की बाते करते है so that company आपको बता पाए कि this particular year में company में क्या updates हुए sector में क्या updates हुए क्या यह भी मेरे लिए important है yes फिर कुछ companies जिनमें strong corporate governance है example Wipro, example TCS यह क्या देते हैं अपनी earning guidance earning guidance का मतलब है कि आने वाले साल में मुझे क्या लग रहा है मैं कितना कमाने वाल हुए क्या यह भी मेरे लिए important source of information है the answer is yes and the last part is the transcripts transcripts का मतलब क्या होता है जब भी किसी company के quarterly results आते हैं मानकिक सब्सक्राइए अभी Tata Motors की results आते और Tata Motors ने अभी कितना close to 25,000 करोड का loss बक करा और अभी जो Tata Motors की price market में चल रही है Tata Motors अपने 10 साल के lowest level पे trade कर रहा है somewhere close to 140 rupees per share अब इतनी बड़ी बात हो गई तो management क्या करती है management एक coin call करती है उस coin call में कौन हाते हैं उस coin call में यह investment bankers को बलाते हैं और कहते है investment bankers जो भी आपके questions है आप प्लीस पूछिए इस meeting में इस conference में मेरे और आप जिससे लोग invited नहीं होते हैं इसमें कौन होते हैं सिफ investment bankers होते हैं और अगर company ने coin call करी है that has to be made to be available to the public वो public को कैसे available करी जाती है इस meeting के जितने 20 call पर बाती होई उसके minutes उसके transcripts आपको देने पड़ते हैं सभी को so क्या ये भी मेरे लिए एक important source of information है yes so at the end of the day वेट आप क्या करे हो at the end of the day आप एक research के business में हो और research के business में जितने भी data का परोगे जो आपकी assumptions को validate करते होंगे उतने strong आपकी inputs होने वाले now this is mandatory document this is mandatory document this is discretionary this is as for the discretion of the company कई cases में आपको मेलेगा कई cases में आपको नहीं मिलेगा earning guidance भी discretionary है और अगर company ने con call करी है तो transcripts लाना mandatory अगर con call ही नहीं है तो transcripts इना जरूरी नहीं है अगर con call ही है तो transcripts is a mandatory document यह सारी की सारी चीज़े आपको पढ़नी चाहिए now अब की financial statements जो company ने बनाए है क्या यह सही बनाए है यह नहीं बनाए है यह कौन बताता है यह आपको बताता है आपका auditor so what is the purpose of an auditor auditor देखता है कि company ने जी financial statements बनाए है इनको बनाते वाद क्या company ने properly in days को follow करा है या नहीं करा मेरा पहला कोशन financial statements बनाना किसकी responsibility है financial statements बनाना is the responsibility of a management यह आपकी यह auditor की responsibility नहीं है management की है company में effective internal control हो यह भी किसकी responsibility है यह भी responsibility management की है auditor का काम है कि verify करना कि क्या यह financial statements true and fair view देते हैं या नहीं देते हैं अब auditor जो होता है हमारी कंक्रीमें बिट फोर काहन है Unstan Young, Deloitte, PwC and KPMG यह चार्ट biggest big fours है अब मैं आपको दिखाऊंगा यह annual report में अगर आप परेंगे तो auditor क्या करते हैं auditors अपनी opinion देते हैं कि उनके accordingly कि financial statements true true and fair भी दे रहे हैं या नहीं दे रहे तो देखते हैं अब यहां पर auditors ने क्या दिया अपनी opinion दी और इनोंने यहां पर लिखा in our opinion and to the best of the information and according to the explanation given to us the forces stand alone in the financial statements give the information required by the act in the so manners and give a true and fair view that means उनोंने का जो भी IFRS में लिखा है company ने उनको follow कर आ इस opinion का हम क्या कहते हैं इस opinion का हम कहते हैं unqualified opinion और clean opinion that means there is no qualification second opinion होती है qualified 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 का मतलब है यहां पर auditor बोलेगा कि वैसे तो company के financial statements ठीक हैं लेकिन छोटी मोटी गलतियां और जो गलतियां वो बोलेगा उसको वो express करना पड़ेगा अपनी opinion में third होता है disclaimer disclaimer का मतलब होता है auditor कहता है that I am not in a position to express my opinion मुझे अपने काम करने के लिए जो जो चीज़े चाहिए थी company वो data मुझे नहीं दे लिए तब वो क्या करता है disclaimer and fourth opinion is adverse adverse का मतलब होता है कि company में भाद जादा दिक्कते चल गई है company ने IFRS को follow नहीं करा तो क्या ये financial statements proper तरीके से बनाए गए या नहीं गए है इसके लिए क्या system करा इसके लिए system reduce हो auditor का that means एक independent chartered accountant check करेगा कि क्या company के financial statements में कोई गलती है या नहीं ठीक है and the last part the last LOS LOS F किसके साथ deal करता है वह ये कहता है कि what would be the framework for our financial analysis so बहुत simple steps है उसने 6 steps बोले first आप objective बताईए कि आपका objective क्या है second वह कहता है data को gather करिए third process करिए fourth conclusion लाइए and report करिए and fifth regular basis पे आप क्या करेंगे अपने analysis को update करते चले जाएंगे मन के चलते है आज आपने किसी particular sector पे या particular company पे आपने दी sell call अब यह sell call मन के चलते है share market में और टूट गया अब आपको लगते है नहीं अब यह बड़े नग तो आपको regular basis पे अपने analysis को क्या करना चाहिए अपने analysis को update okay so it was a very simple chapter एक broad reading देंगे अब फटा फटा आप क्या करेंगे अपने next chapter पे move करेंगे from the exam point of view this chapter is not of much importance hello friends now we are going to start with our next chapter जिसका नाम है financial reporting standards और इस chapter में सीखने वाले है what is the importance of standards वी जो हमने सीखा कि financial statements बनाए जाते है IFRS की help से इनको बनानी की importance क्या थे स्टार्ट करा था FRA मैंने क्या क्या था कि हर company को financial statements बनाने है और यह financial statements इसके according बनाए जाते हैं यह financial statements बनाए जाते हैं as per the IFRS अब IFRS को लेके आने की जरूरत क्या क्यों lawmakers ने स्टांडर्स बनाए the only purpose of standard is that क्योंकि एक company को financial statements देते हो और financial statements के basis पे कई लोग अपना decision ले रहे example, bank परने decision ले कि मुझे आपको loan देना या नहीं देना या मैंने as a investor decide कर रहे कि मुझे इस company में invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए यह सारे के सारे decisions में क्या मेरी financial statements कही नहीं मेरी मदद करते है the answer is yes so lawmakers ने का फिर हम आपको बताएंगे तरीका कि आपको financial statements कैसे बनाने का अगर यह तरीके मैंने आपको नहीं बताए तो could be possible आप manipulative financial statements बनाऊगे और manipulative financial statements अगर तुमने बनाए तो could be possible banker का पैसा दूब जाए कि investor का पैसा दूब जाए इसा में खोने नहीं को का that means in order to protect the interest of the investors these standards बनाए गए हर अमने आपको बता दिया कि क्या क्या करी के आप यूज कर सकते example आप inventory को value करना चाथे इन तीन method हमने आपको अलाव कर दिए इस तीसरे method के अलावा आप कोई भी चीज नहीं कर सकते that means the purpose to frame the standard was that to protect the interest of the investors छीक है so this was my first LOS LOS A then it's my next LOS LOS B अब इन standards को बनाता क्या है IFRS को जो 30 बनाती है उसका नाम है International Accounting Standard Body US Gap के जो 30 बनाती है उसका नाम है Financial Accounting Standard Board इन authorities नहीं यह accounting standards बनाया है हमारी country में क्या लगता है हमारी country में लगता है India को किसने बनाया है The Institute of Chartered Accountants of India ने हमारी country में India बनाती है अब अब यह country में follow हो रहा है या नहीं हो रहा अब किसकी responsibility है यह responsibility है यह responsibility है Regulators है हमारी country में regulator कौन है हमारी country में regulator है US में regulator कौन है SEC Securities and Exchange Commission authorities अब तुमारा काम है यह देखना कि क्या entities in regulations standards को follow कर रही है यह नहीं कर रही है और अगर यह standards को follow नहीं कर रहे है तें यह have the right to take strict actions against that company that means country में standards follow हो रहे है यह नहीं हो रहे यह किसकी responsibility है This is the responsibility of regulators to ensure that कि यह आपकी country में follow हो रहे है यह नहीं हो रहे है अब यह जितने भी regulators हैं यह सब एक organization को belong करते हैं जिसका नाम है International Organization of Securities Commission इस इतने regulators आते हैं इस authority के अंदर 34 regulators है और सेवी भी सेगुलेटर इस authority का पाट है और यह कहती है कि regulators का काम क्या है there are the three objectives of regulator first is to protect investors second to promote efficiency and the last part is to reduce systematic this systematic यह systematic रिस हमने एक बर पढ़ा था इंदी chapter of corporate finance और फिर से हम सीखेंगे in the chapter of portfolio management अभी के लिए मान के चलिए जो market का risk है उसको reduce करे अब इस अब इस अब इस अब इस अब इस अब इस में कुछ forms हम समेट करने पड़ते हैं SEC के पास जो भी companies US में operate कर रही है उनको SEC के पास कुछ document समेट करने पड़ते हैं वो forms के नाम है इन forms के नाम को आपको याद करना है market as most important so my form no.1 is X1 this is the form मैं लिखे दे तरह this is the form for registration of securities आप कोई भी security issue करना चाहते हो सबसे पहले आपका SEC के पास register करना पड़ेगा उस form का नाम क्या है S1 second is form 10K मैंने अपको का था हर company को अपने annual results देने उस annual results का form क्या है 10K so 10K is for the annual results और annual report भी आप कह सकते हो third is 10K 10Q 10Q is the quarterly results 10Q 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 11Q 10Q 10Q यह किसलिए होता है ? To disclose the ownership of director and officer of the property आज मानके चलते हैं कि मेरे पास क्या है company के debtors के पास इसकी company की holdings है तो company तुम्हें यह ही public में बताना पड़ेगा कि किस debtors के पास कितने कितने shares है उसके लिए form कौन सो आता है ? उसके लिए form है 3,4,5 then 6th is form 8K 8K का purpose क्या है ? To disclose material events such as mergers and acquisitions company में क्या merger acquisition इस साल में कर रहे या और भी कुछ material event से जो तुम बताना चाहते हो तो उसके लिए form कौन सा हुआ ? उसके लिए form हुआ मेरा 8K Then my next form is form 144 यह किसली होता है ? To issue the securities to certain qualified investors So, आपके इसमें 7 form दे रखे है और आपको यह सातों की सातों form को क्या करना है ? याद करना है यह फिर से बताता हू Form S1 is for registration, 10K is for annual results, 10K is for quarterly results DEF 14 is for the proxy statement Form 345 is for to disclose the ownership of directors and officer of the company 8K to disclose material events and 144 is to issue the securities to certain qualified investors यह किसे securities आप पुलिक को issue नही कर रहो कुछ qualified investors को ही करना चाहते हो तोस केस माखको कांसा form देना पडेगो Form 144 and mark it as most important highly testable pointer for the exam pointer Now let's move to the next LOS LOS C LOS C कहता है कि हमें same IFRS follow कर लेने चाहिए पूरी दुनिया में लेकिन पूरी दुनिया में IFRS follow नहीं होते है पूरी दुनिया में क्या है इनका थोड़ा से change version है जिसको हम कहते है convergence Now what is the meaning of convergence As it is हमने IFRS को follow कर रहा है Second Second Is Political pressure Within the country अब मांके चलते हैं Elections आने वाले का और याट number of PSU companies एक PSU कामने कांज से हमारी कंटी में देलते हैं और रिल्वेस काकी ताइम से लॉसेज में चल रही थी अब मैंने अपने accounting standards में कुछ ऐसे changes करे मान के चलते हैं मैंने का आप खर्चों को P&L नहीं डालोगे आप खर्चों क्या बना दो Assets बना दो in case of railway companies क्या उस particular year में मैंने एक ऐसा change करा जिसकी वज़े से inflated profits आ रहे हैं Yes So कई बड़ political companies क्या करती है अपने जब वो power में होती है They pride कि उन्होंने PSU company को profit में लेके आ गए और उसे profit मिलाने के लिए क्या करते है They make changes with the accounting standards That means a country में political pressure होता है कि आप उसको थोड़ा सा emant करो तो IFRS में क्या लिखा होगा मान के चलते है IFRS कहता है It is based upon three principles A cruel prudence and matching हमने का हम क्या करेंगे जो भी real risk खट्चे कर रही है इसको PNL में ना ले जाके assets बनाएंगे क्या real risk profit यह बन जाएगी Answer is yes So that इसका मतलब यह है In order to meet the requirement of a specific country हम उसमें चोटे मोटी changes करते है और वो चोटे मोटी changes करने का reason क्या है पहला है कि जो standard settings bodies है उनकी सोच में difference है and second one is the political pressure within the time So friends एक बार note से पढ़ने पे My first LOS is The objective of financial statements So the objective of financial statement is to provide economic decision makers with useful information and the importance of financial standards So standards क्या है To narrow the range of reasonable estimates on which financial statements are based This aids user of financial statement who rely on them for information about the company's activity profitability and credit workiness So ये था मेरा LOS number one Then LOS number B इन standards को बनाता कौन है IFRS को बनाता है International Accounting Standard Body and U.S. में U.S. Gap को कौन बनाता है Financial Accounting Standard Body Regulatory authorities कौन है SEC है U.S. में and UK में कौन सी है Financial Service Authority फिर में आपको काते है ये सारे की सारे Regulators किसको बिलॉं करते है They belongs to the National Organization of Securities Commission and इसके अकौरिंगली इनके 3 objectives है Protection of Investors Ensure that the markets are fair and last one is to reduce the systematic risk फिर हमने ये 7 forms करे थे and इनको please mark it as most important this is a highly testable point from the exam point of view S1 किसलिए है for the purpose of registration 10K annual filing 10K quarterly filing DEF 14A proxy statements 10K to disclose material events 144 to issue securities to the certain qualified buyers and form 345 involve the beneficial ownership of securities by a company's officer and director so mark it as most important फिर में आपको का था LOSC में की convergence हर जगा converged IFRS use हो रहे है and barriers क्या है the first barrier is difference of opinion among accounting standard bodies and regulatory authorities and political pressure within the countries so हमने करा LOS A B C now let's move to the next LOS describe the International Accounting Standard Board's conceptual framework including the objective and the qualitative characteristics so I, A, S, B के according there are few उसने दो चीज़े बोलिये qualitative characteristics of our financial statements so qualitative characteristics क्या है the fundamental characteristics are कि वो financial statements क्या होने चाहिए relevant and faithful mark it as most important so the fundamental characteristics of financial statements are कि वो एक relevant हो plus वो क्या करें faithful presentation करें और enhancing characteristics क्या है comparability हो verifiability हो timiness and understandability comparability का मतलब है कि मानके चलते हैं मैंने बजाश finance के financial statements बनाए and बजाश finance is the NBFC अब ये किसी और NBFC के साथ comparable हो that means NBFC sector में जो भी policies use करी जाती है बजाश finance तुमने भी अपने financial statements बनाते वक्त उनी accounting standards को follow कर that means कोई independent person इन सारी चीजों को verify कर सकता है आपको financial results मुझे timely basis पर देने चाहिए and understandability का मतलब है जिस बन्दे को finance की knowledge है वो इन financial statements को समझ सकते so अब important क्या है paper में आएगा what are the fundamental characteristics so fundamental characteristics of दो है relevant and faithful presentation and अगर वो word use करता है enhancing to enhancing मेरे चार है comparability verifiability timeliness and understandability so यह दोनों चीज़े आपको याद करने चाहिए very important from the exam point of view then my next is elements of financial statements financial statements का मतलब क्या financial statements का मतलब चार्ट चीज़े है my income statement balance sheet cash flow statements and statement of changes of equity statement of changes in equity फिर वो गोता है constraints क्या है financial statements बनाते वक्त the first constraint is the cost versus benefit आज मुझे financial statements बनाने है proper accounting करनी है तो मुझे एक C.A को अपॉइंट करना पड़ेगा plus मुझे कॉडिटर को भी अपॉइंट करने so that वो मेरे financial statements को verify करे क्या cost involved है yes so first constraint is the cost and second constraint is the difficulty of capturing the non-contefiable information example आज Amazon या फिर Tesla क्या करने है they are investing a lot into artificial intelligence अब इनकी reputation और इनकी capacity of innovation एक भाद बढ़ी है इस चीज को capture करना financial statements के लिए difficult है और financial statement बनाते वक्त दो assumptions क्या है one is the accrual and second one is the going concern accrual का मतलब है कि company को cash मिले या ने मिले हम accounting करेंगे and going concern का मतलब है the life of the business is in fine okay so what is the fundamental characteristics relevant and faithful what are the enhancing characteristics comparability verifiability timeless understandability important point then element constraint and primary assumption double star so what are the two primary assumption financial statements बनाते वक्त one is the accrual second what would be the going concern my next analysis describe the general requirement for financial statements वह यह general required financial statements क्या है balance sheet है income statement है cash flow है statement of changes in equity है and notes to accounts है plus वह ही क्याते है कि what are the general features of financial statements as per accounting standard number one fair presentation होना चाहिए going concern accrual consistent material aggregation no offsetting reporting frequency and comparative information क्या features है सबसे पहले वह क्या करें fair view दे वह किसके पर based होना चाहिए going concern accrual principle के based होना चाहिए consistent होना चाहिए consistent का मतलब है जो accounting policy मैंने पिछले साल यूज करी थी वही accounting policy मैंने इस साल भी यूज करी होनी चाहिए materiality materiality का मतलब है कि मेरे financial statements सारे के सारे material events को disclose करते है aggregation aggregation का मतलब है कि आप expenses को sum up कर सकते हो as per their nature or by their function मानके चलते हैं selling के खर्चे हुए यह depreciation के खर्चे है अब depreciation plant and machinery की उपर है यह depreciation furniture की उपर है अब सबको क्या कर सकते हो club करके दिखा सकते हो no offsetting मानके चलते हैं मेरा creditor भी है that means एक बन्दे को मैं goods बेशता भी हूँ और उसे से goods खरीकता भी हूँ इन दोनों को आप क्या करेंगे इन दोनों को आप offset नहीं कर सकते हो debtor को अलग दिखाओ trader को अलग दिखाओ reporting frequency हर company को कम से कम साल में एक बार को अपने financial statements देने चाहिए comparative information इसका मतलब है अभी मैं आपको दिखाया था financial statements और उस financial statements में क्या होते हैं दो साल का data होता है current year and previous year वह किस लिए कि मैं दोनु साल को compare करूँ अभी requirement किस की है इस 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 रिक्वाइमेंट आप international accounting standard मेरा accounting standard number one कहता है कि आपको दो साल के financial statements दिखाने चाहिए ठीक है मैं नेक्स दिखाया इस identify the characteristics of a coherent financial reporting framework and the barriers to create such a framework इसका मतलब क्या है अगर हमें एक logical uniform financial reporting framework बनाने है तो उसकी क्या characteristics होने चाहिए उसके characteristics होने चाहिए कि it should exhibit transparent हो comprehensive हो plus वो क्या हो consistent हो that is आजम सोच रहें कि एक accounting framework कैसा होने चाहिए एक accounting framework should be in such a fashion कि वो transparency को promote करे comprehensive हो plus वो क्या हो consistent हो market as most important इस chapter में मैंने भी आपको important क्या बोला एक मैंने आपको बोला था fundamental characteristics एक मैंने आपको बोला enhancing characteristics यह किसके according थे as per international accounting standard board अब मैंने आपको क्या बोला GoHeading GoHeading का मतलब है अगर आप एक logical financially potent framework बनाना चाहते हो तो उसके क्रिक्टिस्टिक्स क्या होने चाहिए उसके क्रिक्टिस्टिक्स होने चाहिए Transparence, Comprehensiveness and consistent अब ऐसा framework बनाने में क्या-क्या दिक्कते आ सकती है अब एक ही framework बनाने चाहते है आप में ही चाहते हो Indies अलगो, US Gap अलगो IofRs अलगो आप चाहते हो कि सारे के सारे accounting standards एक जैसे होने चाहिए तो उनमें ये features required है Then H कहता है कि जितने भी new accounting standards आएंगे As an analyst we should be aware of that And I कहता है कि हर company को अपने जो policies उनने follow करी है उनने disclose करना पड़ेगा अपनी ANO report में Plus Public companies are also required to disclose the impact of recently issued accounting standards on their financial statements So friends this is more of a theory chapter ठीक है And again not important from the point of your exam इसमें important points क्या है मेरे forms कान कान से है Ennancing characteristics Fundamental characteristics and coherent characteristics That's it So एक broad reading दीजेगा And directly jump to the question So that आपको पता लगे कि वो पेपर में आपसे क्या कूछा है ठीक है Hello friends Now we are going to start with the next chapter जिसका है आमें financial reporting quality अब इस chapter में क्या है सिफ थियोरी है So what I expect from you is that आप फटाफट सी वीडियोस देखेंगे And आप reference boxes को पढने वाले And teacher के questions करतेंगे ठीक है So give it a very broad reading And reply आपने questions को करने वाले So देखते है My first release is Distinguish between Financial reporting quality And quality of reported results So इसने first word क्या यूश करा Financial reporting quality यह जो मैंने financial statements बनाए है क्या यह अच्छी quality के है या नहीं है यह मुझे कैसे पता लगेंगे अब financial statements बनने किसके according चाहिए थे यह financial statements बनने चाहिए थे As per the IFRS अगर management तुमने financial statements बनाते वक्त IFRS को follow करा है That means यह जो financial reporting है Is it of good quality और अगर तुमने इनको बनाते वक्त IFRS को follow नहीं करा That means यह अच्छी quality के नहीं ठीक है So high quality financial reporting complies with IFRS और US GAAP And is decision useful in terms of relevant and faithful Now what is the meaning of faithful यहां पर प्रीज double star mark करें जब मैंने आपको Chapter 1 कराया था उसमें मैंने कहा था As per IFRS there has to be some fundamental characteristics of financial reporting वो fundamental characteristics क्या थे एक था R एक था F R stands for relevant and F stands for faithful Now what is the meaning of faithful representation It has to be complete neutral and free from any error अब neutral पर फिर से double star mark करें अब हम इस चाप्टर में सीखेंगे At times management क्या करती है Management aggressive accounting भी करती है और conservative accounting भी करती है मतलब आप सीखेंगे कि aggressive को क्या conservative करकें तो मैंने पूछा Management आपको क्या चीज करनी चाहिए aggressive या conservative IFRS कहता है It has to be neutral ना आप aggressive accounting करोगे ना आप conservative accounting करोगे ठीक है So this was the meaning of financial reporting quality Next word is quality of reported results अब company ने क्या करा Company अपने financial statements ले कि आई और उसमें company ने अपने profit sales की figure दी अब यह जो profits की figure है यह good quality की है या नहीं कैसे पता लगेगा First जो earnings company ने disclose करी It has to be sustainable That means आने वाले सालों में भी मुझे लगता ही यह earnings होनी चाहिए वो sustainable profits होनी चाहिए And second वो क्या हो वो मुझे जो पैसा मैंने company में लगाया है उसके उपर मुझे एक adequate return दे अगर वो एक adequate return दे रहे है मुझे that means जो company ने profits disclose करे है वो एक अच्छी quality के है So two words है पहला था कि financial reporting एक अच्छी quality के है यह नहीं है यह कैसे पता लगा अगर वो IFRS के US gap के according बनाई गये और company ने जो profits बताए वो एक अच्छी quality के है यह नहीं है वो कैसे पता लगेंगे वो ऐसे पता लगेंगे अगर एक तो वो मुझे क्या कर रहे है मेरे पैसे की ऊपर adequate return दे रहे है प्लस वो क्या है इस आर sustainable in future periods मान के चलते हैं आज मेरे profits हुए 20 lakh के और मैंने का out of this 18 lakh is on account of sale of lakh क्या जो मैंने profits दिये क्या वो sustainable in nature है क्या अगले साल वापो से मुझे profits होने है the answer is no that means जो मैंने deserves दिये these are not of a good quality जी क्या साथ my next LOS is describe a spectrum for evaluating financial reporting quality a spectrum for evaluating financial reporting quality considers both the quality of firm's financial statements and the quality of its earning that means आपके जे evaluate करना है कि financial reporting quality कैसी है अच्छी है यह बोडी है अब पहली चीज़ क्या थी it should comply with IFRS and second था कि जो मेरी earnings थी वो क्या थी sustainable थी plus वो मुझे क्या कर ले थी adequate return देनी थी this is the best possible case अब मैं दीरे दीर आपको क्या बताऊंगा highest quality सेंप कि spend दे lowest quality थी but one important point to be remember is that earning should be in financial statements आपने बने थी this should be in compliance with IFRS अगर आपने IFRS को comply नी करा that means this is not a good quality financial reporting so पहला क्या है reporting is comply with IFRS and earnings are sustainable and adequate this is the best case second case में ने क्या का earning is low third case में का earning is low and reporting choices and estimates are biased that means management ने अपने accordingly estimates लिये और उन्होंने क्या करा biasness दिखाई ये एक अच्छा तरीका नहीं था so first point earnings are sustainable second earnings low है तीसरे में earnings low है और management में जो choices लिगो क्या थी में 22 fourth case में वो कहता है earnings are actively managed that means मैंने का मुझे इस साल 200 क्रोट का profit चाहिए management ने decide करें कि इस साल हम 200 क्रोट का profit disclose करेंगे अब company ने हर तरीकी कि तिग्रम यूस करें to arrive at this figure of 200 that means वो अपनी earnings को क्या कर रहे है वो अपनी earnings को actively manage कर रहे है now fourth, fifth and sixth case में लिखेगा क्या लिखा है reporting does not comply with IFRS तो ही सबसे last में आएगा तो इस नहीं क्या लिखा reporting does not comply with IFRS but the numbers presented are based upon company's actual performance और लास नहीं बोलता है कि numbers क्या है fictitious and knuckly number so मैं जब यह देखना है यह financial reporting अच्छे quality की है या नहीं मैं च्छे बाते देखूंगा from the highest to the lowest level the first best possible case is earnings are the financial statements comply with IFRS and earnings are sustainable and adequate second में मैंने क्या करा earning को लो करा third case में earnings is low and reporting choices and estimates are biased fourth case में earnings are actively managed fifth case में मैं IFRS के साथ comply नहीं करता but actually number है sixth case में IFRS के साथ comply नहीं करता and जो number है वो क्या है गलत हैं छूट so इस order में मैंने आपको बताया this is highest to lowest level of financial reporting quality okay important point to be remembered के है अगर आप IFRS के साथ comply नहीं करते हूं तो आप सबसे आखर में आने वाला aggressive accounting का मतलब है हम क्या कर रहे हैं हम कोशिश कर रहे हैं अपने मुनाफ़े को जाद से जाद दिखाना और दूसरे case में conservative में मैं क्या करता हूं कोशिश करता हूं अपने मुनाफ़ों को कम दिखाने के लिए अब कब company aggressive accounting follow करना चाहते हैं कब company conservative accounting follow करते हैं मान के चलते हैं मैं expect कर रहा था कि मेरी sales होंगी वह 100 की होंगी और मैंने अभी 10 महिने में sales कर ली है 120 की तैकि जो company ने जो targets हमने सोचे थे वो targets औरेटी हमने achieve कर ली अब मैं क्या कोशिश करूँगा मैं कोशिश करूँगा conservative accounting करना है conservative का मतल है वो मुनाफ़ो को कम देखा हूँ क्यूँ मैंने already sales अचीव कर ली अपने targets अचीव कर ली है और अगर यहां पर मैंने एक असली number दे दिया तो this will set the expectations for the next year so in order to avoid that मैं क्या follow करना चाहता हूँ conservative accounting और मानके चलते हैं मेरा target था to have a profit of 100 पूरा साल खतम होने को आया है मैंने सिफ 70 रुपीज ही earn करे और अगले दिन जब इस टॉक मार्टर में result आएगा मेरा stock crash करेगा company क्या करते है company start following the aggressive accounting aggressive का मतलब है they try their level best कि वो अपने profits को क्या करे inflate करे conservative में वो गिराना चाहता है क्योंकि उन्होंने target अचीव कर लिया और अगर उन्होंने बड़ा नंबर दे दिया this will set the target for the next year aggressive में क्या है जो target दिया था वो मैंने meet नहीं करा so in order to meet that मैं कोशिश क्या करना हूँ अपने profits को inflate करने थी में को conservative accounting करनी चाहिए aggressive the answer is you have to follow up neutral accounting na aggressive na conservative दिखतें so conservative choices tend to decrease the company's earnings और यह कब करते हैं when the earnings are above the target level और aggressive का मतलब क्या है to increase the earnings और यह कब करते हैं जो मिरी earnings आने वाले है that is the below time खीक है then move to the next describe the motivation that might cause management to issue financial reports that are not of high quality management क्यों good quality के financial statements लेके नहीं आना चाहिए समझते हैं मांके चलते हैं आज आपने paper दिया और आपके marks max में 8 out of 100 that means you have scored 8% only but historically अगर मैं आपका record देखूं तो हमेशा 90-95% लेके आने वाले हैं अब आज आप घर है और आपको डर है कि अगर मैंने पापको सही marks बता है तो पिटाई होने वाली है that means what is the motivation for you कि आप घर पे 8% नहीं दिखाना चाहते हो और आप खुछ गलत number दोगे what is the motivation the first is pressure आपसे कुछ expectations थी और अगर आपने अब expectations नहीं करी हैं अब आप सारे के सारे तिग्रम यूज करोगे उस number को क्या करने के लिए गलत लेके आने के लिए so the first motivation for you is the expectations to meet or exceed the earning targets आपके father ने आपसे expectations लगा रखी है मेरा बिच्चर थी क्या करेंगा 90-95 वाले जैसी आपके number का माया your time your level based की में क्या करूँ उस number को meet करूँ तो आपने क्या करागा उस 8 के आगे क्या लगा दिया होगा 9 तो मेरे marks केतने आजए 9 then career considerations अगर आज company के results गन दिया है तो could be possible क्या होगा board of directors profits रिखाए तो higher level पर क्या होता है your bonus is linked with the profits of the company मैं जितने जादा profits रिखाऊंगा उतनी जादा क्या होगी मेरी salary होने वाली है फिर क्या है improving the perceptions among the customers and supplier and last one is important mark करिएगा meeting the terms of debt covenants covenants का मतलब क्या है जब भी bank मुझे पैसा देता है तो bank क्या करता है मेरे उपर कुछ restrictions लगाता है और कुछ conditions लगाता है उसमें सी condition अभी के लिए मानके चलते है interest cover issue किया interest cover issue क्या होता था EBIT upon interest bank नहीं का है कि आपका interest cover होना चाहिए 12 का मानके चलते है मेरे इस particular year में interest cover 12 का नहीं बगता अगर नहीं बनेगा तो bank क्या करेगा bank rate of interest को increase कर सकता है यह फिर bank अपना पैसा भी demand कर सकता है to avoid that scenario मैं क्या करूँगा मैं कोशिश करूँगा कि अपने financial results को क्या करूँ manipulate इस LSM में क्या सीफा what are the motivations for you to manipulate the earnings motivations पहली बात कि मेरा career considerations है मेरा composition linked है मेरे लोगों से expectations है और मेरे क्या है debt governance में लिखा है अगर यह सारी की सारी चीज़े क्या कर रही है मुझे force कर रही है कि मैं अपने earnings के क्या करूँ लोगोड unique the last point is the important double star ंक ky okay so, last point is the important double star mark歿 either now let's move to the next with the next 棒 describe the conditions to issue low quality financial statements so, the conditions are motivations opportunities and rationalization मोटिवेशन आपने पीछे करा, अब हम इसमें क्या सिखेंगे, that what are the opportunities, opportunities पे भी double star, the factors that may provide opportunities for low quality reporting include, weak internal control, आपकी company में internal controls जो board of directors को बनाने चाहिए थे, वो controls ही इतने effective नहीं है, जिसकी वज़े से आपने क्या करा, आपने manipulative earning करने में आप कर पाए, मान के चलते हैं अगर आपकी company में strong internal control होता जो काम मैंने करा मान के चलता है मैं CA हूँ और मैं क्या करता हूँ इस company के financial statements बनाता हूँ यही काम अगर मेरा कोई review करे अगर आपकी company में weak internal control है उसने आपके opportunity दिया इस ही पॉइंट का रेप्लीका है और थर्ड इस वाइड रेंज़ अगर क्या क्या करा उन्होंने आपको बोला कि management जैसे आपको सही लगता है आप यही काम कर सकते हो और जैसी आपने ने right management को दिया तो management ने क्या करा उस opportunity का फाइदा लेना स्क्राट करा तो what are the opportunities weak internal control, inadequate oversight by the board of directors, and wide range of acceptable accounting treatment, third point क्या था, third point था rational, that means management क्या करती है, they start giving the justifications for doing the wrong thing, ठीक है, so एक company low quality financial reports क्यों लेके आती है, motivations थे, opportunities थी, and third, they have the justification for that particular wrong thing, ठीक है, कि जो financial statements बन रहे हैं, वो good quality के है, पहला नाम किस का आता है, regulators को, से भी कहती है, कि हर company को financial statements बनाने पड़ेंगे, और हर company को क्या करना पड़ेगा, IFRS को follow करना पड़ेगा, plus जो financial statements आप बना रहे हैं, वो क्या करने पड़ेंगे, वो आपको audit करवाने पड़ेंगे, क्या ये आपके against strict actions लेने वाल, that means में रूपर किस ने बात करी, में रूपर regulators ने बात करी, और मैं बात करूँ अपनी country में, तो हमारी country में क्या है, company zet, और ये company zet क्या कहता है, हर company को क्या follow करना पड़ेगा, indies, indies का मतलब क्या है, जो मेरी financial reporting है, वो क्या आने वाली है, this is going to be of good coin, so first, कैसे ensure करूँ, पहले आगाई, regulators, दूसरा तरीका क्या है, auditing, मैंने आपके सेखाया था, auditing में चार तरीके की opinion होती है, एक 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 है disclaimer, एक है adverse, clean का मतलब है, कि company ने जो भी करा है, वो true and fair भी दे रहा है but it is a sort of only assurance, this is the specific assurance, it does not guarantee, this is the biggest limitation of auditing and the second limitation is that, auditor को पैसा कान देस है, auditor को पैसा देता है, company, तो क्या, मान के चलो ये auditor कहता है, कि मैं क्या करने वाला हूँ, मैं adverse opinion देने वाला हूँ, या फिर मैं qualified opinion देने वाला हूँ, और पैसा इसको मिलना किस से, company से, तो could be possible ये company इसको क्या बोले, खी के auditor आप कर लिजे, अगले साल हम आपको appoint नहीं करेंगे, क्या ये conflict आ रहे है, the answer is yes, so two biggest limitations of audit is that, it only provide me with reasonable assurance, and second, कि auditor को pay कान करता है, auditor को pay करती है company, और अगर उसको उस company की गलतिया निकाले, तो could be possible कल को वो क्या करे, auditor को change कर, auditor को appoint करना किस के हाथ पर होता है, company के हाथ मे, और अगर तु मेरी गलतिया निकालेगा, क्या मैं आपको हटा दूगा, the answer is yes, so परत है, first, it does not guarantee, second, the fact that firms may select and pay their auditors, may limit the effectiveness of auditing to, ठीक है, so the fact कि मैं ही auditor को select करता हूँ, मैं ही पेग करता हूँ, so it may limit the effectiveness of auditing, third one is, private contracts, private contract means, आज जिस्भी बंदे ने में को पैसा दिया, वो मुझे कहता है कि विकाल जी आपको अपने क्या करना पड़ेगा, आपको IFRS के पार्डिंग ली हमें financial statements देने, so इसमें मैंने क्या सीखा, क्या mechanism है, चो ensure करते है मुझे financial report, मेरी financial reporting good quality हो, की हो, regulators है, auditing है and third is the private contracts, then G, G, describe presentation choices, including non-gap majors, that could be used to influence an analyst opinion, अब मान के चलते हैं, मेरी results है, और मैंने EAT book करा, negative 22,000 crore, example अभी ऐसा कुछ scenario हुआ, टाटा मोटर्स के case में, टाटा मोटर्स ने क्या करा, quarterly negative loss book करा, 22,000 crore का, और अभी टाटा मोटर्स क्या कर रहा है, टाटा मोटर्स अपने 10 year के lowest level पे market में trade कर रहा, close to 140 rupees, अब क्या होगा, could be possible, ऐसा हुआ नहीं, could be possible, क्या हुआ, टाटा मोटर्स ने का, यह जो loss है, this is a one time loss, और वो क्या कहती है, कहती है, accounting कहती थी, इसलिए मैंने IFRS के according to this, उसको book में डाला, मैं आपको क्या कर रहा हूँ, एक और तरीके के financial statements दे रहा हूँ, और उसमें मैंने क् opinion को change करने की कोशिश कर रहा हूँ, by giving them another set of financial statements, और वो financial statements IFRS के according नहीं है, अगर एक company दो set of financial statements दे रही है, एक नो इसने IFRS को follow कर रहा है, और इसके according loss आते है 22,000, और एक नो इसने IFRS को follow ना करते हुए, एक और financial statements बनाया है, जिसके अपने accordingly है, क्या वो एक अच्छी बात है य of analysis, oh analyst valuations by presenting of non-gap majors, that means who IFRS के according नहीं, such as earnings that exclude certain non-recording items, तो point 2, क्या कहता है, IFRS requires the form to define and explain the relevance of any non-gap majors, and reconcile them to the most comparable IFRS, छी कह? तो अगर आप क्या है रिव कि 22,000 का लॉस नहीं होना चाहिए था पर्टिकुलर आइटम को आप किसी डिफरेंट तरीके से ट्रीट करना चाहते हो अलाउड है अपको भो भी दिखाना पराएं तो टाटा मोटर्स ने यह भी दिखाया और टाटा मोटर्स ने अपने तरीके से भी फानेशल स्टेटमेंट बना के लिए ऐसा हुआ नहीं है जस्ट पर इसेक आफ एक्स्प्लेशन ठीक है आगे दिखते हैं Describe Accounting Methods that could be used to manage the earnings अब यह different तरीके हैं जिसके तुरू में क्या कर सकता हूं अपनी Earnings को manage करने की कोशिश कर सकता हूं First is Revenue Recognization Revenue Recognization में Point है मेरा Shipping Terms, Channel Staffing & Bill & Hould अब मतलब क्या है? Bill and Hold Bill and Hold का मतलब है मानके चलते हैं इस साल मेरे sales अच्छी नहीं हूँ और मुझा profits अच्छे दिखाने है that means I try to manipulate the earnings मैं क्या करा? अपने customers के नापते Bill काटने शुरू कर दिया Bill काटने शुरू कर दिया और ये goods क्या है? ये goods मेरी यहीं पढ़ें और इसको हूँ क्या कहते हैं? Bill and Hold Transactions मैं उनके नाम पर Bill काट दिया और जैसे उनके नाम पर Bill काटा मैंने accounting पर क्या पास करिया होगी? मानके चलते ABC account debit to sales और इससे मैं क्या कर रहा हूँ? अपनी sales को inflate करने की कोशिश कर दिया ना मेरी पास कोई customer आया ना मैंने किसी को goods दिये मैंने क्या करा? In order to inflate the sales मैंने Bill काटना शुरू कर दिया और ये सारे के सारे bills क्या है? These are fictitious इसका purpose क्या है? To inflate the sales मैंने अपनी customer को call करा? मैंने का Sir goods ले लो ना? उसने का मुझे चाहिए नहीं मैंने का ठीक है मैं आपके नाम का Bill काट रहा हूँ जब भी आपको चाहिए होंगे आप लेके चले जाए Is it one of the way to manipulate the earnings? The answer is yes Second तरीका क्या है? Channel stop मानते चलते हैं मैं JK टायर है मैं JK टायर है और मेरे different dealers मैं क्या करा? मानते चलते हैं JK टायर अपने sales को targets को meet नहीं कर पाया अब यह अपने dealers के पास goods supply करना start कर देगा जब क्योंने goods की requirement भी नहीं है dealer में का हम पैसा नहीं देंगे JK टायर में का कोई दिक्कत नहीं है आप goods ले लो, पैसे हम आपसे बात में ले लो सो इन दोनों ही scenario में पहले और second वाल ही scenario में क्या होता है मेरे debtors substantially high हो जाते और साथ के साथ the purpose is to inflate the sales फिर first part क्या था first part था shipping terms FOB shipping point versus FOB destination FOB का मतलब है free on board FOB का मतलब है free on board मान के चलते हैं कि मैं इंडियान में और एक बंदा है USP Mr. John और Mr. John क्या करता है Mr. John मुझे imported goods send करता है अब एक तरीका है Mr. John क्या करें अपनी sales को यहां पे book कर ले that means FOB shipping point दूसरा तरीका है FOB destination और goods को इंडिया पहुचने में let us assume 90 days लगते हैं और अभी तारीक थी 28th February that means यह next financial year में मेरे पास पहुचने वाले अब Mr. John sales को कहां book करें यहां पे book करें यहां पे book करें अभी तक company की policy थी की company क्या करती थी company revenues यहां book करती थी यहां पर्टिकॉलर यह तो inflate the earnings company क्या करना स्टार्ट कर दिया company कहती है कि अपनी revenue recognition को क्या करती हूं now FOB shipping point क्या यह मुझे allowed है the answer is yes यह चीज़े आपको allowed है but these are one of the way to manipulate the earnings तो देखते हैं पाँ revenue recognition एक ता shipping terms को आपने change करा second is channel stiffing and third is bill and hold transaction फिर और क्या तरीके हैं अब मैंने आपको कहा था कि हर company को based upon matching concept warranty expenses को यह करना पड़ते है warranty expenses का provision बना पड़ते है क्या company lower provisions भी बना परसकती है answer is yes, is it the way to manipulate the earnings yes और क्या कब कि सी particular year में company warranty provisions को बढ़ा भी सकती है yes warranty provisions को बढ़ा भी स Yes क्या यह दोनों ही तरीके manipulate करने की तरीक Aww warranty provisions को को कब कम कर रही होगी जब उनके profits अच्छे नहीं है और कब बढ़ारी होगी जब उनके profits अच्छे नहीं है और कब बढ़ारी होगी जब इसने particular year में बहुत अच्छे profits अन कर लिए निक्स पॉंट इस वालूशन अच्छे नहीं बट इन इंपेर्मेंट, fit depreciation method, estimates of life, salvage value, क्या ये सारी की सारी चीज़े management के हाथ में येस और क्या management इसको अपनी earnings को manage करने के accordingly utilize कर सकती है आंसर बी येस, inventory cost flow method capitalize कर रहे हो, related party transactions बहुत आ रही है, क्या ये सारी की सारी चीज़े मेरी earnings को manage कर रही है, yes My next LOS is, describe the accounting warning signs, जो बताते हैं कि क्या है, company में कुछ ना कुछ गरबर First one is, revenue growth out of line with the comparable company, changes in the revenue recognition method, और lack of transparency about revenue recognition हर company को क्या करना पढ़ते है, अपनी revenue recognition policy को disclose करना पढ़ते है अगर company disclose नहीं कर दिये notes to accounts में, या company ने accounting policy, revenue recognition policy को change करा या company की revenue growth जो है, वो out of line है with the comparable companies, क्या एक red flag है कि company में कुछ तो गरबर है, answer is yes Decrease over time in turnover ratio, इस decrease को मैं क्या पढ़ने चाहँगा, increase in debtor days, inventory days अभी जब मैं आपको channel staffing example गये, यह bill and hold कर दिया हूँ, उसमें क्या आते है, मेरे debtor days substantially high हो जाते है क्या यह भी एक red flag है कि मेरे customer मुझे पैसा नहीं दे रहे, तो could be possible मैंने artificially manipulate करने की कोशिश करी अपनी earnings को, the answer would be yes इस, bill and hold related party transactions, net income not supported by operating cash flows, इसका मतलब है अगेन आपके debtors जह हो काफी जादा हाई आरे है अब कर्च को क्या कर रहे हूँ, capitalize कर रहे हूँ, 4th quarter earnings not in line with the industry, frequent appearance of non-recrearing items, emphasis on non-gap majors क्या यह सारी की सारी चीज़े indicate करते हैं मेरे company में कुछ ना कुछ गया पर है, the answer would be yes So as an analyst, आपको इन सारी बातों का ध्यान देना है, और try करना है, कि क्या है, आप उस company में जादा से जादा research में अपने time को क्या करें, devote क्या है, आपको दादा की कुछ आइन में आदासरो 5th quarter Starting Carry.